आज के इस जावा फूल कोर्स के एक वीडियो में हम आपको कंप्लीट जावा पढ़ाएंगे जिसमें हम जावा के सभी चैप्टर्स को थियूरी नोट्स, कॉंसेट और एक्जामपल के साथ कवर करेंगे तो अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो इस बात की गैरंटी मैं लेता हूं कि आप जावा 100% सीख जाएंगे तो स्टार्ट करने दे पहले मैं आपको जावा के फ्लेवर के बारे में बताना चाहूंगा कि जावा का कितना फ्लेवर होता है सबसे पहला फ्लेवर होता है कोर जावा सेकंड एडवांस जावा और हमारा थाड होता है एंड्रोइड जावा इनहीं तीन पार्ट में जावा को डिवाइड किया गया है तो अगर आप कोर जावा सीख लेते हैं तब इस बात के पूरी गैरंटी है कि आप सोफ्ट्वेर ब बनता है तो आप सोफ्ट्वेर बना पाएंगे कोर जावा सीखने के बाद एडवांस जावा अगर आप सीख लेते हैं तब आप क्या कर पाएंगे तब वेव एप्लिकेशन बना पाएंगे यानि वेबसाइट बना पाएंगे खुद का वेबसाइट आप यहां पर जावा क फेमस है और अलग-अलग काम करने के लिए जावा को अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइट किया गिया है तो हम आपको कोर जावा कंप्लीट पढ़ाने वाले हैं जिससे सॉफ्वेयर बनता है ठीक है और आप कोई भी इंटर्वियू में बैठी है इस दुनिया के कोर जावा से ही कोस जानाता है ठीक है अगर आप जावा सीख रहे हैं तो आपको कोर जावा से ही स्टार्ट करना पड़ेगा तो कोर जावा के सिलेबस में सबसे पहले हम कवर करेंगे इंट्रोडक्शन टू जावा जावा का एक छोटा सा इंट्रोडक्शन हम देखेंगे जो की इंट जासे वाइल लेरन जावा जावा वं कीव सीखें उसके बाद इंट्रोडबशन में सबसे पहले हम देखेंगे का शीन्टक्स क्या होता है जावा को अपने कैंप्टूटर सिस्टम ले इंस्टॉल काईसे करते हैं य्ड Тут क कर ना पड़ता है मतलब जावा इंस्टॉल हो गया क्यूंकि यह ज्डिक का मतलब होता है जावा डेवलोप्मेंट कीट यह सारा हमें किट प्रुवाइड करता है जिससे हम जावा लैंग्वेज के साथ काम कर सकें फिर हम बनाएंगे फर्स्ट जावा प्रोग्राम अपने कंप्वूटर सिस्टम में यह जो स करेंगे इसी को प्राक्टिकली इंप्लीमेंट करेंगे फर्स्ट जावा प्रोग्राम के रूप में फिर कोई भी जावा प्रोग्राम अगर हम बनाते हैं तो वह कितना से गुजरता है उसका कंपाइलेशन और एक्जिक्यूशन का प्रोसेस हम आपको स्टेप बैस्टेप में आपको फाइद्स को आप बोल सकते हैं फीचर सोग यही जावा लांग्वेज का फीचर भी ठीक है विशेस्ता तो सबसे पहला फीचर से जावा लांड़ेज का सिंपल एंड इजी टू लर्ण बहुत ही असानी से आप जावा लैंगवेज को सीख सकते हैं और इसे सीख सकता है थार्ड वंगया platform independent languages जावा आप प्लैटफो मيंडीपेंदेंट का मतलब यहां पर यह होता है कि आप इसके प्रोग्राम को कहीं भी किसी However, computer system में रण कर सकते हैं थीक है भले यह आप इसai किसी भी OS system क्यों कि यूँ ना बनाए हों थे कि व contradiction scarf गया secure हो गया embedded java एक embedded programming language इसका मतलब क्या होता है कि अगर माल लिजे आपने कुछ पार्ट अपने प्रोग्राम का c++ में already कर लिया अब आगे java में coding करने के लिए आए हैं तो आप c++ वाले पार्ट को java में यूज कर सकते हैं इसी को कहते हैं embedded फिर हो गया compiled and interpreted java के पास compiler भी होता है और interpreter भी होता है तो जब हम java का कोई भी program बनाते हैं सबसे पहले हमें उसे compile करना पड़ता है तो byte code मिलता है जिससे हमें security प्रोवाइड की जाती है वह क्या करता है उसको interpret करता है फिर हमें output देता है सेवेंथ हो गया हमारा java का feature robust java एक robust programming language इसका मतलब क्या हुआ कि यह जावा के पास एक garbage collector होता है जो की unused object को destroy करता है जिससे इसकी memory waste नहीं होती है साथ ही साथ इसके पास एक exception handling का mechanism होता है जिससे यह आने वाले errors को ना सिर्फ हैंडल करता है बलकि हमारे program के flow को maintain भी रखता है तो हम आपको यह concept समझाएंगे practicality के आगे सिरे बसमें last होगी हमारा large library and frameworks java की library बहुत बढ़ी अगर आप सीखने जाएंगे तो आपको बहुत कुछ सीखने मिलेगा और इसमें framework भी होता है मतलब पहले से जावा ने बहुत सारे source code कर रखें आपको बस उन्हें use करना आना चाहिए अपने project के लिए तो यह हो गया जावा programming language हम क्यों सीखें अभी एक और question arise होता है कि why Java so popular अभी जो feature हमने डिसकस किया उसी वजह से जावा programming language बहुत ही popular है सबसे पहले popular होने का reason कि आप इसमें software बना सकते हैं second reason क्या है कि आप website भी बना सकते हैं Java से reason number third क्या है कि आप अगर mobile apps भी चाहें तो Java से बना सकते तो यह सारा काम आप Java से कर सकते हैं इसी वजह से जावा programming language आज के time में बहुत ही popular है Java के इस full course में अब हमारा topic है introduction to Java तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे what is Java Java क्या होता है अगर आप interview देने जा रहे हैं तो आप से यह question जरूर पूछा जाएगा full explanation मतलब इसका introduction भी देखेंगे syntax भी देखेंगे पहला प्रोग्राम भी बनाएंगे ठीक है जेडी के इंस्टॉल करके दिखाएंगे सारी चीजे तो जावा क्या होता है Java is a class based high level object oriented programming language developed by James Gosling and his friends in the year 1995 Java class based programming language मतलब इसमें आप बिना class के एक single line का code भी नहीं लिख सकते आपको class बनाना ही पड़ेगा high level का मतलब क्या होता है कि Java high level भी है तो high level वह language होता है जो कि English से काफी ज्यादा relate करता है और जिसे as a human being हमें सीखना काफी ज्यादा आसान हो सीखना और समझना उस language को हम high level language कहते हैं जो English और mathematics के काफी करीब होता है object oriented programming language है क्योंकि जाइर सी बात है अगर class रहेगा तो उसका object बनाने ही पड़ेगा तो इस जावा programming language को 1995 में जेम्स गोजलिंग के द्वारा बनाया गया था साथ ही साथ इनके दो फ्रेंड्स थे जो कि जेम्स गोजलिंग की काफी मदद की थी इस language को बनाने में ठीक है यह हो गया जावा क्या होता है अब आपको याद क्या रखना जावा पढ़ने से पहले जब इस टाइमपर उसे जावा का 1 वर्जन बोला गया था लेकिन वर्जल्ट कया है पॉर्स वार स्ट्राव जेलिंग के द्वारा पहले जावा सन माइक्रो सिस्टम का प्रोड़क्ट था ठीक है सन माइक्रो सिस्टम नहीं जावा को बना था जिसमें जेम्स गोजिलिंग और उनके फ्रेंड्स एज डेवलपर थे बात आपको और याद में रखने अपने माइंड में 2010 तक 2008 यह जो हमारा जावा प्रोड्राम लेंग्विज अब ही अमारा जो जावा है वो औरेकल का पार्ट है जब हम आपको जेडिके इंस्टॉल करके दिखाएंगे अपने कंप्यूटर सिस्टम में तो आप देखिएगा हम इसी औरेकल की वेबसाइट से जेडिके डाउनलोड करेंगे ठीक है क्योंकि जावा औरेकल का ही पार्ट ह और यह पी तो वहाँ पर यह में जाएंगे तो जावा प्रोजाणी का सिंट्यक्स क्या मतलब लिखने का त्रीकर क्या सबसे पहले आपको क्लास यहां पर लिखना पड़ेगा और class का एक name provide करना पड़ेगा नेम यहां पर कुछ भी ले सकते हैं class का आपकी मर्जी फिर आप देखेंगे class में यहां पर यह जो है इसको बोलते हैं open curly bracket और यह हो गया हमारा close curly bracket और इसी curly bracket के अंदर हमारा सारा source code होता है तो class के अंदर एक method होता है जिसको हम कहते है main main एक method है यहीं से Java programming language का execution प्रोग्राम का जो execution वो start होता है यहीं पर end होता है main में दीखें यानि प्रोग्राम का starting point और ending point main method होता है तो main method को public क्यों रखा गया है सबसे पहले आपके mind में यहीं question आता होगा public इसलिए रखा गया क्योंकि जब हम program को compile कर देते हैं जब हम run करने के लिए जाते हैं तो program को run कौन करता है हमने आपको बता था jvm jvm करता है तो jvm program को बाहर से execute करने के लिए आता है तो अगर main method public नहीं रहेगा तो यह सारा code run नहीं होगा जो main method के अंदर लिखा हुआ है और main method ही starting point होता है जावा program का तो अगर main method public नहीं रहेगा इसका मतलब jvm इस code को execute नहीं कर पाएगा इसी वजह से इसे public रखा गया है main method static है ताकि बिना object बनाए इस class का हम main method में जो भी code लिखे हैं उसे execute कर सके वोईड है वोईड का मतलब हमें कुछ भी value return नहीं करना पड़ेगा और main method में जो भी parameter में हम यहाँ पे pass करते हैं इसको हम बोलते है parameter ठीक है यह parameter section है तो जो भी चीज हम parameter में यहाँ पे pass कर रहे main method से उसको हम बोलते है command line argument तो यहाँ पे आप जो string देख रहे हैं यह क्या यह एक predefined classes जावा में classes को पहचानने का तरीका होता है first later capital होता है और यह args एक array variable है इसका नेम आप कुछ भी रख सकते हैं ठीक है string को as a data type भी java में use किया जाता है जब हम string chapter पढ़ेंगे तो वहाँ पे हम cover करेंगे detail में तो यह हो गया कुछ भी description प्रोवाइड करने के लिए comment यूज करते हैं तो दो तरीके से जावा में आप comment यूज कर सकते हैं पहला होता है single line comment इस तरीके से आप लिख सकते हैं double forward slash से और second होता है multi line comment इसको इस तरीके से आप लिखेंगे forward slash एक single रहेगा उसके बाद star और यहां पर आप जो भी लिखेंगे वह हमारा program का description होगा और यहां पर close हो गया यह हमारा multi line comment तो comment को compiler के द्वारा totally ignore किया जाता है यह execute नहीं करता है comment ठीक है तो हम चलिए अभी क्या करते हैं अपने computer system में Java को install कैसे करना है वो देख लेते हैं हमें अपने computer system में दो चीजे install करनी पड़ेगी सबसे पहले हमें JDK 16 जो की अभी का latest वर्जन जावा का इसे install करना पड़ेगा क्योंकि बिना इसके हम कुछ भी code नहीं कर सकते जावा का JDK मतलब Java development kit यह हमें वो सभी kit provide करता है development से related जिससे हम Java developer बन सकते हैं और Java में हम काम कर सकते हैं तो JDK install करने से हमारा सारा काम हो जाएगा लेकिन coding करने के लिए फिर हम install करेंगे Eclipse IDE को अपने computer system में Eclipse IDE install करने से फायदा क्या होगा कि हम बहुत ही असानी से code कर पाएंगे IDE के अंदर और compile on run करने में हमें ज्यादा दिक्कत नहीं होगा तो IDE का मतलब होता है integrated development environment ठीक है यह हमें provide करता है उससे पहले आपको Java programming language के बारे में कुछ history भी पता होनी चाहिए जो कि क्या होता है इंटर्वी में पूछा जाता स्टार्टिंग में Java language का नाम था ओक बाद में इस नेम को रिप्लेस करके language का नाम बदल के क्या रख दिया गया बाद में यह हो गया Java तो यह जो ओक था ना यह पहले से ही कई country का national symbol था ठीक है उसके बाद यह एक technology से भी बिलॉंग कर रहा था एक company का भी नेम था तो हमारे जो जावा के कोफी का नाम था जावा तो हमारे डेवलपर जेम्स गोजलिंग ने सोचा कि जावा कहीं पर और यूज नहीं किया जा रहा यह नेम हम क्योंने अपनी programming language का नाम जावा रख देते हैं और सबसे इंट्रेस्टिंग बात जावा का कोई भी फुल फॉर्म नहीं होता है ठीक है इसलिए आप ध्यान से अगर देखेंगे तो जावा programming language का जो लोगो हो यानि सिंबल है वो एक कोफी का कप है क्योंकि यह जो हमारा जावा है यह इंडोनेसिया का द्वीब था जहां पर पहला कोफी हुआ था उस कोफी का नाम था जावा तो हमारे डेवलपर जेम्स ने अपनी language का नाम रख दिया जावा यह जो पहले नेम एक बनते हैं और इसका extension है .java ठीक है जब हम फर्स्ट प्रोग्राम आपको बना के दिखाएंगे जावा का तो आप देखेगा extension हम .java ही लगाएंगे तो उससे पहले हम क्या करते हैं JDK और Eclipse IDE को चलिए इंस्टॉल करते हैं अपने सिस्टम में तो java JDK कैसे install करेंगे अपने computer system में सबसे पहले आपको अपना browser open करना है और आपको JDK डाउनलोड करना पड़ेगा तो आपको लिखना पड़ेगा यहाँ पर java JDK download बस आप इतना ही लिखके enter press करेंगे तो आप देखे पहला नंबर पर जो link का रहा है आपको इसी पर click करना है जैसे ही आप इस पर click मैंने आपको बताया था java जो है oracle का ही product है तो देखिए हम JDK download करने के लिए आए हैं लेकिन oracle की website में तो अभी देखे यहाँ पर JDK का latest version आ चुका है JDK 17 मैंने एक मैने से लगभग चेक आउट नहीं किया था तो मुझे लगा कि 16 ही latest version है लेकिन यहाँ पर 17 आ चुका है तो आप यहाँ से latest version चेक कर सकते हैं तो मुझे Windows operating system के लिए करना है तो मैं यहाँ पर click करूंगा और मुझे EXE file download करनी है तो मैं इस पर click करूंगा जैसे ही मैंने click कर आप नीचे देखिए downloading start हो चुकी है Ctrl J प्रेस करते हैं तो मैं क्या कर रहा हूं इसको cancel कर दे रहा हूं क्यूंकि मैंने क्या किया है इसे download कर लिया है आप यहाँ पर देख सकते हैं तो अभी मुझे करना क्या पड़ेगा मुझे इस EXE file में click करना पड़ेगा तो जैसे EXE file पर click किये हैं अभी हमारे पास yes no का permission बोलेगा तो yes करिएगा minimize करते हैं इसको और अभी हमारे पास installing का pop-up box आ चुका है next करना है हमें next status देखिए JDK का installing start हो चुका है यह जादत जादत 10 से 15 seconds लेगा install होने के लिए install होने के बाद भी आपको बहुत सारी चीजे इसमें add करनी है environment variable का path आपको set करना पड़ेगा तो आप बने रहेगा अभी करते हैं इसको close तो install हो चुका अब हम क्या करेंगे environment variable का path set करेंगे सबसे पहले यहाँ पर search bar में आएंगे यहाँ पर हम लिखेंगे environment the system variables इस पर click करो आप ठीक है click करने के बाद आपको environment variable में click करना है फिर आप यहाँ पर system variables में path में click कर ये और edit पर click कर दीजए अभी आपको करना क्या है इस PC में जाना है हमारा c drive में install हुआ है program files के अंदर java यह देखिए jdk 17 तो इस पर click करेंगे bin folder तो bin folder तक हम क्या करेंगे यहाँ से path copy कर लेंगे copy किया हमने अब यहाँ पर आएंगे new पर click करेंगे और यहाँ पर paste कर देंगे paste करने के बाद ok तो आप देखिए हमारा path यहाँ पर jdk 17 के लिए लग चुका है अब हमें करना क्या है हमें एक काम और करना पड़ेगा यहाँ पर हम new पर click करेंगे और variable एक बनाएंगे अपने से जैसे java underscore home सब आपको capital में ही लिखना है और यहाँ पर भी हमें एक path देना पड़ेगा तो देखो यहाँ पर हम jdk का एक step पीछे यहां तक का भी हम location copy करेंगे और यहां पर आके हमें करना क्या है पेस्ट करना है फिर ok यहां पर भी ok और ok हमारा काम हो गया अगर आप देखना चाहते हैं तो आप अपना cmd open करिए और open करने के बाद आपको लिखना है java c iphone version तो अगर आपके system में यहां पर java c 17 दिखा रहा है इसका मतलब java jk 17 आपके computer system में successfully install हो चुका है अब हम क्या करते है Eclipse IDE कैसे download और install करना आपको बो बताते हैं आपको करना क्या पड़ेगा सबसे पहले आपको google में यहां पर search क्या करना आपको search करना है Eclipse IDE download बस इतना ही search करिए और पहली वाली website पर चले जाए यह जो link है downloading का मैं video के description में provide कर दूँगा आप यहां पर क्या करो download वाले orange button पर click कर दो जैसे ही आप यहां पर click करेंगे आपके सामने एक और window open होगा ठीक है तो थोड़ा सा इंतिजार करते हैं एक से दो सेकेंड में यह open हो जाएगा यह आपके internet के उपर depend करता है ठीक है तो wait करते हैं तो यहां पर देखे यह open हो चुका तो आप download वाले button पर करना क्या आपको click करना जैसे ही आप download वाले button पर click कर देंगे नीचे साइड में आपके downloading यहां पर देखे start हो चुकी है Ctrl J प्रेस करें और यह देखे Eclipse IDE का हमारा downloading स्टार्ट हो गया मैंने इसे भी download कर रहा है तो हम क्या करेंगे? Cancel कर देंगे अभी अपना browser close करेंगे This PC में चलते हैं और Downloads वाले section में यह देखे मेरा Eclipse IDE यहां पर है तो double click करेंगे इसको install करने के लिए बाकी की चीज minimize तो यहां पर Eclipse IDE का installation का pop-up box से आपके सामने इस तरह से खुल जाएगा तो आपको करना क्या? इसे install करने के लिए थोड़ी सी आपको यहां पर सावधानी बरतनी पड़ेगी तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा इस सब चीज कट कर दे इस सब चीज कट कर दे वीडियो चलने दे वहां पर चुप हो यह थे तो चल जाएगा चल जाएगा जैसी इधर घुमा तो यह था आगिया था लोगे इस्टार्ट कर गोई आप यहां पर देखिए बहुत सारे options आपको मिल जाएगा तो आपको करना क्या है सबसे उपर वाला में Eclipse IDE for Java developers को select करना है इस पर click करो और install पर आप click कर दो तो यह आधा घंटा या फिर एक घंटा भी time ले सकता है complete install होने के लिए तो थोड़ा जा इसको time देते हैं जब यह complete install हो जाएगा तो हम क्या करेंगे इसमें first Java program बनाके दिखाएंगे Eclipse IDE में उससे पहले आप उपर में notice किया है क्या यहां पर देखे हमारा JDK 17 selected है इसका मतलब JDK 17 के थुरू ही हमारा program compile और run होगा इस Eclipse IDE में ठीक है ध्यान दीजेगा इस बात को ने तो आपको लगेगा कि JDK हम क्यों download और install किये क्योंकि JDK ही हमें वह सारा tool प्रवाइड करता है जिससे हम Java language के साथ काम कर सके तो देखो यह मेरा installing लगवग complete होने वाला है क्योंकि मेरे पास क्या है मेरे गर में wifi लगा हुआ है तो मेरा internet speed काफी जादा है तो हो सकता है यह आपके internet पर depend करे कितना time लेता है तो time जरूर दीजेगा इसको launch पर click करेंगे जैसे हम launch button पर click करेंगे हमारा eclipse IDE हमारे सामने क्या होगा open हो जाएगा इस तरह से यह open होगा desktop में इसका icon भी आपको 100 होने लगेगा मैंने पहले ही install करके रखा था तो मैंने इसका icon delete नहीं किया था नहीं चाहता हो कि यहां पर आए मैं क्या करूँगा desktop में एक folder create कर लूँगा और उसका name मैं दे देता हूँ java full course ठीक है क्योंकि यह हमारा video है java full course का यहां पर java full course मैंने अपने folder का name दे दिया अब हम क्या करेंगे इसी folder को select करेंगे workspace के लिए तो browse करेंगे उसके बाद desktop यह देखो मेरा folder है java full course जो अभी अभी बनाया select folder उसके बाद launch पर click कर देंगे जैसे ही इतना काम करने के बाद आप click करेंगे आपका Eclipse IDE आपके सामने open हो जाएगा तो थोड़ा से यह time लेगा opening के लिए भी होने के बाद आपके सामने Eclipse IDE का welcome page आज आएगा यह welcome page है तो आपको करना क्या है program बनाने के लिए file में जाना है new को आप select करेंगे उसके बाद आपको करना क्या java project पे click करेंगे आप फिर यहाँ पे project का आपको name लेना है कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे जो भी selected है हमें इससे कोई मतलब नहीं हम क्या करेंगे अभी finish पे click कर देंगे तो यहाँ पे don't create करेंगे कोई जौरत ने create करने का तो अभी हमारे सामने यहाँ पे आपको करना क्या है click करना है तो यहाँ पे देखिए यह हमारा java full course का project है इसको थोड़ा सा expand करिए यहाँ पे तो आप देखिए src यहाँ पे आपको करना क्या src में ही हमें प्रोग्राम बनाने है तो right click करेंगे इस पे उसके बाद new और अभी हम जाएंगे class ठीक है तो यहाँ पे हम क्या लेते है class का name लेते है हम first यह हमारे class का name है और package हम by default रहने देते हैं आप चाहाँ तो अपना खूद का package बना के भी coding कर सकते हैं लेकिन मेरा default package ही रहेगा मुझे main function चाहिए coding करने के लिए मैंने इस पे tick कर दिया अब क्या करेंगे finish जैसे हम finish किये यहां पर देगे coding window आ चुक है क्या करेंगे इसको maximize एक second maximize यह किस तरह से maximize होगा ऐसे ही कर देता हूं कोई दिखकत नहीं है तो अभी देखो इसका font size काफी छोटा है हमें करना किया font size सबसे पहले थोड़ा सा increase करना है window में जाएंगे preferences उसके बाद आपको यहां पर search करना है आपको search करना है font ठीक है तो color and font का आपको option दिखेगा यह वाला इस पर आप click करो फिर आप करेंगे क्या basic में जाएंगे basic में आने के बाद आपको text font पर click करना है और edit करना है font size 20 कर देते हैं ठीक है OK काफी है इतना apply apply and close तो आप देख सकते हैं font size हमारा increase हो चुका है class का name first है और हमारा public static void में Java का syntax है अब मुझे करना क्या एक message print करना तो कैसे करेंगे हम हम message print करेंगे हम लिखेंगे system.out.println यहां पर देखेंगे suggestion भी मिलता है IDE का यही खुबसूरती होता है तो सबसे पहले इस line को मैं समझा देता हूं system java में predefined class है जो की java के lang package में यहां पर आप देख सकते हैं out हमारा output के लिए use करते हैं println एक function है method है predefined method है अगर आप print भी लिखेंगे तो चलेगा lnm new line के लिए use करते हैं तो अगर मैं यहां पर message देना चाहूं java full course यह हमारा message है ठीक है और इस program को अम मैं करूँ run तो run करने का बहुत सारा तरीका है यहां पर देखे run button आपको मिलेगा आपको करना क्या है run पर click कर देंगे तो आपका code run होगा ok कर दो यहां पर देखे java full course output आ चुका है इस output window को आप minimize कर सकते हैं इस तरह से permanent नीचे set कर दो ठीक है output यहां पर देखे आ चुका है output एक और तरीका होता इसको run करने का right click करो उसके बाद run as java application तो यहां पर देखे फिर से हमारा output आ चुका है तो इस तरह से हमने अपना पहला प्रोग्राम बनाया Eclipse IDE में मैं Eclipse IDE इसलिए use नहीं करता हूं क्योंकि मुझे अपने computer की screen भी record करनी होती है तो इससे क्या होता है system का performance काफी ज्यादा slow हो जाता है hang करने लगता है तो आप लोग comment करते हो कि आप Eclipse IDE use क्यों नहीं करते मुझे बहुत पसंद है मैं जब भी personal coding करता हूं तो Eclipse IDE में ही करता हूं अगर आपको भी java developer बनना है तो आपको Eclipse IDE ही use करना है तो यहां पर देखना चाहेंगे हम अपने इस folder में जो कि Dextro में बनाए थे आप देखिए यहां पर java full course win folder के अंदर जाएए यह हो गया हमारा class file जिसको हम byte code कहेंगे इसको अगर हम open करें तो क्या हमें कुछ समझ में आएगा देख लेते हैं समझ में आता है कि ने notepad में open करता हूँ यह देखो हमारे program का जब हम program को compile किये न तो यह file बना इसको हम .class file यानि byte code कहते हैं तो इसको समझना हमारे लिए नमूमकिन है इसको कौन समझेगा jvm जो कि Java program को run करेगा जो कि हमारा interpreter है हम आपको step by step समझाएंगे लेकिन उससे पहले आपको अभी लगता होगा कि Java compiler और interpreter तो हमने देखा ही नहीं तो मैं आपको दिखा देता हूँ Java compiler और interpreter हम क्या करते हैं notepad में भी पहला program है तो आपको notepad में भी coding करके दिखा देते हैं हम क्या करते हैं क्लास बना लेते हैं first नाम का ठीक है यह हमारा class है क्योंकि आप beginner है तो आपको सभी चीज़े आनी चाहिए public static void main उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है देखो notepad की खासित क्या कि आपको सारी चीज़े यहाँ पे खुछ से लिखनी है args आप चाहिए इसका नेम कुछ भी ले सकते हैं मैं अपना नेम लेता हूँ कोई दिक्कत नहीं है चलेगा फिर क्या करेंगे यहाँ पे output के लिए system eclipse में हमें suggestion मिल रहा था लेकिन यहाँ पे कुछ भी suggestion नहीं मिलेगा यहाँ पे अपना पुराना message दे देते हैं hello world ठीक है उसके पार dot dot यह हो गया अभी क्या करते है काली bracket की body close करते हैं हमारा code ready है इसको हम करते हैं save save as कर लेते हैं dext of location पे class का किस नाम से save करें first name से save करते हैं तो अभी देखो यह save हो चुका अब क्या करेंगे इस program को compile और run करेंगे cmd सबसे पहले dextro में चले जाते हैं यह approach भी अच्छा है तो अभी हमें करना क्या पड़ेगा प्रोग्राम को compile करने के लिए Java के पास compiler होता है जिसको हम बोलते है Java C फिर आपको लिखना पड़ेगा आपके class का name तो यहां पे class का name हमारे क्या है फाइल को open करके देख लेते हैं class का name है first तो हम क्या करेंगे यहां पे लिखेंगे first फिर .java आपको लिखना ही है enter मारिए तो यहां पे देखिए error file not found हमें एक error मिल चुका यह क्यों मिला है मुझसे गलती क्या हो गई कि यह program run नहीं कर रहा है क्योंकि मैं जब इस file को save कर रहा था तो मैंने .java extension नहीं दिया मुझे करना क्या पड़ेगा इसको .java extension से ही save करना पड़ेगा क्योंकि जो java compiler होता है उसको सिर्फ java file ही चाहिए तो class का name .java नाम से हम क्या करते हैं इसको save करते हैं अभी यह save हो चुका है अभ क्या करते हैं इसको recompile तो यहाँ पे देखे successfully जैसे ही compile हुआ हमारा .class file बनके आ गया यह .class file बिलकुल वा ऐसा ही है जैसा हमने आपको Eclipse IDE में दिखाया था यहाँ पे देखे इसको सिर्फ jvm समझ सकता है तो अभी jvm का काम स्टार्ट होगा अब रन करने के लिए हम लिखेंगे java class का नेम क्या है first यह हमारा compiler था और यह हमारा jvm है जो की program को अब interpret करेगा और हमें output देगा तो यहाँ पे देखी output आ चुका है hello world तो अभी यह जो program हमने आपको बना के दिखाया java का first program इस program का compilation and execution process चलिया step by step समझते हैं कि अगर हम कोई भी java का program बनाते हैं तो वो कितना step से गुजरता है अब हम समझते हैं कि जो program अभी हमने practically देखा first java program उस program का compilation and execution process क्या था कोई भी java का program अगर हम बनाते हैं तो वो कितना step से गुजरता है चलिये हम समझते हैं सबसे पहले जब हम program बना रहे थे तो हम file का नाम दिये था first dot java जो भी dot java से file बनती है उसको हम कहते हैं source code ठीक है वो होता है हमारा source code जब इस source code को हम compiler को submit करते हैं compiler मतलब Java से मतलब Java compiler तो Java compiler जब source code को compile करता है dot java file को तो वो बन जाता हमारा byte code dot class file को ही हम कहते हैं byte code और यही dot class file यानि byte code हमें security provide करता है जिसे केवल यह jvm ही समझ सकता है और कोई नहीं समझ सकता तो यह dot class file का length होता है 8 bits 8 bits मतलब 1 byte इसलिए इसको कहते हैं byte code फिर इस byte code यानि dot class file को हम interpret करने के लिए jvm interpreter को submit करते हैं तो jvm क्या करता है इसको interpret करके हमें output provide करता है तो हम यहाँ पे अपने program का result देखते हैं तो हमने क्या देखा था अपने program का result जो message हम display करवाए थे वो print हो गया था इसी वजह से जावा programming language एक platform independent language है कैसे माल लिजे आपने यह जो file create किया dot java आपने computer system में इसे create किया जिसमें क्या है Windows 7 operating system है अब एक बार अगर आपने इसे compile कर दिया dot java file को और बन गई dot class file तो इस dot class file यानि byte code को आप दुनिया की किसी भी कोने में किसी भी computer system मिले जाए आप run कर सकते हैं इसी वजह से Java होता है platform independent माल लिजे इस system में क्या है इस system है Linux operating system और जबकि जिसमें आपने प्रोग्राम बनाया था उसमें windows 7 था फिर भी कोई दिक्कत नहीं है आपका प्रोग्राम 100% execute करेगा ठीक है यही feature Java का बनाता है Java को platform independent अब आगे बढ़ने से पहले हम फिर से Java full course में अपने syllabus को चेक कर लेते हैं कि अब हम क्या पढ़ेंगे सबसे पहले अब हम data type पढ़ेंगे data type क्या होता है साथ हम variable को भी cover करेंगे फिर हम data type और variable का practical देखेंगे practical देखने के बाद keyword क्या होता है Java keyword के बारे में हम जानेंगे यह identifier क्या है identifier को भी हम समझेंगे ठीक है बढ़िया फिर हम देखेंगे जावा में input और output क्या होता है कैसे runtime में input लेते हैं और output को कैसे display करते हैं तो चलिए सबसे पहले इन chapters को हम cover करते हैं practically और theoretically फिर आगे भी हम move करेंगे What is data type, data type क्या होता है, full explanation मतलब कितने types का होता है, practically सभी चीज़ों को हम देखेंगे तो चलिए start करते है data type का काम क्या होता है, data type specify the different type of values that are stored on the variables data type हमें यह specify करता है कि किस तरह की value variable ने store करके रखी है क्योंकि यह जो variable होता है, यह किसी भी तरह का value को store करके रख सकता है तो किस तरह का value इसने already store करके रखा हुआ है, अगर हमें पता करना हुआ तो हम data type से ही पता करते है और data type हमें यही बताता है, बस यही काम होता है data type को और जब भी हम कोई variable बनाएंगे तो यह compulsory है कि हम data type उसका जरूर दें इसलिए आप समझेगा हर प्रोग्राम में हम data type यूज़ करेंगे, इतना important concept है यह तो Java में data type कितने types का होता है, अभी आपको हम वो बता देते हैं सबसे पहला होता है primitive data type, ठीक है, second होता है non primitive data type, यही दो type का data type होता है तो primitive की अगर बात करें तो इसको again two part में बाटा गया है, numeric and non numeric part में तो numeric data type में आ जाते हैं, byte, short, int, long, double, float और इधर इनका size लिखा हुआ, ठीक है byte, 1 byte, short, 2 bytes, int, 4 bytes, long, 8 bytes, double का size 8 bytes, float का size 4 bytes अगर non numeric की बात करें तो यहाँ पे आपको care data type मिलेगा, जिसका size होता है two bytes, boolean, जो की एक bit इसका total size होता है, ठीक है, अब non primitive क्या होता है non primitive data type में आप का जाएगा class, array, string, इसके लाबा भी और बहुत कुछ आते हैं, जैसे set, q, ठीक है, list, यह सभी हमारे non primitive data type हो गए, तो इस java के full course में हम क्या करेंगे, हर एक data type को practically implement करके आपको दिखाएंगे, अगर आप इस video को देख लेते हैं, तो आप सारे data type का practical भी देख पाएंगे, तो अभी चलो हम variable क्या होता है, वो पढ़ लेते हैं, फिर हम क्या करेंगे, data type variable का साथ में practical देखेंगे, java के इस full course में, अब हम बढ़ेंगे अगले topic की और जिसका नाम है variable, java में variable क्या होता है, कितने types का होता है, variable का मतलब क्या है, सब चीज हम देखेंगे, तो देखते हैं, variable is the name of memory location, variable का इस से अच्छा definition आपको कहीं नहीं मिलेगा, variable जो होता है, memory location का name होता है, where we stored different types of value, जहाँ पे हम अलग-अलग तरह की value को क्या करते हैं, store करते हैं, इसका मतलब क्या हुआ, नाम से ही पता चड़ रहा है, variable, इसका मतलब vary plus able, variable मतलब ये change हो सकता है, जैसे, अगर मान के चलिए, मेरे पास एक number integer, number 10, मुझे इसे computer memory में क्या करना है, store करना है, इसदर बनाते हैं, हम computer, ये हमारा computer system हो गया, अब इस 10 को मुझे क्या करना, computer system में ये हो गया हमारा memory, और इसका ये हो गया, 1000, मान लिजे address, कुछ भी address हो सकता है, memory location का, तो मान लिजे मुझे इस 10 को computer memory में यहाँ पे store करना है, ठीक है, तो मैं नहीं कर सकता, क्यों, क्योंकि ये 10 क्या है, जावा को समझ में ही नहीं आएगा, ठीक है, तो जावा बोलता है कि 10 का एक name provide करो, तो हम क्या बोलते हैं, फिर हम इसका एक name देते हैं, मान लिजे हमने द store नहीं होगा, क्यों, क्योंकि memory को, value को store होने के लिए space चाहिए, memory चाहिए, तो इसे memory कौन provide करेगा, इस variable को data type, तो इसका type क्या है, ये number है, मतलब इसका type है, int, जैसे ही हमने लिखा यहाँ पे int, अभी ये 10 हमारा इस memory में आके store हो जाएगा, और इसके लिए 4 bytes का memory बनेगा, 4 bytes का memory इसको लिए computer में provide किया जाएगा, और इस 10 का, ये जो address 1000 है, इस address का, इस location का नाम क्या, इस location का नाम हो गया A, क्यों, क्योंकि इस 10 को हमने variable A में देखे, यहाँ पे store करा दिया है, तो इस A की मदद से ही हम इस 10 को computer memory में store कर पाए, अब अगर इस value को हमें माली जे access करना हुआ, यहाँ से fetch करना हुआ, तो हम क्या कर सकते हैं, इसी variable की मदद से, इसे computer memory से use कर सकते हैं, use करने के लिए system.out.println, और यहाँ पे आपको A को print करना होगा, तो जैसे हम A को print करेंगे, यह 10 value प्रिंट हो जाएगा, क्योंकि A का value ही 10 है, तो variable के बिना नहीं आप कुछ computer memory म सकते हैं, simple concept, और variable change हो सकता है, इसकी value change हो सकती, जैसे अभी 10 है, अगर अगले ही line में हम लिख दे, पलस पलस A, इसका मतलब अभी इसका value हो गया 11, ठीक है, इस तरीके से, तो चलिए हम देख लेते हैं कि Java में कितना type का variable होता है, local variable, static variable, instance variable, और final variable, four types का variable होता है Java में, तो local variable ऐसा variable होता है, जो किसी block के अंदर होता है, जैसे किसी method के block के अंदर अगर कोई variable है, तो वो हो गया local variable, या फिर किसी conditional statement के अंदर कोई variable है, if, if, else, इस तरह statement के अंदर कोई variable लिखा हुआ, तो वो भी local variable होगा, local variable मतलब किसी method या फिर किसी block के अंदर लिखा हो, वो होता local variable, static स्टाटिक वेरियेबल ऐसा वेरियेबल होता है जिसमें स्टाटिक कीवर्ड लगा हुआ होता है इंस्टेंस वेरियेबल ऐसा वेरियेबल होता है जो कि सभी मेथट्स और सभी ब्लॉक के बाहर लिखा होता है सिर्फ और सिर्फ क्लास के अंदर अगर कोई वेरियेबल क्लास की body के अंदर है लेकिन सभी methods की body के बाहर है और class के अंदर है वो होता है instance variable और final variable ऐसा variable होता है जिसकी value को हम change नहीं कर सकते तो अभी हम practical देखेंगे तो local static और instance variable को cover करेंगे इन्हें practically implement करेंगे final variable जब हम interface पढ़ेंगे जाबा में वहाँ पर हम इसको भी देख लेंगे तो चलिए practical देखते है local static और instance variable का यह हमारा previous वाला program है यानि first java program अब हम second program बनाएंगे data type और variable का तो उसके लिए हमें नया class file बनाना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे project explorer में जाएंगे और यहाँ पे src में right click करेंगे new फिर हमें class को select करना है तो class का name यहाँ पे हम ले लेते हैं second क्योंकि यह हमारा second program है main function हमें चाहिए tick कर देंगे और finish तो यहाँ पे देखे हमारे लिए एक second नाम का class बनके आ चुका है क्योंकि हमने इसी नाम से file बनाया है dot java उपर में देख सकते हैं class को public रखना optional है ठीक है आप रख भी सकते हैं नहीं वह you can और you can't तो यहाँ पे इस line का कोई काम नहीं है मिटा देते हैं इसको अब बनाते है variable types of variable की बात मैंने की थी copy वाले notes में ending में ठीक है तो अगर हम यहाँ पे variable बनाते है int a equal value देते है 10 तो यह जो variable है इसको हम कहेंगे instance variable तो comment section में यहाँ पे हम लिख रहे है instance variable तो सबसे पहले इस comment को मैं आपको बता दूँ यह comment क्या होता है java में comment में जो भी लिखेंगे हमारा java compiler उस section को ignore करता है तो अगर आप double forward slash use करेंगे और उसके बाद कुछ भी लिखेंगे तो वह comment का part हो जाता है और यह compiler दुआरा totally ignore किया जाता है ठीक है यह बस programmer अपने समझने के लिए लिखते हैं जैसे यहाँ पे मैंने लिख दिया int a equal 10 बगल में मैंने instance variable लिख दिया कोई भी देखके समझ जाएगा कि यह instance variable है ठीक अब एक और variable अगर मैं बनाओं जैसे हम बनाते हैं double type का variable ठीक है double be equal इसमें value देते है 20.5 मैंने आपको बोला ही था कि जो variable होता वह अलग-अलग अलग-णलग तरह की value को इसटोर करने के लिए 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 और data type क्या करता है उस अलग-अलग तरह की value को जो variable ने store किया उसका type स्टोर किया करता है यहँ पे इसका type यह double data type specify कर रहा और a variable अलग value लिए भी variable अलग value लिया है इसको हम charging पे लगा देते हैं अपने laptop को ठीक है कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे हम use करेंगे static keyword क्यूंकि मुझे इसे static variable बनाना है तो यह बन गया हमारा static variable यहाँ पे मैं लिखूंगा static variable क्यूंकि इस variable को जब हमने बनाया तो आगे में देखे static keyword यूज है अब main function के अंदर आते हैं main method में अगर हम variable बनाते हैं हम लिखते हैं यहाँ पे एक और variable दूसरा बनाते हैं जैसे boolean type का variable बना देते हैं ठीक है boolean c equal क्या लिख देते हैं यहाँ पे 1 ठीक है तो यह क्या है यह हमारा local variable लोकल variable ठीक है आप चाहें तो यहाँ पे true भी लिख सकते हैं ठीक है true को as a literal यूज कर सकते हैं as a constant value तो यह हो गया हमारा types of variable अब इन्हें print कैसे करेंगे access कैसे करेंगे simple है ठीक है यह main function के अंदर यहीं पे रहेगा हमें लिखना पड़ेगा system class.out.print सबसे पहले हम a को print करेंगे तो मैं आपको बता दू यह जो a है यह class का variable है यानि instance variable class का ही part होता है तो यह बिना object का नहीं access कर सकते हैं हम इसको तो इस instance variable को access करने के लिए हमारे पास class का object होना चाहिए तो object कैसे बनाते हैं बड़ा ही simple object बनाना आपको लिखना पड़ेगा class का name second उसके बाद एक variable का name हम ले ले लेते हैं s new keyword object के लिए फिर से हम लिखेंगे second तो अभी हमारे पास class second का s नाम का object आ चुका है इस object के थुरू ही हम इस instance variable को क्या कर सकते हैं access कर सकते हैं अब हमें करना क्या है सभी variables को access करना है तो यहां पे print ln लगा देते हैं तो इसी line को copy करेंगे उसके बाद यहां पे चपका देंगे paste paste static variable directly हम access कर सकते हैं इसके लिए किसी भी object की कोई ज़रूरत नहीं है इसी तरह local variable के लिए भी कोई object की ज़रूरत नहीं है program ready है अब क्या करते हैं इसको run करते हैं यहां पे click कर देते हैं तो देखें यहां पे output आ चुका है 10 instance variable का output 20 static variable का output और यह true हमारा boolean variable का output तो यहां पे data type का भी practical हुआ यह int double और boolean हमारा data type है और हमारा यह variable abc variable है जो की अलग-अलग तरह की value को store कर सकता है variable और इसी अलग-अलग तरह की value को specify करता है data type तो यह simple सा practical हो गया हमारा ठीक है आप चाहां तो और भी यहां पे use कर सकते हैं और इस चीज को आप चाहां तो एक line में भी लिख सकते हैं एक system.out.println के बीच भी लिख सकते हैं आपको plus concatenation operator यूज करना पड़ेगा यहां पे plus हमारा concatenation का काम करता है फिर हम B को print करेंगे फिर हमें बीच में space चाहिए फिर हम क्या करेंगे C को print कर देंगे तो अभी हमारा एक ही line में output आएगा लेकिन space में आएगा plus का मतलब हम यह चाहते हैं कि A का value print हो फिर बीच में space आए फिर B print हो इसलिए ठीक है जावा का full course पसंद आया हो तो वीडियो को like कर दीजे share कर दीजे क्योंकि यह मेहनत आपके लिए है और आपके लिए good news क्या है हम आपको pdf भी provide करेंगे इस theory notes का ठीक है और practical तो आप देखी रहे हैं कितना solid हम बता रहे हैं तो यह keyword क्या होता है चलिए अब हम इसको देखते हैं keywords are the reserve word whose meaning is already defined in the java compiler keywords जितने भी Java में keywords है वो एक reserve word है ठीक है और यह जो भी reserve word है यह Java compiler में पहले ही defined Java compiler को पता है अगर आप कुछ भी reserve word use करते हो तुरंत पकड़ लेगा कि keyword है ठीक है और Java compiler के लिए keyword special होता है क्यों क्योंकि keyword Java compiler में पहले ही defined है predefined word है इसको आप खुद के लिए use नहीं कर सकते हैं अगर आप keyword पढ़ रहे तो आपको यह ला point ध्यान में रखना पड़ेगा we cannot use keyword for our personal use जैसे आप keyword को as a variable use नहीं कर सकते हैं जैसा अगर मन किया आपका मन कर रहा int केर टाइप का हम variable बना ले और इसमें हम क्या करें एक value store कर दें तो आप इस केर को as a variable use नहीं कर सकते हैं ठीक है और नहीं as a method name use कर सकते हो तो simple word में कहा है कि keyword को as a identifier use हम नहीं कर सकते identifier मतलब variable का name method का name यहीं होता है क्योंकि यह reserve word है यह care एक reserve word है Java compiler में पहले ही reserve है और keyword क्या होता है case sensitive होता है case sensitive का मतलब अगर आप ऐसे लिखते हैं int तो यह एक reserve word है मतलब यह keyword है ठीक है Java compiler इसको keyword consider करेगा लेकिन अगर आप capital में लिखते हैं int तो यह एक अलग चीज हो गया इसको आप as a method name as a variable name कुछ भी use कर सकते हैं क्योंकि int नाम का कुछ भी reserve word Java compiler में नहीं है capital int ठीक है case sensitive का मतलब कि अगर आप small में कुछ लिख रहे हैं variable अगर आप small में बनाए हैं तो उसे use आप small में ही करेंगे अगर आप variable small में बनाए हैं use कर रहें capital में तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं ठीक है यहीं होता है case sensitive का मतलब इसी रहे बोला जाता है Java case sensitive language भी है अभी Java में total कितने keywords होते हैं यहां पे list देखिए 50 keyword होते हैं Java में 50 जैसे byte short int long float double void care boolean if else for do while break continue default private protected public extends implements final finally try cash static volatile अगर आप हमारे इस Java full course को वीडियो को complete देख लेते हैं बिना skip किये हुए तो यह जितना भी keywords आप देख रहे हैं इन सभी keywords को practically implement करके आपको दिखाएंगे और अगर इन 50 keywords को आप practically implement कर लिए इसका मतलब आपका Java complete आपने Java सीख लिया import class interface new native instance of package return this switch case go to strict fp anum abstract transient synchronized इतने ही total keyword होते हैं Java में interview में पुछेगा बोलिएगा 50 keywords होते हैं Java में लेकिन अभी यहां पर यह एक star 2 star 3 star 4 star का मतलब क्या है एक star जिसमें लगे हुए हैं इसका मतलब इनका यूज अभी Java में नहीं किया जाता यह बहुत ही legacy हो गए हैं अब Java const or go to 2 का यूज नहीं करता जिनमें 2 star लगा हुआ है इसका मतलब यह Java के 1.2 version में आया यानि JD के 1.2 में यह keyword आया इनम में 4 star लगा हुआ है इसका मतलब यह Java का 5.0 version में आया ठीक है और assert में 3 star लगा है इसका मतलब यह Java का 1.4 version में आया है अब आपको second बात यहां पे देखे star का मतलब भी लिखा हुआ है आप देख सकते हैं second point आपको क्या याद रखना है null true false used as a literal in Java null true false यह तीन भी keyword ही है ठीक है इनका भी special meaning Java compiler में defined है reserve word ही है जिसे आप as a literal use कर सकते हैं यानि as a fixed value आप use कर सकते हैं true false जैसे true one को represent करता है Java में false 0 को null एक ऐसा value है जिसका मतलब nothing होता है ठीक है अगर आप कुछ भी नहीं देते हैं तो वो null by default लेने लगता है तो यह तीन भी keyword है total 50 plus 3 literals आप बोल सकते हैं total Java का यही keywords होता है 53 भी कह सकते हैं लेकिन interview में पूछेगा तो आपको यहीं बोलना है 50 plus 3 literals होते हैं Java में यह हो गया हमारा complete Java का keywords what is identifier अब हम आपको identifier के बारे में बताएंगे कि Java में identifier क्या होता है identify refers to the name of variables methods classes and so on किसी भी variable का name को refer करता है identifier तो आप कह सकते हैं किसी भी variable का name identifier कहलाता है किसी भी method का name identifier कहलाता है कोई भी class अगर हम बनाते हैं तो उसका जो name provide करते हैं वो name identifier कहलाता है example कैसे अगर हम लिखते हैं int a तो यहाँ पर यह जो a है ना method बना रहे है वोईड M1 तो यह जो M1 नाम का method हमने बनाया यह भी identifier है क्योंकि identifier method के name को भी refer करता है अगर हम बनाते हैं class A class का name A है तो यह जो A नाम दिया है हमने class का यह भी identifier है इसके अलावा son में क्या लिखा था अगर हम हम बनाते हैं interface B तो यह BB क्या है identifier है तो यहां पर हम कह सकते हैं कि जितना भी variable होता है वो क्या है identifier है जितना भी method name है वह इंतिफार है जो भी classes हम बनाते हैं उसका name देते हैं वह भी identify is profile пришक नेम फिए identifier है तो यह सब क्या है यह सब identifier लेकिन अभी ध्यान से समझेगा जो मैं कहने वाला हूं क्या सभी identifier variable है यह बात गलत है क्यों क्योंकि identifier में तो variable का name भी आ रहा method का name भी आ रहा classes का name भी आ रहा इंटरफेस का नेम भी आ रहा वो सभी नेम आ रहा जो हम अपने प्रोग्राम में खुच से लिखते हैं खुच से बनाते हैं वो सब प्रोड अडेंडिफार कर आता है तो फिर हम यह नहीं बोल सकते कि पूरा का पूरा अडेंडिफायर वे variable और method भी है जो भी interface का name हम provide कर रहे हैं वो identify है लेकिन यह identifier पूरा identify में यह interface नहीं है ठीक है तो यही होता identifier जो कि किसी भी variable method class या interface के name को refer करता है और यह ऐसा name होता है जो user provide करता यानि जो हम decide करते हैं हम अपने program में खुद से बनाते हैं वही कहलाता है identifier अब हम आपको अपने इस जावा के फूल कोर्स में बताएंगे input and output के बारे में कि जावा में input कैसे लिया जाता है user से यानि runtime में और output कैसे print करते हैं हम तो input के लिए जावा में हम use करते है scanner class तो scanner एक predefined class है तो देखिए इसका भी first letter capital है जितना भी class है जावा में उसका first letter आप capital ही देखेंगे तो यह predefined class जावा के यूटिल package में है इसी लिए जब भी हम इसे use करेंगे हमें import करना पड़ेगा java.util.scanner क्योंकि इस यूटिल के अंदर बहुत सारे predefined classes है लेकिन यूटिल में हमें कौन सा class use करना है scanner इसी लिए dot scanner अगर आप dot star भी लिखेंगे ना फिर भी आपका काम हो जाएगा तो star लिखने से हमारे program का execution slow हो जाता है क्योंकि हमारा जो compiler है वो पूरा यूटिल package में scan करता है तब तक scan करता है जब तक उसे scanner नहीं मिल जाता scanner class इसी लिए जो भी class अब यूज करो ना उसी को dot लगा के लिख दो यहां पर इससे प्रोग्राम का execution fast रहता है और compiler को search करने की ज़ौरत नहीं पड़ती जावा के यूटिल लाइबरेरी में सभी classes को यूटिल package में जो scanner class है उसका syntax क्या लिखने का तरीका क्या है आपको लिखना पड़ेगा scanner उसके बाद scanner class का आपको object create करना पड़ेगा अगर आप इसे यूज कर रहे तब object करने में यहां पे आप कुछ पूर यूज करेंगे वहां पे फिर आप लिखेंगे scanner जो की class का ने में system.in इसलिए क्योंकि अभी हम input ले रहे और जैसा कि हमने पहले ही बताया system क्या system भी predefined class है जावा में ठीक है और यह इन हम input के लिए यूज कर रहे तो यहां पे scanner class में अलग अलग तरह की value हम input लेंगे ठीक है runtime में तो अलग अलग तरह की value को input लेने के लिए scanner class के पास कई predefined method है जैसे अगर आप integer value input लेना चाहते हैं number तब आप next int method यूज करेंगे इसको call करने का तरीका होता है scanner class का object अगर आप string value input लेना चाहते हैं तब आप यूज करेंगे next line अगर आप floating type का value यानि point में fractional value input लेना चाहते हैं तब आप यूज करेंगे next double और भी बहुत सारे predefined method होते हैं scanner class के लेकिन ये तीन बहुत important है जिसका हर जगा यूज किया जाता हर प्रोग्राम में लग भग इसका यूज होता इसलिए ये तीन में थे मैंने ये तीन आप से discuss कर दिया ठीक है जैसे flood के लिए next flood भी होता है अभी output statement कैसे लिखेंगे जावा में output लिखने का तरीगा क्या होता है output के लिए हम use करते है system class system भी एक predefined class है जावा में जो कि जावा के लाइंग package में है और मैं आपको बता दू जावा के लाइंग package को अगर आप import नहीं भी करते हैं फिर भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि यह जावा का by default package होता है लाइंग अगर हम इंपोर्ट नहीं करते हैं तो हमारा जो compiler होता है वह इंटर्नली इसको इंपोर्ट कर लेता है ठीक है इसी लिए इसको बाइड़ पैकेज कहा जाता है तो इस लाइंग पैकेज में भी बहुत सारे इस लिए प्रिदिफाइंड क्लासे से जैसे सिस्टम इस ट्रिंग यह सबी ठीक है तो यहां पर हमें कौन सा क्लास युज करना आपको लिखना पड़ेगा अगर कुछ भी आप प्रिंट करना चाहते हैं स्क्रीन में हमने आपको दो तिन प्रोग्राम में दिखा भी चुका है system.out.print system class है आउट हम आटपुट के लिए यूज कर रहे हैं print एक predefined method है जिसका यूज करके हम कोई भी text message अपने स्क्रीन में print कर सकते हैं number string double किसी भी तरह का value हम print कर सकते हैं इसकी मदद से हैं तो हम क्या करेंगे अभी input output के लिए add to number का program बना के आपको दिखाएंगे जिसमें हम दो number को run time में input लेंगे फिर क्या करेंगे उन दोनों number को add करेंगे तो चलिए simple सा Java program हम बना ही लेते हैं यह हमारा previous वाला program था अब हम क्या करेंगे नया class file बनाएंगे तो प्रोजेक्ट explorer में क्लिक करेंगे उसके बाद java full course हमारा project का नहीं में इसके src में देखिए दो program अभी तक हम ने बनाया यह दोनों यहाँ पे हैं अब हम क्या करेंगे src में right click करके एक नया class बनाएंगे ठीक है class का name हम क्या ले लेते हैं class का name होगा हमारे a उसके बाद हमें main function चाहिए finish आप जितना भी code बनाते जाएंगे ना जितना भी आपका यहां पे src में रहेगा सब आपको बिल्कुल भी tension नहीं लेना है तो यहां पे फिलाल आप देखे हमारा a नाम का class बन चुका है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इस line को remove करेंगे मैंने आपको क्या बोला था scanner class का use हम करते हैं run time में user से input लेने के लिए तो अभी starting में आप मान के चलिए कि मेरे पास दो variable है a और b ठीक और एक variable है c नाम का जिसमें हम क्या करेंगे दो number जो ab में हम input लेंगे इसमें दो number input कराएंगे तो उसको add करके store करने का काम करेंगा यह c variable ठीक है तो यहां पे क्या करते हैं directly एक message pass करते हैं सबसे पहले तो हम लिखेंगे system.out.print और यहां पे हम लिखेंगे यह हमारा by default ले लेता है इक लिप्स एंटर एनी टू नमबर साब कोई भी दो number input कर सकते हैं और उसको add कर सकते हैं ठीक है अब scanner class कहां यहां पे object बनाएंगे same syntax follow करेंगे scanner object का name हम ले लेते हैं as equal to new keyword फिर यहां पे scanner अभी यहां पे हम क्या लिखेंगे इसके अंदर system.in क्योंकि अभी हम input ले रहे हैं ठीक है अब हमें क्या करना है ए और b variable में number को input कर देना है तो यहां पे scanner class के object से ही हम scanner class का predefined method use कर सकते हैं तो हम लिखेंगे s dot function का नाम है next int क्योंकि हमें integer value क्या करनी है input करनी है तो पहला value हमारा variable a में हम input कर देंगे ठीक इसी तरह से हमें क्या करना है एक और value input करनी है variable b में तो दोनों में हमने क्या किया दो number input कर दिया है अब हम क्या करेंगे इनको add करेंगे तो यहां पे अब लिखेंगे अब लिखेंगे c equal to a plus b तो हमारा क्या होगा दो number add हो चुका है अब print कर देंगे हम तो फिर से क्या लिखेंगे system.out.println यहाँ पर इस line को copy करेंगे और यहाँ पर paste कर देंगे क्या लिख देते हैं लिख देते हैं sum of two numbers फिर यह हमारा plus रहेगा इस message के साथ हमें result जाहिए है हमारा code बिल्कुल ready है यह हमारे previous program का output है इसको cut करते हैं अब हम क्या करेंगे shortcut key की मदद से program को run करेंगे Ctrl F11 आप press करिए आपका code run कर जाएगा देखे enter any two numbers तो हम क्या करेंगे दो number यहाँ पर input करेंगे 12 और 56 तो यहाँ पर आप देखे sum of two numbers message आ चुका है 68 ठीक है तो यह बिल्कुल correct है तो यहाँ पर eclipse IDE use करने का advantage क्या होता है कि जैसे ही हमने scanner class use किया था scanner class का यहाँ पर object बनाया था आप देखिए हमारा यूटिल package program के पहले ही line में अपने आप import हो गया यही advantage होता है IDE use करने का कि अगर आप कुछ से import नहीं भी करेंगे तो IDE by default import कर देता है तो java के util package के अंदर हमारा scanner class है यहाँ पर लिखा हुआ import java.util.scanner इस util package में बहुत सारे predefined classes है लेकिन हमें कौन सा use करना है scanner अगर आप चाहें तो यहाँ पर scanner की जगा पर star भी लिख सकते हैं star का मतलब क्या हुआ कि अभी हमारा जो java compiler है वो पूरे util package में search करेगा और जब तक उसको scanner class नहीं मिलेगा तब तक scan करते रहेगा तो इससे हमारे program का speed execution है वो slow रहता है इसलिए हम क्या करते हैं यहाँ पर directly अपने class का name provide कर देते हैं जो हम use कर रहे हैं ठीक है आप चाहां तो और भी कुछ number input करके देख सकते हैं यहाँ पर फिर से क्या करते हैं इसको run करते हैं अभी number input करते हैं पहला वाला I am sorry यहाँ पर output screen में 100 और दूसरा number 456 तो addition देखिए 556 तो इस तरह से आप तो इसको three parts में divide किया है सबसे पहला conditional statement फिर looping statement और लास्ट में transfer statement तो जब हम conditional statement पढ़ेंगे तो हम condition के साथ deal करेंगे looping statement में repeated task को perform करेंगे और transfer statement के तुरू हम program के transfer को break करेंगे या फिर stop कर सकते हैं तो चलिए देखते हैं control flow statement क्या होते हैं अगर हम बात करें conditional statement के बारे में तो इसमें हम क्या पढ़ेंगे यह type number one है control flow का तो इसमें चार होते हैं if, if else, else if, nested if और यह switch case भी इसी में आ जाता है मतलब 5 total हमें topic पढ़ना पढ़ेगा conditional statement में तो चलिए start करते हैं और हमें इसे कभी use करना चाहिए it is used when we want to test a single condition जब हमारे पास एक single condition हो तब हम क्या use करेंगे if statement use करेंगे उस condition को test करने के लिए यानि check करने के लिए तो इस if statement को लिखने का तरीका क्या होता है syntax क्या है आपको लिखना है if और यहां पर आपका condition होगा अगर यह condition true होता है तब जाके क्या होगा if की body के अंदर आपने यह statement लिखा यह execute करेगा अगर यह condition false होता है तब यह code execute नहीं करेगा ठीके flow chart में इसी चीज को कैसे represent करेंगे flow chart में सबसे पहले आपको start लिखना है उसके बाद यहां पर अपना condition होगा condition अगर true होता है तब क्या होगा code execute करेगा जो यहां पर हम लिखेंगे if की body में अगर condition false होता है तब क्या होगा end हो जाएगा हमारा program ठीक है तो हम क्या करेंगे simple such real life practical करके दिखाएंगे if statement का use करके जिसमें एक single condition होगा तो चलिए practical करते हैं सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं हमने class बनाया condition if नम का ठीक है और इसमें main method है हमारा हम क्या करते हैं starting में ही if का syntax है उसको लिख लेते हैं यह हमारा if condition का syntax है ठीक हमें करना क्या है हम condition set करेंगे लेकिन उससे पहले हम एक variable बना लेते हैं pwd नाम का मतलब password नाम का यह हमारा variable है इसमें हम क्या करेंगे runtime में user से value input लेंगे तो हम लिखेंगे system.out.print ठीक है और double quotes में यहां से message pass करते हैं enter password अब password input करेंगे तो क्या करेंगे runtime में value input करेंगे तो scanner class हम use करेंगे तो एक object बना लेते हैं ओबीजे नम का new scanner फिर यहां पे क्या लिखेंगे यहां पे लिखेंगे system.in तो यहां पे देखिए हमने scanner class का object बना लिया और import कर लेंगे package को इस तरीके से तो आप देखिए package जैसे ही import कर लिया यह error हट चुका है अब हम जो भी password input करेंगे pwd variable में सबसे पहले कर लेते हैं तो हम लिखेंगे यहां पे obj dot एक function होता है method जिसको बोलेंगे next int क्योंकि integer type का value हमारा password होगा pwd में हम क्या करते हैं अपने variable में input करते हैं ठीक अब यहां पे pwd अगर equal होता है मेरे set किये गए password के जाद तो मान के चलिए मैंने password set करके रखा है 2731 यह मेरे set किया गया password है और अगर मैं जो भी password input करता हूं इस variable में अगर दोनों बराबर हो जाते हैं तब क्या होगा इस if के अंदर हम जो भी code लिखेंगे वो execute करेगा तो यहां से क्या करते हैं इस line को copy करते हैं अभी print talent यूज़ करेंगे क्योंकि 4-5 चीज़े मुझे display करनी है अलग-अलग line में सबसे पहले मुझे क्या करना है अपना name print करना है अगर password शही हो गा तो मेरा name print हो जाना चाहिए इसी के साथ अगर हमारा password सही होगा तो फिर cảнить होना चाहिए मेरा age प्रिंट हो जाना चाहिए उसके बाद अगर माली। ज़े password शही होता तो पिर मेरा contact भी print हो जाना चाहिए यहां पे कुछ भी मैं random number लिख रहा हूँ, try मत करना यह contact हो गया और address भी क्या होना चाहिए, print हो जाना चाहिए तो address बिल्कुल सही है, ठीक है यही address में मैं currently अभी रह रहा हूँ क्या लिखते हैं, mango, 1 second, comma, jamsitpour यह हो गया हमारा complete information, तो यह कब print होगा यह information जब हमारा password सही होगा, 2731 हमारा set किया गया password है, अगर 2731 ही हम run करते वक्त, program को enter करेंगे अगर सही होगा, तब यह print होगा, नहीं तो कुछ भी print नहीं होगा ठीक है, program को करते हैं, run, control F11 प्रेस करते हैं यहाँ पर देखे, enter password, हम एक password input करते हैं, 2356 तो यहाँ पर देखे, कुछ भी output नहीं आया, क्योंकि यह जो 2356 password है यह हमारे set किये गया, password 2731 के साथ equal नहीं है तो कुछ भी output नहीं आया, अब क्या करते हैं, फिर से program को run करते हैं अब सही password input करते हैं, 2731 तो अभी देखे, जैसे हमने सही password यहाँ पर set किया, आप देख सकते हैं, सारी चीज़े डिस्पले हो चुकी है मेरा नाम, मेरा age, contact number, address तो इस तरह से आप condition का use कर सकते हैं, Java में तो यह कैसे print हो गया, समझा देते हैं, 2731 यहाँ पर इसको cut करते हैं, comment में समझा देते हैं, क्या हमारा input किया गया password 2731, equal, equal है 2731 के साथ, बिल्कुल है, जैसे equal हो गया, यह सारी चीज़े डिस्पले हो गई हमारे output screen में तो इस तरह से single condition के case में आप use करेंगे, if statement का, अब चलिए हम if else पढ़के आते हैं, उसके बाद इसी प्रोग्राम को जब हम if else में बनाएंगे, तो वहाँ पर आप देखेगा कुछ अच्छी चीज़े आपको सीखने मिलेंगे, जो इस if condition में missing है if else statement क्या होता है, इसे कभी use करना चाहिए हमें, it is used when we want to execute two statements for a single condition, अगर हमारे पास एक single condition है और हम चाहते हैं इसी single condition पे दो statement execute करें, तब हम क्या use करेंगे, if else statement और इसलिए इसका use किया जाता है, तो इसका syntax आप देख लो कैसे आप प्रोग्राम में implement करोगे, if यहाँ पे condition ह होगा, अगर यह condition सही होता है, true होता है, तब क्या होगा, यह statement one execute करेंगा, जो if की body में लिखा है हमने, अगर यह condition false हो जाता है, तब क्या होगा, else में हम आएंगे, और यह वाला statement execute करेंगा, एक time में एक statement ही execute करेंगा, condition true होने पे यह वाला, condition false होने पे यह वाला statement execute करेंगा, तो आप यहां पर ध्यान से देखो condition एक ही है लेकिन statement execute होने के लिए दो-दो है तो इसका भी हम real life practical program ही आपको दिखाएंगे जो हमने if statement में cover करा है उसी को enhance करेंगे सबसे पहले इसको flow chart में कैसे लिखेंगे start और यहां पर अपना condition होगा अगर यह condition true हुआ तब क्या होगा if के अंदर जो हम code लिखेंगे वो execute करेगा मतलब यह वाला code अगर यह condition false होता है मतलब else वाला code execute करेगा मतलब यह वाला ठीक है उसके बाद हमारा यह end हो जाएगा flow chart तो चलिए इसका भी real life program हम देखी लेते हैं eclipse IDE में अब इसी same program को जो हमने if statement में आपको करके दिखाया था हम एक नया class file बनाए है condition e-fails ठीक है e-fails.java नाम से यहां पर देखे बना हुआ है तो e-fails में इसी program को हम कैसे implement करेंगे हम यहां पर क्या करेंगे else block बना देंगे तो e-fails का जो हमारा syntax था वो सही हो जाएगा ठीक यहां पर अब क्या लिखे करेंगे यहां पर मैं लिख देता हूं system.out.print और इस false के जगा पर हम लिख देते हैं double quotes में message देते हैं sorry wrong password अगर आप गलत password input करेंगे तो आपको यह output में देखने को मिलेगा तो इससे क्या समझ में आता है output screen में आप समझ जाएंगे program को करते हैं हम execute तो enter password अगर मालिज हम कु यह देखिए तो यहां पर देखिए हमें first से बोड़ रहा कि sorry wrong password तो इससे क्या पता चल रहा कि हमने जो password डाला है वो wrong password है हमें फिर से try करना चाहिए correct password के लिए तो फिर से क्या करेंगे इसको run करेंगे अभी डाल देते है 2731 correct password तो यहां पर देखिए सारी चीजे print हो चुक इसको access कर सकते हैं साथ ही साथ अगर आप condition के according काम नहीं करेंगे तो आपको यह वो भी बता देता है कि यह जो आप काम कर रहें यह गलत है आपको फिर से try करना चाहिए सही के लिए जैसे अभी हम wrong password input किये थे first time पे यह वाला तो इसके लिए क्या बोला था कि wrong password तो इससे क् समझ में आता है कि अच्छा हमने जो input कर दे वो गलत था हमें फिर से try करना चाहिए सही के लिए हमारे mobile phone में भी same यही condition लगा हुआ है हम अपने mobile phone में जो भी pin set कर देते हैं जैसे यहां पे set किया हुआ है ठीक हो ऐसे mobile phone में सबसे पहले pin set कर देते हैं उसके बाद mobile phone को unlock करने अगर सही password हम pin input नहीं करते हैं तो हमारा mobile phone बोलता है sorry wrong password आप फिर से try करें ठीक है यह हो गया हमारा simple e-fails का example आपका homework क्या है आप e-fails में voting system का program बनाएंगे इसका मतलब आप यहां पे age नाम का variable लेंगे उसके बाद condition में आप देंगे कि अगर age greater than equal 18 होता है तो आप vote देने के लिए eligible है यहां पर लिखेंगे नहीं तो आप यहां पर लिखेंगे not eligible for voting ठीक है यह आपका home वाक है अभी चलिए हम अगले conditional statement की तरफ move करते हैं कि टाइप नंबर थिरी होता है conditional statement का else if statement इसे if else if ladder statement भी बोलते हैं तो इसे हम कभी यूज़ करेंगे जब हमारे पास एक से ज्यादा condition आजाए multiple condition की case में इसे यूज़ किया जाता है it is used when we have only one if block जब हमारे पास एक इप ब्लॉक का condition हो multiple else if का condition हो and at the last एक else block का condition हो तब हम use करेंगे else if statement ठीक है तो इसी चीज़ को syntax में देखिए एक if हमारे पास एक if का block है ठीक है और यहाँ पर condition one है अगर यह condition true हुआ तो यह वाला code execute कर जाएगा ठीक है statement one अगर यह condition false हुआ तब क्या होगा हम else if block में आएंगे ठीक है यह हमारा else if block है यहाँ पर condition two है अगर यह वाला condition true हुआ तब यह वाला code execute करेगा अगर यह condition भी false हो जाता है तब क्या होगा लास्ट में हमारे पास एक else block होता है जब सभी condition false हो आएंगे तब यह एल्स ब्लॉक वाला कोड अपने आप एक्जीक्यूट कर जाएगा ठीक है फ्लोचार्ट देखिए फ्लोचार्ट क्या होता है कि हम सिंटेक्स को अगर डायाग्राम में रिपर्जेंट कर देते हैं तो वही फ्लोचार्ट कहलाता है स्टाट कंडेसन वन अगर कंडेसन वन्तुम मतलब इफ कस्टेट्वन स्टेक्वन करेंगा यह वला कंड़िशन फॉसब्त में यानि इसवाले कंडिशन फॉसर्वन सिप एंडीन जाएगा हमारा program तो यहां पर else if का ब लोक जेतना आप बीच में बना सकते हैं कि इतने को ब्लोक एक रहेगा और लास्ट मेंल्स रहेगा बीच में आप जेतना लिखना चाहें लिख सकते हूँ व्हों आपके condition के उप़र depend करता है तोarnya यह इसका भी simple सा practical देखते हैं. सबसे पहले हम करते क्या है? else if का syntax लिख लेते हैं. syntax सबसे पहले लिखने का फायदा क्या है? आपको अभी पता चल जाएगा. coding करने में आपको दिक्कत नहीं होगे. ठीक है? starting में क्या करेंगे? एक variable ले लेते हैं. marks नाम का. ठीक है? और message पास करते हैं. system.out.print और यहाँ पर लिखते हैं. double quotes में. enter marks. ठीक है? आप अपने marks को input करिए. run time में value input ले लेंगे. तो scanner class यूज करेंगे. object obj बना लेते हैं. new scanner फिर से लिखेंगे. यहाँ पर system.in. ठीक है? अभी क्या करेंगे? इस scanner class का हम package import कर लेते हैं. देखो, import हो गया यहाँ पर. अब हमें करना क्या है? अपने marks variable में value input कर देनी है. तो obj.integer value है. तो हम लिखेंगे next int. ठीक. और इस value को input कर देंगे अपने variable marks में. ठीक है? हो गया. अब यहाँ पर condition set करेंगे कि अगर हमारा input किया गया marks greater than equal 60 से लेके logical and operator यूज़ कर रहे हैं. यहाँ पर अगला chapter हमारा control flow के बाद operator से ही रहेगा. ठीक है? तो वहाँ पर समझाएंगे इसका मतलब. उसके बाद अगर वही हमारा marks less than equal 100 के बीच. अगर कोई student इतना marks लाता है तो इसका मतलब student brilliant है, अच्छा पढ़ा है, मेनत किया है उसने, double quotes में यहाँ पर लिख देंगे, first division. ठीक है? हमारे society के यही culture है, इतना marks आएगा तो इतना ही रहेगा, तो logical and में दोनों condition का true होना compulsory है. marks अगर 60 से greater और 100 के बीच में कुछ भी input करेंगे, तभी यह दोनों condition true रहेगा, और तभी जाके first division हमारा message print होगा, ठीक है? अब यहाँ पर else if में आते हैं, एक second यह क्या हुआ, control z प्रेस करके सही कर सकते हैं. एक और condition set कर रहे हैं, अगर हमारा वही marks है, ठीक है, greater than equal क्या कर देते हैं, यहाँ पर 45 से लेके, same वही marks हमारा कितना होता है, less than 60, तब क्या होगा, तब student ने थोड़ी सी कम मेहनत किया, इसलिए वो क्या हुआ, second हो गया, तो इस तरह से आप भी real life से related coding करेंगे, तो आपको भी मजा आएगा, ठीक, अब करते क्या है, यहाँ पर, copy करते हैं, इस condition को, एक और condition है अपने पास, अगर student का marks, 33 से greater than equal 33 होता है, यह कहां तक जाएगा, less than 45, ठीक है, क्योंकि greater than equal 45, यहाँ पर, यहाँ पर less than 45, तब क्या होगा, इसका मतलब, उस student ने कुछ भी मेनद नहीं किया, बस किसी तरह पास हो जाए, इतना ही मेनद किया उसने, third vision, और नहीं तो, फिर क्या होगा, इस student ने, नाक कटा दिया, ठीक है, reputation खराब करते है, वो failed हो गया, failed, एक second, यही होता है spelling, खेर आप, spelling पर मैं जाए, concept समझे है, coding बिल्कुल ready है, ठीक है, इसको हम क्या करते है, console को यहाँ से थोड़ा सा minimize करते है, आप coding को एक बार में देख सको, यही same code हम ने लिखा, अब इसको हम करने जा रहे, run, तो यहाँ पर run वाले button पर click करेंगे, तो देखिए, यह console आ चुका, तो इसको करेंगे, क्या drag कर लेंगे, नीचे side के लिए, क्योंकि यह better approach होता है, कि output हमें था नीचे में ही रहा है, enter marks, अगर हम marks input कर देते हैं, 87, तो student क्या होना चाहिए, first होना चाहिए, first division, तो यहाँ पर देखिए, first division, फिर से program को हम करते हैं, run, अभी हम marks input कर देते हैं 32, इसका मतलब student fail हो जाना चाहिए, तो यहाँ पर देखे field, फिर से program को run करते हैं, अभी हम कर देते हैं, marks input 56, तो अभी क्या होगा, second आना चाहिए, second आया, तो यह काम केज़े कर रहा, program 56 हम input किये, तो second vision क्यों आ गया, drawing कर देते हैं, सबसे पहले, क्या हमारा marks यानि 56 greater than equal 60 है, condition false, तो अभी हम इसमें check ही नहीं करेंगे, यहाँ पर आएंगे, क्या 56 greater than equal 45 है, condition true, अभी इसमें भी देखेंगे, क्या वही 56 less than 60 है, condition true, इसलिए क्या हुआ, यह second vision हमारा execute कर गया, तो इस तरह से हमारा यह program काम कर रहा, उम्मीद करते यह आपको समझ में आया होगा, अब चलिए हम अपने अगले conditional statement की और move करते हैं, nested e-fels क्या होता है, यह हमारा conditional statement का type number 4 है, ठीक है, whenever we define e-fels block inside another e-fels block, then it is called nested e-fels, अगर आप एक e-fels के अंदर दुसरा e-fels लिख देते हैं, तो उसी को बोलते है, nested e-fels, syntax देखिए, if यहाँ पे condition 1 है, अगर यह condition 1 true होता है, तब क्या होगा, इसके अंदर e-fels लिखा हुआ है, देखिए, तो यह वाला e-fels कभी condition चेक किया जाएगा, अगर यह condition भी true होता है, तब क्या होगा, यहाँ पे जो हम code लिखेंगे न, यह वाला code execute करेगा, जो यहाँ पे लिखा हु यह आउटर इफ का मा लिजे यह फॉल्स हो गया तब क्या होगा हम सीधा यहां प्याएंगे एल्स में एल्स में भी देखिए हमने इफ एल्स डिफाइन करके रखा है फिर इस कंडिशन को चेक किया जाएगा अगर यह कंडिशन टू होता है तो इफ में लिखा हुआ यह कोड एक्जिक्यूट करेगा अगर यह कंडिशन फॉल्स होता है यह यह वाला कोड एक्जिक्यूट करेगा तो अभी हम क्या करेंगे आपको एक होमवक प्रोवाइड करेंगे यहां पे फ्लोचार्ट आपको खुद बनाना है यह क्या है यह आपका होमवक है क्यूं क्यूंकि मै तो आपको आईडिया आगया होगा कैसे डिजाइन करते हैं अपने से करेंगे तो आप सीख पाएंगे तो इसी syntax का यूज करके हम चलिए एक सिंपल सा प्रोग्राम बनाते हैं जिसमें हम करेंगे क्या तीन नंबर में ग्रेटर नंबर कौन है वही हम फाइंड करके आपको बताएंगे नेस्टेड इफल्स के तुरू सबसे पहले हम नेस्टेड इफल्स का क्या करते हैं इफ के अंदर अगर हम इफल्स बना दें कुछ इस तरह से तो वही कहलाता है नेस्टेड इफल्स तो यहां पर इतना को कौपी कर लेते हैं और अभी हमारा यह में वाला इफ का एल्स होगा और इसके अंदर भी हम क्या करते पेस्ट कर देते हैं बन गया हमारा सिंटाक्स रेडियर सिंटाक्स सामने होने से मैंने बोला कोडिंग करने में दिखकत नहीं आथा तो हम क्या करेंगे नेस्टेड इफल्स की मदद से तीन नंबर में ग्रेटर नंबर कौन सा है फाइंड करें लिए तो सबसे पहले इंटीजर टाइप का तीन वरियेबल बना लेते है qu count रॉम वच रहेगा कि आप रॉन टाइम में स्केर क्लास की मदद से रेलो इंपूट करेंगे ठीक है मैंने पहले ही सेट कर लिया है कंडिशन करेंगे हम टॉरेक्टी अगर हमारा नम वन कुरेचर होता है num2 से तब क्या होगा इस if में आना चाहिए फिर अगर वही हमारा num1 greater हो जाता है num3 से मतलब यह num1 variable num2 num3 दोनों से greater होगा इसका मतलब num1 सच में बड़ा है तो यहाँ पर क्या print होना चाहिए यहाँ पर print हो जाना चाहिए system.out.print और यहाँ पर लिखेंगे message दे देते है maximum number ठीक है उसके बाद हमारा number प्रिंट हो जाना चाहिए तो यहाँ पर num1 ठीक अब else में आएंगे नहीं तो क्या print होना चाहिए नहीं तो num3 प्रिंट होना चाहिए तो यहाँ पर num3 num3 क्यों? क्योंकि अगर num1 greater num3 नहीं होगा इसका मतलब num3 greater है तो प्रिंट हो जागा else में अगर यह condition true नहीं होता है num1 greater नहीं होता num2 से इसका मतलब num2 greater हम else में आएंगे यहाँ पर और यहाँ पर condition set करेंगे अगर वही num2 greater हो जाता है num3 के साथ तब क्या होगा? इसके अंदर हम प्रिंट करेंगे सबसे पहले num2 को क्योंकि num2 greater है अगर यह condition false हो जाएगा तो यहाँ पर else में आएंगे और यहाँ पर num3 हमारा प्रिंट होगा ठीक है? प्रोग्राम ready है आपने इसे देखा भी करते हैं इसको क्या? एक्जिक्यूट तो देखो maximum number 45 आटपूट आ चुका है क्योंकि यहाँ पर हमने पहले ही set किया था और 45, 20, 10 45 में 45 ही greater है तो यह कैसे प्रिंट हो गया समझा देते हैं num3 का value है 45 तो यहाँ पर condition देखेगा comment करके समझाते हैं यहाँ पर आएंगे यहाँ पर भी condition देखेंगे क्या वही num1 यानि 20 greater है num3 यानि 45 के साथ क्या greater है यह वाला condition false हो गया जैसे यह condition false हुआ इस else में आएंगे इस else में देखो num3 को print किया है हमने तो num3 का value क्या है 45 print हो गया अब अगर program में हम कुछ उलट फेर कर देते हैं इसको 100 कर देते हैं और इसको करते हैं run तो अभी 100 आना चाहिए यहाँ पर देखे 100 आया तो इसको आप खुछ से dry run करिएगा और साथ ही साथ आपका homework क्या है आप run time में user से value input लेके इस program को बनाएगा जब हम आपको operator पढ़ाएंगे टर्नरी operator में इसी program को हम एक line में आपको बना के दिखाएंगे यह advantage होता है operator का तो चलिए फिलाल हम अपना looping statement की तरह move करते हैं control flow statement का type number 2 looping statement looping statement हम तब use करते हैं जब हमें same काम को बार बार repeat कराना हो और हम अपना time बचाने के लिए loop use करते हैं चार type का loop होता है जब हमें for loop, while loop, do while loop for each loop तो सबसे पहले loop का मतलब क्या होता है और हमें loop कभ यूज़ करना चाहिए वो समझे है आप whenever we want to repeat certain statements several times then we should write those statements inside loop body अगर आप किसी particular certain statement को बार बार execute कराना चाहते हैं same code को तब आप उस statement को क्या करेंगे loop की अंदर लिख देंगे तो loop क्या करेंगा आप जितना बार चाहेंगे उतना बार ही repeat कराएगा उसको ठीक है क्योंकि loop में भी condition होता है तो आप अगर पाच बार चाहते है statement को repeat कराने का for loop for loop use करना सभी loop के मुकाबले काफी असान है और इसका syntax भी बहुत easy है आपको लिखना है for जो की एक keyword है देखो हम सभी keyword को cover कर रहे न इफेल्स जो अभी cover कर चुके हैं वो भी इफेल्स भी एक keyword ही था सबसे पहले आपको initialization करना यहाँ पे यानि variable में value आप initialize करो उसके बाद condition यहाँ पे आपका check होगा अगर यह condition ok हुआ मतलब true हुआ तब क्या होगा यह वाला code execute करेगा यह three number हुआ code तब तक execute करेगा जब तक यहाँ पे जितना भी code आपने लिखा नहीं है वो सब execute करेगा फिर क्या होगा execute होने के बाद value increment decrement होगी यह हमारा four होगा ठीक है increment decrement होने के बाद आप जो भी करना चाहो increase भी कर सकते हो decrease भी अगर reverse order में loop execute कराना है तो decrease करोगे अगर forward में कराना है तब आप क्या करेंगे increase करेंगे value increment decrement होने के बाद फिर से हम condition में जाएंगे यह हमारा five हो जाएगा ठीक है अगर फिर condition true फिर यह statement execute करेगा code execute करेगा जो four की body में लिखे हैं ठीक है और अगर मा लिजे यह condition false हो गया तब क्या होगा यह code execute होना बंद हो जाएगा अब यह execute नहीं करेगा तो हम आपको loop नहीं था तो क्या होता था कैसे हम काम करते था repeated task को कैसे perform करते था वो भी बताएंगे और for loop के थुरू उसी काम को कितनी जल्दीर कितनी असानी से कर लेते हैं हम यह भी आपको समझाएंगे ठीक है प्राक्टिकल में लेकिन उससे पहले आप flow chart यहां पर देख लो for loop का आपको लिखना है start फिर होगा initialization initialization के बाद इसी initialization के according हम यह पर condition देखेंगे यह हमारा loop का starting point होता है initialization condition और condition हमारा ending point होता है अगर यह condition true हुआ तब क्या होगा loop body में लिखा हुआ code execute करेगा अगर यह condition false हुआ तब क्या होगा हमारा loop execute नहीं करेगा हम loop body के बाहर चले जाएंगे तो चलिए हम क्या करते हैं loop का concept समझते हैं उसके बाद for loop के थुरू उसी काम को असानी से कैसे कर लेते हैं वो भी हम समझते हैं यह हमारा previous वाला प्रोग्राम था तो हम क्या करते हैं एक नया file create कर लेते हैं फटाफट new for loop के लिए class यहां पे हमारे class का name क्या रहेगा हम class का नाम रख देते हैं for underscore loop ठीक है यह हमारे class का name में main method रहेगा finish तो बन चुका है हमारा for loop मैंने क्या बोला था हम तब use करते हैं जब हम पहले से ही पता हो कि हमारा loop कितने times execute होने वाला है अगर हम बोले किसी भी number का table print हो जाए तो आप को भी पता कोई भी number हो उसका table 1 से 10 के बीच ही प्रिंट हो जाता जैसे 5 कही अगर table print होगा तो start क्या होगा start होगा 5 1 जा 5 से और ending point क्या है इसका ending point है 5 10 जा 50 इस situation में आप देखिए हमें पता है कि 1 से start करना और यह 10 तक ही जाएगा यही होता है 5 का table तो इस तरह का situation जब हमें पहले से ही पता हो कि कितना बार task repeat होने वाला था हम for loop यूज करते हैं लेकिन अगर हमें table print करना हुआ without using loop तो हम कैसे करेंगे इसी काम को सबसे पहले माल लिजे हम एक variable ले लेते है नम और इसमें एक value input कर लेते है system.out.print double quotes में message देते हैं यहां पर system के spelling wrong है देखो system lang package में है इसको import करना compulsory नहीं होता ठीक है यह by default Java का package है तो यहां पर लिखेंगे enter number आप कोई भी number input करिए एक काम करते हैं यहां पर लिख देते है enter any number तो उसी का table print होगा तो अगर हमें run time में value चाहिए तो क्या करेंगे scanner class use करेंगे तो उसका object बना लेते हैं सबसे पहले यहां पर लिखेंगे system.in scanner class का package import कर लेते हैं अब without using loop हमारा table कैसे print होगा हमें लिखना पड़ेगा क्या लिखना पड़ेगा इस line को copy करते हैं 10 times हमें same यही line लिखना पड़ेगा जैसे हमको लिखना पड़ेगा num into num into 1 जो भी number हम input करेंगे सबसे पहले 1 से multiply होगा उसके बाद उसका table हमें चाहिए तो 10 times सेम काम हमें 10 times करना पड़ेगा यहां पर 2 उसके बाद यहां पर 3 concept समझा रहे है loop का मतलब क्या ठीक है इसलिए ध्यान से देखना 6, 7 उसके बाद यह 8 होगा और last में यह 9 होगा और एक हमें चाहिए और यह 10 होगा अगर यही same code हम execute करेंगे तब किसी भी number का table प्रिंट होगा ठीक है जैसे अगर हम बात करें तो अभी तो हम num में value input लिए ही नहीं sorry मैंने भूल गया तो num equal s dot क्या लिखेंगे next int अब करते हैं program को हम run तो सबसे पहले बोलेगा enter any number अगर हम number input करते हैं 5 तो 5 का table print होगा लेकिन एक ही line में print हो जाएगा यह देखें लेकिन table print हुआ है लन लगा देते हैं तो हमारा काम असान हो जाएगा थोड़ा सा मेरे को time दो लन उसके बाद यहां पे लन और यहां पे लन अब इसको फिर से करते हैं re-execute फिर समझा देंगे आपको बढ़ियां से अभी input करते हैं 7 तो आप देखें 7 का table print हो चुका एक second यह देखें दिखा आपको तो अगर हम loop use नहीं करेंगे तो इस तरह से हम अगर एक table भी print कराएंगे तो हमें code दिखना पड़ेगा same काम हम 10 line में किये हैं कि नहीं बिल्कुल same काम को हम repeat किये है 10 times तो हम क्या करेंगे इसी same काम को 10 times ना करने की वज़ाए loop use करेंगे और हमें यहां पर पता है कि 10 times में ही table print हो जाएगा तो for loop use करेंगे इस situation में तो यहां पर हम क्या लिखेंगे यहां पर हम लिखेंगे for और वह जो हमारा condition था यहां पर put करेंगे एक loop variable होगा i start करेंगे 1 से कहां तक यह जाएगा i less than equal 10 तक जाएगा क्योंकि 1 से 10 में table print हो जाता है फिर i++ क्योंकि 1 के बाद 2 5 2 जा 5 3 जा इसलिए i++ अब यहां पर क्या करेंगे बस एक line का code लिखेंगे अपना काम हो जाएगा यहां पर हम लिखेंगे अपना num into i बस देखो हम तभी कितना लंबा coding करना पड़ा था अभी देखो कितना कम में हो जाएगा अप प्रोग्राम को अगर हम रन करेंगे सेम काम करेंगा तो यहां पर एक error आ चुका line number 12 के लिए क्योंकि हमने क्या किया i variable को declare नहीं गया तो आप यहां पर भी कर सकते हैं कोई issue नहीं यह ठीक है उसके बाद फिर से करते हैं run आप देखते हैं अभी देखें enter any number काम कर गया number input करते हैं हम 9 9 का table तो यहां पर देखें 9 का table 9 1 9 18 27 करके यह print हुआ एलन लगा दो new line में आ जाएगा फिर से run करते हैं अभी जैसे हम 12 का table चाहते हैं प्रिंट हो जाएगा इसको पहले से ही थोड़ा सा रख लेते space तो देखें यहां पर 12 का table प्रिंट हुआ कि ने विल्कुल हो चुका है तो इस तरह से आप लूप यूज करके अपना समय बचा सकते हैं आपको काफी कम line of code लिखना पड़ेगा और आप जो काम करना चाहते हैं आपका सारा काम भी हो जाएगा तो यह हमारा for loop का simple से example था अब चलिए हम next loop की तरफ move करते हैं while loop क्या होता है अब हम आपको यह बताएंगे तो while loop आप तब use करेंगे जब आपको नहीं पता है कि हमारा statement कितना बार execute होने वाला है उस case में अगर आपको पता है कि statement कितना बार execute होगा तब आप for loop यूज करेंगे जो हमने पढ़ लिया लेकिन अगर आपको नहीं पता कि statement कितना बार execute होगा होगा उस case में आप while loop का यूज करेंगे तो इसका syntax देखो आप यहाँ पर condition होगा while का यह while है हमारा keyword यूज करेंगे while loop यूज करने के लिए अगर यह condition true हुआ तब क्या होगा while loop के अंदर इस body में जो भी code लिखा होगा वो execute करेगा तब तक execute करेगा जब तक यह condition true है जैसे ही condition false हुआ execute होना बंद हो जाएगा flow chart देखो start उसके बाद condition अगर condition true तो while loop के body में लिखा हुआ यह code execute करेगा अगर condition false मतलब while loop terminate practical चलिए देखते हैं वहाँ पर doubt बहुत ही असानी से clear होगा while loop.java नाम के class file यहां पर देखे हमने create कर लिया है हम आपको बार बार यह नहीं दिखा रहे जाए कि आपको project explorer में आना है उसके बाद rc में right click करके class file बनानी है तिन चार बार हमने दिखा दिया अब हम direct काम start कर रहे ठीक सबसे पहले हमारे पास एक number रहेगा और हम क्या करेंगे एक message user को देंगे सबसे पहले हम लिखेंगे यहां पर enter any number ठीक है यह हमारा message होगा उसके बाद हमें करना क्या number input करना पड़ेगा तो scanner class use करना पड़ेगा आपन को यहां पर new ठीक है new ठीक हो मेरा system hang करना start कर गया क्यूंकि screen भी record हो रही eclipse भी चल रहा ठीक है system.in इतना लिखने के बाद scanner class का package import कर लेना है ध्यान से तो error मिल जाएगा आपको पड़ियां साब अब हमें करना क्या number variable में value input कर देनी है तो हम दिखेंगे s.scanner class का function होता है integer value के लिए बहुत बार यूज करके दिखा दिया हमेरे next int ठीक है इसलिए scanner के object ऐसे ही इसको call करते हैं और value कहां जाएगी value जाएगी num variable में अब मैंने बोला था while loop हम तब use करेंगे जब हमें पता ना हो advance में कि loop कितने बार execute होने वाला हमें condition पता ना हो जैसे while loop का index लिखते हैं और condition ही ऐसा देंगे हम कि हमें नहीं पता रहेगा हम यहां पर while loop में condition set करते हैं अगर num greater than equal zero होता तब यह while loop execute होना चाहिए तो हमें नहीं पता कि user run time में num का value क्या input करेगा कितना while loop execute करेगा हमें नहीं पता ठीक इसी रहे हम while loop यूज कर रहे हैं और यहां पर हम फिर से if else use कर रहे है while loop के अंदर extra activity करने के लिए आपको यह दिखाने के लिए कि हाँ हम कर सकते हैं ठीक यहां पर जो भी number user तो positive number ही input करेगा अगर positive नहीं करेगा तो while loop execute नहीं करेगा अगर positive number user जो input कर रहा वो 2 से divide होके remainder 0 दे रहा इसका मतलब आप समझ रहे हैं सही समझ रहे हैं print क्या होना चाहिए print होना चाहिए even number ठीक है नहीं तो else में आया गा फिर क्या print होना चाहिए फिर print होना चाहिए odd number उसके बाद यह while loop की body है यहाँ पर क्या print हो जाना चाहिए loop ended लिख देते हैं while loop ended यह message तो हर हाल में execute करना ही है ठीक है चलो code ready है अब करते हैं इसको run देखते है मेहनत कफल मिलता है कि नहीं enter any number यहाँ पर थोड़ी सी problem आगी यह अब करते हैं इसको फिर से run मेरा eclipse id सायथ problem करना start कर दिया due to some technical issue तो हम क्या करते हैं इस code का तो output मुझे आपको दिखाना है तो ctrl a c select all c copy इसको बंद करते हैं और अभी हमारे पास text editor है notepad और sublime तो हम क्या करते हैं sublime यूज़ कर रहे हैं इसको open करेंगे यहाँ पर program को paste कर देंगे अभी क्या करेंगे ctrl s से इसको save करेंगे देक्स्ट अब लोकेशन पर मैं कर रहा हूं while loop ठीक है program का नाम है while loop.java देखो text editor यूज़ करने का नुकसान क्या होता कि हमें खुद से save करना होता है program को खुद से manually cmd open करके compile और run करना पड़ता है जैसे अभी desktop location में program है तो वहां पर जाना पड़ेगा फिर लिखना पड़ेगा java c हमारे class का name क्या है while loop ठीक है यहां पर दिखाते हैं आपको dot java तो इसमें काफी time चला जाता है तो अभी देखो यह run कर गया compile कर गया अब run कर दें java while loop तो output में यहां पर देखे enter any number यह message आ चुका है यही वाला message हो जो यहां पर पास किये हैं अगर हम कुछ भी positive number input करते हैं तो हमें पता चल जाएगा वह even number है या फिर road number है तो हम input कर देते हैं 67 तो यहां पर जैसी हमने enterprise करा अभी देखे यह हमारा infinite time तक while loop execute कर रहा था हमें नहीं पता कि यह while loop कब तक execute करेगा ठीक है तो इस तरह के situation में हम while loop यूज करते हैं output बिल्कुल सही है odd number देखिए बता रहा यहां पर लेकिन अगर आप चाहते हैं कि एक बार execute होने के बाद while loop रूख जाए तो वह भी आप कर सकते हैं अभी हमें इसे बंद करना पड़ेगा आपको लिखना क्या पड़ेगा इसको बंद करते हैं आपको यहां पर break लिखना पड़ेगा ब्रेक हम आपको आगे पढ़ाएंगे यह क्या होता है फिलाल अभी इतना समझिये कि break एक बार execute करने के बाद वहीं पर break कर देता है फिर आगे execute नहीं करने देता while loop से हमें बाहर कर देगा current iteration से बाहर करने का काम करता है break प्रोग्राम को save करते हैं अब run करते हैं फिर से text of location पर चले जाते हैं जावा से while loop dot java file का नाम है उसके बाद java और while loop यहीं सब काम eclipse id अपने आप कर देता था ठीप enter any number अभी हम 24 डालते है तो even number है तो यहां पर देखिए even number में से जाए और एक बार ही while loop execute किया क्योंकि हमने break यूज कर दिया है यहां पर तो जब हमें ना पता हो user का condition क्या है उस case में हम repeated task को perform कराने के लिए while loop यूज करते हैं आप चाहें तो आपका homework क्या है वन से लेके 10 तक natural number प्रिंट करिएगा while loop और for loop दोनों का यूज करके ठीक है अब हम move करते हैं अपने अगले loop की तरफ अब बात करते हैं type number 3 looping statement का do while loop do while loop हम तब use करेंगे जब हम यह चाहते हैं कि हमारा loop के body के अंदर लिखा गया statement कम से कम एक बार execute हो जाए फिर चाहें दिया हुआ condition false ही क्यों ना हो तब do while loop use करेंगे syntax देखिए do की body होगी यह आपको लिखना do और एक body बनानी है यहीं पर आपका code होगा तो do while loop में सबसे पहले code execute हो जाता है एक बार यह statement execute होने के बाद फिर क्या करता है यह condition चेक करता है तो यहाँ पर लिखेंगे while और यह होगा condition फिर semi colon आपको यहाँ पर put करना पड़ेगा do while loop में क्योंकि body पहले ही हम define कर चुके हैं यहाँ पर तो अगर यह condition true हुआ फिर क्य तब होगा हमारा काम तो यह तक तक execute होता रहागा जब तक condition true है अगर यह condition false होता है एक बार भी true नहीं होता है हम पहले से false condition देखे रखें फिर भी एक बार यह statement execute करेगा practical में हम आपको दिखाएंगे flow chart देखो इसका start उसके बाद statement execute करेगा यानि वह do की body में लिखा हुआ code चलेगा यह वाला फिर अपना condition आगा अगर condition हमारा true होता है फिर क्या होगा फिर हमारा statement execute करेगा ठीक है इसको यहाँ पर रखना चाहिए था यहाँ पर नहीं ठीक है I am sorry mistake अगर condition true हुआ तो यह statement execute करेगा फिर अगर condition माले जब false हो गया फिर क्या होगा end हो जाएगा ठीक है तो चलिए हम क्या करते हैं इसका भी practical देख लेते हैं simple सा यह हमारा previous program है while loop का तो हम क्या करते हैं इसको do while में convert कर देते हैं सबसे पहले हम यहाँ पर लिख देंगे do उसके बाद file को save कर लेंगे as a do while loop.java नाम से ठीक है अभी सारी चीजे मुझे खुच से करनी पड़ रही ह क्योंकि हम text editor approach में जा रहे हैं ठीक है id की use नहीं कर रहे हैं यहाँ पर हम सबसे पहले लिखेंगे do की body होगे और इस body में हम एक statement लिख देते है system.out.print message देते है learn coding ठीक है यह हमारा message है उसके बाद do while loop की condition होती है तो अगर हम यहाँ पर condition देते हैं जैसे num less than 0 ठीक है यह हमारा condition है semicolon क्योंकि condition के बाद loop का कोई statement नहीं है body पहले ही है तो यहाँ पर condition है less than 0 का लेकिन अगर हम number greater than 0 input करते हैं तो condition false रहेगा उसके बावजुद हमारा यह loop एक बार execute कर जाएगा क्योंकि यह do while loop पर पहले statement execute करता है इसको करते हैं save अब करते हैं compile और run program को यह हो गया compile run enter any number हम क्या करते है number input कर देते हैं जैसे 56 तो यहाँ पर देखे learn coding message आ चुका है तो यहाँ पर यह कैसे आ गया message हम आपको समझा देते हैं हमने number input किया 56 यहाँ पर number input किया हमने कितना number variable में 56 तो सबसे पहले यह do का body execute हुआ यह वाला message execute हो गया learn coding print हो गया फिर यहाँ पर condition check हो रहा क्या 56 less than 0 है यहाँ पर देखे होने के बावजूद हमारा यह do while loop का एक वार statement execute कर गया अब हम एक और नया program बना लेते हैं do while loop में मैं चाहता हूं 1 से लेके 10 तक natural number print हो जाए यानि repeated task हम perform कराना चाहते हैं क्यूंकि यह भी loop है do while loop यह भी कर सकता है तो हम 1 से 10 तक चाहते हैं तो condition दे देंगे less than equal 10 और इस comment वाले section को सबसे पहले हटा देते हैं इसका कोई काम नहीं है और यहां पर हम अपने number को print कर देंगे num को ठीक है इतना करने के बाद हम इसको करते हैं save और चलते हैं run करने के लिए compile हो गया run अभी हम number input कर देते हैं 1 तो यह 1 इस num में जाके store हो जागा यानि starting point 1 है 1 से 10 तक print होना चाहिए enter मारते हैं मेरा यह do value यहां पर देखे infinite time तक execute कर गया क्यूंकि हमने क्या किया value को increment किया ही नहीं इसलिए यह condition हमेशा के लिए true हो गया one print हुआ one less than equal 10 true फिर one फिर condition same condition हमेशा true है लेकिन हमें value को increment करना पड़ेगा तो हम क्या करेंगे plus plus num use करेंगे यहां पर ठीक है do while है ना do while loop.java तो यह देखो compile हो गया उसके बाद आप क्या करते हैं इतको run करते हैं do while underscore loop enter any number अभी अगर हम number input करते हैं one तो आप देख सकते हैं one से लेके 10 तक natural number प्रिंट हो चुका अगर आप space चाहते हैं तो मैंने आपको बताया कैसे देते हैं इस तरह से one डाल देते हैं तो यह देखिए space में print हुआ है अगर हम condition कुछ ऐसा डाल दे जो condition false है जैसे हम number input कर देते हैं 20 तो क्या 20 less than equal 10 है condition false है फिर भी हमारा एक बार number print होगा वो number print होगा 20 क्योंकि num में हम 20 input कर रहें वो पहले print होगा तो यहां पर देखिए 20 print हुआ तो do while loop को condition से लेना देना एक statement के नहीं होता है starting में यह statement execute करेगा उसके बार इसको condition से मतलब होता है तो यह simple सा हमारा do while का concept था अभी चलिए हम आपको for each loop का concept समझाते हैं जावा में यह क्या है अब बात करते हैं हम for each loop के बारे में कि इसे हम कभी यूज़ करेंगे for each loop हम तब यूज़ करते हैं जब एक single variable के पास multiple value हो और उन multiple value को हम चाहते हैं एक एक करके print करें एक एक करके उन्हें यूज़ करें एक्सेस करें तब उस case में multiple value को access करने के लिए हम for each loop यूज़ करते हैं जैसे array आगे हम आपको array पढ़ाएंगे तो array एक ऐसा variable होता है जिसके पास एक single variable में बहुत सारा value होता है तो उस बहुत सारे value को access करने के लिए हम for each loop यूज़ करें तो यह data type variable का type वही होगा जो आपका आयरे का type होगा ठीक है तो यह यह हमारा आयरे variable होगा इसमें मालीजे multiple value है इसमें बहुत सारा value है 10 20 30 इस तरह से तो यह एक एक करके इसकी value को वैर 2 से वैर 1 में लिया जाएगा और यहां पर हम print करते हुए चलेंगे फोर इच लूप यही काम करता है तो हम क्या करेंगे इसका फ्लोचार्ट आपको homework में दे रहे कि आप इसका फ्लोचार्ट खुद से कही यूज करेंगे तो वहां पर हम इसका practical देख लेंगे तो अभी चलिए हम अपने अगले टॉपिक की और पर्मूब करते हैं Unters flow statement का टाइप नंबर थी transfer statement हम देखेंगे यह क्या होता कि इसे कभी उसका चाहिए ठ्रांसफर में आपको तीन मिलेंगे तो ब्रेक क्या होता ब्रेक एक ऐसा password से is को आप जहां भी यूज करेंक्यों फिर चाया आप लूब बोड़ी के अंदर use करें के पिर अंदर use करें यह फिर switch statement के अंदर use करें जहां भी यह use किया जाता है अगर आपका statement execute हो गया और break जैसे ही आता है यह क्या करता वहीं पर प्रोग्राम के execution को क्या करता है stop कर देता है रोग देता है और उस iteration से आपको बाहर कर देता है अगर आप loop body के अंदर है माली यहां पर break मिल गया तो आप loop body के बाहर चले जाएंगे अगर आप if की body के अंदर काम करता है break continue क्या करता है जो भी condition इसको मिलता है अगर वो condition true हो गया तो यह क्या करेगा उस वाले part को skip कर देता है यानि skip करने का काम यह करता है अगर आप किसी चीज को execute नहीं कराना चाहते हैं बीच में से करना चाहते हैं तब आप यूज करेंगे continue प्राक्टिकल में हम दोनों को फ्रूफ कर देंगे जो अभी मैंने कहा return क्या करता है return जब हम method पढ़ेंगे तो वहां पे देखिएगा यह value को return करने का काम करता है method में हम आपको इसका practical दिखाएंगे कि जब हम कोई method बनाते हैं तो हम value return करते हैं यह value वहां पे return कर देता है जहां से method को हम call करते हैं तो फिलाल हम break continue का practical देख लेते हैं उसके बाद जब हम method पढ़ेंगे तो इस return को भी हम cover कर लेंगे ठीक है practical के लिए हम आ चुके हैं अपने eclipse IDE में eclipse का जो भी problem थोड़ी दिर पहले आया था वो fix हो चुका है अब हम यहां से फिर से eclipse में continue करेंगे तो हमारा target है break continue transfer statement तो उसके लिए सबसे पहले हम एक for loop design कर लेते हैं यहां पर हम एक variable बनाते हैं i नाम का इसकी value 1 से start कर रहे हैं हम चाहते हैं i का value 10 तक जाए 1 से लेकर 10 तक natural number प्रिंट होना चाहिए तो उसके लिए मुझे plus plus i लिखना पड़ेगा pre increment operator इसको बोलते हैं ठीक है आप चाहां तो i plus plus भी लिख सकते हैं post increment अब इस for loop के अंदर अगर मैं लिखूं system.out.print उसके बाद मैं चाहता हूं i का value प्रिंट हो और बीच में space भी थोड़ा सा maintained रहे अगर इतना code को अभी हम रन करेंगे तो 1 से 10 तक हमारा number प्रिंट हो जाएगा ठीक अब मेरा requirement क्या है कि किसी ने मुझे कहा कि जैसे ही i का value 5 हो उसके बाद आगे का number प्रिंट नहीं होना चाहिए मतलब यह सारा part प्रिंट नहीं होना चाहिए तो उसके लिए मुझे condition लगाना होगा क्योंकि मुझे condition दे दिया गया है कि यह सारी चीजे आगे की प्रिंट नहीं होनी चाहिए जैसे ही i का value 5 हो लूप में increase होके तो फिर यहां पर if use करेंगे क्योंकि condition की बात हो रही तो क्या बोला condition i equal equal जब 5 हो उसके आगे number प्रिंट नहीं हो तो हम क्या करेंगे ब्रेक यूज करेंगे तो यहां पर break क्या करेंगा i का value जैसे 5 होगा इस 5 के साथ equal होगा तो फिर यह क्या करेंगा आगे print नहीं करेंगा यहीं से हमें break कर देगा यानि for loop से हमें यह बाहर कर देगा इस प्रोग्राम को अगर हम रन करें तो हमारा जो requirement था अभी देखे फुल्फिल हो गया 1, 2, 3, 4 प्रिंट हुआ उसके बाद 4 लुप में यहां पर आई का value बढ़के 5 हुआ 5 less than equal 10 condition true है तो यहां पर 5 equal equal 5 condition true break execute किया इसने क्या किया हमें break कर दिया आगे का number प्रिंट करने नहीं दे रहा यह लुप से बाहर कर दिया ठीक है यही काम होता है break का अब अगर मेरे पास एक requirement आया कि 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10 प्रिंट होना चाहिए बीच का जो number 5 है वो प्रिंट नहीं होना चाहिए ठीक है वो skip हो जाना चाहिए तो हम क्या करेंगे break के जगा यहां पर continue use करेंगे continue क्या करता है जैसे ही I के value 5 होगा उसको skip करके फिर continue करेगा ठीक है program को करते है run यहां पर देखे 1, 2, 3, 4 उसके बाद बीच में 5 नहीं है 6, 7, 8, 9, 10 तो बीच का 5 हमारा skip हो गया है क्योंकि यह जो continue transfer statement है यह क्या करता है जो भी condition इसको मिलता है अगर वो true रहता है तो वो उस चीज को skip कर देता है तो यही simple सा use होता है break और continue का हमारा एक रह गया है return जिसको हम cover कर लेंगे जब हम method पढ़ेंगे तो चलिए अब हम अपने अगले chapter की और move करते हैं जावा के इस full course में अब हमारा अगला topic है switch statement हम आपको switch statement के बारे में अब बताएंगे अगर आपको वीडियो पसंद आ गया हो तो वीडियो को like कर दीजे share कर दीजे क्योंकि यह जो भी note से ना इसका PDF आपको मिलने वाला है तो चलिए देखते है switch statement क्या होता है switch is a multiple choice decision making selection statement it is used when we want to select only one case out of multiple cases switch जो है एक तरह का multiple choice selection statement है ठीक है इसे हम तब यूज करेंगे जब हमारे पास बहुत सारे case है और उन बहुत सारे case में हम चाहते हैं कि कोई एक case को हम select करें और जिसको select करें वही वाला सिर्फ execute हो उस case में हम यूज करेंगे switch statement तो इसको लिखने का तरीका क्या syntax देख रहते हैं switch statement का आपको लिखना पड़ेगा switch जो कि एक keyword है ठीक है और यहां पर आपका expression होगा अगर माली जे के expression का value आप देते हैं one फिर क्या होगा case one execute करेगा क्योंकि यह वाला one और यह वाला one match कर गया यह true हो गया तो case one में जो भी statement आप लिखेंगे वह execute करेगा उसके बाद break यहां पे लिखा होगा तो मैंने आपको बताया था जैसे ही break मिलता है यह हमें current iteration से बाहर कर देता है यानि switch से बाहर हो जाएंगे हम case one का statement execute होने के बाद अगर माली जे यह वाला expression में हमारा value होता है two तब क्या होगा क्या यह two one के साथ equal है नहीं क्या यह two two के साथ match कर गया बिलकुल तो अभी case two का यह वाला statement execute करेगा उसके बाद break जैसे ही break मिला फिर क्या हो तो switch में हम break इसलिए use करते हैं क्योंकि हम यह चाहते हैं कि अगर माली जे case two का statement execute हो रहा तो हम चाहते हैं कि अब आगे वाली जो case से उसका statement execute ना हो इसलिए हम break यूज करते हैं कि यह वाला statement चलने के बाद आगे का statement रूख जाए वो execute ना हो हम बाहर चले जाए switch की body से इसलि माली जे 100 दे दिए और 100 नाम का कोई भी case हमने define करके नहीं रखा है तब क्या होगा बाद में यह default वाला case अपने आप execute करेगा जब उपर का सारा case कुछ भी execute नहीं करेगा और इसका statement execute करेगा ठीक है उसके बाद यहाँ पर break देनी के जोरत नहीं पड़ती यह सबसे last में होत statement हम switch की body के बाहर चले जाते हैं तो इसी चीज को flow chart में कैसे represent करेंगे start होगा फिर हमारा switch का यह वाला expression फिर case 1 अगर case 1 true होता है तो case 1 का statement 1 यह execute करेगा अगर case 1 false होता तो case 2 में आएगा अगर यह expression case 2 के साथ match कर गया तो case 2 का statement 2 execute करेगा यानि यह वाला code अगर यह भी false हो गया तो case 1 अगर इसमें भी true होता है तो इसका statement चलेगा यह वाला अगर कुछ भी case execute नहीं किया हमारा expression false है फिर क्या होगा यह default execute करेगा यहाँ पर जो code लिखे हैं default का वह execute करेगा फिर end हो statement का program कब देखेंगे अगला chapter है हमारा operator operator में जब हम arithmetic operator कवर करेंगे तो arithmetic operator का use करके हम क्या करेंगे switch statement के थुरू एक simple सा calculator बनाएंगे जावा में उसमें क्या होगा कि आप जो भी चाहें addition, subtraction, multiplication, division कर पाएंगे क्योंकि switch statement में एक statement ही execute होता है तो चलिए पहले arithmetic operator पढ़ते हैं फिर switch statement का practical साथ में ही कर लेंगे operators पढ़ने से पहले हम syllabus चेक कर लेते हैं अपना कि हम operator के बाद क्या क्या पढ़ेंगे operator पढ़ने के बाद हम Java में methods क्या होता है आपको ये पढ़ाएंगे methods के बाद हम array के बारे में पढ़ेंगे कि ये array क्या होता है इसे कभी यूज किया जाता है फिर हम string भी देखेंगे ठीक है कि Java में string क्या होता है और ये string immutable क्यों है इसका मतलब क्या है तो चलिए सबसे पहले हम operators कवर करते हैं और इसी operators में switch statement को भी देख लेंगे what is operator अब हम आपको operator क्या होता है समझा देते हैं operator is a symbol that is used to perform operations according to user requirement यह जो operator है यह एक तरह का symbol होता है और आप जूस भी तरह का operation चाहते हैं परफॉर्म करना आप अपने requirement के according operator के थुरू वह operation परफॉर्म कर सकते हैं जैसे अगर मा लिजे आपको 10 और 20 को क्या करना है अड़ करना है तब आप यूज करेंगे प्लस तो यहां पे प्लस क्या है प्लस एक operator है और यह प्ल अलग-अलग काम के लिए अलग-अलग operator यूज कर सकते हैं जैसे आपका काम वह ऐसा आपका operator टाइप देखो सबसे पहले तो हम यह तीन कवर करेंगे arithmetic operator जिसमें switch case के तुरू calculator बनाएंगे प्लस माइनेस मल्टिप्लिकेशन डिविजन और मोडूलस यह पांच operator होते हैं arithmetic operator relational operator जिसको आप comparison operator भी बोल सकते हैं इसका यूज करके हम क्या करते हैं compare करते हैं दो तीन वैलू जितने में भी आपको comparison करना है इसके दुरू आप compare कर सकते हैं logical operator के यूज हम करते है logical operations को perform कराने के जैसे अगर आपको हमेशा सभी condition true रखनी है तब आप logical and use करेंगे एक भी condition true होने से आप चाहते हैं आपका result सहीर है तब आप logical और operator यूज करेंगे अगर result को reverse करना चाहते है true को false, false को true में तब आप logical note operator यूज करेंगे तो जरी हम क्या करते हैं सबसे पहले arithmetic operator का practical देखते हैं उसके बाद इन दोनों को भी हम cover करेंगे सबसे पहले हम क्या करते हैं अपने program में तीन integer type का variable बना लेते हैं A, B, C A, B का काम क्या होगा दो number input करेंगे एक A में एक B में उसके बाद उनका जो भी operation हम perform करेंगे arithmetic operator की मदद से addition, subtraction, multiplication, division उसका result store करेंगे इस C variable में तो अभी हम क्या करते हैं हमें एक message pass करते हैं सबसे पहले system.out.print और यहां पर double quotes में लिखते हैं enter any two numbers आप कोई भी दो number input कर सकते हैं फिर runtime value input लेंगे तो scanner class का object बनाना पड़ेगा तो new keyword लिखेंगे object बनाने के लिए और यहां पर system.in ठीक अब हमें करना क्या है ए और बी में number input कर देना है तो हम लिखेंगे a equal to s.nextint और इसी तरह से हमें b में भी number input करना है तो इसी line को यहां पर paste करेंगे और b के लिए b variable इतना करने के बाद अब हम करेंगे क्या switch statement का जो syntax होता है वो यहां पर use करेंगा switch के थुरू हम calculator का यह program बनाने वाले हैं तो यहां पर switch का भी यह example हो जाएगा और arithmetic operator का भी exam में जो पूछे आप वही लिखिएगा ठीक तो यहां पर switch के अंदर हम case बनाते हैं सबसे पहला होगा हमारा case 1 colon फिर यहां पर आपका statement होगा उसके बाद break होगा तो यहां पर हमें एक expression पास करना पड़ेगा switch से तो expression तो अभी हम input लिए है नित हम क्या करते हैं एक और variable लेते हैं CH नाम का इसमें हम user का choice मागेंगे ठीक है तो इस line को क्या करते हैं copy करते हैं उसके बाद यहां पर paste करेंगे एक second यह copy मैंने किया इन्हें यहां पर paste करते हैं इसको उसके बाद enter your choice की आप क्या करना चाहते हैं addition, subtraction, multiplication, division जो भी करना चाहते हैं बता दो तो scanner का तो object बनाई था तो उसी को हम क्या किये यहां पर use कर लिए अब इसी CH यानि choice को हम as a expression यहां से past कर देंगे अगर choice CH का value 1 रहेगा तो case 1 का statement execute करेगा तो case 1 में हम क्या करेंगे case 1 में हम करेंगे a plus b यानि दो number को add करने का काम यहां पर कर रहे और उसका result अब हम display कर देंगे तो यहां पर लिखेंगे system.out.print क्या लिखें हम addition लिख देते हैं एक message देते हैं addition उसके बाद हमारा result c फिर हम क्या करेंगे break यूज करेंगे break इसलिए यूज कर रहे हम चाहते हैं case 1 execute होने के बाद अभी जो आगे हम case बनाएंगे case 2, case 3 वो execute ना करें एक second इसको select करते हैं problem होरा फूरा select करने में तो क्या करते हैं एक-एक line करके copy करते हैं paste करते हैं ठीक तो यह होगा अपना case 2 यहां पर करेंगे a-b उसके बाद हमारा यह वरा line का काम आएगा तो यहां पर उसको print करेंगे subtraction subtraction हो गया हमारा फिर क्या होगा फिर break चोटा सा लिख लेते हैं कोई दिक्कत नहीं है इसी तरह अब क्या होगा हमारा case 3 होगा तो क्या करेंगे इस line को copy करेंगे यहां से और यहां पर paste करेंगे case 3 case 3 में क्या करना है multiply करना है फिर क्या करना है उसका result display करना है copy और यहां पर result क्या होगा output message आना चाहिए multiplication फिर break यह इस पेस एक्स्ट्रा है अभी फिर क्या हमारा काम है case 3 को copy करना और यहां पर paste कर देना case 4 इसका name रहेगा यहां पर divide करेंगे हम फिर result को display करने के लिए यह वाली line होए चाहिए तो यहां पर यह बोलेगा division बस हमारा calculator का program बन चुका है आप एक और काम कर सकते हैं हम एक और काम कर लेते हैं case 5 भी बना लेते हैं ठीक है case 5 क्या करेगा remainder निकालेगा remainder find करके देगा फिर result के लिए यही वाली line हमें चाहिए यह क्या हो रहा भई paste करते है remainder फिर break break यहां पर लिखेंगे अगर यह पांचों case में से कुछ भी execute नहीं करता तब क्या execute करना चाहिए यहां break अंदर तब execute करना चाहिए एक हम बनाएंगे default वाला case ठीक है यहां पर लिखेंगे default colon और यहां पर हम message दे देंगे ठीक तो क्या करते हैं इसी message को copy कर लेते हैं यहां से और default में यहां पर लिख देते हैं invalid choice invalid choice इन सभी को भी क्या करना है थोड़ा सा modification करना है अंदर इसको भी नीचे line में कर देते हैं और हमारा सारा काम होगे यहां पर system missing तो ready है हमारा काम code अपना ready है अब हम क्या करेंगे इसको execute करेंगे आपके सामने में ने इसे design किया अब run करते हैं तो यहां पर एक error आ चुका है line number 26 क्या है error देख लेते हैं 26 system okay अगर कुछ भी error रहेगा तो जब आप program run करेंगे तो आपको पता चल जाएगा enter two numbers हम पहला number input करते हैं 20 second कर देते हैं 10 enter choice की अब आप इस 20 और 10 का करना क्या चाहते हैं add करना चाहते हैं subtract मुझे addition करना है case 1 यहां पर देखिए addition हमारा 30 print हो चुका है अगर आप subtraction करना चाहते हैं तो बिल्कुल calculator की तरह यह काम करेगा 200 डाल देते हैं उसके बाद 50 मुझे करना क्या subtraction करना है case 2 मुझे press करना पड़ेगा 2 2 में A-B है तो अगर मैं यहां पर 2 प्रेस करता हूं 150 रिजल्ट आजाएगा subtraction इसा case यहां पर input कर देते हैं सबसे पहले हम 2 number input कर लेते हैं अभी हम ऐसा choice यहां पर pass कर रहें जो हमारे किसी भी case में available नहीं है 34 तो अभी result क्या आएगा? result आएगा invalid choice ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि case 34 नाम का हम switch में कोई case बनाए नहीं है case 5 तक है उसके बाद default है तो जब कोई भी case execute नहीं करेगा तब यह वाला last में default execute करेगा अगर आप दो number को subtract करना चाहते हैं तो आप वह भी कर सकते हैं जैसे 30 उसके बाद 5 subtraction के लिए case 4 है तो यहां पर क्या लिखेंगे? 4 लिखेंगे तो देखिए division 6 आए क्योंकि 30 को अगर हम 5 से divide करेंगे तो result क्या आएगा? 6 ही आएगा तो इस तरह से हमारा यह simple सा calculator का program बनकी ready है जिसे हमने arithmetic operator और switch case की मदद से implement किया अब हम relational operator और logical operator का practical देखेंगे तो सबसे पहले relational operator का देख लेते हैं int a इसमें value दे देते हैं 10 और b नाम के variable में value दे देते हैं 20 ठीक? दो variable से अपना काम हो जागा मैंने starting में ही बोला था relational operator का use हम compare करने के लिए करते हैं तो कैसे बोला था मैंने मैं आपको practical दिखा देता हूँ system.out.print अब यहाँ पे हम क्या करेंगे print ln क्योंकि हमें बहुत सारे operation perform कराने अलग-अलग line पे सबसे पहले अगर हम बोले a equal equal b यह हो गया एक relational operator ठीक है अब क्या करेंगे यह line हमें बार-बार यूज करनी है फिर a not equal b फिर यहाँ पे भी paste करेंगे अभी बोलेंगे हम a greater b अभी उसके बाद जितने भी relational operator है यहाँ पे लिग दे रहें सभी का result समझाएंगे उसके बाद बोलेंगे की less than equal फिर इसी तरह हम बोलेंगे greater than equal तो इतना ही relational operator होता है ठीक है अब हम क्या करेंगे इसको run करेंगे तो आप result देखें true false के form में आ रहा है क्योंकि मैंने starting महीं बोला था true false as a literal use होता है ठीक है यहाँ पे आप सभी result को एक साथ देखें सबसे पहले a equal equal b इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यहाँ पे हम कह रहे है क्या 10 equal equal 20 है क्योंकि a का value 10 है यह false है यहाँ पे false print हुआ उसके बाद true print हुआ है second number पे क्योंकि 10 जो है not equal 20 के है फिर हमारा क्या print हुआ है फिर हमारा false print हुआ है यह क्यों print हो गया भई क्योंकि हम क्या बोल रहे है 10 greater 20 है क्या यह false है फिर हम अगले ही लाइन बोल रहे क्या वही 10 less than है 20 यह सही है तो इसके लिए true बोल रहा फिर यहां पे true आया क्योंकि यहां पे हम बोल रहे 10 less than equal 20 है true फिर वही चीज है हम reverse order में बोल रहे है 10 greater than equal 20 है यह false हो गया तो last में देखिए false है तो इस तरह से हमारा relational operator काम करता है और इसका output आता है अब logical operator का आप कैसे practical करेंगे हम आपको दिखाते हैं उसका भी a equal equal b है अगर इसी में हम लिख दे end तो यह होता logical and operator उसके बाद हम लिखते है a not equal b तो क्या यह सही है इसको मिटा देते हैं पहले सभी logical operator का भी क्या करते हैं practical देख लेते हैं उसके बाद समझेंगे यहां पे end के जगह पे logical or operator यह होता है logical or और एक होता है logical not operator वो क्या करता है अभी बताते हैं अगर हम यहां पे लिखते हैं a greater b ठीक है इसको एक अलग bracket में फूट करते हैं और इसके आगे लिख देते है not यही होता logical not operator तो सबसे पहले इसका result देखते हैं तो आप देखे result false true true आया है सबसे पहले false क्यों आया logical and operator क्या बोलता है कि दोनों condition true होना चाहिए जितना भी condition logical and को दिया जाए वो सभी true होना चाहिए अगर एक भी false condition इसको मिला तो यह result को false कर देता है तो पहला condition है क्या हमारा 10 equal equal 20 है यह condition false हो गया फिर तो आगे यह चेक ही नहीं करेगा सीधा बोलेगा false इसमें आते हैं logical or operator क्या बोलता है कि अगर एक भी condition true हुआ इसका मतलब result true जैसे इसकी अगर हम बात करें क्या हमारा 10 equal equal 10 equal equal 20 है false तो फिर यह क्या करेगा अगले वाले को चेक करेगा logical or फिर आगे भी चेक करता है क्या वही 10 not equal 20 है not equal 20 यह वाला condition true मिल गया logical or operator को यह क्या बोलेगा true logical not operator क्या बोलता है जैसे यहां पे हम लिखें a greater b तो इसका output क्या आएगा इसका मतलब 10 greater 20 है क्या यह पहले से ही क्या बता रहा हमको यह पहले से ही हमें बता रहा की result false है लेकिन आगे में हमने logical not operator लगा दिया तो यह क्या करता है reverse कर देता है false आएगा तो उसको true बोलेगा इसलिए यहां पे true print हुआ है तो यह हो गए हमारे logical operator अब चलिए हम अपने अगले operators की तरह move करते हैं अब देखते हैं increment decrement operator क्या होता है तो अगर हम increment operator की बात करें तो इसको टू पार्ट में डिवाइड किया गया है प्री-इंक्रीमेंट पोस्ट इंक्रीमेंट अगर variable से पहले यानि operand से पहले operator है तब वह कहलाता है प्री-इंक्रीमेंट अगर operand के बाद operator लगा हुआ है plus plus तब वो कहलाता है post increment ठीक है और decrement क्या होता है pre decrement मतलब minus minus operand post decrement मतलब operand उसके बाद operator minus minus तो चलिए हम क्या करते हैं इनका भी practical देखते हैं लेकिन उससे पहले आप देख लो हम अभी cover करेंगे just increment decrement के बाद assignment operator क्या होता है और ternary operator मैंने आपको जब नेस्टर डिफेल्स पढ़ाया था तो वहां पर हमने एक program बना था तीन number में greater number का तो मैंने बोला था जब हम ternary operator पढ़ेंगे तो इसी program को हम एक line में आपको बना के दिखाएंगे ठीक है तो ternary operator में हमारा यही program रहेगा तो चलिए देखते हैं अपना हम increment decrement assignment और ternary का practical यह हमारा previous program था और उसका यह output था तो हम क्या करते है output screen तो clear कर लेते हैं और यहां पे अब हमें करना क्या है increment decrement operator आपको perform करके दिखानी है सबसे पहले हम post decrement करते हैं तो a minus minus लिखेंगे फिर मुझे करनी क्या है फिर मुझे pre decrement करनी है तो यहां पे इसके आगे में minus minus लिखेंगे फिर इसी तरह से हमें करना क्या है post increment a plus plus pre increment के लिए plus plus है तो इसका output क्या आएगा सबसे पहले हम आपको बता देते हैं यहां पे print होगा 10, 10 प्रिंट होने के बाद value क्या होगा decrease करेगा वह 9 हो जाएगा फिर second line में हम आते हैं यहां पे print होगा हमारा 8, 8 क्यूंकि यहां से 9 return हो रहा उसके बाद यह पहले decrease कर देगा 8 प्रिंट होगा फिर यहां की अगर हम बात करें तो यहां पे प्रिंट होगा हमारा यहां 8 प्रिंट हुआ था तो इसके बाद यहां पे क्या प्रिंट होगा यहां पे भी प्रिंट होगा 8 फिर क्या होगा 8 प्रिंट होने के बाद हमारा जो value बढ़के 9 हो जाएगा फिर इस line के अगर बात करें तो यहाँ पर क्या print होगा यहाँ पर print होगा 10 क्योंकि यहाँ से 9 आया plus plus है पहले एक बढ़ जाएगा print हो जाएगा run करते हैं देखते हैं मैंने सही बोला कि ने तो यहाँ पर देखें 10 8, 8, 10 प्रिंट होगा पहले 10 उसके बाद 8, 8 फिर 10 तो आपको समझ में आ गया क्यों कर print होगा यह वाला तो अगर आपको value अगर 1 increase करनी हो या फिर 1 decrease करनी हो तब आप increment या फिर decrement operator यूज करेंगे pre post के form में अब हम बात करते हैं क्या assignment operator तो यही होता है assignment operator देख लो यह जो value 10 है इसको हम assign किये हैं variable a में तो अगर हमें 1-2 value increase, decrease करनी होती है तो हम pre increment, post decrement इस तरह का operator यूज करते हैं जो अभी अभी हमने देखा लेकिन अगर हम बोले कि एक बार में value आप 10 और increase कर दो इस variable में तो आप यूज करेंगे a plus equal फिर आप लिखेंगे 10 तो इसका मतलब कि हम एक बार में ही 10 और value add कर देना चाहते है variable a में और हम चाहते है 20 print हो ठीक तो इस line का मतलब यह है कुछ simple सब्द में कहा है तो इसका मतलब यह लिखा हुआ है ठीक बस compound assignment operator यूज करके इस तरह से हमने लिखा यह होता है simple assignment operator अब अगर प्रोग्राम को रन करेंगे तो output print होना चाहिए 20 देखते है यहाँ पर देखे 20 print हो चुका जो की एकदम correct output है अब बात करते है conditional operator इस प्रोग्राम को remove करते है और हमारा conditional start करते है मैंने आपको याद है जब हम effelive ladder statement पढ़ रहे थे तो वहाँ पर हम 3 number में greater number find किये थे कितना लंबा logic लिख के तो हम क्या बोलेते हम turnary यानि conditional operator की मदद से इसी काम को एक line में आपको करके दिखाएंगे तो कैसे दिखाएंगे अब भी हम बताते है B variable होगा उसमें value दे देते हैं 20 C नाम के variable का value दे देते हैं 5 अब A हमें पता करना कि इन तीनों में बड़ा number को है maximum number हमें पता करना है तो एक line में काम होगा अपना सबसे पहले syntax design कर ले रहे हैं यहां पर question mark उसके बाद यह फिर रहेगा उसके बाद हम use करेंगे क्या colon फिर यह syntax लिख लिए हैं अब यहां पर coding start कर दे सबसे पहले यहां पर condition होगा क्या A greater B है अगर है फिर क्या होगा पर question mark ternary operator use करेंगे A print होगा नहीं तो क्या print होगा C और माल लिजे यह A greater B से नहीं होता है इसका मतलब B बड़ा है तो जब B बड़ा रहेगा तो फिर यहां पर आएंगे B का condition यहां पर देखेंगे फिर वही B check करेंगा क्या हम C से भी बड़े हैं अगर हां तो B बोलेगा कि मैं print होगा नहीं तो colon C प्रिंट होगा पस इतना सा काम था अब इस result को store कर लेते हैं एक variable R में ठीक है और R को हम print करेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि इन तीनों में greater number कौन सा है R को print कर देते हैं अब करेंगे program को run तो output क्या आना चाहिए 20 आना चाहिए इसको clear कर देते नहीं तो आप बोलेंगे कोई previous output ही दिखा रहा तो यहां पे 20 हमारा print हो चुका है अगर C का value हम कर दें 50 तो अभी 50 आना चाहिए तो यह देखे यहां पे 50 प्रिंट हो तो यह कैसे print हो रहा हम समझा देते हैं सबसे पहले 10 greater 20 यह condition false हो गया जैसे ही condition false हुआ इसका मतलब B बड़ा है ठीक है B बड़ा है 20 तो अब B क्या करेगा अपने पास ले जाएगा फिर B चेक करेगा यानि क्या 20 greater 50 है यहां पे condition यह वाली false हो गई तो false हो गई इसका मतलब C बड़ा है तो C यहां पे print हो गया C का value क्या था 50 यहां पे display हो चुका है अगर Eclipse ID आप यूज करते हैं तो आपको advantage क्या मिलता अगर आपको system के बारे में जानना है system क्या होता है इसके उपर mouse का यहां पे पढ़िए out a standard output stream है जो की output दिखाने के लिए use करता है तो इस तरह से आप Eclipse ID अगर use करते हैं तो किसी भी चीज के बारे में पढ़ सकते हैं main के बारे में string क्या पढ़िए string भी lang package के अंदर predefined class है और इस तरह से आप इसको use कर सकते हैं तो इस तरह से आप हर एक चीज को पढ़ सकते हैं बिना मेरा theory notes को रटे हुए समझ समझ के वैसे मेरा notes इतना concise है कि आपको रटना नहीं पड़ेगा बस आप practical समझ है notes अपने आप याद हो जाएगा आपको अगले chapter के और move करते है what is method अब हम आपको जावा में method क्या होता है वो बताएंगे उससे पहले अगर जावा full course का ये वीडियो पसंद आया हो आपको तो वीडियो को like कर दिजिए method क्या होता है जावा के बहुत important topic में से ये method method लाया गया है हमारे काम को असान बनाने के लिए ठीक है simple सब्दों में अगर कहें तो ये क्या होता है method is a group of code या फिर आप कह सकते है method is a block of code which take input from the user ये user से input लेता है उस input को process करता है उसके बाद क्या करता है उसका output देता है ठीक है तो यहाँ पर आपको method पढ़ने से पहले याद क्या रखना है method runs only when it is code आप जो भी method बनाएंगे अपने प्रोग्राम में वो तभी run करेगा जब आप method को call करेंगे अगर call नहीं करेंगे तो method रहेगा फिर भी वो run नहीं करेगा आपको लगेगा कि code execute किया ही नहीं दूसरा advantage होता है method use करने का code reusability अगर माल लिजे आपने method बनाया example के लिए दिखा रहा हूँ यहाँ पर M1 नाम का ठीक है इसके अंदर कुछ code लिखा हुआ है अगर आप यह चाहते हैं कि यह वाला code 10 बार execute करें जो इस method के अंदर लिखा हुआ है तो कुछ नहीं पड़ेगा आपको 10 बार code लिखने की जौरत नहीं है आपको बस इस M1 method को 10 बार call कर देना है जितना बार call करेंगे उतना बार आपका यह code execute करेंगा इसलिए code reusability method का बहुत बड़ा advantage है अब type की बात करते method को दो type में divide किया गया है predefined user defined predefined वो method होते हैं जो पहले से ही defined किये गए हैं जिन्हें हम सिर्फ use कर सकते हैं इन्हें हम define नहीं कर सकते हैं जैसे print, sort, nextint, sleep, concat इन सभी method का practical हम आपको दिखाएंगे print का तो आप starting से ही देख रहे हैं अभी array जब हम पढ़ेंगे तो array के element को जब हम sort करेंगे तो यह sort method ही use करेंगे वहां पर ठीक है predefined method है फिर nextint method आपने देखा था scanner class जब हम पढ़े थे integer value को input लेने के लिए हम use किये थे sleep हम देखेंगे multi-threading में concat जब हम string पढ़ेंगे तब concat को cover करेंगे तो predefined method का पहचानने का तरीका क्या होता कि यह जब भी use करेंगे semicolon लग जाएगा और इसकी कोई भी body नहीं होती इस तरह से ठीक है यह नहीं होता इसमें user defined method जिसे हम अपने requirement के लिए बनाते हैं हम खुद से बनाते हैं इसका name कुछ भी हो सकता है add some learn user defined method का कुछ भी name हो सकता और इसकी खासियत क्या होती है कि इसमें coding हम खुद कर सकते हैं ठीक है इसकी इस तरह से curly bracket की हम body बना सकते हैं और यहां पर जो भी code हम लिखना चाहें क्या कर सकते हैं लिख सकते हैं और जितना बार execute कराना चाहें इस code को जो इस body के अंदर method की body के अंदर हम लिखेंगे हम कर सकते हैं बस हमें करना क्या पड़ेगा जितना बार repeat कराना है code को उतना बार इसको call करना पड़ेगा ठीक है तो user defined method को बनाने का तरीका क्या होता syntax आपको लिखना पड़ेगा return type return type में अगर आप लिखते हैं void इसका मतलब आप कुछ भी value return नहीं करेंगे ठीक है लेकिन अगर आप void ना लिखके return type में लिखते हैं int इसका मतलब यह compulsory है कि आपको integer type की value return करनी पड़ेगी ठीक है फिर method का name method का name यहाप आप कुछ भी ले सकते हैं जैसे हम learn coding भी ले सकते है method का नाम और यहाँ पर parameter होता है तो parameters method में optional होता है अगर मालीजे आप method में parameter pass कर रहे हैं तो parameter को method as a input read करता है input parameter से ले लिया उसके बाद उस input को यहाँ पर process करेगा और return करेगा ठीक है parameter रहेगा और int type का return type रहेगा तो फिर क्या होगा यहाँ से value return होती है transfer return statement के तो ठीक है और मालीजे यह parameter हम नहीं देते है method में तब क्या होगा अगर आप कुछ input लेना चाहते हैं तो आपको method के अंदर खुद से input लेना पड़ेगा जब आप खुद से input लेंगे उस input को process करेंगे अगर return type है तो return करेंगे अगर return type void है तब कुछ भी return नहीं करना है और method की अंदर इस block के अंदर देखो method में block होता इसी block के अंदर code लिखा जाता है इसलिए बोलते है method is a block of code तो अगर इस statement को आपको पचास बार repeat करना है ना तो इस method का name जो भी है जैसे तो इसको पचास बार call कर दो अपने आप repeat कर देगा तो चलिए हम method का practical देखते हैं तो इस user defined method के practical में हम pre defined method को भी cover कर लेंगे ठीक है practical start करने से पहले हम आपको main method के बारे में कुछ बताना चाहते हैं कि यह जो हमारा main method है यह भी एक user defined method है क्यूं क्यूंकि इसकी भी देखो curly bracket की body होती है और इसके अंदर जो भी coding लिखना पड़ता है वो हमें लिखना पड़ता है हम user को लिखना पड़ता है इसलिए यह क्या है user defined method है और हमारे java program का execution यहीं से main method से ही start होता main method में ही खतम होता तो आप कह सकते है execution का starting point और ending point main method ही होता है लेकिन इस user defined method को jvm call करता है जब हम program को run करते हैं तो चलिए अब start करते हैं हम अपना practical हम खुद का user defined method बना रहे है void sum नाम का ठीक और क्या कर रहे है दो parameter पास कर रहे है integer type का a और b ठीक है उसके बाद हम क्या करना चाहते है हम चाहते हैं कि यह दोनों add हो जाए हम लिखेंगे a plus b और उसको return कर देंगे यह value हमारा return transfer statement वहीं return करेगा जहां से हम इसको call करेंगे तो इसको call यहां जे करना पड़ेगा तो अगर हम यहां पे लिखते हैं sum यह हो गया method calling यहां पे लिख देते हैं calling और यह हो गया हमारा method का body बना के define किया इसको हम बोलते हैं 1 second method definition ठीक है यह जो parameter है इसको formal parameter बोलते हैं अब यहां से जो actual में value pass करेंगे जैसे हम 10 और 20 पास कर देते हैं इसको हम बोलेंगे actual parameter ठीक हमारा method भी ready है method को call भी कर लिए है अब हम program को करते हैं run देखते है output आता है कि error तो यहां पे line number 5 के लिए error आया जहां पे method को call किये है क्या border error border static reference to the non-static method sum इसका मतलब यह main method है यह static है और यह हमारा non-static method है अगर आप non-static method को call कर रहे तो आपको object बनाने पड़ेगा क्योंकि बिना object के non-static को आप call नहीं कर सकते है अगर यही मान लिजे static होता है तब object नहीं बनाना पड़ता तब output आएगा यहाँ पर फिर से error आच चुका है line number 5 के लिए ही error क्या है हम देखते हैं पढ़ लेते हैं void method cannot return value ओके यह void हम क्या कर रहे value return कर रहे method का return type हम दे दिये है void मतलब कुछ भी value return नहीं होना चाहिए लेकिन हम तो कर रहे न return integer type का value return कर रहे add करने के बाद तो यहाँ पर int लिखेंगे अब run करेगा ठीक है error पढ़ेंगे तो आप सारी चीजे समझ पाएंगे अभी क्या हुआ output q नहीं आया okay print तो किया ही नहीं तो output कैसे आएगा system.out.printl लिखना पढ़ेगा तभी तो output आएगा तो यहाँ पर लिखेंगे system.out.print अब क्या लिख देते हैं यहाँ पर एक message भी दे देते हैं addition उसके बाद क्या करेंगे यहाँ पर जो भी result यह return कर रहा calling method के पास तो उसको हम क्या करते हैं एक variable में store कर लेते हैं integer type का value रिटेन हो रहा तो r में store करके r को यहाँ पर print कर देते हैं अब print होना चाहिए output आना चाहिए यह देखी addition 30 आ चुका है तो यह क्यों आया समझा देते हैं सबसे पहले प्रोग्राम का execution यहाँ main method से start हुआ तो सबसे पहले ही line में एक method मिल गया main method को sum और यहाँ पे 10,20 हम लिखे हैं तो sum method जहाँ भी define किया हैं वहाँ पे जाएगा हमारा control तो यहाँ पे define है 10 आ गया A का value ठीक है A का value 20 चला गया B के पास उसके बाद हम A plus B कर रहें यानि 30 हो गया फिर हम return कर रहें तो यह value वहीं return होगा जहां से sum method को हम call किया है तो call हम यहां से किये तो यहां पे 30 आ चुका है वापस इसके पास तो उसको R में store कर लिए और R को print कर दिए तो यह result हमारा display हो गया तो यह हो गया एक तरीका अगर माल लेजिए आप यहां पे parameter नहीं दे रहें कुछ भी parameter नहीं दे रहें और कोई भी value यहां से return नहीं कर रहें हम जो भी यहां पे parameter देते हैं वह हमारा method का input होता है और जो return करते हो output होता है method process करके a plus b करके return कर दिया था वापस और मैंने बोला था method block of code होता है यहां पर block के अंदर code लिखे थे बीच में और यह input था parameter, return हमारा output था a plus b process किया हुआ result था जो कि यहां भेज दिया था अम मालिजे हम parameter नहीं देते हैं, कोई दिक्कत नहीं है हम normal एक message यहां पर print कर देते हैं लिखते है system.out.print और यहां पर हम लिखते हैं learn coding अगर अभी तक subscribe नहीं किये है channel को, तो कर दीजिए क्योंकि आपको सिर्फ subscribe करना है और कुछ नहीं अभी कोई parameter नहीं है, तो कोई value यहां से pass नहीं करेंगे उसके बाद अभी इसकी भी कोई ज़रुरत नहीं है अब करेंगे run तो directly output आएगा तो यहां पर फिर से error मिल चुका है हमें क्या मिला है, this method must return a result of type int अभी तो कोई value return कर नहीं है, तो अभी void होना चाहिए, ठीक है तो यहां पर देखे, learn coding print हो चुका है तो इस तरीके से भी आप काम कर सकते हैं लेकिन अगर यह method static ना होता, तब हमें class का object बनाना पड़ता तो object कैसे बनेगा, methods, object reference का नाम दे देते हैं m, new keyword, dynamic memory allocate करने के लिए, object बनाने के लिए फिर से class name methods, object बन चुका है अब इसी object m से हम क्या करेंगे, call कर देंगे sum को बस अपना काम हो गया, learn coding फिर से देखे, print हो चुका है तो यह हमारा simple सा concept था, methods का, जिसमें हमने यह predefined method print use किया user defined method खूद का बनाया sum इसका नाम कुछ भी हो सकता है, क्योंकि यह user defined method है और इसमें हम कुछ भी code लिख सकते हैं जबकि यह जो print है, इसका नाम print ही रहेगा fix है और इसका use आप सिर्फ कुछ भी print करने के लिए कर सकते हैं बाकि इसका आप curly bracket open करके इस तरह से code नहीं लिख सकते हैं क्योंकि यह predefined method है तो उमीद करते हैं आपका concept clear हो गया होगा अगर हो गया हो तो वीडियो को like कर दो यार, share कर दो अब चलो हम अपने अगले topic की और move करते हैं what is arrays अब हम आपको Java में arrays क्या होता है इसके बारे में पढ़ाएंगे तो यह भी बहुत important topic है Java का ठीक है दियान से समझेगा क्योंकि exam में और interview में इससे question आता है arrays is an object in Java Java में array जो होता है वो एक object होता है object क्यों होता है मतलब हम new keyword के तुरू array का object बना सकते हैं और उसमें value डाल सकते हैं ठीक है इसलिए यह हो गया object practically हम आपको दिखाएंगे भी which contains similar type of data array का एक condition होता है बना कि यह सिर्व एक तरह का value ही store करता है similar type का value ही यह store करता है नहीं तो नहीं करेगा inner contagious memory location इसका मतलब क्या हुआ कि लगातार memory location में यह value store करता है ठीक है तो syntax देखो array का बनाने का सबसे पहले तो आप normal तरीके से भी array create कर सकते हैं बिना object बनाए आपको लिखना है data type sub script operator उसके बाद array variable का name तो आपका array बन जाएगा दूसरा तरीका क्या होता है कि आप इस sub script operator को अगर array variable के बाद में भी लिखेंगे तो भी चलेगा और यहां पर आप directly equal to देके value भी डाल सकते हैं यह भी हो सकता आप चाहां तो यहां पर size डालके runtime में value input ले सकते हैं directly value store कर सकते हैं array में उसके बाद तिसरा क्या होता है तिसरा आप new keyword के थुरू भी array बना सकते हैं वो तो हमने लिखा ही नहीं वो कैसे आपको लिखना पड़ेगा data type माल लो int है उसके बाद array variable का name माल लीजिए फिर हम लिखेंगे new यानि array का अब हम object बना रहें फिर यहां पर int क्योंकि array का type int है और size यहां पर देना होता है अगर हम 5 दे देंगे तो 5 index का array बन जाएगा और आपको याद रखना है ना कि array का इंडेक्स हमें से 0 से start होता है तो जैसे यहां पर हमने 5 size का एक array बनाया तो यह कैसे बनेगा और कैसे contiguous memory location में value store होगा सबसे पहले तो array का index 0 से start होगा 0 1 2 3 4 ठीक है 5 element है मतलब 0 से 4 में 5 आ जाएगे तो 5 element माल लो हमने input किया अपने array में 20 20 30 40 और 50 तो देखो एक तरह का value ही आप array में रख सकते हैं पहला condition array का index 0 से start होता है अब माल लीजिए आप इन elements को print करना चाहते हैं तो आप 4 each loop के थूरू बहुत ही असानी से print कर सकते हैं अगर particular एक element को print करना आप 20 को print करना चाहते हैं तो आप इसका index number यूज करके उसे भी print कर सकते हैं तो यह होगी हमारा array लेकिन array की बारे में practical जाने से पहले आपको array का type जानना बहुत जरूरी है कि Java में array कितना type का होता है सबसे पहला type होता है 1D array ठीक है 1D array तो अभी हम जो array बना के आपको दिखा यह हमारा 1D array ही है ठीक है अब second एक और होता है जिसको हम बोलते हैं 2D array 2D array को multi dimensional array भी बोलते हैं तो इसमें क्या होता है matrix के form में हम element input करके print कर सकते हैं तो चलिए practical देखते हैं array का जिसमें हम क्या करेंगे array की element को print करेंगे उसके बाद हम array के element को sort predefined method के तुरू sort करके भी दिखाएंगे either ascending or descending order में सबसे पहले हम क्या कर रहें integer type का एक A array बना रहे और इसमें directly value initialize कर दे रहे value store कर दे रहे 10, 20, 30, 40, 50 हम 5 value अपने array में यहाँ पे store किये हैं तो हमारे array का size कितना बनेगा हमारे array का size indirectly इतना बनाया ठीक है यह comment section में हम लिख दिये हैं अब अगर मैं आपको कहूं कि आप array का सिर्फ एक element को print करिए सिर्फ 30 print होना चाहिए तो आपको क्या code लिखना पड़ेगा system.out.print उसके बाद सिर्फ 30 प्रिंट होना चाहिए तो 30 का position क्या है 10 का है 0, 20 का है 1, 30 का position है 2 तो यहाँ पे a of 2 लिखेंगे अब code को run करेंगे तो सिर्फ 30 print होगा यहाँ पे देखिए सिर्फ 30 print हुआ है इसी तरह अगर हम बोले कि अब 50 भी print होना चाहिए 30 भी print होना चाहिए तो आपको क्या करना पड़ेगा 50 का position है index number 4 अभी दोनों print होंगे अलग-अलग line में हम चाहते है print हो जाए तो यहाँ पे allen लगा देंगे और यहाँ पे आके run कर देंगे तो देखिए अभी 30 print हुआ पहले उसके बाद 50 print हुआ तो इस तरह से आप सभी elements का index number देके भी print कर सकते हैं लेकिन आपको अगर पूरा array का element print करना हुआ एक बार में तब आप ऐसा नहीं करेंगे आप 4 each loop यूज करेंगे और यहीं पे हम 4 each loop आपको पढ़ाएंगे यह simple सा syntax होता है 4 each loop का 4 each loop क्या करता है ऐसा variable जो अकेले multiple value hold करके रखा हुआ उसके value को एक एक करके फेच करके print करने का काम करता है तो सबसे पहले 4 each variable एक बना लेते हैं int b नाम का क्यूंकि array का type b int है int is a type का value ही लेगा colon a इसका मतलब क्या हुआ हम आपको समझा देते हैं सबसे पहले array का value 10 है 0 position पे यह 10 इस a के थुरू b में जाएगा ठीक है b में 10 आ चुका है 4 each loop क्या बोलता है कि सबसे पहला value जो आ जा है मेरे variable में आप उसको print कर लो ठीक है तो हम क्या करेंगे यहां पे b को print कर देंगे इस तरीके से और बीच में हम चाते है space print हो यह space भी यहां पे b array नहीं है ठीक है b में एक value ही एक time में आएगा इसलिए normal b को print करना है array form में print नहीं करना है 10 print होने के बाद फिर 20 है यहां पे array में 20 हमारा इस a से b में transfer होगा उसके बाद 20 print होगा इसी तरह से array का सभी element टेके करके transfer होगा इस a से b में उसके बाद b को हम print कियें तो सब print हो जाएगा space में एक ही line में print होगा 10, 20, 30, 40, 50 तो इस तरह से 4 each loop का use आप कर सकते हैं Java में इसे array के लिए ही specially बनाया गिया है कि अगर कोई variable multiple value रखा हुआ उसके multiple value को आप अलग-अलग फेच ना करके 4 each loop के थुरू एक single variable से एक-एक करके फेच कर सकते हैं ठीक है अब यह तो हो गया पहला तरीका array बनाने का second तरीका क्या हुआ हुआ अगर हम लिखे int a equal new keyword new int और array का size हम दे देते हैं कितना 5 अब इसमें हमें value input करनी है अपने array में तो हम क्या करेंगे 4 loop use करेंगे यहां पे value को input करने के लिए सबसे पहले एक variable आई रहेगा जो कि 0 से start होगा क्योंकि array index 0 से start होता है less than 5 तक जाएगा 0,1,2,3,4 5 हो गया index उसके बाद आई प्लस-प्लस post increment operator अब यहां पे क्या करेंगे हम array variable का name क्या है array variable का name है तो हम run time में value input करेंगे तो क्या करना पड़ेगा scanner class यूज करना पड़ेगा तो उसका object तो बनाए नहीं हमने यहां पे लिखेंगे scanner as new scanner और यहां पे लिखेंगे हम system system.in हमारा scanner का object बन चुका अब यहां पे हम लिखेंगे s.next integer type का value हम पेज करेंगे तो यहां पे next int लिखेंगे अभी हमें array में डालना है element तो हम क्या करेंगे a of i यहां पे लिखेंगे तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब i का value 0 रहेगा तो यह हमारा array में जो भी हम value input करेंगे ठीक है वो आएगा ठीक है उसके बाद array में हमारा सभी value आ जाएगा हम एक message भी यहां पे उपर में टंगा ही देते हैं जो कि समझने के लिए अच्छा रहेगा system.out.print message क्या रहेगा enter array elements ठीक है elements यह हमारा message रहेगा तो आप अभी इस तरह से समझे इस array के थुरू हम समझा देते हैं कि जब i का value 0 रहेगा तो अगर array का 0 में जो भी value हम input करेंगे वो array array 0 position पे जाएगा फिर जब i का value बढ़के हो जाएगा 1 तो array का 1 में हम जो भी value input करेंगे 20 ही input करेंगे तो वो array के 1 में जाएगा ठीक है इस तरह से array के सभी position पे value input हो जाएगा input हो जाने के बाद हमें करना क्या है print करना है सबसे पहले हम यहां पे एक और message लगाएगे वो message रहेगा हमारा array elements यहां पे selection लगा देते हैं new line के लिए ठीक है उसके बाद हम क्या करेंगे अगर आप चाहें तो यहां पे for each loop के through भी value को print कर सकते हैं ठीक है array का value print हो जाएगा करके देखते हैं होता है की नहीं code run enter array elements तो हम 5 elements अपने array में input कर सकते हैं 10, 20, 30, 40, 50 तो यहां पे देखिए array elements में यह पूरा print हो चुका है तो हम input ले रहे for loop के through और print कर रहे for each loop के through आप चाहें तो यहां पे भी for loop use कर सकते हैं लेकिन जब भी array के elements को print करने की बात आएगी आप वहां पे for each loop ही use करेंगे क्योंकि for loop को use करना थोड़ा सा complication है इसमें ज्यादा code लिखना पड़ा आपको condition वगएरा देना है input के time में आप इसे ही use करेंगे लेकिन output के time में आपको बिलकुल chill ठीक है अराम से इसको use करेंगे कोई दिक्कत नहीं है अभी code को हम फिर से run करें कुछ और element input करके दिखाएं आपको होता है कि नहीं से random कुछ भी number कर देते हैं five element input तो यहां पे देखिए हमने जो five element input किया वो print हो चुका है अगर इसी program में मैं आपको कहूं कि आप जो भी element अपने array में input कर रहे हैं वो element sort हो जाना चाहिए ascending order में यानि सबसे element पहले फिर बड़ा element फिर उससे बड़ा element तो आप दो तरीके से इस काम को कर सकते हैं सबसे पहला काम आप sorting का logic खुद से implement करिए फिर आप क्या करिए प्रोग्राम को run करिए दूसरा array के पास predefined class होता arrays जिसमें sort method उसकी मदद से आप तुरंद कर सकते हैं आपको जहां पे element print कर रहे हो उससे पहले line में यहां पे लिखना है arrays.sort और यहां पे अपने array variable का name लिख दो जिसमें आप value input ले रहे हैं यहां पे यह लिख दो अब एक message यहां पे देते हैं sorted array elements अब करते हैं program को run enter array elements में कुछ भी element input कर रहे है देखिए तो यह क्या करेगा sorted order में हमें वह print करके देगा तो आप यहां पे देखिए हम element input किये दे कुछ भी random number लेकिन sorted order में सबसे छोटा फिर उससे बड़ा इस तरीके से यह हमें sort करके array के सभी elements को यहां पे display करके दे दिया sort method का यही काम होता है तो इस तरीके से आप sort predefined method यूज़ कर सकते हैं arrays class का और अपना time बचा सकते हैं देखिए कितना जल्दी element sort हो गया तो यह simple सा हमारा 1D array का program था अब हम आपको क्या करते है 2D array का examples हो करके दिखाते हैं अब हम चाहते हैं कि हमारा यह जो A नाम का array है इसका element row column के format में print हो जाए तो हमें करना क्या पड़ेगा 2D array बनाना पड़ेगा एक और sub script operator यहां पे यूज़ करना पड़ेगा और 2 row 2 column में print होना चाहिए तो यहां पे 2 उसके बाद यहां पे 2 अब nested for loop यूज़ करना पड़ेगा एक for loop के अंदर दूसरा for loop क्योंकि हम row और column के form में चाहते है element print हो जाए क्या करेंगे यहां से इस वाली condition को copy करेंगे same condition यहां पे डालेंगे variable change रहेगा अपना ठीक है 2 row 2 column तो 01 01 ठीक है उसके बाद यहां पे j++ और यह element इंसर्ट कर रहे यहां पे ना इंसर्ट करके इसके अंदर इंसर्ट करेंगे ठीक और array के ij में हमारा element इंसर्ट होगा ठीक है अब हमें करना क्या है print करना है तो यहां पे हम message दे देते है matrix element ठीक है matrix element फिर अभी हम इस loop का use नहीं करेंगे क्योंकि row column के format में element हम इसके through print नहीं कर सकते हैं हम जैसे input किये है वैसे ही print करना है क्या करेंगे copy करेंगे इस पेस्ट कर देंगे यहां पे paste तो यहां पे input वाले line के जगह पे हम print कर देंगे यहां पे लिखेंगे system.out.print उसके बाद print क्या करना है AIJ में element आ रहा तो AIJ को ही क्या करना है print करना है अब बीच में space भी रहा तो हम चाहते हैं कि 1 second space भी आ जा तो यहां पे space दे देते हैं तो code अपना ready है इसमें कोई अभी गड़बड़ी नहीं है देखते हैं check करते हैं run कर आके IRA element input करने बोड़ रहा तो 10 कर देते हैं 20 30 हम चाहते है row column की format में 10 20 उपर 30 40 नीचे print हो यह एक line में ही print हो गया हमें करना क्या पड़ेगा हम चाहते 10 20 के बाद new line में चला जाए तो क्या करना पड़ेगा यहां पे एक और message हमें add करना पड़ेगा new line के लिए system.out.println बस new line का यही code है और 10 20 तो यहीं रहेगा 30 40 अंदर चला जाएगा तो फिर क्या करेंगे हम पहले देख लेते हैं क्या होता 10 20 30 40 तो यहां पे देखे output हमारा क्या print हुआ है 1 second output आया है 10 20 उपर है 30 40 हमारा middle में है तो हम करेंगे क्या यहां पे और new line के लिए slash and use करेंगे ताकि हमारा 10 20 भी नीचे चला जाए ठीक अब करते हैं control F11 से इसको फिर से run element input कर देते हैं अभी कुछ भी element आप insert कर सकते हैं तो यहां पे देखे matrix element matrix form में print हुआ कि नहीं starting का 2367 हमारा first row में print हुआ है उसके बाद 8921 हमारा second row में print हुआ है तो एक line से दूसरे line में हम गए element print करने के लिए इसलिए यहां पे print talent लिखे है new line के लिए तो इस तरह आप 2D array यूज करके क्या कर सकते हैं matrix के form में array के element को print कर सकते हैं यहां पे देखे जब हम scanner class को object बना रहे थे scanner को use किये थे तो उसका package अपने आप उपर में import हो गया था मैं import नहीं किया था तो eclipse id यूज करने का यही फायदा होता है ठीक है अब चलिए हम अपने अगले chapter की और move करते हैं what is strings अब हम आपको बताएंगे जावा में strings क्या होता ठीक है यह भी जावा का बहुत important topic में से एक है बिलकुल array की तरह तो जिस तरह से array Java में predefined class था जिसे हम as a object बनाके भी use कर सकते थे ठीक उसी तरह string भी होता है string is a predefined class in Java but we can also use as a data type लेकिन हम string को भी as a data type use कर सकते हैं और यह predefined class भी है तो predefined class के थुरू भी object बनाके भी use कर सकते हैं ठीक है तो अभी string का मतलब क्या होता है वो definition यहां पर है strings are the sequence of characters and its index starts from 0 अगर माल लिजे हमें character लिखे a फिर इसी sequence में लिखे n फिर k फिर i 50 तो यह क्या बन गया यह एक name बन गया अंकी तो इसको हम बोलेंगे string और double quotes में Java में string लिखा जाता है तो बस string ऐसे ही होता है character को जोड़ते जाए तो वो बन जाएगा string तो string बनाने का syntax के आयजावा में दो तरीका है सबसे पहला predefined class के थुरू अगर आप बनाएंगे तो आपको object बनाना पड़ेगा string variable का name उसके बाद new keyword क्योंकि string का object बना रहे string और हमारा string अंकुस तो अंकुस नाम का string object अभी हमारा बना है जिसको point कर रहा हमारा यह str variable एक और तरीका होता है data type normal कैसे बना सकते हैं string को use कर सकते हैं string variable name directly object बना दो तो यह अंकुस को point कर रहा है यह हमारा str variable लेकिन आपको बता दूँ यह अलग है और यह अलग है भले ही दोनों का value same क्यों नहों हम आपको proof करके भी देंगे तो अभी हम क्या करेंगे string को input करेंगे उसे print करके दिखाएंगे उसका length find करेंगे उसके बाद string को upper से lower convert करके दिखाएंगे फिर इन दोनो string को compare करेंगे कि क्या create कर ले रहे उसका name हम रखते हैं यहां पर अंकुस ठीक है यह हमारा string object किसमें जाके store हुआ str variable में है अब मुझे इसका length find करना है तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा str क्योंकि अंकुस जो हमारा string object है str.length length एक predefined method होता java में जो कि क्या करता है string का length find करके देता है तो यह हमें number के form में value return करता है integer value कि कितना length है string का उस integer value को store करने के लिए हम एक variable बना लेते हैं int type का L नाम का L variable में हमारा string का length जो भी number यह return करेगा store हो जाएगा अब अगर हमें जानना है length तो हम लिखेंगे system.out.print और L को print कर देंगे code को अगर हम run करेंगे तो output क्या आएगा इसका length अंकुस का length कितना है 1,2,3,4,5,6 ठीक है तो यह 0 से start होता है तो 0 से 5 के बीच में कितना number हो गया 6 तो यहां पे 6 print होगा यह देखिए यह 6 print हो चुका है अगर इसी में हम string और add कर देंगे तो अभी इसका length क्या आएगा आप कहोगे कि 11 आएगा जबकि इसका output 12 आएगा सबसे पहले दिखा देते हैं यहां पे देखिए 12 प्रेंट होगा है 12 क्यूँ प्रेंट होगा है यह जो बीच में space है इसका भी एक character का length count होता है क्यूंकि space भी क्या है एक character है बिल्कुल इस k की तरह ठीक है तो यह हो गया हमारा length अम माल लिजिए मुझे क्या करना है मुझे अपने string object uncus को upper case में convert करना है तो मुझे लिखना क्या पड़ेगा मुझे लिखना पड़ेगा str.upper to upper case नाम का Java में predefined method होता है यह क्या करता है lower case वाले string object को upper case में convert करने का काम करता है करते हैं run इसको अभी देखे capital later में हमारा यह print हो चुका है अब lower case में अगर convert करना हुआ तब क्या करेंगे उसे पहले एक बात आपको और जानी चाहिए अगर यह upper case में ही रहेगा तब क्या होगा interview में यही पूछा जाएगा आपसे तब कुछ नहीं होगा upper case में ही as it is print हो जाएगा ठीक है अब lower case में convert करने के लिए आपको भी पता अपर के जगह पे क्या लिख देंगे lower लिख देंगे यहां पे इस तरह से सिर्फ L capital रहेगा C capital रहेगा इस तरह से जो भी लिखा रहता है उसको हम बोलते है camel case अब run करते हैं यह हमारा upper वाला lower में print होगा यहां पे तो देखिए अभी हमारा lower case में अब अगर हम एक और string object बनाएं new keyword की मदद से string str2 equal new string उसके बाद यहां पे same string object अंकूसम बना रहे और हम आपको यह बताएंगे इन दोनों को हम compare करेंग और देखेंगे कि क्या यह दोनों बराबर है same है अगर same होगा तो value true आना चाहिए और अगर same नहीं है तो value compare करने के बाद false आना चाहिए तो कैसे करेंगे उस काम को हम e-fels use करेंगे हम compare करने के लिए ठीक है तो कैसे करेंगे सबसे पहले इतना का कोई काम नहीं है अब इसका काम लगेगा इसको रखे रहते हैं e-fels का syntax लिख लेते हैं जब भी condition की बात आएगी e-fels आपको एकदम mind में याद कर लेना है अगर मगर क्यों कैसे किंतु परंतु कुछ भी हुआ e-fels आपको लिख नहीं है ठीक है उसके बाद इसका काम हम यहां पे भी लगेगा करेंगे और यहां पे भी लगेगा लिख दिया दोनों जगा अब यहां पे पहला तरीका होता इसके atmosphere करने का अगर str equal equal str2 है तब क्या print होना चाहिए तब प्रिंच होना चाहिए both are equals ठीक है और अगर यह दोनों अगर बराबर नहीं है str str2 तब क्या print होना चाहिए तब print होना चाहिए not equals तो अभी आपको क्या लगता है output क्या आना चाहिए बोथ हार equals आना चाहिए चलिए देख लेते हैं run करके तो यहाँ पे देखे output आया है not equals क्यों क्योंकि ये दोनो equal नहीं है ये जो equal equal comparison operator जिसको अब relational operator भी बोलेंगे ये क्या करता है ये सिर्फ ये देखता है कि पहला वाला string object अंकुस किस में store है str में store है दूसरा वाला किस में store है str2 में store है तो ये str reference variable जो कि इस object को refer कर रहा ये अलग है और ये str2 अलग है जो कि इस अंकुस object को refer कर रहा है क्योंकि str अलग variable हो गया str2 अलग हो गया इसलिए ये बोल रहा कि not equal क्योंकि दोनों अलग अलग variable यहाँ पे है लेकिन एक और तरीका होता है compare करने का वो बोलेगा कि equal है कैसे अगर हम लिखें str.equals ठीक है str2 ये जो equals method है ये सिर्फ ये चेक करता है कि क्या ये वाला object as it is इस वाले के साथ same है अगर है तो ये बोलेगा equal है इसको ना reference variable से कोई मतलब नहीं है कि ये किस में जाके store हो रहा ये किस में जाके store हो रहा ये सिर्फ content को देखेगा ये content और ये content same मतलब equal देखते है run करके यहाँ पे देखे ये both are equal print हो चुका है तो इससे क्या समझ में आता है इससे ये समझ में आता है कि string का जो predefined method equal से वो बोलता है कि अगर same to same है तो equal है जबकि हमारा जो equal equal है इसकी बात कर रहे हम ये बोलता है कि अगर ये दोनों अलग है फिर चाहे भले आपका content same रहे इसका मतलब not equal अभी जावा में बोलते हैं लोग की immutable होता है string तो ये immutable का मतलब क्या है चलिए हम आपको immutable का मतलब समझाते हैं पहले फिर उसका भी practical करके देखेंगे why strings are immutable लोग कहते है कि जावा में strings वो immutable होता है तो immutable का मतलब क्या होता है simple word में अगर कहें तो immutable का मतलब होता है can't change मतलब cannot change आप change नहीं कर सकते अगर आपने एक वार string object बना दिया तो जैसे हमने यहाँ पे str1 नाम का एक string object बनाया जिसका नाम है अंकुस अंकुस को point कर रहा है str1 फिर हम अगली लाइन में एक और बनाये str2 नाम का उसमें भी सेम अबजेक्ट है अंकुस और उसको str2 कर रहा है तो यहाँ पे सबसे पहले समझाने के लिए हम एक memory क्रियेट कर रहे है यह क्या है हमारा है heap memory ठीक है तो इस तरह के string object को heap memory के अंदर जो string constant पूल होता है वहाँ पे memory मिलती है तो सबसे पहले str1 का string object है अंकुस तो हमारा यह heap memory में सर्च करेगा compiler की क्या अंकुस नाम का object इसमें available है नहीं है तो यह क्या करेगा अंकुस के लिए यहाँ पे इस प्रॉबाइड कर देगा अंकुस object के लिए memory बन गया है और इसको रेफर कौन कर रहा इस अंकुस को रेफर कर रहा str1 ठीक है अब अगली लाइन में हमने एक और अंकुस नाम कहीं string object बना दिया जिसको रेफर कर रहा str2 तो अभी हमारा जो compiler है वो चेक करेगा कि क्या heap memory के string constant pool में अंकुस नाम का object पहले से ही available है अगर available है तो इस str2 के लिए नया memory create नहीं होगा str2 यह भी क्या करेगा same object को रेफर करेगा दोनों के लिए एक object ही दिया गया एक वार ही memory बना गया और दोनों same object को point करने लगे str2 के लिए नया space allocate नहीं हुआ और माल लीजे इसका address क्या है address है 1000 जहां पर यह object store value ठीक है अब अगर यहीं पर हम एक और string बनाते हैं ठीक है string str3 उसका नाम हम देते हैं अंकीत ठीक है तो अंकीत नाम का क्या string object हमारे heap memory के constant pool में है नहीं है तो str3 के लिए क्या होगा एक नया special space allocate होगा str3 को ठीक है यहां पर अंकीत नाम का एक नया string object बनेगा और इसका address मान के चलिए क्या है 1004 तो अगर इस name का पहले ही object मौजूद है उसी object में इसको भी point करा दिया जाएगा अब अगर हम new keyword से कोई भी string object बनाते हैं मालिजे हम अंकुस नाम का ही बना रहे तो इसको heap memory में space मिलेगा यहां पर ठीक है इसको constant pool में नहीं मिलेगा space क्योंकि हम new keyword से बना रहे तो heap memory में इसको space मिला और इसका address मालिए 100 ठीक है लेकिन string object सेम होने की वज़ा से अंकुस यहां पर भी है constant pool में भी अंकुस है तो यह क्या करता है हमारा jvm इस string को भी same यहीं पर refer करवा देता है और इसका जो address है यह hold करने लगता है इंडिरेक्टली ठीक है लेकिन इन दोनों में difference था हमने आपको दिखाया भी था equals method के तुरू तो यहां पर string immutable का मतलब अभी कहा निकला भी हम आपको वो बता रहे माल लीजिए str1 का हम अंकु के लिए special memory create नहीं हुआ सेम memory में point करा दिया गया str2 को तो अगर आगे हम str2 को change कर दें ठीक है यह फिर मानिया str1 को अब हम आगे बदल दिये str1 को हम बदल के क्या कर दिये अंकुस कुमार कर दिये तो अगर str1 अंकुस कुमार हो जागा तो आप बताए इस str2 का क्या होगा जि इसके लिए नया memory create नहीं हुआ इसी के चलते इसको नया memory नहीं बना था और अगर यह अब change हो जाएगा तो यह str2 अनाथ हो जाएगा इसको तो memory मिला नहीं इसी वजह से Java बोलता है कि अगर एक बार आपने string object बना दिया तो वह आप change नहीं कर सकते लेकिन आप उसका duplicate copy बना देखेंगे कि immutable क्यों है practically प्राक्टिकल सेशन को ध्यान से समझेगा क्योंकि यह वाली चीज interview में आपसे पूछा ही जाएगा अगर आप Java subject के लिए interview देने जा रहे तब अभी हमारा string object अंकू से जिसको refer कर रहा है str reference variable तो यहाँ पे लिख देते हैं कि immutable है ठीक है मतलब आप change नहीं कर सकते है पहले लिख दे रहे ताकि आपको याद रहे cannot change इतना लिख के आगे बढ़ते हैं अब अगर माल लीजिए हम change करने की कोशिस कर रहे हम अगली line में क्य क्या कोशिस कर रहे हम लिख रहे str.concat और हम अपने अंकू स्ट्रिंग object में चाहते हैं add हो जाए कुमार ठीक है बीच में space भी प्रिंट हो अंकूस कुमार इस तरीके से इसलिए यहाँ पे space दिया है हम चाहते है कि अंकूस कुमार output आ जाए अब हम print करते हैं देखते हैं आत अंकूस कुमार आना चाहिए देखते हैं तो यहाँ पे देखिए अभी भी अंकूस ही print हुआ है इससे यह प्रूव हो जाता है कि जावा में string जो है immutable है और immutable होने की वज़ए से दो advantage है हम आपको अभी थोड़ी दिर में बताएंगे लेकिन अभी अगर आप change करने ही चाह है कि अंकूस कुमार प्रिंट हो जाए तो सबसे पहली बात तो आप इस str में changes नहीं कर सकते हैं जो string object बना है वो fix है str का value अंकूस ही रहेगा यह fix है immutable है नहीं कर सकते हैं लेकिन आप इसका duplicate copy बना के कर सकते हैं कैसे यहीं पर बना देते हैं duplicate copy string str2 नाम का हम एक duplicate copy बना यह देखिए और इसको हम क्या करा रहे refer करा दे रहे str2 में तो यह str2 एक अलग object है ठीक है और यह एक अलग है दोनों अलग अलग है अब अगर हम str2 को print करते हैं तो क्या print होगा यहाँ पर देखिए अंकुस कुमार print हो चुका है तो यह str2 का value print हो रहा अभी भी आप यह मत समझिएगा कि string change हुआ है change नहीं हुआ यह वाला तो बिल्कुल change नहीं हुआ है change कब हुआ है जब हम str2 कुमार add करको एक नया reference में इसको store कर रहे और print कर रहे तब यह value हम ले पा रहे है तो इसका मतलब क्या हुआ strings are immutable in Java लेकिन अगर आप change करना चाहे तो duplicate copy बना के जैसे इसका duplicate copy यहां पर बनाए की नहीं फिर change हुआ की नहीं इस तरीके से कर सकते हैं अभी interviewer आपसे बोलेगा कि Java में string को immutable रखे हैं तो क्या फाइदा हुआ हमें simple सा बात है दो फाइदा अगर माल लिजे पहले से ही string object अंकुस available है हमारे string constant pool में या फिर heap memory में तो अगर हम दूसरा string object फिर से बनाते हैं अंकुस नाम का तो इसके लिए अलग memory नहीं बनेगा माल लिजे यह memory address 1000 को point कर रहा है तो यह भी क्या करेगा उसी address को point करेगा same object को point करने लगेंगे दोनों के लिए अलग-अलग space नहीं मिलेगा पहला advantage यह दोनों के लिए अलग space occupy नहीं होगा दूसरा advantage हमारे program का execution है वो काफी जादा fast हो जाएगा क्यों लिख देते हैं यहां पर क्या लिख दें execution fast ऐसा इसलिए क्योंकि अगर इसके लिए अलग memory बनता इसके लिए अलग बनता तो दोनों को execute करना पड़ता दोनों में time लगता लेकिन अभी same space में दोनों अपना काम कर रहे तो जैसे execute करेंगे फट से program का execution हो जाएगा तो बस यह दो point अगर बोल देते हैं तो आपका selection पका एक और reason है immutable बनाने का string का मैंने आपको copy में clearly दिखाया था कि अगर मान लिजए str1 है इसका भी same string object अंकुस ही है तो इसके लिए नया memory create नहीं होगा क्यों क्योंकि यह जो object अंकुस है यह पहले से ही string constant pool में मौजूद है जिसको str point कर रहा तो हमारा जो jvm होता है वो क्या करेगा इसके लिए नया memory create नहीं करेगा इसी str1 को भी point करा देगा ठीक तो अगर मान लिजए string mutable हो जाता यहां की अगर बात करें अगर str हमारा change हो जाता इस line में वो अंकुस कुमार बन जाता यहां अंकुस और यहां पर कुमार लेके वो अंकुस कुमार बन जाता तो इस str1 का क्या होता यह तो पूरी तरह से खतम हो जाता क्योंकि इसको memory क्यों नहीं मिला इसकी वजह से नहीं मिला इसी लिए immutable है string Java में अगर अभी भी run करेंगे str को अगर print करेंगे तो सिर्फ अंकुस आएगा इसका मतलब immutable है यह देखिए अगर str1 को करेंगे तो उसका भी अंकुस आएगा ठीक है str1 को भी आप चेंज नहीं कर सकते है अगर आप str1 में यहां पर concat करने की कोशिस करो कुमार add कर दो और run करो तो नहीं होगा आपको सिर्फ अंकुस मिलेगा यहीं वजह है बस उमीद करते हैं आपको समझ में आया होगा जावा के इस फूल कोर्स में अब हम स्टार्ट करने वाले हैं object oriented programming का concept तो यहां पर सबसे पहला चैप्टर आता है class and object class and object object oriented programming का बहुत ही basic chapter है आपको इसको ध्यान से समझना चाहिए क्योंकि इसी chapter से आगे के सभी chapter relate करते हैं तो सिंपल सब्द में अगर बोले तो class में हम object का property behavior define करते हैं और उसे access करने के लिए object बनाते हैं access specifier हम पढ़ेंगे इसमें हम क्या करते हैं variable के accessibility को define करते हैं कहा तक accessible होगा फिर हम आपको जावा में constructors क्या होता वो बताएंगे कितने types का चार टाइप का इन्हें कैसे implement करते हैं यह सब समझाएंगे इतना करने के बाद हम देखेंगे super keyword और this keyword यह क्या होता है यह भी बहुत ही मज़ेदार concept है जावा में जो की एकदम नया है उसके बाद instance block और static block इन दोनों में difference क्या है वो भी देख लेंगे ठीक है अब स्टार्ट करते हैं object oriented programming का feature सबसे पहला feature होता है इनकैप्सुलेशन फिर आता है हमारा abstraction तो इनकैप्सुलेशन के अंदर यह abstraction भी होता है प्लस data hiding भी होता है मतलब इसमें data private रहेंगे जबकि abstraction में क्या होता है कि सिर्फ service हो किया जाता है दो तरीका होता है implement करने का फिर हम देखेंगे inheritance inheritance मतलब code reusability ठीक है polymorphism same object का अलग अलग behavior define करता है polymorphism exception handling जब हमने जावा का start किया था यह full course अभी हमने बोला था जावा एक robust programming language होता है जिसमें exception handling का mechanism होता है जिससे हम runtime error को भी रोग सकते हैं handle कर सकते हैं प्रोग्राम के flow को maintain कर सकते हैं तो यह भी बहुत ही मज़ेदार है फिर हम file के साथ काम करना सिखेंगे कि जावा में file कैसे बनाते हैं file को handle कैसे करते हैं आने वाले error को multi-threading यह भी जावा का बहुत interesting concept है जिसमें multiple threads कैसे simultaneously execute करते हैं बीना किसी के उपर डिपेंड हुए वह भी discuss करेंगे प्राक्टिकल के साथ package आपको पता है जैसे अगर हम बात करें जावा का यूटिल पैकेज लाइंग पैकेज इसी तरह से आप खुद का package भी बना सकते हैं जावा में ठीक है collections collections मतलब समझे यह जावा का data structure है ठीक है इसमें आपको बहुत सारे predefined classes और interface मिलते हैं काम करने के लिए आपको कुछ भी extra code इसमें नहीं लिखना पड़ता बस उन्हें use करना आना चाहिए यह हो गया हमारा syllabus अब चलिए हम start करते हैं class and object से जावा के इस full course में अब हमारा topic है class and object तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि यह class क्या होता है इसे समझना बहुत ही जरूरी है आपके लिए ठीक है उसके बाद object भी बताएंगे और इन दोनों में difference भी discuss करूंगा मैं class is a group of elements having common properties and behaviors class में जो है बहुत सारे elements होते हैं group के form में जिनकी कुछ common property होती है और कुछ common behavior होती है और इनी common property और behavior को define करने के लिए हम class बनाते हैं जैसे यहां पर अगर मैं example के तुरूब आपको समझाओं मान के चलिए यह क्या है यह कोई एक person है तो किसी भी person का कुछ common property होता है जैसे जैसे उसका age फिर क्या हो गया उसका height ठीक है इसी तरह से उसका weight यह सब क्या किसी भी person का common property है plus किसी भी person का common behavior भी होता है कुछ जैसे अगर इस person को consider करिए कि मैं हूं ठीक है तो मेरा भी कुछ common behavior होगा जो हर person में होता है eat उसके बद मैं आपको भी teach कर रहा हूं तो teach उसके बाद sleep यह सब क्या यह सब common behavior है और यह common property है तो इसी common behavior और प्रोपर्टी को define करने के लिए हम क्या करते हैं जावा में हम एक class बनाते हैं और हम class के अंदर इसी चीज़ को define करते हैं ठीक है और class यही होता है class में user अपने common property और behavior को define करता है तो सबसे बड़ी बात यह होती है कि यह class न वर्चुल होता है इसका मतलब यह कि class के लिए कोई भी memory कभी नहीं बनती है यह एक logical part होता है ठीक है अब जैसे इस common property और इस common behavior को जो हमने class के अंदर define किया है उसका हमने एक identity दिया है person यह person क्या है यह person है object हम किसी class का multiple object बना सकते हैं तो अगर हमें common property और behavior को access करना हुआ तो हम इसी name के थुरू access कर सकते हैं तो कैसे object कैसे बनेगा object हमें इसा real part होता है ठीक है और object को ही memory दी जाती है object से ही लेना देना होता है हमें तो इसका अगर हम property और behavior को access करेंगे तो object बनाना पड़ेगा तो हमें लिकना पड़ेगा यहां पर सन उसके बाद object करने महां यहां पर माली ले लेते हैं फिर new keyword क्यूंकि object create कर रहे है फिर यहां पर हमें क्या लिकना पड़ेगा पर सन तो जैसे ही हम object बना दीए अब हम क्या कर सकते है इस person का जो भी common behavior है यह तो common property हो गया और यह जो भी common behavior है उसको हम access कर सकते हैं with the help of this object ठीक है तो यही होता है class जिसमें क्या करता यूजर किसी भी object का common property और behavior को define करता है और class कभी भी logically होता है ठीक है यह physically कभी भी present नहीं होता है इसको कुछ भी memory नहीं मिलता है जबकि जब हम किसी भी class का object बना देते हैं तो उसमें जो भी common property और behavior होता है उसी के according उस class के लिए memory create की जाती है तो हम करेंगे क्या आपको इसका simple सा practical दिखाएंगे class का लेकिन उससे पहले आप type जानी है कि Java में कितने types का class होता है पहला तो यूजर defined class जो कि हम खुद create करते हैं इसका नेम कुछ भी हो सकता है यह हम decide करेंगे ठीक है और इजमाल लीजे अगर हम person नाम का class बनाते है तो person का कुछ common property और behavior होगा तो हम उस class में परसन की property और behavior को define करेंगे animal नाम का अगर हम class बनाएंगे तो animal नाम का object बनेगा तो हर animal का कुछ common property और behavior होता है तो animal class में हम उसका common property और behavior डिस्पले करेंगे इसी तरह predefined classes होते हैं Java में जो कि पहले ही define किये जा चुके हैं जैसे system class जिसका use हम करते हैं कुछ भी output में display करने के लिए input लेने के लिए strings class scanner class तो इस तरह के जो भी class है यह predefined class है इनका name भी fix है और इन्हें हम personal काम के लिए use नहीं कर सकते हैं ठीक है इनका जो भी काम है वो पहले ही decide किया जा चुका है तो चलिए हम class and object का एक simple सा example आपको show करके दिखाते हैं सबसे पहले हम क्या करते हैं simple सा example आपको दिखा देते हैं class and object का ठीक है तो हम क्या करते है person class में यहां पर कुछ common property define कर देते हैं जैसे age 21 उसके बाद क्या रहता है weight weight क्या देते है 56 kg kg तो लिख नहीं सकते string color यह कुछ common property है जो हर person का होता ठीक है प्रोपर्टी हमने define कर दिया अब हर person का कुछ behavior भी होता तो behavior को हम method से define करते है जैसे eat तो यहां पर लिखेंगे system.out.print I am eating ठीक है behavior बता रहा और भी behavior हो सकते हैं जैसे void sleep फिर क्या होगा यही लाइन यहां से ले लेते हैं यहां पर बोलेगा I am sleeping आप और भी behavior define कर सकते हैं जैसे run तो आप बनाएंगे void run I am I can run 100 km per hour speed इस तरीके से अपना behavior बता सकते हैं तो class क्या होता है predefined common sorry common property और behavior का combination जहां पर हम define करते हैं जैसे यहां पर person का हम क्या करें common property और behavior बता दिये define कर दिये तो यह virtual part है अब हम इसे access कैसे करेंगे real part के दुरू यारी object के दुरू तो object हम main method में create करेंगे तो सबसे पहले हमें लिखना पड़ेगा person P हमारा object reference का नाम है new keyword object create करने के लिए person सबसे पहले मालो मुझे person का यह कुछ common property को use करना हुआ तो हम कर सकते हैं इस real part object के दुरू जैसे system.out.print हमें लिखना पड़ेगा p.age इसी तरह से अगर आप weight भी यहाँ पे लेना चाहें तो उसको भी ले सकते हैं weight उसके बाद एक और है वह क्या है हमारा देख लेते हैं color ओकी यहाँ पे क्या होगा color होगा हमारा p.color अब अगर हमें क्या करना behavior show करना हुआ यह तो common property हो गया अब behavior के लिए हमें लिखना पड़ेगा p.it method है हमारा एक और है p.sleep अब run करते हैं तो यहाँ पे print talent लगा देते हैं ताक कि new line में output print हो ठीक एक second print talent और इसमें भी print talent तो आप देखिए हमारा output आ चुका थीए simple हमारा program है class and object का age 21 weight 56 color light उसके बाद behavior I am meeting I am sleeping तो यहाँ पे हम print talent use नहीं किये इस वज़े से क्या हुआ एक line में ही output print हो गया अभी देखिए new line में print हुआ है तो आप याद रखिएगा एक बात interview में हमेज़ से पुछा जाएगा कि what is class तो आपको simply बोलना class is a virtual part इसके लिए कोई भी memory create नहीं होता यहाँ पे आप किसी कभी common property और behavior define कर सकते हैं और उसी common property और behavior को represent करता है class जैसे यहाँ पे person का common property और behavior को represent कर रहा है और object होता है real part जिसके थुरू हम define किये गए common property और behavior को access करते हैं ठीक है जैसे यहाँ पे देखिए access कियो object पी के थुरू और यहाँ पे भी उसका behavior भी हम बता अपा रहे हैं तो यह simple सा example हो गया हमारा class and object का अब चलिए हम अपने next topic की और move करते हैं constructor कि Java में constructor क्या होता है सबसे पहले start करूंगा what is constructor definition से full explanation मतलब constructor कितने type का होता है constructor बनाने का syntax क्या है और इसके सारे points जो आपको जानना जरूरी है वो सभी बताऊंगा ठीक है तो चलो start करते हैं यह होता क्या है constructor is a special type of method whose name is same as class name constructor एक special type का method होता है जिसका name आपके class name के जैसा same होता है जो भी class का name रहेगा वही हमारे constructor का भी name रहेगा जो कि एक special type का method होता है अभी आपको यह तो constructor का basic definition हो गया interview में अक्सर पूछा जाता है कि constructor बनाने का purpose क्या है इसका main काम क्या है तो आपको यह point वहां पे बोलना है सबसे पहला the main purpose of constructor is initialize the object constructor बनाने का main purpose यह होता है कि यह object को initialize कर देता है मालो हमारे पास class में दो instance variable है और हमने उनमें कोई value initialize नहीं किया है तो जब हम उस class का object बनाएंगे तो constructor अपने आप call होगा तो उस time पे compiler अपने से constructor add कर देगा अगर हम नहीं बनाते हैं तब और अपने से ही उन दोनों instance variable में value initialize कर देगा constructor ठीक है तो इसलिए constructor का main purpose होता है object को initialize करना और instance variable तो object का ही part होता है second point आपको क्या याद रखना है every Java class has a constructor Java में आप जो भी class बनाते होना हर एक class में एक constructor होता है और उस constructor का नाम होता है default constructor अगर आप अपने से बना देते हैं तो compiler नहीं add करेगा लेकिन अगर आप अपने से कोई constructor नहीं बनाते हैं तो Java compiler क्या करता है कि class में अपने से constructor add कर देता है default type का ठीक है मैं प्रोग्राम में आपको यह प्रूफ करके दूंगा third point क्या है a constructor is automatically called at the time object creation जब भी हम class का object create करते हैं तो object create करते ही constructor हमारा call हो जाता है अपने आप last point क्या है a constructor never contain any written type including void constructor कोई भी written type contain नहीं करता in fact void भी नहीं होता है constructor के case में आप यहां पर syntaxe देख लो सबसे पहले यह हमारा class क्लास का नेम और इसी class के अंदर देखो class name कहीं एक special method है यही हमारा constructor है यह constructor की हमारी body है यहां पर हम code लिखेंगे अंदर में जो भी आप लिखना चाहें तो आप देखो गाइस class का नेम और यहां भी class का नेम ही होगा दोनों सेम होगा तो यह हो गया constructor का syntax और सारे points अभी चलो मैं आपको एक program बना के दिखाता हूं कि कैसे Java के हरे class में एक default constructor होता है और वो value को object में initialize करता है आप बस हमारे program को step by step देखते रहिएगा आपको सारा points समझ में आ जाएगा ठीक है तो चलो हम program लिखना ही start करते हैं कि लिखना कैसे है, constructor बनाना कैसे है सबसे पहले तो आपको एक simple सा class बनाना है जैसे मैं यहाँ पे A नाम का एक class बनाया हूं मैंने क्या बोला था constructor जो होता है आपके class के name का जैसा ही उसका भी name होता है सेम होता है ठीक है तो यहाँ पे A नाम कही अगर हमें कि special method बनाते है तो वही होता है constructor तो देखो जो class का name है वही इसका भी name है और method में क्या होता है यह parenthesis लगा रहता है इसलिए बोला जाता है constructor है कि special method होता है और यहाँ पे result को display कराने के लिए हम एक और method बना रहे हैं void show नाम का आप चाहो तो इसी constructor के अंदर ही अपने value को display कर सकते हो पर मैं अलग से एक और method इसके लिए बना लिया हूँ अभी हमारे पास class में क्या होगा instance variable होगा तो मैंने integer type का A नाम का instance variable बनाया और मैंने string type का name नाम का instance variable बनाया तो देखो यहां पर हमारे पास 2 instance variable है और इन में हमने कोई भी value अभी तक initialize नहीं किया है तो value हम initialize करते हैं यहां पर अगर A में डाल दू 0 और अपने name वाले variable में डाल देता हूँ मैं value null यह मैंने value initialize कर दिया यहां पर देखो मैंने खुद का constructor बनाया है खुद से value मैं initialize कर रहा हूँ ठीक है अब मुझे क्या करना है मुझे बस अपने result को display करना है तो मैं void show method के अंदर system.out.print में यहां पर क्या कर रहा हूँ A को print करूंगा उसके बाद space रहेगा बीच में फिर मैंने name variable को भी अपने यहां पर print कर दिया n-a-m-e ठीक है तो देखो अपना code ready है सबसे पहले इस class का हमें object बनाना होगा तो object बनाने के लिए हमें एक अलग class बना रहे भी नम का ठीक है यहां पर होगा main method और इसी main method के अंदर हम object बनाएंगे अपने class A का क्योंकि सारा coding तो इसी A के अंदर लिखा है मैंने तो चलो यहां पर class name A object reference variable का name मैंने ref दिया new keyword memory allocate करने के लिए और यह जो मैं लिख रहा हुना यही है constructor जैसे ही मैंने class A का object बनाया new keyword से reference variable ref तो यह जो यह constructor है तो object creation के time ही यह क्या करेगा अपने आपको call कर लेगा यानि इसको call कर देगा और इस constructor को call करने के लिए हमें किसी भी तरह का dot operator से उसे manually call करने की जौरत नहीं पड़ती है यह जो है अपने से call हो जाएगा क्योंकि हमने यह लिख दिया है लेकिन यह जो so method है इसे हमें call होगा object reference ref dot so अगर हम लिखेंगे तभी यह हमारा call हो पाएगा so method क्योंकि यह एक normal method है तो सबसे पहले इतना का result आपको मैं दिखाता हूं इसे save कर लेते हैं desktop location पे b.java नाम से देखो जिसमें object बना रहे हो main method है उसी class का name से program को save करना है अभी मैं इसे compile कर रहा हूं देखो यह compile हो गया अब मैंने इसे run करा तो output हमारा आ गया 0 और null जो हमने constructor बना के अपने instance variable में initialize किया था value वह आ चुका है अब मैंने आपको starting में क्या बोला थे कि java के हर एक class में एक default constructor होता है तो उसे कैसे proof करेंगे हैं अभी करते हैं अभी देखो मैंने अपने constructor वाले part को comment कर दिया समझ लो यह हट चुका है यह है यह नहीं है ठीक तो अगर अभी मैं आपको result दिखाऊं यहां पर मैंने फिर compile किया और यहां पर run किया तो अभी देखो same output फिर आ रहा है इसका मतलब यह प्रूव होता है कि इस बार जब constructor यहां पर हमारा नहीं था तो जावा compiler जावा C ने क्या किया अपने से एक constructor यहां पर उसने add किया इसी तरह का same constructor उसने अपने से add किया constructor भी add किया और साथी साथ यह instance variable में उसने अंदरे अंदर value भी initialize कर दिया तभी तो हमारा output में second time भी यह देखो 0 और null आ रहा है यह 0 value हमारा integer type के variable का default value है और null value हमारा string type के variable का default value है तो constructor क्या करता है और सिर्फ और सिर्फ instance variable में value को initialize करता है इंस्टेंस variable बिक्रव कि अभ्युंग का नитан системane घए यहां ऐसा रिंट ककर देना है अने वाले वीडियो में मैं आपको यह बताओंगा कि जब कर खुद का डिफॉर्ट का स्ट्रक्टर एड कर दे रहा है और हमें दोनों में देखो सेम रिजल्ट आ रहा है तो हम अपना खुद का डिफॉर्ट का स्ट्रक्टर क्यों बनाते हैं यह मैं आपको डिफॉर्ट का स्ट्रक्टर वाले वीडियो में बनाऊंगा कि हमारा परपस क् सबसे पहले यह चानेंगे उसके बाद इसे लिखने का सिंटेक्स और default constructor कैसे compiler add कर देता है रहा हम जब add करते हैं उन दोनों में difference क्या है हम क्यों अपना खुद का default constructor बनाते हैं इन सभी चीजों को discuss करूंगा सबसे पहले यह होता क्या है वो जान लेते हैं इसके पास कोई parameter नहीं होता बिना parameter के जो कस्ट्रक्टर होता है उसी कस्ट्रक्टर को हम क्या कहते हैं डिफॉर्ड कंस्ट्रक्टर ठीक है तो अभी जो मैंने यहां पर कहा आप इस syntax में देखी आपको वहीं मिलेगा हमारे पास एक class a नाम का class है इसकी बोड़ी यहां पर है औ क्योंकि कस्ट्रक्टर का नेम और क्लास का नेम सेम होता है और यह बोड़ी है मतलब की कस्ट्रक्टर भी है कि स्पिसल टाइप का मेथड है और इस बोड़ी के अंदर आप ब्लॉक ओफ कोड लिख सकते हो तो आप देखो गाईस यहां पे कोई parameter नहीं है नो एनी parameter तो इसी स हमने एक क्लास बनाया और ठोड़ दिया बनाके रिव को हमने कंपाइल करा रिदर की मदद से लिए कंपाईल करें यह जो जावा का कंपाइलर होता है वह अपने से यहां पर डिफॉर्ट का स्ट्रक्टर आड कर देगा अगर हम एंड नहीं करेंगी तब कंपाईलर अपने स से एड़ करेगा और जब compiler अपने से डिपोर्ट राड़ करेगा तो यह डिपोर्ड क्नस्ट्रक्टर क्या करेगा इंस्टेंस वेरियबन में वैलू भी निसलाइस कर लेगा अपने आप ही तो इस चीज को मैंने लास्ट वीडियो में भी बताया था पर इस वीडियो में भी ब बताऊंगा कि जब compiler यह default constructor खुद का एड कर दे रहा हम क्यूं अपना लगाते हैं खुद का डिपोर्ड constructor तो चलो अब program session में बाकी की चीजे clear कर लेते हैं गाइस जो मैंने आपको default constructor का syntax बताया था अगर आपको वह syntax याद है तो आपको हमारा यह जो मैं लिख रहा हूं वह आपको एकदम समझ में आ जाएगा देखते ही सबसे पहले syntax में भी एक class था और उसका name मैंने यही रखा था और इसके अंदर एक constructor था यह इसी को बोलते अब ही हम यहां पर क्या कर रहे हैं कुछ variable बना लेते हैं जैसे मैंने int a बनाया string b बनाया एक और मैं बना लेता हूं boolean c variable ठीक है तीन instance variable मैंने three types के बना लिए हैं अब मैं क्या करूंगा मैं जो भी value चाहूंग ना इन में एक string value डालनी है मेरे मन पसंद की देखो मैंने अपनी मन पसंद की value यहां पर इसमें डाली और साथी साथ इस c वाले variable में भी हम क्या करते हैं एक और value जैसे डाल देते हैं true false डाल दें या true डाल दें अब हम क्या करेंगे अपने result को display करेंगे तो display हम यहां पर भी कर सकते हैं पर मैं एक अलग method बना रहा हूं value को print करने के लिए method का name है हमारे disk ठीक है इसमें क्या करेंगे simple लिखेंगे system.out.print और इस print method के अंदर ए को print करेंगे बीच में space आएगा उसके बाद बी को print करेंगे फिर बीच में space आएगा इसी तरह last में c को print कर देंगे हो गया हमारा तीनो value प्रिंट हो चुका है अभी हम क्या करेंगे अपने class a का न object create करेंगे object हम एक other class में करने जा रहे है create class b इसमें object create करेंगे ठीक है इसे थोड़ा सा चोटा कर देते हैं अब हम object create करने के लिए class का सबसे पहले new keyword से start करें ठीक है new और यहां पर लिखेंगे यह तो यहां पर जो new है न new keyword object create करता है और यह जो आपको दिख रहा है यह हमारा constructor जिसे आप default constructor बोल सकते हो अभी के लिए तो यह जो new keyword से object create हुआ है ना इस object को initialize करने का काम कौन करेगा हमारा यह constructor करेगा तो कैसे होगा यह काम इस तरह से हम किस class का object बना रहे है class A का class A का ही reference variable में हम सिर्फ इस object को initialize कर सकते हैं अभी के लिए इस program में ठीक है तो देखो यह constructor अपना काम कर रहा पहला काम ही होता है object को initialize करना तो यहां पर जो भी object create हुआ है class A का उसको initialize कर दिए reference variable R में by the help of this constructor तो object create हो गया है तो जैसे ही object create करा हमने यह तो default constructor अपने आप call हो जाएगा इसमें आपको भी कोई doubt नहीं होगा लेकिन यह जो disp method है इसे हमें manually reference variable से call करना होगा क्यूंकि यह कोई constructor नहीं है कोई special type का यह method नहीं है यह normal method है तो हमने इसके लिए special r.disp लिखाया तब जाकि यह call होगा प्रोग्राम को save करते हैं और आपको result दिखाता हूं फिर आगे की बाते भी मुझे आपको बहुत सारी बतानी है वीडियो को इसकी मत करना विल्कुल एक सेकेंड मैंने a.java नाम से class को save कर दिया इससे मुझे b.java से करना होगा क्योंकि object जो है हम class b में बना रहे हैं और यहाँ पे तो main method लिखना होगा और इसी main method के अंदर ही सारा object creation का काम होगा हो गया इतना अभी चलो इस program का मैं आपको output दिखाता हूं मैंने यहाँ पे देखो compile करा compile हो गया अभी से run करने के लिए हम java और class का name b तो आप देखो guys हमने जो अपना मन पसंद value यहां constructor में pass किया था अपने instance variable में जो initialize किया था वह मन पसंद value हम यहां पे ले पा रहे हैं हम कुछ भी value डाल सकते हैं अभी देखेगा एक second यह हमारा compile हो गया और यह run तो अभी देखो guys हमने जो value फिर से change किया वह value फिर से आ गया हमारे पास तो यह हमने खुद का जब default का structure बनाया है ना तब हम कर पा रहे हैं अगर मालो हम यह default का structure यहां से हटा देते हैं तो अब क्या करेगा अब java compiler अपने से एक default का structure वह add करेगा तो वह जब add करता है तो हमें क्या नुकसान होता है आपको मैं वह बताता हूं ठीक है यह देखो अभी आप जितने बार प्रोग्राम को compile और run करेंगे आपको यही same result मिलता रहेगा 0 जो की instance integer variable का default value है string का default value null और boolean का default value false तो जब भी compiler अपने से default का structure add करता है तो वह by default value ही variable में इनी slice कर देता है वह by default value हमारे किसी काम कर नहीं है इसी वजह से हम क्या करते हैं अपना खूद का default का structure बनाते हैं ताकि हम अपने हिसाब से अपना मन पसंद value यहां से इन variable में पास कर सके यही मकसद होता है खुद का default का structure बनानेगा तो मोटा मोटी बात इतना है कि constructor क्या करता है object को initialize करता है जैसे यहां पे कर रहा है साथी साथ instance variable में यह value भी initialize कर देता है by default value अगर हम नहीं बनाते हैं constructor compiler जो create करेगा default constructor उस case में ठीक है तो इस डिफोर्ट constructor के बारे में इतना ही सबसे पहले हम देखेंगे what is parameterized constructor उसके बाद इसका syntax देखेंगे एक simple सा example प्रोग्राम करके आपको दिखाऊंगा इस parameterized constructor ठीक है तो चलो देखते हैं सबसे पहले यह होता क्या है अ constructor through which we can pass one or more parameters is called parameterized constructor definition से ही आपको पता चल गया होगा ऐसा constructor जिसके थुरू हम एक या एक से ज़्यादा parameter को पास करते हैं उस constructor को हम क्या कहेंगे parameterized constructor आप हमारे syntax को ही देख लो यहाँ पर class a है और यहाँ पर a नाम कही एक special method है जिसकी body है यहाँ पर code लिख सकते हो तो जो भी method class के name का जैसे ही होता है और उसके अंदर से अगर आप कुछ argument यानि parameter पास कर रहे हो जैसे यहाँ पर इंट और स्ट्रिंग टाइप का मैं दो parameter पास कर रहा हूं तो इस तरह के special method को और special constructor को हम क्या कहते हैं हम कहते हैं parameterized constructor जैसा कि मैंने आपको theory में ही discuss कर दिया तो इसी syntax का use करके चलिए एक simple सा example program में आपको design करके दिखाता हूं जिससे आपका एक एक डाउट में clear कर सकूंगा guys आप बस ध्यान से वीडियो को देखते रहना तभी आप एक एक पॉइंट समझ सकोगे आप बस वीडियो को हमारे ध्यान से देखते रहें तभी मैं जो आपको यहां पर program में समझाओंगा वो आपको समझ में आएगा नहीं तो आपको कुछ समझ में आने वाला नहीं है ठीक है तो वीडियो को इसकी मत करिएगा चलो program लिखते हैं कि लिखना कैसे है सबसे पहले सेम अपना class A यह हो गया और यहां पे अगर हम यह constructor बनाया तो अभी यह default constructor है लेकिन यहीं अगर मैं parameter पास कर दूँ जैसे मैंने int A लिखा इंट भी लिख दिया दो parameter मैंने integer type के पास कर दिये तो अभी यह क्या बन गया अभी यह बन गया हमारा parameterized constructor इसी constructor को हम बोलते है parameterized constructor मैंने लिख दिया है ठीक है अब हम क्या करेंगे एक और method यहां पे बना लेते है result को show कराने के लिए ठीक है इसको हटा के भी दिखाऊंगा कि कैसे इसी के अंदर display कर सकते हैं नीचे आले class में चलते हैं आगे की coding के लिए यहां पे B नाम का class होगा अपने पास main method सबसे पहले अपने class A का object बना लेते हैं क्योंकि सारा काम हम उसी में करेंगे और यहां पे फिर से बोल दूँ कि जो constructor होता है वो object को इनी slice करता है फिर चाहे वो आपका parameterized constructor हो या फिर default constructor हो फराग नहीं पड़ता तो देखो यह जो मैंने यहां पे constructor लिखाया यह जो आपको दिख रहा new keyword के बगल में यह parameterized constructor तब बनेगा जब हम यहां से 2 value पास कर देंगे तो मुझे 2 integer type की value यहां से पास करने ही पड़ेगी क्योंकि मैंने यहां पे as a parameter दोनो variable को as a integer declare करके पास किया है तो यहां से मैंने 2 value पास कर दिया अब इसके अंदर a b में value आ चुका है तो void show method में मुझे इस value को access करना है तो मैं कैसे करूंगा मैं सबसे पहले a की a का जो भी value होगा उसको एक variable x में store कर दूंगा और उसी तरह variable b का जो भी value आएगा उसको y में store कर दूंगा और इस x y को भी मैंने बनाया नहीं है तो यहां पे क्या करेंगे as a instance variable इन दोनों को declare कर लेते हैं तो अभी यह class का variable है तो पूरे class के अंदर कहीं भी use कर सकते हैं simple है यहां पे so method में आएंगे अपने और इसके अंदर लिखेंगे system.out.print और हमें किसको print करना है variable x को करना है क्योंकि हमारा जो result आ रहा है variable x और y में ही store होके जा रहा है और इसमें क्या value आएगा a b में a b में यह 100 और 200 आएगा 100 a के पास जाएगा 200 b के पास जाएगा फिर x y में store होगा x y कोम ने यहां पे print कर दिया इतना का result दिखाता हूं फिर आगे की चीजे भी discuss करूंगा ठीक है एक सेकेंड गाइस यह देखो प्रोग्राम compile हो गया अब इसे run करने के लिए जावर क्लास करें तो यहां पे result अपना display नहीं करा क्योंकि show method को तो call किया ही नहीं गिया object reference से इस show method को यहां पे call करना होगा क्यूं क्यूंकि show method थोड़ी ना constructor है कि अपने आप call हो जाएगा इसे हमें अपने से manually यहां पे object reference के साथ dot operator लगा के call करना पड़ेगा क्यूंकि यह एक normal member method क्लास का अभी देखेगा यह result देगा क्यूंकि मैंने इसे call कर दिया है यह देखो अपना value 100-200 display हो चुका है यहां पे तो अभी एक question आता है कि क्या एक से ज्यादा parameterized constructor हम अपने class में बना सकते हैं बिल्कुल बना सकते हो इस तरह से लेकिन आपको इस वाले constructor में या तो कुछ parameter कम करने होंगे या फिर कुछ अलग type की value आप यहां से पास करो क्यूं अगर आप same same कर दोगे तो वह overriding का problem हो जाएगा जिसे हम आगे चलके आपको polymorphism बगेरा topic में clear करेंगे ठीक है यहां पी अभी discuss नहीं करूंगा मेरा motto हो यह आपको यह parameterized constructor बता रहेगा तो parameterized constructor को पहचानने का सबसे पहला तरीका होता है कि यहां पे आपको parameter दिखेगा और second यह कि जो भी आपका parameter में आप variable पास करोगे ना उसका type primitive data type होगा यहां पे आप सिर्फ primitive data type को ही as a parameter पास कर सकते हो parameterized constructor से ठीक है parameterized की बात कर रहा हूँ तो यह देखो दो constructor हो गये हैं इन दोनों के result को भी मुझे मालो display करना है तो मैं क्या करूंगा यहीं पे इनको display कर दूंगा इनमें कोई risk ने लूँगा मैं ठीक है system.out.print लिख रहा पीच में space आएगा अपना उसके बाद B को करूंगा तो इस parameterized constructor के लिए मैंने अभी तो object बनाया नहीं नहीं है और साथी साथ constructor भी नहीं बनाया है तो मैं क्या करूंगा स्पीर class A लिखूंगा object reference का variable का name ref new और इस वाले parameterized constructor में integer value में 10 दूंगा और second parameter देखो यहां पे string है म आतना मुझे है कि string value pass करना होगा तो कैसे करेंगे simple है double quotes में आप लिख दो हो गया और इसका result देखो हम यहीं पर display कर रहे है ठीक है आप कर सकते हो ऐसा अभी देखना दोनों का result आपको 100 होगा यह देखो guys सबसे पहला आपका यह वाला constructor call हुआ है जो हमने second time में बनाया था क्योंकि हमने इसमें यह 100 method देखो इस second वाले parameterized constructor के नीचे है तो जब यह नीचे है तो यह बाद में ही न call होगा और यहां पे भी हमने देखो यहां पे नीचे में call किया है अगर मैं इसको यहा कर देता हूँ आप देख सकों ठीक है अभी देखेगा 100-200 पहले आएगा और second वाले के result बाद में आएगा यहां पे ln लगा देते हैं अलग-अलग line में result चाहिए मुझे एक second compile हो गया और run हो गया यह देखो पहले आगया क्योंकि method अभी हमने show method पहले call किया पहले वाले के लिए ठीक है पहले वाले parameterized constructor के लिए और second वाला parameterized constructor अपने आप call हुआ तो result उसी में print किये थे इसलिए direct प्रिंट भी हो गया तो parameterized constructor का यहीं simple सा example प्रोग्राम था जो मुझे आपको देना था बताना था और समझाना था copy constructor क्या होता है चलिए इसे discuss करते हैं what is copy constructor full detail इसका एक एक चीज बता दूंगा syntax example प्रोग्राम इसे बनाने का purpose क्या होता है यह करता क्या है ठीक है whenever we pass object reference to the constructor then it is called copy constructor जब भी आप किसी constructor से object reference को पास कर रहे हो as a parameter तो उस constructor को हम क्या कहेंगे copy constructor कहेंगे तो यह जो मैंने आपको बता है syntax में आपको दिखेगा यह देखो class name यह हमारे class का name है और इसके अंदर इसी name से देखो एक method है हमारे पास special type का method यहां पर body है यहां पर code होगा तो यह जो copy constructor है न यह किसी दूसरे constructor की data को copy करता है बस इसका इतना ही काम है तो यहां पर parameter में देखो आपना reference पास कर रहे हो यह obj हमारे class का name है समझ लिजे इस class का name obj है ठीक है तो इस object reference का type हमेशा class के name का type ही होगा तभी तो यह सभी तरह की value को copy कर पाएगा जो हमारे पास parameterize यह पी default constructor में रहेगा उसके बाद जो भी value आप copy करेंगे इस reference में आएगा इस reference के तुरू हम यहां पे उसे use कर सकते हैं कुछ changes कर सकते हैं print कर सकते हैं सभी चीजे अपने copy constructor के अंदर कर सकते हैं main purpose क्या होता है copy constructor बनाने का अगर आप interview में जाएंगे तो पहला question यही पु content को दूसरे object में copy कर देता है by the help of this reference variable ठीक है यही इसका main काम होता है किसी एक के object को data को लेगा किसी दूसरे object में जाके copy कर देगा तो चलो program के जरीए इसी चीज़ को हम आपको proof करके दिखाते हैं कि यह होगा कैसे तो guys आपके पास अगर किसी भी चीज़ के syntax पता हो ना तो आप उसका program बहुत ही असानी से कर सकते हो तो जो syntax मैंने copy का structure को आपको बताया है उसी syntax का use करके यहाँ पे मैं प्रोग्राम लिखोंगा ठीक है सबसे पहले class बना लेते हैं simple सा A नाम का और इसके अंदर मैंने यह default का structure बनाया इसी default का structure का जो भी value होगा उसको हम copy करेंगे ए यहाँ पे कुछ variables बना लेते हैं जैसे मैंने instance variable int a बनाया एक और बना दिया b type का दो instance variable है अब parameterized constructor के अंदर हम क्या कर सकते हैं इन में value initialize कर सकते हैं अपने से तो A में 10 डाल दे रहा हूं उसके बाद B में में एक string डाल देता हूं जैसे string कुछ भी हो सकता है learn coding हमारे channel का name अ इतना काम कर दिया है ठीक है अब हमें क्या करना है एक और constructor बनाना है जिसमें हमें इसकी value को copy करनी है simple constructor बनाने के लिए फिर से class का name parenthesis का symbol यह curly bracket की body और इसके अंदर आपको एक class type कही reference variable बनाना होगा जैसे मैंने यहाँ पे class A कही एक reference बनाया है इस constructor के पास ठीक है यही reference के तुरू हम इसके इस content को इस वाले constructor के दोने content को copy करेंगे इसके अंदर तो कैसे करेंगे copy simple है ref.a लिखो उसके बाद इसकी value को फिर से क्या करो A में ही डाल दो और इसी तरह से क्या करो B के भी content को copy कर लो ref.b लिखके इसके content को फिर से B में ही slice कर दो तो क्या होगा कि A का value A मे reference के तुरू फिर से B में आ गिया है अभी result display करना है तो यहाँ पे भी result मुझे दिखाना और नीचे भी दिखाना है तब ही तो पता चलेगा copy हुआ भी है कि नहीं हुआ है यहाँ पे A बीच में space आएगा फिर plus B को print करा मैंने अब same result हम अपने copy का structure के अंदर भी display करेंगे कि क्या वही चीज यहाँ पे भी print हो रहा है अगर हो रहा है मतलब data copy हो रहा है अभी चलते हैं object बनाने के लिए तो object एक अलग class में मैं बना रहा हूं बी नाम का class में दीखे तो class A का हम object बनाएंगे तो class name reference variable का name मैंने r ले लिया यहाँ पे new और यहाँ पे यह तो यहाँ पे class A का object बन गया है और मैंने starting में ही का बोला था कि copy का structure जो होता है ना एक object की value को दूसरे object में copy करता है तो यह जो object हमने बनाया है r नाम का इसमें क्या value है इसमें यह 10 है और यह string learn coding है तो अभी यह object का value जो भी है 10 और learn coding उसको हम एक दूसरे object में copy करना चाहते हैं जैसे r2 object में तो मैंने एक और यहाँ पे object देखो बना लिया copy करने के लिए आप क्या करो यहाँ पे r को ना पास कर दो तो जो भी value r का है यहाँ से हम ऐजा parameter पास कर रहे है तो a का जो भी value है 10 वो यहाँ पे आएगा और फिर से हम उसको इसी a में initialize कर दी है तो a को print करेंगे तो 10 आएगा उसके बद b की value को इसी object reference के थुरू हमने यहाँ पे भी देखो print कर दिया b में initialize करके तो अभी result जब आप देखो गिनत आपको two times same result print में मिलेगा इससे आपको यह पता चल जाएगा कि value copy हो रहा है यह देखो यह जो पहला result आ रहा ना यह पहला result इसका है एक मिनट इसे थोड़ा छोटा करते हैं इस default constructor का यह पहला result है और यह second result देखो यहाँ पे जो हमने print कर रहा है वो यह वाला है तो आप देखो guys हम एक object की value को यानी R की value को R2 में copy कर पा रहे है by the help of copy constructor अभी आपको करना क्या है मैंने default constructor के content को copy constructor के थुरू copy किया है आप क्या करिएगा parameterized constructor यहाँ पे बनाईएगा और parameterized constructor के content को copy constructor के थुरू same ऐसे ही copy करिएगा जब तक आप अपने से try नहीं करेंगे कुछ अलग करने का नहीं सीख पाएंगे इस वीडिय प्राइट कर यह होता क्या है इसका syntax example program इसे बनाने का purpose सब discuss करेंगे definition से स्टार्ट करें इन जावा it is possible to write a constructor as a private but according to the rule we cannot access private members outside of class जावा में यह possible है यह संभव है कि आप अपने constructor को as a private लिख सकते हो लेकिन आपको एक rule भी याद रखना होगा कि जब भी आपको कोई भी member private रहेगा न तो we cannot access those members outside of class प्राइवेट आप किसी चीज को तब करोगे जब आपको security चाहिए इस syntax को आप देखो फिर समझाता हूं इसे बनाने का purpose class class name हमारे इस class का name है और इसी name का देखो यहाँ पे constructor है इसके आगे अगर private लिखा हुआ है तो वह constructor आपका private constructor consider किया जाएगा तो आप भी अपने किसी चीज को प्राइवेट तब करोगे जब आप नहीं चाहते कि आपके चीज को आपके अलावा कोई और access करें वह चीज आपके लिए बहुत ज्यादा important है तभी तो आप अपन programming language में यह class नहीं चाहता है कि इसके इस constructor को कोई other access करें इस class को object कोई other class बनाए या फिर उसके object से कोई other class इसके बांकी members को भी access करें यह नहीं चाहता हुआ तो यह क्या करेंगा उस case में अपने constructor को private बना देगा तो जैसे ही का स्टाटर private बन जाएगा कोई other class इसका object create नहीं क कर पाएगा और private constructor आपको जब भी बनाना है ना तो अगर आपको और बहुत सारे काम करने ना तो आप static method के साथ कर लो क्यूं क्यूंकि static method बिना object के काम कर देता है तो static method private constructor आपको तब यूज करना है जब आपको पूरा security लेना है अपने पास किसी और को अपना data access नहीं करव आना है तो जो जो मैंने आपको यहां पर बोला है चलो program के जरीए एक एक point में आपको प्रूफ करके देता हूं जो private constructor का syntax मैंने आपको बताया है ना ठीक वही syntax यूज करूंगा program को यहां पर लिखने के लिए तो चलो start करते हैं लिखना कि कैसे बनेगा सबसे पहले simple सा हमने एक class बना लिया एक नाम का अगर इस class के अंदर मैं इस तरह से कोई constructor बनाता हूं तो यह constructor होगा default constructor और यह default constructor जो है यह by default default है ठीक है इस class का object कोई other class भी बना सकता और इस constructor को भी access कर सकता है और साथी-साथ इसके जो भी data member से उनको भी वह access कर सकता है जो इसके अंदर हम use करेंगे या फिर यहां पे होगा जो लेकिन अगर इसी कस्ट्रक्टर को मैं प्राइवेट एक्सेस मोडिफायर के साथ लिख देता हूं इस तरह से यह बन गया है प्राइवेट कस्ट्रक्टर इसका मतलब यह हुआ कि अभी हमारे इस कस्ट्रक्टर के लिए कोई दूसरा क्लास ओब्जेट नहीं बना सकता सिवाए इसके थीखे क्लास यही सिर्फ बना सकता है तो चलो हम आगे का चीज करके दिखाते हैं आपको सबसे पहले मैंने एक नाम का वरियवल बनाया इसमें मैंने वैलू डाल दिया नहीं वैलू कुछ ने डाल रहा हूँ यहां पर फिला के लिए यहां पर क्या करेंगे कंस्ट्रक्टर के अंदर मैं डाल दूंगा टेन बी में एक फ्लोट वैलू डाल देते हैं डबल टाइप की जो फ्रेक्शनल में होगी उसके बाद C में एक string हमें रखना होगा क्योंकि उसका type string है हमने value भी डाल दिया result को display भी कर सकते हैं integer value को increment, decrement भी कर सकते हैं इस constructor के अंदर अगर हम चाहें तो लेकिन फिलाल normal हम print कर दे रहे हैं तीनों को बिना कोई दिखकर उठाए ठीक है यहां पे देखो हमने a, b और c को print कर दिया अब हम क्या करेंगे इस class का object बनाएंगे तो object आप ना सिर्व इसी class में बना सकते हो कोई other class में नहीं मैं आपको करके दिखाऊंगा कि अगर other में बनाएंगे तो क्या होगा ठीक है फिलाल बनाते हैं class का name object reference का name मैंने r ले लिया new और यह जो मैं लिख रहा हूँ यही है constructor ठीक है constructor क्या करता object को slice करता तो जो object यहां पे बना उसको देखो इसमें slice कर दिया बन गया object अब चलो इस program को save करते हैं और आपको एकक करके result दिखाते हैं रागे भी बहुत सारी चीजे हम इस program में आपको करके दिखाएंगे हमने enter मारा देखो program compile हो गया अब इसे run करने के लिए जावार class करें तो आप देखो guys यहां पे result आ चुका है बीच में हमने print नहीं किया है b variable को इसलिए उसका result डिस्पले नहीं किया अभी करेगा देखें आगे है result तीनो हमारा अम मालो मैं इस class का जो हमारा class यह है इसका object मैं किसी other class में बनाता हूँ यहां से मैंने हटा दिया मैंने एक और class बनाया b नाम का यह बस आपको समझाने के लिए है कि कैसे data secured है यह देखो मैंने एक नए class में object बनाया है अब मैं क्या करूंगा अपने program को इस नए class वाले name से save करूंगा क्यूंकि main method उसी के अंदर है कर दिया मैंने b.java नाम से save program को अभी compile करेंगे java c b.java तो आप देखो यहां पे एक लंबा चोड़ा error आ गया है line number 15 पे जहां पे हमने object create करा है क्या बोल रहा constructor has private access in a. constructor हमारा जो यह a है यह private है जिसको आप a में लिखे हुए है तो आप इसको सिर्व a class में object के थुरू उसी class में बनाके access कर सकते हो किसी other class में आप नहीं कर सकते हो ठीक है समझ में आ गया होगा उम्मीद करते हैं आपको लेकिन अगर आपको और बहुत सारे काम को करना है तो आप इस constructor के अंदर कर सकते हो और बहुत सारे logic को define कर सकते हो लेकिन अगर अलग से method में करना चाहते है तो आप क्या करो इस तरह से static method बना लो ठीक है static, void जो भी method का नाम देना चाहते हो और अपने काम को इसके अंदर करो क्यूंकि यह static method है यह बिना object का call हो जाएगा class का name से direct यह call हो जाएगा और आपका यह constructor private है और इसका object आप इसी class पर बना लेना इस method को भी call कर लेना आपका सारा काम privately हो जाएगा कोई other आपके class के data को touch भी नहीं कर सकता कोई other class जैसे class भी मैंने बनाया उसने इस constructor तक को access नहीं कर पाया क्यों क्यूंकि यह private था super keyword तो जावा के बहुत important topics में से यह भी है super keyword जो की interview में और exam में ज्यादातर question इससे भी रहते हैं तो चलो यह होता क्या है इसका काम क्या है सभी चीजों को जानते हैं के करके सबसे पहले super keyword क्या होता है full explanation मतलब syntax example सब चीज रिसकस करूंगा तो यह होता क्या है super keyword refers to the objects of super class super keyword na super class के object को refer करता है जैसा कि इसका नाम को ही आप देखिए super है तो super class के object को refer करेगा it is used when we want to call the super class variable method and constructor through sub class object अगर आप sub class का object बनाए हैं और इसी sub class के object के थुरू आप super class के variable method और constructor को call करना चाहते हैं तब आपको क्या use करना है super keyword यूज करना है तो यह अभी सिर्व आधा जानकारी है आधा जानकारी यहां पर है ठीक है इसको ध्यान से सुनना कभी यूज करते हैं वह लिखा हुआ है whenever the super class and sub class variable and method name both are same then it can be used only मालो आपके पास एक super class है और एक sub class है इसमें जो variable आपने बनाया same वही variable इसमें बना दिया या फिर इसमें जो method है same वही method इस class में भी है इसके object से आप इसके method और variable को भी call कर सकते है जो कि इसी के जैसा है इसी के method variable के जैसा है ठीक है प्रोग्राम में मैं करके दिखाऊंगा यह कैसे होता है बहुत important point यहां पर है to avoid the confusion between super class and sub class variables and methods that have same name we should use super keyword अगर आपको super class और sub class के variable और method में confusion को दूर करना है confusion कैसे create होता है क्योंकि variable और method के name same होता है super class और sub class के तो compiler confused हो जाएगा कि कि किसके variable और method को call करूं मैं तो sub class को object होता है तो sub class के ही variable method को call करता है तो super keyword आपको उसी case में use करना है जब आपको sub class के object से super class के methods को और variable को call करना हो और यह variable और method का name same रहे तो यह basically differentiate का काम करता है differentiate करके बता देता है और super class के भी same चीज़ को call कर देता है sub class से तो इसको तीन तरीके से हम जावा में implement कर सकते हैं सबसे पहला super class के variable को access कर सकते हैं super class के method को call कर सकते हैं super keyword की मदद से और साथ ही साथ constructor को भी हम call कर सकते हैं super keyword की मदद से तो syntax बताता हूं इन तीनों का कैसा syntax रहेगा उसके बाद program discuss करेंगे syntax को देखो गाईस यहाँ पे class A है और इस class A की body है आप देख सकते हो तो इस class A को हम कहते हैं super class ठीक है यही होगा super class अगर मैं इस class A की अंदर खुझ से constructor लिखता हूं तो ठीक है अगर मैं नहीं लिखूंगा तो Java compiler क्या करता है खुझ से default constructor यहाँ पे इस तरह से add कर देता है अगर आपको नहीं पता है तो हमारे default constructor वाले वीडियो को जाके देखिए वहाँ पे मैंने इसी चीज़ को बार बार प्रूफ करके भी दिखाया है आपको अभी नीचे चलते हैं class B है इस B class को ही हम क्या कहते हैं इसे हम कहते हैं सब class तो यह क्या कर रहा है एक्स्टेंड किया हुआ है class A को मतलब इसके सारे features को यह extend किया हुआ है और यहाँ पर देखो एक constructor है अगर इस constructor के अंदर मैं पहले ही keyword जो कॉस्टेंड के पहले ही लाइन में होता है यह केबल super class के constructor को कॉल करता है इस इलिए super keyword के थुरू हम सब class के object से super class के constructor को वेरियबल को method को कॉल कर लेते हैं तो इसमें क्या होता है में आपको बताता हूं यह जो सुपर कीवाट आपको दिख रहा है ना इसका तीन काम को मैं प्रोग्राम में आपको एक इक करके दिखाऊंगा मालू हमारे पास यह class यह है इसमें वरेयेबल है इंट ये- ein और मैंने इस सब क्लास के अंदर भी int a20 बना रखा है तो अगर मैं यहाँ पे सब क्लास में a को प्रिंट करूंगा ना तो यह बार बार इसी को प्रिंट करके हमें result देगा क्योंकि इसी का object है और यह अपने variable को ही priority देगा लेकिन मालो मुझे इसी b के object से इसको access करना हुआ सुपर क्लास के variable को तब हम सुपर कीवर्ड यूज़ करके इस तरह से वहाँ पे कर सकते हैं सुपर.variable name लिखेंगे तो यह क्या करेगा redirect कर देगा हमें यहाँ पे तो इसी चीज को practically कैसे done करेंगे चलिए उस चीज़ पे हम focus करते हैं आप देख सकते हो जो syntax हमने वहाँ पे लिखा हुआ था same syntax को यहाँ पे मैंने लिख रखा है अभी चलिए सबसे पहले हम variables cut out किलियर करते हैं सुपर keyword के दुरू मालो हमारे पास class A में एक variable है int A इसमें value है 10 अगर सेम इसी तरह का int A variable में class B के अंदर भी बना दू जो कि हमारा सब class है यहाँ पे int A इसमें मैं value दे देता हूँ 20 20 value इसलिए दे रहा हूँ ताकि हमें पता चले कि कौन सा variable call हो रहा है अभी variables को access करने के लिए हम यहाँ पे एक method बना लेते हैं मैंने void show नाम का method बनाया इसके अंदर अगर मैं लिखूं system.out.println और मैंने A को print कर दिया अभी चलते हैं class B का object बनाने इसे थोड़ा सा छोटा करते हैं object मैं separate class में बना रहा हूँ test class में ठीक है आप B में भी बना सकते थे यहाँ पे class B का object बनाने के लिए हम लिखेंगे class name object reference का name मैंने R दिया new और यह हो गया class B का constructor तो देखो class B का object बन गया है अगर हम इसी object से class B के method show को call करें तो result क्या आएगा guys आपको इतना तो पता होना चाहिए इसका variable है इसका method है यह बार-बार अपने ही variable और method को priority देगा इसको save करते हैं और आपको मैं result दिखा के एक-एक doubt आपका clear करता हूं प्रोग्राम compile हो गया अब इसे run करने के लिए Java class का name तो यहां पर देखो 20 print हुआ है 20 print होने का यह मतलब होता है कि class B ने अपने variable को ही print कर दिया है अपने variable को ही access करा है इस method के अंदर तो जितने बार आप इस काम को करोगे नथ यह अपने variable को ही priority देगा क्योंकि यह इसका member है लेकिन मालो मुझे इसको access करना हुआ तो क्या करूंगा मैं simple सा काम करना होगा आपको इस line को copy कर रहे हैं यहां पर paste कर रहे हैं बस आप variable के जस्ट पहले super लिग दो और dot लगा दो super क्या करता है sub class के member और super class के member में differentiation का का काम करता है इन्हें differentiate करता है जो भी compiler को अभी तक confusion हो रहा था कि किसको call करें हम इसलिए वो उसी को call कर दे रहा था बार बार जिसका member था जिसका object था लेकिन यहां पर super dot a लिग दिए तो result दिखाते हैं फिर डिसकस करते हैं तो देखो 20 प्रिंट हुआ क्योंकि पहले हमने एक को प्रिंट किया उसकी बाद super dot a जैसे ही एक को execute करा फट से हम उपर जंप किये यहां पर एक वैलू 10 था नीचे आए प्रिंट हो गया तो super keyword का एक ही काम है it is used to differentiate the members of super class from the members of subclass if the name of both variables या फिर method आर सेम ठीक है तो यह हो गया variable को access करने का तरीका कि कैसे हमने B के ही object से B के ही method से super class के variable को access कर लिया अभी method की बात आती है तो method को भी कर सकते हैं हटा देते हैं इस सारे चीजों को यहां से यहां पर मैं एक message लगा देता हूं message क्या होगा hello learner ठीक है अभी मैं super class A में चलू और यहां पर भी same method बना दू वोईड सो ठीक है और इसके अंदर लिग दू system.out.println और यहां पर भी अपना एक message होगा जैसे यहां पर hello weaver ठीक है तो देखो guys यहां पर अभी super class के पास भी same so method है sub class के पास भी same so method है और हमने object create किया हुआ है इस b class का यानि sub class का तो जब इस code को हम execute कराएंगे तो result क्या आएगा देखते हैं यहां पर देखो result आ रहा है hello learner इसका मतलब यह होता है कि यह जो sub class b है न इसी का object बना है तो यह बार बार अपने member को ही call कर रहा अपने member को ही यह priority दे रहा super class के member को यह priority नहीं दे रहा है तो अगर in case मुझे इस method को access करना हुआ तो मैं क्या करूंगा मुझे यहां पर इस method के अंदर लिखना होगा कहीं पर भी आप उपर नीचे लिख सकते हो इस system.out.println के अगर मालो मुझे इस method को access करना है तो मैं लिखूंगा यहां पर super.method का नेम so तो अभी क्या होगा यह super क्या करता है न इस method और इस method में differentiation निकाल देगा यह सिर्व super class के member को ही call करेगा क्योंकि मैंने first line में ही आपको लिखवा है था super keyword refers to the object of super class तो super class के member को यह refer करेगा अभी आप result देखेगा सबसे पहले आपको hello weaver देखने मिलेगा यहां पर देख लो hello weaver print हुआ है उसके बाद hello learner print हुआ है क्योंकि हमने पहले ही super.so लिख दिया यह method पहले execute कर गया तो जब भी method का name या फिर variable का name same हो super class और sub class में तब आप super keyword यूज करेंगे अगर आपको sub के object से super के member को भी access करना है तब अभी बात आती है constructor की मालो यहां पर मैंने एक constructor बना दिया और इसको भी मैंने constructor बना दिया ठीक है और इस चीज को नीचे से हटा देते हैं तो अभी guys आपको क्या लगता है result क्या आएगा क्योंकि B का object बना हुआ तो फट से constructor call होगा इसको भी हटा देते हैं B का object बना है तो B का constructor call होगा यह result display होना चाहिए तो चलो देखते हैं hello learner display हो रहा है कि नहीं तो यहां पे देखो guys ध्यान से देखो मैं क्या वोड रहा हूं यहां पे hello viewer पहले print हुआ है उसके बाद hello learner print हुआ है तो जब भी default constructor का case होता है ना तो हर एक default constructor के पहले ही line में यानि यहां पे super keyword के लिए एक space reserve होता है अगर आप अपने से super keyword नहीं लिखते हैं तो Java compiler इस तरह से अपने से लिख देता है अगर मालो हम अपने से लिख दे तो अभी Java compiler अपने से नहीं लिखे गा और constructor एक special type का method होता है जिसमें parenthesis होता है तो constructor को call करने के लिए यहां पे parenthesis लगा रहेगा super keyword के साथ भी अभी भी देखेगा same result आएगा same result आने से ही यह हमें पता चल जाता है कि अगर हम यहां पे super keyword नहीं लिखते हैं फिर भी यहां पे super keyword होता है तभी तो यह अपने आप call हो रहा था जब यहां पे यह कुछ नहीं था ठीक है तो यह हो गया default constructor के case में कि आप super keyword लिखेंगे तो भी चलेगा नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा by default वो compiler add करके super class के constructor को call कर लेता है लेकिन मालो हमारे पास यहां पे एक parameterized constructor है जिसमें मैंने एक integer type का parameter parameter दिया हुआ है और मैं A की value को यहां पे print करना चाहता हूं तीक है इस तरह से तो अभी अगर हम यहां पे कोई super keyword नहीं लिखते हैं तो आप देखेगा guys हमारा उपर का constructor call नहीं होगा हमें उल्टा एक error देदेगा आपके पास class A में जो constructor है वह parameterized है तो parameterized constructor के case में यह compulsory होता है कि आप अपने से super keyword यहां पे add करो और जितने भी parameter आप pass कर रहे हो यहां पे लिखो यहां पे integer value मुझे देना ही पड़ेगा क्योंकि integer type parameter है तो यहां पे अब result आएगा सबसे पहले hello weaver print होगा और 10 भी print होगा 100 हमने पास किया न 100 प्रिंट होगा यह देखो उसके बाद hello learner भी print हुआ है तो default constructor के case में super keyword लिखना जोरी नहीं होता है कि Java compiler खुछ से add कर देता है लेकिन parameterized constructor के case में आपको लिखना compulsory होता है तो super keyword का हम use तीन तरीके से करते हैं अपने program में जब भी variable या फिर method का name सेम हो super और subclass में तब या फिर subclass के object से super class के constructor को call करना हो तब यह क्या करता है basically दोनों के members में न differentiation लगाता है कि यह पहचान लेता है कि super का member कौन है sub का member कौन है और यह super के member को ही priority देता है super keyword इसलिए तो इसका नाम है super keyword keyword जावा में this keyword क्या होता है बहुत important topics में से यह भी एक है this keyword what is this keyword full explanation मतलब इसका program कितने टाइप से बन सकता और इसका कितना uses सभी चीजे बताऊंगा पहला point है this keyword का this keyword refers to the current object inside method और constructor हमारा यह जो this keyword होता है यह current object को refer करता है current object मतलब example के लिए consider करो हमारे पास यह class A है मैंने class A का यह object बनाया तो जो भी classes होते हैं हर class का एक unique reference number होता है तो अभी इस unique reference number को हमारा यह reference variable refer कर रहा क्योंकि इसके object को यह directly देखो refer कर रहा यह reference variable तो यह तो इसको refer करे गही और तो refer करे गही लेकिन साथ ही साथ हमारा यह जो keyword है न वह this keyword भी इस class A के reference ID को refer कर रहा है यह आपको पता नहीं चलेगा लेकिन वह refer करता है तो कैसे करता है refer चलिए हम program के जरीए आपको करके दिखाते हैं जिसमें इसका भी result हम print करेंगे तो same reference ID print होगा और इसको भी print करेंगे तो same reference ID print होगा इससे पता चल जाएगा कि दोनों same current object को refer कर रहें यह हमारा class A का समझो current object है गाइस practical session के लिए हम अपने computer screen पर आ चुके हैं तो सबसे पहले ही point में मैंने क्या बताया आपको तो this क्या करता है current object को refer करता है इस बात को हम प्रूफ कैसे करेंगे प्रोग्राम में चलो उसे देखते हैं हमारे पास class A है class A में अगर मैं class A का object बनाऊ इस तरह से तो यहां पर मैंने जो class A का new keyword से object बनाया है उस object को directly देखो हमारा यह reference variable आर रेफर कर रहा क्योंकि हमने इसी आर में इसलाइस किया हुआ है तो यह तो current object को refer कर ही रहा है जब भी हम object create करते हैं तो class का एक reference यूनिक आईडी जन्रेट होता है जिसको हमारा यह reference variable आर रेफर कर रहा क्योंकि यह directly object से connected है तो अगर इस आर को हम display करेंगे तो यह हमें वो unique id डिस्पले करके देगा हमारे screen में ठीक है तो यह आर तो रेफर कर रहा आपको भी पता है क्योंकि यहां पर object को यह initialize किया हुआ है लेकिन मैंने क्या बोला था यह this keyword भी same current object को ही refer करता है जिस तरह यह आर कर रहा है तो यह इस बात को हम कैसे proof करेंगे इस बात को भी हम बहुत असानी से proof कर सकते हैं यहां पर बस एक method बना लेंगे और इस method के अंदर जिस तरह से हमने यहां पर आर को display करा है उसी तरह से यहां पर हम क्या करेंगे अगर this को display करें और दोनों को result अगर same आता है तो इससे यह प्रूव हो जाएगा कि this keyword भी current object को ही refer करता है और मैंने क्या बोला था यह constructor के अंदर लिखा होगा या फिर method के अंदर तो देखो मैंने method के अंदर यहां पर लिखा हुआ है इसे तो चलो इसका result मैं आपको दिखाता हूं क्या आता है मैंने enter मारा program compile हो गया अब इसे run करा हमने तो यहां पर एक unique reference id class का print हुआ है जो इस r को हमने यहां पर print करा क्योंकि show method को हमने call नहीं करा तो हम क्या कर रहे है show method को भी call कर ले रहे अब अगर यह reference id two times print होता है और same to same print होता है इससे यह प्रूव यह हो जाता है कि this keyword भी same object को refer कर रहा है जो कि class का current object है देखो दोनों में same print हुआ है यही class का unique reference number होता है जो कि object create करते समय ही generate हो जाता है तो यह r तो directly refer कर रहा क्योंकि इस slice है object में और यह this keyword भी देखो उसी को print कर रहा मतलब यह भी refer कर रहा same current object को जिसको यह r कर रहा तो यह पहला point प्रूव हुआ अभी चलो second point देखते है second point देखो दिस keyword का जो सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है whenever the name of instance and local variables both are same then our runtime environment jvm gets confused that which one is local variable and which one is instance variable to avoid this problem we should use this keyword जब भी हमारे पास मालो यह class example में आ जाओ मालो हमारे पास यह class a है यहाँ पे यह int a जो मैंने बनाया है यह हमारा है instance variable और यह constructor के अंदर मैंने parameter में फिर से int a लिखा है तो यह वाला जो int a है यह हमारा है local variable तो जब भी instance variable यानि यह वाला और यह local variable दोनों सेम रहता है और इसके अंदर हम a equal a लिखते हैं तो हमारा runtime environment jvm confuse हो जाता है कि local variable कौन सा है instance variable कौन सा है तो इन दोनों में differentiation निकालने के लिए ही हम this keyword करते हैं यह क्या करता है current object को refer करता है मैंने पहले ही point में आपको बता दिये हैं तो current object instance variable होता है instance variable जो है current object का ही part होता है तो यह बता देगा instance variable यह वाला है कि यह वाला है तो this keyword के थुरू हम पता लगा सकते हैं चलो program में दिखाते हैं कैसे करना है अभी हमें क्या करना होगा local variable और instance variable same बना के देखना होगा कि क्या अंतर आता है इस keyword इसमें क्या affect करता है यह हो गया instance variable है तो इसके अंदर अगर हम a equal a करें और इस so method में हम क्या करेंगे a को display करेंगे अभी नीचे आते हैं इस चीज को हटा देते हैं हमारे पास parameterized constructor है तो यहां से हम एक value pass कर देते हैं 100 यह हो गया हमारा scenario second point का तो इसका result सबसे पहले दिखाते हैं उसके बाद बांकी की चीजें हम discuss करेंगे तो यहां पे result देखो guys zero print हुआ है क्यूं क्यूंकि zero हमारा integer का default value होता है तो यहां पे जो हमारा runtime environment jvm है वो confuse कर गया कि यह वाला a local variable है की instance variable है या फिर यह वाला a local है की instance है तो इसी confusion के चलते हैं इसने क्या किया हमारे value को तो ignore ही कर दिया और बस default value इस a का print करके हमें दे दिया क्यूंकि this क्या करता है current object को refer करता और आपको भी पता है यह जो instance variable है यह object का ही part होता है तो अभी यह variable जो इधर दीख रहा right side में यह object का part बन गया हमने यहां पर ए को print कर रहा है तो जो भी value हम भेजेंगे यह यहां पर print होगा चलो result दिखाते हैं तो अभी यहां पर देखो 100 प्रिंट हुआ है यह सिर्फ और सिर्फ इस this keyword की मदद से तो this keyword आपको वहां भी यूज करना चाहिए जहां पर आपका local variable और instance variable same हो तो जे भी हम confuse ना करें पहचानने में तो आप क्या करो this से उससे identify कर सकते हो कि which one is local और which one is instance variable तो यह हो गया अपना second point point number third जो कि सबसे ज्यादा important points में से आप इसको भी बोल सकते हो इसका भी बहुत use होता है it is also used when we want to call the default constructor of its own class अगर आप अपने खुद के class को default constructor को call करना चाहते हैं आपके class में माल लो एक default constructor है आप उसको call करना चाहते हैं तो आप इस keyword यूज कर सकते हैं यह वाला तो example में यहां पर देख लो अपने पास class A है class A के अंदर यह default constructor है ठीक है यह वाला default constructor है और यह हो गया अपने पास यह parameterized constructor अगर parameterized constructor के पहले ही line में मैं लिग देता हूँ यहां पर दीस तो यह क्या करेगा अपने आप default constructor को call कर देगा यह दीस कीवर्ड ठीक है हमारे class A के default constructor को call कर देगा object हम जब बनाएंगे तो parameterized constructor का सारा काम करेंगे default constructor हम दीस keyword के थुरू parameter के अंदर लिग के call कर लेंगे ठीक है तो चलो कैसे करेंगे इस काम को प्रोग्राम में दिखाता हूँ करके अभी चलो आपको यह बताता हूँ मैं कि कैसे हम default constructor को call कर सकते हैं अपने दीस कीवर्ड की मदद से same class के default constructor को उसके लिए इसे हटा देंगे इसका कोई काम नहीं है इसका भी कोई काम नहीं है यह parameterized constructor हो गया इसके अंदर से यह भी हटा देंगे और यह variable भी हमारे किसी काम का नहीं रहा अब क्लास में क्या करेंगे यहां पे हम default constructor बना देंगे हमारा third point में मैंने आपको क्या बताया इस कीवर्ड क्या करता है सेम क्लास के default constructor को call करता है अगर मालो मैं इस default constructor के अंदर एक message पास कर दूँ मैंने क्या लिखा यहां पर मैं लिख देता हूं कुछ भी जैसे learn coding मैंने लिख दिया यह बहला message और parameterized constructor से मैंने 100a के लिए पास किया है तो यहां पर क्या करेंगे इस message को हम उठा लेंगे इस parameterized constructor के अंदर paste करेंगे parameterized constructor के पास value है तो उस value को display कर देंगे और साथ ही साथ मुझे इस default constructor को call करना है तो मैं यहां पर क्या लिखूंगा मैं यहां पर लिखूंगा this constructor को call करते समय यह parenthesis आपको लगाना है क्यूंकि constructor भी एक method है जहां पर parenthesis होता है अभी result दिखाते हैं देखिएगा यह default constructor को भी call कर लेगा तो आप देखो learn coding पहले message आया है क्यूंकि हमने यहां से 100 पास किया default constructor यह में आया 100 दीस keyword मिला तो दीस keyword जंप कर दिया उपर में default constructor के पास और यहां पर यह वाला message पहले print हुआ उसके बाद नीचे आया और एक result भी यहां पर 10 display हुआ अगर यहां पर हम दीस keyword न रखें तो क्या changes आता है देखते हैं तो यहां पर देखो सिर्फ और सिर्फ 100 प्रिंट हुआ है क्यूंकि यह parameterized constructor call हुआ इसने अपनी value को प्रिंट कर दिया तो दीस keyword क्या करता है same class के default constructor को भी call करने का काम करता है ठीक है पॉइंट नंबर 4 यह जस्ट अल्टरनेट है पॉइंट नंबर 3 का इट आल्सो कोड पैरमेटराइज का स्ट्रक्टर ओफ इट्स ओन क्लास अगर आपको खुद के class का पैरमेटराइज का स्ट्रक्टर को कॉल करना है बीना object के तो आप दीस keyword के कर सकते हैं क्योंकि दीस keyword भी current object को ही refer करता है तो class A है class A में हमारे पास यह रहा default constructor तो default constructor के लिए तो हम object बनाएंगे लेकिन इसी default constructor के अंदर अगर मैं दीस लिख दू और parameter पास कर दू और मालो class में हमारे पास यह parameterized constructor भी है तो यह क्या करेगा parameterized constructor को call कर देगा क्यूंकि यहाँ पे हमने parameter पास किया तो यह 10 इस A में receive होगा और यह वाला हमारा constructor इस keyword की मदद से अपने आप कोल हो जाएगा जबकि object से हमने सिर्फ इसे call किया था अभी fourth point क्या बताया मैंने कि इस keyword के थुरू हम parameterized constructor को भी call कर सकते हैं वो कैसे कर सकते हैं इस line को यहां से हम कर देंगे cut यहां पे कर देंगे हम paste और अभी हमें parameterized constructor को call करना है तो यहां पे इसको हटा देंगे यह default constructor को call करेगा default constructor के अंदर अगर हम यहां पे एक 10 keyword के साथ parameter में value डाल दे यह क्या करेगा parameterized constructor को call कर देगा आपको मैं result दिखाता हूं आप यहां पे देखो 10 display हो गया है इसका मतलब यह हुआ कि हमारा यह parameterized constructor कॉल हुआ है क्यों क्योंकि हमने default object बनाया object बनाते ही default constructor कॉल हुआ इसके अंदर 10 लिखा है हमने और एक integer value पास किया तो यह 10 A में आया और A को हमने display करा तो यह A कहां print हो रहा parameterized constructor के अंदर अगर मालो यहां पे हम 10 keyword हटा दे ठीक है मैंने हटा दिया तो अभी कोई result display नहीं होना चाहिए तो देखो कुछ display नहीं हुआ इसका मत्तब अभी parameterized constructor call नहीं हुआ तो this keyword का चार use मैंने आपको बताया कि कैसे यह current object को refer करता है कैसे हम किसी भी same class के default constructor parameterized constructor को call कर सकते हैं और किस तरह से जब local variable और instance variable same होता है तो हम this keyword use कर सकते हैं आप मेंसे बहुत लोगों ने comment किया कि इन दोनों में difference का video बना दीजिए तो हम सबसे पहले आपको program के जरीए इन में क्या difference से वो बताते हैं तो चलो हम program लिखना ही start करते हैं simple सा हमने class बना लिया ए नाम का अगर आप इस तरह से curly bracket open करके close कर देते हैं तो यही होता है हमारा instance block इसी को हम क्या कहते है instance block अब अगर इस block के अंदर मैं कुछ भी लिख दूँ जैसे मालो मुझे एक message ही normal सा display करना है system.out.print मैंने लिखा यहां पर मैं क्या लिख दूँ मैं लिख देता हूं यहां पर learn coding ठीक है मैंने message लिख दिया यहां पर ln लगा देते हैं new line के लिए तो अभी देखो हमारा instance block त्यार हो चुका है इसमें मैंने एक line का code भी लिख दिया है तो अभी second point instance block का आपको यह याद रखना है कि instance block को आप बिना object के access नहीं कर सकते है इसका मतलब क्या हुआ चलो मैं आपको करके दिखाता हूं मैंने अभी क्या बोला तो उससे पहले इसे save कर लेते हैं ठीक है मैंने program को save कर लिया हो गया save अभी देखो हमने enter मारा तो देखो program compile हो गया जावार class का name A तो देखो instance block ना object से deal करता है मैंने बोला यह बिना object के execute नहीं करेगा तो अभी देखेगा जैसे ही मैं enter मारूंगा कोई output नहीं आया है output आयेगा भी कैसे क्योंकि यह instance block है यह object का part होता है बिना object के यह call ही नहीं होगा तो execute कैसे करेगा तो इसका मतलब यह हुआ कि हमें object बनाना होगा बना दिया मैंने object अभी देखेगा बहुत ही happily इसका बहुत खुबसूरा output आया जो message हमने पास किया है यहां पे देखो print हो चुका है instance block जो होता है object जैसे ही हम create करते हैं यह constructor से भी पहले call हो जाता है इसका मतलब क्या हुआ मैंने जो आपको बोला मैं एक constructor बना के भी दिखा देता हूं और इस constructor के अंदर भी अपना एक simple सा message होगा message यहां पे क्या होगा change कर देते हैं message रहेगा हमारा एक second default constructor ठीक है जो भी यह spelling मुझे नहीं पता यहां पे थोड़ा से correct हो गया हाना यह message मैंने default constructor इसके अंदर double code से पास कर दिये है अभी देखिएगा guys program का execution मैंने बोला था instance block constructor से भी पहले call होता है तो देखो learn coding पहले आया है message उसके बाद default constructor यह message आया है learn coding instance block में मैंने लिखा है तो वह पहले आया उसके बाद यह default constructor का message चला है तो instance block object create करते हैं जब तो constructor से just पहले call हो जाता है default constructor से भी पहले तो यह हो गया instance block का बात अभी बात करते हैं हम अपने static block के तो static block object का part नहीं होता उसे object से कोई मतलब नहीं हटा देते हैं इस object को अगर इसी block मैं मैं यहां पर लिख दूँ static तो बन गया यह हमारा static block ठीक है इसी को बोलते है static block अभी देखेगा बीन object के यह सबसे पहले call होगा ठीक है यह constructor हटा देते हैं क्योंकि object तो है नहीं अभी अपने पास तो क्या करेंगी से रख के तो यहां पर देखो learn coding message आ चुका है मतलब static block जो है वह class से deal करते हैं उन्हें object से कोई लेना देना नहीं होता है और यह तब execute कर जाता है जब हम अपने program को compile करते हैं तो dot class file बनती है न वह dot class file जब class loader jbm memory में load कर रहा होता है तभी static block execute कर जाता है यानि execution से जस्ट पहले अभी static block बनाने के लिए आपको देखो यहां पर static keyword की ज़ौरत पढ़ रही है जबकि हमने जब instance block आपको बना के दिखाया था वहां पर कुछ भी keyword नहीं लगा था तो यह भी एक difference हो गया दोनों में अभी last difference क्या होता है मैं आपको बताता हूं यह जो static block आपको दिख रहा है यह सिर्फ और सिर्फ static variable को ही access करता है कैसे मालों यहां पर मैंने int a नाम का instance variable बना दिया और एक static variable मैंने int a type नाम का इसमें value मैंने 20 रख दिया तो अगर मैं इस static block के अंदर यहां पर a को भी access करना चाहूं और चाहता हूं कि साथ ही में मैं b को भी access कर लूं तो यह हमें एक error देगा मैं आपको दिखाता हूं वह error क्या होगा यहां पर देखो guys क्या बोड़ रहा है non static variable a यह variable का नहीं है cannot be referenced from a static context इसका मतलब क्या होता है कि यह जो non static variable a है इससे आप static block के अंदर यानि static context के अंदर use नहीं कर सकते तो यह सिर्फ static variable को ही access करने का permission देता है अभी देखेगा कोई error नहीं आएगा compile हो गया run हो गया और देखो output भी आ गया static block सिर्फ static variable को access करता है लेकिन अगर यही हमारा क्या बन जाए instance block बन गया instance block तो अभी इसमें क्या होगा कि हमारा a variable को भी हम access कर सकते हैं जैसे a को मैंने print करा बीच में concatenation operator उसके बाद यहां पर क्या होगा space होगा फिर concatenation operator तो instance block ना non static variable और static variable दोनों को access करता है यही इसका खुबसूरती है जो कि इसे static block से अलग बनाता है क्योंकि यह दोनों को access कर लेता है तो यहां पर instance block के लिए class का object चाहिए होगा मैंने starting में बनाया था बताया था आपको कि बीना object का तो यह हीलेगा भी नहीं object बन गिया है अभी चलो result दिखाते हैं अभी दोनों result आपको display होगा यहां पर 10 or 20 प्रिंट हो चुका है तो इससे यह साबित हो गया कि instance block दोनों variable access करेगा नोट्स को ले लिजिए instance में पहला point ही मैंने लिखा यह object से deal करता है instance इसका नाम ही है जो कि class के object का part होता है बिना object के यह काम नहीं करेगा और जब object बनाते हैं तभी यह execute होता है second point में है static block क्या होता है class से deal करता है direct और जब हम .class file जब compile करते है बनती है जब loader load कर रहा होता JVM memory में तभी यह execute करता है ठीक है program के ज़रिये मैंने दिखा दिया आपको यह सारा difference instance block के लिए कोई भी keyword की ज़ौरत नहीं पड़ेगी हमें static block के लिए static keyword आपको लगाना होगा last point क्या है कि यह instance block है यह static static और non static variable दोनों को access कर लेता है और यह static block है यह सिर्फ और सिर्फ static variable को ही access करता है Java के full course में अब हमारा topic है encapsulation Java में यह encapsulation क्या होता है object oriented programming का important feature है मज़ेदार concept है चलिए समझते हैं क्या है encapsulation is a mechanism through which we can binding the data members and member methods in a single unit अगर आप जितने भी data members और member method को single unit में bind करके रख रहे तो वहीं कहलाता है encapsulation जैसे अगर हम example की बात करें मान के चलिए क्या यह यह bank है और किसी भी bank का कुछ common property और behavior होता है property क्या होता है किसी भी bank का common property balance customer के balance यह रखता है customer को एक security password provide करता है तो यह सभी property हो गए plus bank का behavior क्या होता है जो हर bank में common होता है deposit जो functionality वो provide करते customer को service उसके बाद क्या withdraw उसके बाद और होता customer अपने balance को चेक कर सकता है उसके लिए भी facility होती है तो यह कुछ behavior होता bank का और यह property होता तो अगर इस property और behavior को जो की common है उसको हमें class बना के define कर दे और class का नाम है हमारे bank तो यही कहलाता encapsulation लेकिन encapsulation हम security purpose के लिए यूज करते हैं इसमें जो भी हमारा यह property होता है common property वो private रहता है ठीक है यह बात आप ध्यान में रखेगा यह हमारा private रहेगा तभी तो हमारा जो data है वो hide रहता encapsulation में और सिर्व service हो होता है इसलिए बोला जाता है encapsulation equal to data hiding plus abstraction abstraction का तो facility इसमें रहता ही है कि सिर्व service आपको show किया जाएगा plus इसमें आपका जो data है वो hide रहता है वो कभी outside person directly access नहीं कर सकता ठीक है हम practical भी इसी चीज़ का करके दिखाएंगे जिसमें आपका सारा doubt clear होगा तो अगर आप variables को private declare कर रहे हैं और method बना के रखे हैं और method का यहां पर written type है और इसे एक class के अंदर आप रखे हैं तो वही होता है encapsulation तो simple सब्द में हम बोल सकते हैं कि every Java class is an example of encapsulation अभी आपके mind में question आता होगा कि अगर यह data private है तो फिर हम इने use कैसे करेंगे हम इने use करेंगे in methods के तुरू क्योंकि methods public रहेंगे ठीक है और यह method क्या कर सकता है इन दोनो private member को access कर सकता है क्योंकि यह भी उसी class का ही part है ठीक है तो हम करेंगे क्या अभी चलिए simple सा example program हम आपको दिखाते हैं जिसमें हम क्या करेंगे private data member रखेंगे और member method public रहेगा उसी को हम कहेंगे encapsulation तो चलिए प्रोग्राम बनाते हैं तो आप देख सकते हैं class bank हमने बनाया है और banking system का यह simple सा example program है जिसमें encapsulation को implement कर रहें तो data member को देखिए यह private ही होना चाहिए अगर आप encapsulation का program बनारे तब तो हमारा total starting में balance कितना है bank account में 5000 हमारे account में balance है और password नाम का variable यह यह चेक करेगा कि आप सही user है सही customer है कि नहीं तो सबसे पहला service provide कर रहा हमारा bank deposit आप money deposit कर सकते तो जितना भी money आपको deposit करना है जब हम इस method को call करेंगे तो आप यहाँ पे parameter में लिख सकते है ठीक है तो money deposit तभी होगा bank check करेगा कि आप सही person है की नहीं तो आप से एक password मागेगा अगर bank तवारा provide किया गया password के साथ आपका input किया गया password बराबर होता है तब आप क्या कर सकते है money deposit कर सकते है तो आपका deposit money आपको बता देगा और total balance कितना हो गया वो भी आपको पता चल जाएगा starting में total balance 5000 है ठीक और अगर मालीजे यह password गलत हो जाता है तब क्या होगा else में क्या बोलेगा कि incorrect password आप फिर से try करिए तो इससे पता चलेगा कि अगर सही बंदर है तब ही deposit कर पाएगा same withdraw के लिए हमने same code लिखा है withdraw के लिए जितना amount आ withdraw करना चाहते है यहाँ पे लिख दो method call करते समय हम लिख देंगे ठीक है तो वो इसमें आ जाएगा यहाँ पे भी अगर आप सही user यह सबसे पहले आप अपना password input करिए और check कराईए कि आप सही customer है कि नहीं अगर आपका PWD password इसके साथ equal हो जाता है bank द्वारा provide किये गए password के साथ इसका मतलब आप सही customer है आपका ही account है आप money withdraw कर सकते हैं तो कितना money आपने withdraw कि आपको बता देगा आपका total balance कितना बचा वो भी यहाँ पे display हो जाएगा नहीं तो क्या अगर password यह wrong रहता तो बोलेगा incorrect password third है हमारा check balance आप अपना balance भी check कर सकते हैं कि आपके account में कितना balance है ठीक है तो यहाँ पे देखिए password यहाँ पे भी लगेगा balance check करने के लिए उसके बाद अगर आपका password सही रहेगा तो आप देख पाएंगे total balance आपका कितना है नहीं तो नहीं तो माल लिजे कि यह जो customer है इसी का account bank में है यह customer है तो सबसे पहले bank इस customer को कह रही है कि हम यह service provide कर रहे है कर सकते है deposit withdraw check balance क्योंकि यह bank का service हो जो provide कर रहा customer को अपने तो सबसे पहले enter your choice bank आपसे पूछेगा कि आप क्या करना चाहते है deposit withdraw balance देखना चाहते है क्या करना आपको CH में value होगा input करेंगे आप CH में 1 input करते हैं इसका मतलब आप पैसे जमा करना चाहते है ठीक अगर CH में 2 input करते हैं इसका मतलब पैसे निकालना चाहते है 3 input करते हैं इसका मतलब पैसे check करना चाहते है कि कितना amount आपके account में है इन में से कुछ भी CH के value अगर नहीं रहेगा तो बोलेगा invalid choice इसके अलावा और हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हम यह तीन सर्विस ही प्रवाइड कर रहे हैं तो मान के चलो कि मुझे 1,000 रूपीज डिपोजिट करने हैं उसके बाद 2,000 रूपीज क्या करना है विज्ट्रो करना है यह मैंने सेट कर दिया ठीक अब चलिए कोड को रन करते हैं अपने आटपुट कंसोल को इतना में रखते हैं तो यह तीन सर्विस बैंक जो प्रवाइड कर रहा कस्टमर को यही दिखेगा ठीक है यहाँ पर जितना चीज दिख रहा कस्टमर उतना ही देख सकता है अगर कस्टमर प्रेस करता है 3 इसका मतलब वो जानना चाहता है कि उसके अकाउंट में कितना बालेंस है तो पासवर्ड मागरा कि सबसे पहले आप पासवर्ड प्रवाइड करो कि आप सही कस्टमर हो कि नहीं अगर मालीजे हम पासवर्ड डाल देते हैं 156 तो क्या यह सही पासवर्ड है नहीं बैंक का पासवर्ड क्या है जहां पर बैलेंस चेक कर सकते हैं बैंक आपको पासवर्ड प्रोवाइड किया है 123 लेकिन आप क्या दे रहे 156 तो यहां पर आपको क्या बोलेगा incorrect password incorrect password का यहाँ पर हमने code नहीं लिखाया तो हम क्या करते है लिख देते हैं इसमें कौन सी बड़ी बात है ठीक है तो आप इस तरह से implement कर सकते है real live program बनाएंगे तो आपका दिमाग खुलेगा coding में logic लगेगा क्या करना है यहाँ पर message छोड़ना है incorrect password ठीक है अब करते हैं रन कोई दिक्कत नहीं है ctrl f 11 output screen आच चुका है हमें जानना है कितना balance है मेरे account में 3 प्रेस करेंगे हम क्योंकि 3 के लिए balance है उसके बाद अभी माल लिजे हम गलत password डाल देते हैं तो हमें बोलेगा incorrect password आप सही डालो तभी आप balance चेक कर पाएंगे तो फिर run करते हैं अब हम सही डालेंगे ठीक है 3 password 123 जो password bank प्रवाइड के हैं वही वाला हम यहाँ पर डाल रहें इसका मतलब हम सही user हैं तो total balance 5000 हैं मेरे account में आप starting में देख सकते हैं 5000 ही है ठीक अब मालो मुझे deposit करनी है मैंने तो कैसे करेंगे प्रोग्राम को करते हैं re-run ठीक है re-execute एक सेकर brightness कम कर दिया बढ़ा लेते हैं अब करते हैं इसको run मुझे deposit करना तो मैं one press करूंगा password सही डाल देते हैं अभी तो मैंने 1000 deposit किया तो total balance कितना हो गया 6000 ठीक 1000 deposit कैसे हो गया क्योंकि यहां पे देखिए हम जब method को call किये थे 1000 यहां पे डाल दिये थे आपका homework क्या रहेगा आप run time में value input करेंगे कि आप यहां पे input करेंगे कि आपको कितना deposit करना है scanner class से यह deposit वाला money के value आप input करेंगे ठीक अम मालो मुझे क्या करना है मुझे पैसे निकालने है withdraw करने है क्या करेंगे 2 press करेंगे withdraw करने के लिए password सही दे देते हैं कोई दिक्कत नहीं है 2000 हमने withdraw कर लिया तो total balance कितना बच गया 3000 3000 क्यों बचा balance हम आपको बताते है starting में हमारे account में कितना था 5000 उसके बाद हम कितना निकाल लिए 2000 कितना बचा 3000 आप इस program को और भी खुपसूर्ती से बना सकते हैं आपको जो भी कमी लगे आप इसमें add कर सकते हैं अब अगर हम इसमें कुछ ऐसा choice दे देते है यह 1, 2, 3 के अलावा हम दे देते हैं 5 6 दे देते हैं invalid choice यह service bank provide नहीं कर रहा आप यह नहीं कर सकते तो encapsulation क्या होता है private data member का collection plus public member method अगर एक ही class में आप लिख देते हैं तो वही कहलाता है encapsulation data member private इसलिए होता है ताकि कोई भी outside का यह person वो directly इन्हें access ना कर सके जैसे यह customer outside का person है यह outside person है यह क्या कर रहा access करने की कोशिस कर रहा अपना bank में account जो इसका bank में account है तो तभी access कर सकते है जब उसका सारा detail सही रहेगा password वागेरा ठीक है इसलिए यह private है encapsulation में यह private ही रहना चाहिए और method आपका public होना चाहिए ताकि हम इन्हें access कर सके directly तो access नहीं कर सकते लेकिन इस validation के through access कर पाएं ताकि अगर यह data member private नहीं रहेंगे तब क्या होगा माल लिजी हम इसको public कर देते हैं अगर public हुआ मतलब यह encapsulation का example अब नहीं है और public रहेगा तो disadvantage क्या है यह जो customer है यह बाहरी person है ठीक है यह bank का customer है outside से bank में आ रहा और यह क्या कर सकता है अब directly access कर सकता है क्या यह बिना bank का permission के अपना balance check कर सकता है बिना किसी method को call किये हुए बिना किसी validation के अब इसका कोई काम नहीं है क्योंकि हम public कर दिये हैं अपने member को तो यह क्या करेगा access करेगा यहाँ पे इसको बस इतना लिखना है क्या लिखना है b dot उसके बाद balance balance के लिए यह variable ln लगा देते हैं new line के लिए अभी आप output देखिएगा हमारा code run हो चुका यहाँ पे देखिए यह print हो गया balance इसी लिए encapsulation में data member आपको private रखना पड़ता है क्योंकि encapsulation हम use करते है security purpose के लिए अगर private नहीं रहेगा तो यहीं होगा फिर कोई मतलब नहीं होता है कि आपने क्या code लिखा यह सारा code हमारा waste हो गया ठीक है इसी लिए encapsulation में data member को हमेशा जितने भी data member हैंगे सब private रखना है Java के इस full course में अब हमारा topic है abstraction तो abstraction भी object oriented programming के एक बहुत interesting feature है ठीक है इसमें क्या होता है abstraction is nothing but hiding the essential information ठीक है यहाँ पे यह hiding है hiding the essential information and highlight the only set of services जो service customer को provide की जाती है वही service customer को दिखाई जाती है वो service execute कैसे हो रही perform कैसे हो रही वो कभी customer के साथ share नहीं किया जाता जैसे अगर हम real life example लेके चले मान के चलिए यह क्या है यह एक bank है ठीक है यह bank है तो कोई भी bank अपने customer को क्या क्या service देता है जो वो जिसका bank में account है यह तिन चीज लेकिन bank hide क्या करता है कि अगर हम ATM में जाते हैं deposit करने के लिए हमें deposit वाले button पे click करना होता है तो अगर हम deposit वाले button पे click करते हैं तो इस deposit method के background में कौन सा code execute हो रहा है वो hide रहता है वो code bank किसी के साथ share नहीं कर सकता क्योंकि यह security से related बात हो गई अगर किसी को code पता चल जाएगा तो वो खुद code में कुछ changes कर सकता है और अपने हिसाब से बना सकता है उसको अगर हम withdraw करते हैं तो withdraw function execute होता है तो इस method जब यह method execute होता है तो इसके background में कुछ code execute होता है क्या withdraw वाला code आपको दिखाई देता है ATM में जब आप money withdraw करते हैं अगर आप अपना total balance चेक करते हैं तो इसके पीछे भी इस method के background में भी कुछ code execute होता है क्या वो code आपको दिखाया जाता है बैंक के द्वारा नहीं यह सारी चीजे बैंक द्वारा hide रखी जाती है क्योंकि यह essential information है हर एक का background में इनके according अलग-अलग code execute होता है लेकिन customer को सिर्व इस चीज़ से मतलब होना चाहिए और यही चीज customer को दिखाया जाता है तो यही कहलाता है हमारा abstraction तो अभी हम करेंगे क्या आपको simple सा banking system का ही एक example दिखाएंगे जिसमें हम abstraction को practically implement करेंगे abstract class की मदद से तो चलिए करते हैं implement अभी जो concept हमने आपको abstraction का notebook में समझाया ठीक उसी concept के according उसी definition के according हमारा यह code हमने implement किया है यह program उसी को demonstrate करना ठीक है सबसे पहले देखिए bank नाम का हमारा class है और इस bank class में दो data member है जो की public है सबसे पहला bank का name और bank का IFSC code तो आप किसी भी bank में अगर account open करते हैं तो यह दो चीज bank सबसे पहले customer को बताता है ठीक है और यह किसी को भी अगर यह दो चीज पता चल जाएगा इससे कुछ नहीं होता ठीक है और यही दोनों चीज इस हमारे bank detail method में हमने क्या किया इनको print किया name और IFSC code फिर कोई भी bank हो आप किसी भी bank में अपना account open करो तीन service provide करते हैं वो पहला deposit, दूसरा withdraw और तीसरा आपके account में कितना balance है आप check कर सकते हैं तीन service हर bank provide करता है साथी साथ इन तीनो service को use करने के लिए bank आपको एक password भी provide करता है अगर आप सही user है माल लिजे bank में ये password provide किया है तो password से bank ये पता लगाने की कोशिस करता है कि ये जो customer है जो deposit करना चाहता है या withdraw या फिर balance check करना चाहता है वो सही customer है कि निबस इसी लिए तो यहां पी देखें abstract method है abstract method क्या होता है हम थोड़ी देर में discuss करेंगे बस अभी इतना समझें कि abstract method की body नहीं होती और किसी भी class में अगर abstract method आ जाता है तो वो class भी क्या होगा abstract बन जाता है इसको भी हम detail में cover करेंगे अब run कर रेकोड को यहां पी देखिए customer को जो service provide किया जारा bank की तरफ से वो यहां पे वही चीज दिखेगा customer को bank का name दिख रहा है bank का IFSC code दिख रहा और customer जो करना चाहे वो कर सकता है तीन काम वो कर सकता है कि कोई bank की यह तीन service provide कर रहा अगर customer को अपना balance check करना तो वो 3 press करेगा ठीक है फिर password डालेगा तो bank password क्या दिया है 123 अगर सही password यहां पे डाला तो यहां पे बता रहा कि customer के account में जिसका भी account bank में 5000 उसके account में है अब customer बोल रहा है कि मुझे deposit करना है पैसे जमा करने है तो फिर जब program को run करेंगे जमा करने के लिए 1 press करेंगे अगर हम password input कर देते हैं 124 जो की यह गलत password है bank यह provide किया है हम यह डाल रहे हैं तो यहां पे देखे incorrect password फिर से run करते हैं फिर deposit करना अभी password सही देंगे तो enter deposit amount की आप कितना पैसे जमा करना चाहते हैं हम 2000 जमा करना चाहते हैं स्टार्टिंग में हमारे account में कितना था 5000 अभी 2000 डाल रहे तो 7000 हो जाना चाहिए तो देखे deposited money और total balance हो गया 7000 तो यह service जैसे ही हमने deposit वाले option को choose किया 1 हमारे account में 2000 पैसा जमा हो गया हमारा total balance पढ़ गया तो इस deposit के background में कुछ program run कर रहा कुछ code run कर रहा तो वो code essential information है इसलिए वो hidden है वो किसी customer को नहीं बताया जाता अगर आप ATM में भी जाएंगे तो आप यह same चीज वहाँ भी देखेंगे तो वहाँ भी background में code run करता है आप जो भी option पर click करते है तो क्या वो code आपको दिखाया जाता है नहीं वहाँ पे यही concept यूज किया गया है data abstraction का फिर से code को run करते है अभी मारलो मुझे withdraw करना है पैसे निकालना है टू प्रेस करूंगा password 123 सही password एंटर किया मैंने अभी कितना निकालना है मुझे total amount 5000 मुझे निकालना है 4500 तो यहाँ पे देखिए 4500 हमने निकाल लिया तो total अभी कितना बचा है 500 बचा ठीक है तो यह हो गया हमारा banking system का यह abstraction का program तो program को हम आपको समझा देते हैं सबसे पहले हम आपको output इसलिए दिखा दिए क्योंकि यहाँ पे जो output screen में customer देख पाएगा यानि आप जो देख पा रहे वही चीज सिर्फ bank provide कर रहा और bank चाहता है कि इतना ही चीज आप देखें इसके अलावा आप क्या नहीं देखें अभी वह यहाँ पे आएगा यह चीज तो आपको समझ में आगे अब एक bank service नाम का class है जो कि इस bank class को extend किया हुआ है उसमें आपको private दो member मिलेंगे पहला आपके account में कितना balance है वह private रहना चाहिए आपके अलावा कोई और नहीं जाना चाहिए और bank आपको क्या security password प्रवाइड किया वह भी private होना चाहिए फिर आप कितना money deposit कर रहे है withdraw कर रहे है वह public रहेगा क्योंकि आप लेके जाते घर से कोई दिखकर नहीं जैसे हम one press करते है यह deposit वाला method call होता है तो deposit वाला method का यहाँ पे देखिए यह code लिखा हुआ है यह वाला code तो सबसे पहले password मागा जाता है अगर password सही होता है यहाँ पे फिर क्या होगा आप अपना amount एंटर करिए कि आप कितना पैसा जमा कर रहे है अगर आप जमा करेंगे तो आपके balance में वो उतना बढ़ जाएगा स्टार्टिंग में balance देखिए 5000 आप deposit करेंगे money इसमें deposit करेंगे तो वो balance में add होके balance में store हो गया फिर हम deposit money और balance को print कर दिया अगर आप password गलत input करते हैं तब क्या होगा else में आएगा यहाँ पे बोलेगा incorrect password अगर आप withdraw करते हैं तो आप क्या प्रेस करेंगे to press करेंगे तो यह वाला function कॉल होगा फिर withdraw का भी code है हमारे पास यहाँ पे देखिए withdraw method सेम वही चीज यहाँ पे भी deposit के लिए withdraw के लिए यहाँ पे minus है क्योंकि पैसा घटेगा अकाउंट से बस अगर password गलत रहेगा यहाँ पे भी incorrect password अगर आप balance चेक करना चाहते हैं फिर क्या फिर यहाँ पे आप यह वाला function को call करेंगे तो इसका भी code यहाँ पे लिखा हुआ है आप देखिए यह वाला code चेक balance का है सबसे पहले password पुछेगा अगर password सही है तो आपका total balance आपको बता दिया जाएगा अगर गलत हुआ तो बोलेगा incorrect password तो यह simple सा हमारा code था तो यह सारी चीजे जो आप देख रहे हैं यह hidden होती है क्योंकि यह essential information है ठीक है क्या जब हम code को run किये थे तो आप यह सारा चीज देख पा रहे थे नहीं देख पा रहे थे तो यही होता abstraction फिर customer कही bank में account है तो customer class है वो क्या कर रहा है bank service जो provide कर रही उसका object बना लिया तो bank का detail सबसे पहले वो देख लिया कि bank का name IFC code क्या है ठीक है उसके बाद वो 123 choice है वो क्या करना चाहता है यहाँ जे choose कर सकता है switch case में हम अगर वो 1 प्रेस करेगा तो deposit होगा 2 प्रेस करेगा तो withdraw होगा 3 प्रेस करेगा तो balance check कर पाएगा नहीं तो इसके लावा कुछ और प्रेस कर देगा invalid choice इसको भी दिखा देते है मैंने दिखा देना है एक second अभी choice हम प्रेस कर देते है यहाँ पर 3 choice ही है ठीक है हम क्या कर देते है प्रेस 5 तो यहाँ पर देखे invalid choice हमारा क्या यह वाला code execute कर गया यह वाला code क्यूंकि 5 नाम का choice कोई available है यह तीन ही service है हम डाल रहे 5 तो invalid choice तो यह हमारा abstraction का simple सा program था जिसको हमने abstract class की मदद से implement किया अब चलिए हम आपको यह बताते हैं कि abstraction को कितने तरीके से कर सकते हैं और यह abstract class और abstract method क्या होता है इसको भी detail में cover करते हैं फिर इसका भी simple सा एक program हम देखेंगे अभी हम discuss करेंगे कि in Java we can achieve abstraction in two ways पहला तरीका होता abstraction को achieve करने का abstract class जो कि अभी अभी हमने practically देखा तो abstract class की खासियत क्या होती है कि इसमें आप 0 से लेके 100% तक abstraction को achieve कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि abstraction achieve ना हो फिर भी हम abstract class ही use करें तो आप इसमें वो भी कर सकते हैं हम इसका भी एक example अभी आपको और सो करके दिखाएंगे abstract class का जिसमें साथ abstraction आपको नजर नहीं आएगा जो abstraction का definition है लेकिन abstract class क्या होता है abstract method क्या होता है वो जरूर आपको नजर आ जाएगा इस example में simple सा example होगा second तरीका होता है abstraction को achieve करने का interface में 100% अचीव होता है ठीक है इसका भी हम रियल लाइप प्रोग्राम करके देखेंगे प्राक्टिकल तो हम क्या करेंगे interface में 100% अचीव होता है क्योंकि इसमें 100% जो भी requirement होता वो client का होता है मालीजे आप एक developer है आपके पास एक client आया तो client जैसा काम करने के लिए आपको बोलेगा आपको वैसा ही काम करना पड़ेगा आप कुछ भी अपना इसमें नहीं कर सकते तभी तो client आप से service लेगा तो उस case में आप use करेंगे interface जहां पे 100% requirement क्लाइंट का हो जबकि जहां पे client ने सिर्फ अपना requirement आपको बता दिया अब उस काम को कैसे करना है आप decide करना चाहते हैं तब आप abstract class use करेंगे तो चलिए अभी हम क्या कर रहे है अब start class क्या होता अब start method क्या होता वो discuss करते हैं अगर exam में पूछे what is abstract class तब आपको simple बोलना है if a class contain at least one abstract method then the class is called abstract class ठीक है we cannot create object for abstract class abstract class को object नहीं बना सकते हैं ठीक है इसलिए जो भी class extend करते हैं इसके method को override करते हैं वही class इसका object बना सकते हैं it contains both abstract and non abstract methods abstract class के अंदर हमारा abstract method भी हो सकता है और normal method भी हो सकता है दोनों हम रख सकते हैं ठीक है इसमें कोई दो रहाए नहीं है last point क्या whenever the action is common but implementations are different then we should use abstract method इसी definition के according अभी हम एक और simple से example program आपको दिखानेंगे abstract class use करके जिसमें action common होगा मतलब काम करने का तरीका अलग अलग हो ठीक है लेकिन काम एक ही हो उस case में हम abstract method use करते हैं और abstract method जिस भी class में रहेगा वह class बन जाएगा abstract तो simple सा practical example अभी जो हम देखने वाले हैं उसमें क्या रहेगा action common रहेगा यानि काम तो एक ही रहेगा लेकिन करने का तरीका सभी object का बिलकुल अलग होगा तो चलिए हम क्या करते हैं abstract method की use definition के according एक simple सा program और देख लेते हैं abstract class का सबसे पहले आप यहां पे देखिए abs class हमने बनाया है और हमारे file का नाम भी यह abs class.java तो हम करेंगे क्या यहां पे उपर में एक class अपने से define कर रहे है animal नाम का तो हर एक animal का कुछ common property और behavior होता है तो यहां पे हम behavior की बात करेंगे ठीक है सबसे पहला behavior होता है किसी भी animal का legs तो क्या आप यहां पे बता सकते हैं कि animal के कितने legs होते हैं अगर आप बता सकते हैं तो रुकिए कितने होते हैं जो भी animal आपने देखें normal अगर आप बात करें तो all animals have four legs यह सभी animal के लिए applicable है इसलिए हम इस legs method को यहां पे implement कर पारें और animal का behavior बता पारें कि हर animal के चार pair होते हैं ठीक अब फिर एक और behavior हम बताते हैं sound आप कोई बताए animal क्या करते हैं sound produce करते हैं तो क्या आप यहां पे animal का sound बता सकते हैं कि animal किस तरह का sound produce करते हैं अगर आप बता सकते हैं तो यहां पे आप implement कर सकते हैं कैसे आप लिखिए system.out.print और चलिए अगर आपको पता है तो बताईए और यहां पे लिख दीजिए तो यहां पे आप नहीं बता सकते हैं की animal किस तरह का sound produce करता है क्यूं? क्यूंकि यहां पर हमें पता ही नहीं है कि किस अनिमल की बात हो रही है, जब हमें पता ही नहीं है कि किस अनिमल की बात हो रही है, तो हम किस का साउंड यहां पर बताएं, आप ही बताएं, हम नहीं बता सकते हैं, क्यूंकि बहुत सारे अनिमल होते हैं, तो इस मेथड को हम यहाँ पे define नहीं कर सकते तो हमें करना क्या पड़ेगा इस method को abstract बनाना पड़ेगा और आप कोई पता है abstract method की कोई body नहीं होती ठीक है तो यह method हम abstract तभी बना जब हम नहीं बता पाए animal का sound क्या होता है ठीक अब जैसे ही method अब्सक्राक्ट बना और जिस भी class के अंदर अगर एक भी abstract method आ गया तो फिर उस class को भी यह abstract ही बना देगा उसको भी मतलब यह normal class रहने नहीं देता है तो बस बन गया यह भी abstract अगर class को abstract नहीं बनाएंगे तो error मिलेगा क्योंकि abstract method है उसके अंदर आब इसका object भी नहीं बनेगा अगर animal का हमें core property यहां पे बात करें Kitchen एट ठीक है animals खाना कहते है तो क्या आप बता सकते हैं कि यह Schul est as with क्या खाता आप बता सकते हैं नहीं बता सकते क्यूं कि किस animal की बात हो रही यह आप नहीं जानते क्योंकि बहुत सारे इनिमल्स होते हैं दुनिया में और सभी अलग अलग चीजे खाते हैं तो आप यहां पर नहीं बता सकते कि exactly यह जो इनिमल यह खाता क्या है तो आपको करना क्या पड़ेगा इसको भी abstract method ही यहां पर बनाना पड़ेगा इसके आगे आप लिखिए abstract बन गया चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं लेकिन उससे पहले मैंने आपको बोला था abstract method हम तब abstraction में apply करते हैं abstract class के लिए जब action common होता है implementation different होता है तो यह उपर वाला सभी इनिमल का common property है common behavior है ठीक है यह सभी के उपर applicable होगा तो यह हमें पता था कि सभी इनि इनिमल के उपर लागू होता है एट भी सभी के उपर लागू होता है लेकिन exact यहाँ पर हमें नहीं पता था किस इनिमल की बात हो रही है इसलिए इसको abstract बना दिये हैं अब अगर हमें class बनाए class dog तो क्या हम यहाँ पर dog class क्या करेगा extend करेगा किसको animal को क्योंकि dog भी एक animal है तो animal का कुछ property तो dog के उपर भी आएगा, कुछ क्या पूरा आएगा, क्योंकि dog भी animal है, तो ये legs वाला तो इसके उपर आगया, ये follow हो गया, अब अगर sound method को ये dog class implement करना चाहा तो कर सकता है, ये हमारा override method होगा dog class के लिए है, बिल्कुल कर सकता है, void sound, क्या आप यहां पर sound define कर सकते हैं, dog का, बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि किस animal की बात हो रही है, dog की बात हो रही है, तो यहां पर dog का sound हम बता सकते हैं, कुछ इस तरह से dog चिलाते हैं, ठीक है, गुस्से रहेंगे तो, और danger type से चिलाते हैं, लेकिन कुछ इसी तरह का आवाज निकालते हैं, फिर एक और प्रोपर्टी है, behavior, sorry, एक और behavior है, eat, क्या आप बता सकते हैं, कि dog क्या खाना खाता है, yes, हम बता सकते हैं, क्योंकि यहां पर dog की बात हो रही है, में पता है जब हमें पता हूं कि exact किसकी बात हो रही है तो हम बता सकते हैं dog क्या खाता है meat ठीक है तो यहां पर लिख देते है meat eating खा रहा है कि अब एक और अगर हम class बना दें cow नाम का ठीक है guy तो वो भी क्या कर रही वो भी animal है तो animal का property या फिर behavior जितना भी है इसके उपर भी जाएगा तो यह भी extend करेगी अब इतना code को अगर हम copy कर लें और इसमें चिपका दें तो आप क्या cow का sound यहां पर define कर सकते हैं बिल्कुल कर सकते हैं cow कुछ on करके sound निकालती है ठीक इस तरीक का sound आता है अगर आप ध्यान से सुनेंगे तब और cow क्या खाती है cow भी खाना खा जैसे वो grass खाती है तो यह पर देखिए हमारा अगर हम बात करें dog का तो dog भी sound produce करता है cow भी sound produce करती है action common है, sound दोनों निकालते हैं, यह हो गया action, लेकिन implementation different है, यह अलग sound निकालता है, यह अलग sound देती है, उसके बाद खाना यह भी खाता है, खाना यह भी खाती है, action common, लेकिन implementation different, यह meat खाता है, यह grass खाती है, अलग अलग तरीका है दोनों का, तो इस तरह के case में आप abstract method को achieve करने के लिए ठीक है चलिए अब हम यहां पर आते हैं तो हम object किसका बनाएंगे हम object बनाएंगे class dog का new dog ठीक है और हम object बनाएंगे cow का भी है ठीक है कि दोनों अलागे दोनों का अपना behavior है दोनों अपना behavior बताना चाहते हैं तो अभी d. d. अगर हम लिखें क्या लिखें सबसे पहला था sound उसके बाद d. eat अब cow का का भी sound है उसके बाद cow का भी क्या है c. eat रेडी चलिए करते हैं run console screen को ले लेते हैं उपर में तो यहां पर देखिए यह बहुत ही danger है समझना मुश्किर है ठीक है एलन हमने यूज नहीं किया print ellen print ellen चलिए तो यहां पर देखिए dog अपना behavior बता रहा बाव बाव sound और उसका खाना उसके बाद cow का ओ उसके बाद उसका यह grass खाना लेकिन दोनों के चरचर पायर होते हैं वो कहां गया वो भी होना चाहिए बिल्कुल होना चाहिए भी दोनों का common behavior है तो क्या करेंगे उ उसको ना दोनों directly access कर सकते हैं d.lex उसके बाद यह भी कर सकती है cow भी cow.lex क्यूंकि इसके भी 4 पैर होते हैं चलिए अब देखते हैं run कर गया code यहां पर देखिए dog के लिए भी यह आ गया है all animals for legs उसके बाद cow के लिए भी यह चीज applicable हुई है ठीक है क्यूंकि इसमें ln नहीं इसलिए यह इस तरह से दिख रहा है अभी देखिए आप समझ जाएंगी यह उपर dog का behavior है और यह हो गया cow का behavior तो अभी हमने आपको abstraction जो करके दिखा वो actually क्या था abstract method का real example program है अगर लोग से आप पुछेंगे कि abstraction को implement करके दिखाए तो theory में तो बहुत बड़ी-बड़ी बा प्रोग्राम यह आपके सामने रख देंगे लेकिन यह abstract method के implementation के लिए है what is interface यह हमारा second way होता है abstraction को achieve करने का interface just like a class यह class के जैसे ही होता है which contains only abstract method जिसमें सिर्फ abstract method ही हम रख सकते हैं to achieve interface in Java by the help of implements or interface keyword interface keyword use करके हम interface keyword use करके हम क्या कर सकते हैं interface को define कर सकते हैं ठीक है करते ही है सकते हैं क्या और implements की मदद से define किया हुआ interface को classes के थुरू implement कर सकते हैं method इसमें हम define करते हैं क्योंकि method तो अब start रहेगा तो method को class में interface के अंदर तो implement नहीं कर सकते हैं इसलिए classes implement करते हैं लेकिन interface पढ़ने से पहले आपको और कुछ चीज़े याद रखनी चाहिए by default variables are public static final insider interface अगर आप interface के अंदर कुछ भी variable बना देते हैं तो अपने आप public static और final होता है final मतलब उसकी value आप change नहीं कर सकते हैं static मतलब interface का तो object बनता नहीं ताकि बिना object के भी इसे access किया जा सके public ताकि कहीं भी access कर सके by default methods are public and abstract और interface का method भी by default public और abstract होता है from jdk 1.8 onwards interface can have default and static methods also jdk 1.8 version के बाद interface के अंदर आप default method भी define कर सकते है default method अगर आप interface के अंदर बनाते हैं तो उसको आप implement कर सकते हैं interface में static method भी होता है उसको भी आप interface के अंदर implement कर सकते हैं तो चलिए हम interface का एक simple सा practical देखते हैं अगर आप हमारे इस program को देखें तो इसमें हमने एक interface बनाया है जिसका नाम है vehicle वेहिकल आप समझे एक company है जो की vehicle service provide करती है ठीक है तो यहां पे दो variable है एक है name तो vehicle का name को यह represent कर रहा है कि vehicle का name है tvs यह जो vehicle company है यह tvs नाम का vehicle provide करती है customer को और उसका speed है 100 तो यहां पे दो method है start और stop तो यह दोनों abstract method है इंटरफेस में आपको abstract keyword लिखने की जोरत नहीं पड़ती वो by default abstract ही होता है और public भी होता यहां पे लिख देते हैं इंटरफेस का कोई भी method हो by default अपने आपको public और abstract होता है ठीक है इसको भी क्या है abstract तो यह दो service provide कर रहा कौन यह vehicle company provide कर रही अपने customer को तो यहां पे अगर इस code को हम run करें तो यहां पे customer को सापसा बताया जा रहा कि start करने के लिए आपको क्या करना है key को insert करना है और start button को press करेंगे तो आपका vehicle start हो जाएगा यह tvs गाड़ी start हो जाएगी और बंद करने के लिए आपको अपने key को exit कर लेना है निकाल लेना तो आपकी जो vehicle tbhse w Glass हो बंद हो जाएगी तो customer को सिरो बता दिया गिया है कि start और stop कैसे किया drink यह नहीं बता गिया है कि start कैसे हो जाता जैसे हम key insert करेंगे बटन क्रेश करेंगे तो actual में जो vehicle tbhse start कैसे हो जा रहा यह यह नहीं बताग है यह hide है तो यहां पर देखे start method को customer class implement किया हुआ है क्योंकि vehicle customer खरीद के लाएगा तो उसी को start करना है तो customer को सिर्फ बता दिया गया कि start service है कैसे start करते हैं आप सिर्फ इतना ही जानो लेकिन किस wire के थुरू engine में कौन सा wire लगा हुआ है जिससे आप button प्रेस करते हैं तो गाड़ी start हो जा रही वो नहीं बता गया वो hidden है क्योंकि company हो सब नहीं बताती और बंद करने के लिए यह बत क्या हुआ है तो customer class के object से ही दोनों को हम call कर दिये तो यह output हमारे सामने print हो गया आप देख सकते हैं तो यह जो आप देख रहे है यह एक annotation है Java में यह बस हमें यह बताता है कि यह जो method हम implement कर रहे है start और stop यह method को हम override कर रहे हैं ठीक है abstract method है इसको हम override कर रहे हैं तो जहां भी method method override होगा यह लिखना है आपको ठीक है ताकि कोई भी देख के समझ जाए आपके code को कि यह method को override किया जा रहा है ठीक अब जो भी interface का variable होता है वो by default क्या होता है public static और final होता है इसको कैसे proof करेंगे public इसलिए रखा गया ताकि हम इस interface के variable को कहीं भी access कर सके अगर मालीजे customer access करन जाना चाहे तो वो कर सकता है यहीं पर दिखा देते है customer को अपने vehicle का name भी जाना है तो वो क्या करेगा इस name variable को यहाँ पर print कर देगा ठीक है अब run करते है तो print हो जाना चाहिए तो यहाँ पर देखे name print हो गया इसका मतलब public है तभी तो customer access कर पाया इस variable को अब static है इसका मतल किया जा सके कहीं से भी जैसे अभी main method से access करने की कोशिस कर रहे है system.out.print अभी हम इस वाले variable को access कर रहे है इस speed को ठीक है यहाँ पर speed अगर output आ जाता है इसका मतलब क्या इसका मतलब static है क्योंकि बिना object का देखिए इसको access कर रहे है तो यहाँ पर देखे 100 print हो चुका है इसक method variable जो interface में बना है यह static है अभी final क्यों रखा गया हम आपको समझा देते हैं यह जो vehicle company है यह जो गाड़ी service प्रवाइड कर रही customer को उसका name company ने रखा है tvs अगर final नहीं रहेगा तो यह जो customer है यह क्या करेगा गाड़ी के name को change कर सकता है इसलिए final रखा गया ताकि कोई इसक बदलने की कोशिश कर रहा यह tbs को honda करने की कोशिश कर रहा ठीक अब करते है run फिर देखते हैं तो यहाँ पर आप देख लिए the final field vehicle.name cannot be assigned इसका मतलब final field मतलब यह जो हमारा name है इसको field भी बोलते है variable को तो यह जो final variable है इसको आप फिर से assign नहीं कर सकते है ठीक है एक बार value डाल दिये वो fix हो गया तो यह हो गया final हमने proof कर दिया तो यह interface के थूरू हमने क्या किया आपको abstraction कैसे achieve करते हैं वो दिखाया interface मेना zk 1.8 के बाद zk 1.8 से पहले सिर्फ abstract method ही interface में हुआ करता था जिसे implement classes करते थे लेकिन zk 1.8 के बाद interface में default method ला दिया गया जिसको आप interface के अंदर implement कर सकते हैं ठीक है जैसे यहाँ पर हम एक method बनाते हैं color नाम का जो कि क्या करेगा vehicle का color बताएगा तो color भी company ही provide करती है तो यहाँ पर हम लिख देते हैं tbs ठीक है tbs color is red यानि जो vehicle tbs है उसका color red है तो default method को आप implement कर सकते हैं interface के अंदर तो यह method public है लेकिन abstract नहीं है ठीक है इसको हम call कर सकते हैं अपने customer class के object से ही call कर सकते हैं अभी output आएगा क्या color भी print हो जाएगा vehicle का देखते हैं तो यहाँ पर देखिए tbs color is red इसका मतलब यह वाला method call हो गया public था तभी तो call हो पाया एक और method है जिसको आप implement कर सकते हैं interface के अंदर method यहां पर हम क्या कर देते हैं अभी मान के चलो speed नाम का कुछ नहीं है यह वाला चीज है ही नहीं हमारे पास नहीं है हम क्या कर रहें एक method बना रहें उसमें vehicle का speed define करेंगे तो static method को भी आप यहां पर क्या कर सकते हैं implement कर सकते हैं interface के अंदर तो यह jk 1.8 के बाद दोनो method को add किया गया तो यहां पर क्या लिख देते हैं devious speed is 100 km per hour अब run करते हैं अगर यह output भी आ जाता है इसका मतलब क्या यह method बिना object का call हो जाएगा ठीक है बिना object के इसको call करेंगे कैसे interface का name क्या है vehicle vehicle.method का name है speed अभी इसका भी output आएगा यहां पर line number 34 के लिए error क्योंकि speed नाम का variable अभी मौजूद नहीं है हम क्या किया उसको remove कर दिया यहां से अब run कर लेते हैं तो यहां पर देखे tvs speed is 100 km per hour इसका मतलब यह method भी call हुआ तो interface में आप default or static method को बना के implement भी कर सकते हैं आप कुछ चीज implement करना चाहते हैं तो कर सकते हैं जैसे यह company implement करना चाहिए color और speed method के तुरू बताना चाहती है तो बता सकती है तो यह भी एक data abstraction का ही example है जिसमें essential information hide है तो यही होता है abstraction Java में उमीद करते हैं आपको समझ में आया होगा Java में inheritance क्या होता है कितने types का होता है inheritance का use करने का purpose क्या है और इसे use करने से हमें क्या फाइदा मिलता है इन सभी चीजों को discuss करूंगा तो यह बहुत important feature है object oriented programming language का तो चलो start करते हैं what is inheritance definition से when we construct a new class from existing class in such a way that the new class access all the features and properties of existing class is called inheritance जब भी हम कोई नया class बनाते हैं तो हम जो भी नया class बनाए है न वो हमारा नया class हमारे existing class यानि पुराने class के सारे features और property को access कर ले तो उस तरह के situation को यानि उस तरह के जो भी class का accessing होता है उसे हम क्या बोलते हैं inheritance बोलते हैं तो इसमें जो भी हमारा नया class बना रहेगा वह इस existing class के इस सारे features को access कर लेगा अगर आप से कोई पूछ दे हैं inheritance क्या होता था आपको simply answer करना है when one class access the property of another class is called inheritance तो अभी आपको क्या बाते याद रखनी है inheritance के बारे में जानने से पहले प्रोग्राम बनाने से पहले इन जावा extends keyword is used to perform inheritance जावा में अगर आपको inheritance perform कराना है न इस keyword को देखो extends इसी keyword की वजह से हम inheritance जावा में perform करा पाते हैं तो इसी का name में ही देखो कितना बड़ा बात चुपा हुआ extends मतलब जो भी आपका नया class होगा न उसमें बहुत सारे feature को यह extend कर देगा जोड़ देगा existing class के feature को second point क्या है it provides code reusability अगर आप inheritance use करते हैं अपने program में न तो आप existing class के code को अपने new class में reuse कर सकते हैं यह reusability हमें provide करके देता है ठीक है same code हमें new class में लिखने की ज़रत नहीं है जो existing class में हम उसको reuse करके new class में access कर सकते हैं third point क्या है we cannot access private members of class through inheritance मालो आपके existing class यानि पुराने वाले class में कोई private member है तो आप उस private member को inheritance के थुरू new class में access नहीं कर सकते हैं fourth point क्या है अपना a sub class contains all the features of super class so we should create the object of sub class यहाँ पे sub class वही है जो अभी तक मैंने new class बोला है और super class वह है जो existing class की बात कर रहे थे तो अगर आपके पास मालो super class है उसमें आपने दो काम कर रखा है फिर आपने एक sub class बनाया इसमें आपने तीन काम कर रहा और इसके दो काम को आपने extend करके इसमें ला लिए तो इसका total पॉइंट क्या है method over riding only possible through inheritance हम जो भी method over riding perform कराते हैं वो बीना inheritance के आप perform नहीं कर सकते तो यह भी बहुत important point था जो आपको याद रखना चाहिए जब मैं runtime polymorphism पढ़ाऊंगा तो आप देखेगा inheritance use होगा तो यह हो गया inheritance के बारे में अभी चलो inheritance कितने types का होता है जाबा किसको support करता किसको नहीं करता वो भी discuss करते हैं यह रहा inheritance का simple syntax मालो हमारे पास class A है और इस class A के अंदर कुछ हमने code लिख रखका है मालो addition और subtraction का code मैंने यहां पर लिख रखका है उसके बाद मैंने एक नया class बनाया class B और मैंने यहां पर क्या लिख दिया extends A तो इसका मतलब यह हो गया ना कि यह जो class A है ना class A जो class B मैंने नया बनाया है यह अभी class A के सारे features को यहां पर extend कर लिए यह access कर सकता है तो यहां पर addition or subtraction का code आ चुका है class B अपने से क्या किया यहां पर आगे कुछ और code उसने multiplication divide और remainder का भी लिख दिया तो देखो class B के सामने ना पांच काम आ गए हैं पांच काम इसके पास हो गए हैं तो अब आपको object इसी का बनाना चाहिए क्योंकि इसका object बनाने से class B का object बनाने से आपको क्या होगा सारे logic को आप access कर पाएंगे सारे features का आप लाब उटा पाएंगे तो यहां पर देखो addition or subtraction code को हम यहां पर reuse कर रहे हैं कि नहीं सब class B में यह जो उपर वाला class है ना इसको कहते हैं हम सुपर क्लास और यह जो class B हमने अभी अभी नया बनाया है इसे हम कहते हैं Java में सब class तो Java में जो उपर का class जो parents class होता है उसे सुपर क्लास बोला जाता है और जो नया class हम बनाते हैं child class उसे हम सब class कहते हैं तो object हमेंसा सब class का बनाना चाहिए क्योंकि वह सुपर क्लास के सारे features को reuse कर ले रहा extend कर ले रहा है इस extend keyword की मदद से तो अगर आप इसके object में जाएंगे तो आपको पूरा इने रिटेंस का feature मिल जाएगा अगर आप इसका object बनाते हैं फिर तो आप इने रिटेंस करिए मैं पूछे क्यों क्यों क्योंकि इसमें आप addition subtraction करी ही रहे हैं और इसी का object बना रहे हैं इसका बनाने का inheritance की हुए मैं आपको बताता हूं इसमें न हमेंसा एक सुपर class रहेगा और एक सब class रहेगा इसी लिए इसका नाम है single inheritance तो यह जो सब class है यह सुपर class के सारे प्रोपर्टी को सारे फीचर्स को देखे यहां पे एकस्स कर रहा है मतलब इसके पास मालो दो रूपिया है यह दो रूपिया इसके पास मालोग खूद का एक रूपिया तो इसके पास टोटल तीन है तो अभी आप किसका जादा वैलु बढ़ गया आपके नजर में इस तीन फिरले का वैलू जादा बढ़ गया ठीक है यह हो गया हमारा presented in inheritance क्या होता है एक से जादा सब क्लासइस होंगे आपके पास लेकिन सुपर क्लासُ must be one सुपर क्लास एक ही रहेगा लेकिन ce अब 1 यह और आगे भी बड़ सकता है इस तरह से यहाँ पे सब 3 भी हो सकता है तो इस तरह के inheritance को हम क्या कहते हैं मल्टी लिवाल inheritance कहते हैं तो यह जो सब 3 है ना यह इसके feature को access कर रहा तो यह सब 2 के पास इसका फीचर है तो यह सब 3 इसके फीचर को भी एक्सेस कर लेगा इसके थुरू उसी तरह यह सब 3 न उपर सुपर क्लास के फीचर को एक्सेस कर सकता पूछे क्यों यह सब 3 इसके फीचर को ले रहा है लेकिन यह सब 2 इसके फीचर को ले रखा है और यह सब 1 सुपर क्लास के फीचर बनते जाएंगे जो की एक ही सुपर क्लास से extend होंगे ठीक है अभी थ़र्ड होता है हमारा multiple inheritance multiple inheritance को Java support नहीं करता क्यों नहीं करता मैं आपको बताता हूं यहां पर को एक ऊपर वन क्लास है और एक सुपर टू क्लास है दो सुपर क्लास है ठीक है माल लो दोनों सुपर लेकिन यह क्लास के तुरू सपोर्ट नहीं किया लेकिन इंटरफेस के तुरू करता है तो इंटरफेस जब मैं पढ़ाओंगा तो वहां पर देखेगा हम मल्टिपल इनरिटेंज का प्रोग्राम आपको बनाके भी दिखाएंगे ठीक है लास्ट टाइप क्या होता है हमारा हेरारिकल इनरिटेंज इसमें देखो एक सुपर क्लास होगा और सब क्लास बहुत ज्यादा होंगे एक दो इस तरह से और भी बीच में आप बना सकते हों तो यह डारेट कम्यूनिकेट कर रहें सबसे लेकिन सबसे उपर जो मैंने आपको मल्टी लेवल इनरिटेंज बताया इसमें भी देखो सुपर क्लास एक ही है लेकिन सब क्लास बहुत ज्यादा है तो यह जो सब धिरी है यह डारेट थोड़ी नहीं इस से कनेक्टेड है यह इस से कनेक्टेड है उसके बाद यह इस से है यह इस से है तो यह ही डिफरेंस होता है इन दोनों में मल्टी लेवल और सबसे नीचे यहाँ पर आप देख लो हमारा है रारीकल इनरिटेंज संस्टार्ट करते हैं टाइप वन सिंपल इनरिटेंज होता क्या है तो वाटिच इन्य को कहते हैं जो एक सूपकलास कटरा ऑर एक स्टेंड करता यानी हीद करuplar तो जैसे ही ये इसको extend करेगा इसका सारा feature इसमें आ जाएगा सिबाए इस sub class के इस super class के private member को छोड़ के इसके सारे members इसमें present हो जाएंगे sub class में यानि sub class का जो feature है वो बढ़ जाएगा क्योंकि इसका खुद कभी काम किया हुआ इसके पास है तो इसी चीज़ को syntax में कैसे represent करेंगे यहाँ पे देख लो syntax ही समझना आपके लिए ज़रूरी है क्योंकि syntax समझ गया तो program अपने से बना दोगे यह मेरी guarantee है सबसे पहले हमने एक super class बना जा हुआ है यह हमारा super class है ठीक है यह इसकी body है और इस super class के अंदर मालो हमने कुछ code लिखा हुआ है उसके बाद मैंने एक और class बनाया sub class ठीक है extends super यह sub class क्या कर रहा super class को extend कर रहा तो जैसे ही हमने extends super लिखा न तो यहाँ पे जो भी code हमने लिखा था न जो भी method यह फिदेटा थे super class में वह यहाँ पे आ चुके हैं sub class के अंदर और sub class का खुद का coding भी यहाँ पे किया हुआ है और इसका भी सारा logic यहाँ पे आ चुका है यानि sub class का बहुत सारा feature बढ़ चुका है यह extend हो चुका है तो object आपको हमेशा इसी का बनाना है क्योंकि अगर इसका object बनाएंगे आप तो इसमें आपको सारी service मिलेगी जो इसके पास भी है इसलिए इसका object बनाईएगा तो चलिए इसी same syntax का यूज करके simple सा program लिखके दिखाता हूँ और यह भी बताऊंगा कि कैसे private data members उपर class के हम access नहीं कर सकते जो syntax मैंने आपको लिखके दिखाया है simple inheritance का उसी syntax का use करके यहाँ पर program बनाऊंगा ठीक है तो चलो लिखते हैं program कैसे बनेगा सबसे पहले class बना लेते हैं हमने एक student नाम का यहाँ पर class बना लिया और इस student class के अंदर मालो मुझे सबसे पहले student का roll number के लिए एक roll नाम का variable मैंने बना लिया student के marks के लिए मैंने marks नाम का भी variable बना लिया अब मालो मुझे student का name चाहिए तो मैं क्या करूंगा student का name के लिए string type का name नाम का variable बना लिया है अभी एक यहाँ पर method होगा आपने पास उसमें हम क्या करेंगे simple input लेंगे input क्या रहेगा आपना एक message पास करते है system.out.println enter role name and marks दीखे हो गया हमारा यह काम इस class में मैं इतना ही करने वाला हूँ और इस method में इतना ही काम करूंगा ठीक है अभी चलो हम अपना sub class बनाते हैं बाकी का काम हम उसमें करेंगे क्योंकि हम inheritance use कर रहे है तो student का नाम यहाँ पर मैं ले लेता हूँ अंकित ठीक है यह हो गया तो अभी मालो अंकित को भी अपना role name marks इन सभी चीजों को display कराना है तो उसे भी variable बनाना पड़ेगा तो वह सारा काम इसे फिर से starting से करना पड़ेगा तो यह नहीं चाहता कि इसे starting से सारा काम करना पड़े तो यह क्या सोच रहा है यह सोच रहा है कि जो services students class के अंदर हमारे super class student में दिया गया है उसी service को मैं क्यों एक्स्टेंड कर लूँ कर सकता है बिल्कुल कर सकता है smart approach यह है अब यह क्या करेगा यह direct अपना roll number marks name यहां पर input करके submit कर सकता है किसी को भी वह कैसे करेगा यहां पर एक message method बना लेते हैं मैंने disp name का method बनाया ठीक है इस method के अंदर अब मैं चाहता हूं कि मेरा मुझे मालो में एक form fill up कर रहा हूं उसमें मुझे डालना होगा roll number 1 है उसके बाद मेरा name name में कुछ भी ले लेता हूं जैसे ले लिया मैंने अंकी थी और मेरा last में marks पूछेगा marks यहां पर कुछ भी ले सकते हैं अब क्या करना है अपने इस result को यहां पर display कर देना है तो मैंने लिखा system.out.println सबसे पहले मैं चाहता हूं roll number आए उसके बाद बीच में space फिर अपना name आज आए फिर बीच में space आए और यहां पर last में marks तो देखो सारी चीजे मैंने यहां पर कर ली है यह हमारा super class है यहां पर लिख देते हैं आपको कोई भी confusion ना हो आगे चलके और यह जो हमने अंकित नाम का class बनाया है यह हमारा sub class है अभी object बनाना होगा हमे तो मैंने आपको हमेशा से कहा है जब आप inheritance यूज करो न तो object आप अपने sub class का बनाओ क्यूंकि sub class के पास super class का सारा feature होता है क्यूंकि उसने extend किया हुआ है तो चलो object बनाते है main method मैंने लिखा हम object बनाएंगे अंकित class का बन गया object तो simple inheritance में क्या होता है एक ही super class रहेगा और एक ही sub class रहेगा यहां पर देख लो वही है syntax में मैंने same यही चीज बोला भी था अभी मुझे method को call करना तो यह जो अंकित है यह इसके method को भी call कर सकता है बिल्कुल कैसे करेगा r.input लिखो हो गया call और इसके पास भी खुद का एक method disp तो यह उसको भी अराम से call कर सकता है तो इतना का result मैं आपको अभी दिखा रहा हूं save करके program इसके बाद हम यह भी बताएंगे कि कैसे private member को हम inherit नहीं कर सकते हैं बने रहीएगा बस doubt clear कर दूंगा सारा compile करेंगे हो गया compile अब इसे run करने के लिए java और simples अपने class का नहीं तो यहां पे देखो guys enter role name and marks तो हमारा role one name और marks यहां पे print हो चुका है तो इससे यह पता चल गया कि यह जो sub class अंकित था इसने super class के सारे feature को यहां पे extend कर लिया तभी तो यह use कर पा रहा यह सभी जो data member से यह तो super class के हैं ठीक है तो यह यहां पे use कर पा रहा है लेकिन मालो यह data member या फिर यह method मैं private कर दूं तो क्या अभी यह private member को access कर सकता है मैंने तो आपसे ना बोला था चलो करके देखते हैं कि नहीं तो यहां पे देखो यह भी बोल रहा ना क्यूं क्यूंकि यह input method है यह private है और private member सिर्व उसी class में accessible होंगे जहां पे आपने इन्हें बनाया हुआ है तो वही बोल रहा है कि method input जो है वह find नहीं कर पा रहा हमारे इस subclass अंकित में तो इस तरह से आप private member को access नहीं कर सकते माल लो इसको अटा के अगर मैं इसी को ही private कर देता हूं तो अभी यह data member accessible नहीं होंगे क्यूंकि मैं इसे यहां पे यूज कर रहा हूं आप देख लो फिर वही से मेरा line number 16 पे जो हमने यहां पे यूज कर रहा है role name marks variable उसी के लिए बोड रहा है सभी variable के लिए बोड रहा है सबसे पहले क्या बोड रहा है यहां से error start हुआ role has private in student class उसके बाद marks भी private है और यहां पे अपना name variable के लिए भी बोलेगा तो protected inherit होता है protected को extend किया जा सकता है और यह होता भी है मैंने आपको C++ में भी बताया था कि protected को specially inheritance के case के लिए ही बना गया है यह क्या होता है कि इस class में तो यह member accessible होंगे साथी साथ यह उस class में भी accessible होगा जो sub class इसको extend कर रहा है तो अभी देखेगा चुका है फिलाल स्टार्ट करते हैं यह क्या होता है multi-level inheritance इसका एक example प्रोग्राम भी बताऊंगा जिसमें आपका सारा doubt clear कर दूंगा ठीक है तो इसका answer क्या होगा in multi-level inheritance we have only one super class and multiple sub classes is called multi-level inheritance multi-level inheritance में न सीर्फ और सिर्फ आपके पास एक super class होगा लेकिन जो sub classes से वो multiple हो सकते हैं वो आप अपने इसाब से जितना लेना चाहें ले सकते हैं इस figure को देख लो यहाँ पे अपने पास एक super class है उसके पाद यहाँ पे sub one और sub two two sub classes से आप चाहें तो और भी नीचे बना सकते हो तो यह जो sub one class है न हमारा sub class यह super class को extend कर रहा है तो इसका सारा feature इसमें आ चुका है और यह sub two class sub one को extend कर रहा है इसका सारा feature इसके पास आ चुका है तो जब इसका सारा feature इसके पास आ चुका है तो इसके पास तो इसका भी थात मतलब super का सारा feature भी sub two के पास है इसलिए object sub2 का बनाने से ज़्यादा होगा लेकिन आप इसमें इसका भी object बना सकते क्योंकि इसका भी अपना personal काम होगा तो personal काम के लिए इसका object बनाईए और बहुत ज़्यादा क्योंकि extends कर रहा है सुपर क्लास को यह extend कर रहा तो इसका सारा जो लोजिक था जो सारा मिंबर था यहां पर आ चुके हैं और इसका खुद का मिंबर भी है मतलब इसका थोड़ा सा बढ़ चुका है ठीक है मिंबर यहां पर अभी यह class sub2 हमने एक नया बनाया वह क्या कर रहा है इसके पास और ज्यादा feature मिल जाएगा क्योंकि इसके पास सुपर और सबवन दोनों का feature है और साथ ही साथ इसका खुद का भी कुछ feature यहां पर है तो चलो इसी चीज को प्रोग्राम में हम आपको कैसे करके दिखाते हैं अगर आपको सिंटैक्स समझ में आ गया होगा ना ग प्रोग्राम बनाऊंगा प्रोग्राम काफी बड़ा हो सकता है लेकिन आपको बिलकुर भी घबराना नहीं है क्योंकि एक एक लाइन में समझाओंगा ठीक है बस आप देखना सबसे पहले हम सिंपल सा एक नाम का class बना रहे हैं अब इस class A में हम क्या चाहते हैं addition और subtraction पारा addition का तो मैंने void add नाम का यहां पर एक method बनाया अब अगर इस method के अंदर मैं A में value डाल दू 10 और B में मैंने डाल दिया 20 मुझे क्या करना है add करना है मैं क्या करूंगा C में A plus B को store कर दूंगा और अपने result को display कर दूंगा उसके लिए system.out.println inheritance यूज करने का purpose क्या है यह भी बताऊंगा ठीक है बस ध्यान से देखती रहना वीडियो को इसकी मत करना message देते हैं sum of two numbers ठीक है उसके बाद अपने variable C को print कर देंगे क्योंकि addition उसी में आया है यह तो एक काम हमने करा मैंने क्या बोला मैं class A में चाहता हूं addition और subtraction परफॉर्म कराना तो यहां पे method का name बदल देंगे subtraction sub अब value थोड़ा सा change कर देते हैं value क्या रहेगा इसमें डाल देते हैं 100 और इसमें डाल देते हैं 200 हो गया अपना value और यहां पर A minus B करेंगे और साथी साथ यहां पर अपना subtraction हो रहा है subtraction of two number C में ही store करें हैं print हो जाएगा class A में मुझे इतना ही काम करना था मैंने कर दिया अब मालो मैंने एक और class बनाया B नाम का अब class B क्या चाहता है यह चाहता है addition, subtraction, multiplication, division सभी काम को करना तो यह चाहे तो class A की तरह इस तरह से variable बनाये, method बनाये, logic लिखे यह कर सकता है ठीक है लेकिन यह नहीं चाहता कि इसको काम starting से करना पड़े तो इसे क्या करना होगा class A को extend करना होगा extend करने से क्या होगा, जैसे मैंने extends A लिखा तो class A में यह जितने भी चीज मैंने लिखा है जितना भी मैंने logic यहां पर define करा हुआ, यह सारा अपने आप class B में आ चुका है अब class B को अपने program को आगे बढ़ाने के लिए इसको क्या क्या करना था, addition, subtraction, multiplication, division ना, दो काम तो इसने कर दिया, इतना लिख के अब आगे का काम यह सिर्व यहां से start कर सकता है, इसको कर दे भाई, यह multiplication, यहां पर इसको कर दे A into B, और यहां पर थोड़ा सा message को change कर सकता है, अपने हिसाब से, multiplication, कर दिया मैंने message को भी change, तो multiplication का काम हो गया आपना, अम मालो मुझे division भी करना है, यह class B चाहता है कि यह division भ कर दिया, इसमें क्या कर देते हैं, 2 कर देते हैं, A divide B, और यहां पर message फिर से बदलेंगे है, message होगा हमारा, division of two numbers, हो गया, तो देखो, class B को फाइदा क्या मिल रहा ना, class A में हमने जो भी logic लिखा था, जो भी काम किया था, उसी code को class B, देखो, reuse कर ले रहा, तो reuse करने से क्य हुआ हुआ, इसका 2 काम पहले ही आ गया, 2 काम इसने कर लिया, इसका 4 काम हो गया, अब मालो, हम multi level in here returns में जा रहे था, हमारे पास 1 से ज़्यादा sub classes होना चाहिए, super class एक ही है, ठीक है, यह अपना super class है, यह अपना super class है, यह लिख दे रहा हूँग, बिल्कुल भी confuse मत करना, अब जो हम बनाने जा रहे हैं, एक और class, C नम का, तो यह हमारा C class क्या होगा, यह हमारा sub two class होगा, एक second, यहाँ पर यह हमारा second sub class है, तो यह C class क्या चाहता है, यह चाहता है, addition, subtraction, multiplication, division और remainder, तो यह भी चाहता है, तो अपने से logic लिखना, start करे, सारे काम को starting से करना, start करे, तो कर सकता है, उसमें time लगेगा, ठीक है, इसका code भी काफी लंबा हो जाएगा, इसका, तो यह smart work कर सकता है, यहाँ पर अगर यह लिख देना, extends B, तो इसको क्या फायदा मिलेगा, मैं आपको बताता हूँ, simple सा इसको फायदा मिलेगा, extend B लिखना, इस B class में पहले ही addition, subtraction, multiplication, division रखा हुआ है, इस B class में, तो अभी C class में addition, subtraction, multiplication, division आ चुका है, लेकिन इसको क्या करना है, इसको अपना एक remainder का बस code लिखना है, तो इसका 5 काम हो जाएगा, addition, subtraction, multiplication, division, यह सभी काम हो जाएंगे इसके, यहाँ पर remainder के लिए modulus operator यूज कर दो, और यहाँ पर थोड़ा स अगर message में मैं बदलाव कर दू, remainder of two number, तो यह बन चुका है, हमारा पुरा code देख लो आप, यही code मैंने लिखा है, और छोटा कर देते हैं, ठीक है, code दिखता होगा, आपको screenshot लेना, जूम करके देखना दिखेगा, अभी चलो object बनाते हैं, तो object बनाते समय आपको ध्यान मे यह रखना है, कि आपको उस class का object बनाना है, जहां पे सारा feature inherit होके जा रहा है, तो class C के पास addition, subtraction, multiplication, division और remainder यह पाचो काम है, तो हमें object इसी class C का बनाना चाहिए, तो object बनाने के लिए मैं एक और class use कर रहा हूं, test नाम का, आप C में भी object बना सकते हैं, कोई issue नहीं है, तो य आपको पता है क्या है, मुझे बतानी की जौरत नहीं है, अभी यह C class अपने object से क्या करता है, सभी methods को यह call कर सकता है, क्योंकि इसने B को extend किया हुआ है, बी के पास चार काम था, इसने अपना खुद का एक काम कर लिया, उसके बाद अपना एक method है, multi, उसको भी कर दिया मैं इसने एक और है अपना division, और last में इसके पास भी एक method है, उसका नाम है reminder, यह अपने सभी methods को call कर लिया है, तो अभी अगर इस code को मैं save करके आपको result दिखाऊंगो, आपको बहुत ही खुशी मिलेगा इस result को देखने के बाद, मैंने enter मारा देखो, program compile हो गया, अब इसे run करन के लिए जावार अपने class करें, तो देखो class C का object बनाके पांचो method को call किये, तो यह C class पांचो method को access कर ले रहा, तभी तो यहाँ पे पांचो का result आ चुका है, sum of two number यहाँ पे देखो, sum of two number 10 or 20 को add करेंगे, 30 होगा, यहाँ पे print करा हमने, यह display करा 30, subtraction of two number 200 में 100 को minus करेंगे 100 आएगा, उसके बाद B class में आजाओ, इसने extend किया हुआ, A को मतलब इसके पास तो वो सारा काम है, लेकिन, यहाँ पे सिर्फ हम यह दोनों line देखेंगे, multiplication, 10, 20 को multiply करा, हमने 200 result आ चुका है, divide करा 10 को 2 से, यहाँ पे 5 आ चुका है, 5 times में गया, 10, 2 से, last में देखो class C में हमन को reuse करना, बार-बार reuse करना अपने other classes में, तो देखो, कैसे reuse हो रहा, समझा देते हैं एक बार फिर से, class A ने 2 काम किया, class B को भी same काम करना था, तो वो starting से ना करके A को extend कर दिया, तो उसका 2 काम addition subtraction इसमें पहले ही आ चुका है, इसने अपने से 2 और काम कर लिया, multiplication, division, तो इस अपना खुद का एक काम remainder वाला निकाल लिया, तो इसका total 5 काम हो गया, यानि ये 2 classes के code को reuse कर ले रहा, सारा code यहाँ पे reuse हुआ है, हमने C का object बना के सभी के method को access कर लिया, और आपको result भी यहाँ पे display करके दिखा दिया, multiple inheritance using interface, interface के तुरू जावा multiple inheritance को support करता है, तो यहाँ के देखो, क्या problem था, classes में, जो interface में नहीं आया, जिसकी वज़ा से जावा ने multiple inheritance को support करा, we can achieve multiple inheritance through interfaces, because interface contains only abstract method, which implementation is provided by the subclasses, interface के तुरू multiple inheritance को support करने का एक ही reason था, क्योंकि जो interface होता है न, वो सिर्फ और सिर्फ अब्स्ट्राक्ट मेथड को contain करता है, ठीक है, यह मैंने interface वाले वीडियो में आपको बताया भी है, कि interface के पास सिर्फ अब्स्ट्राक्ट मेथड होता है, तो यह जो abstract method होता है, इसको implement कौन करता है, यह सब class करता है, यानि implementation, calling, सारा control, इसके पास होता है, इसी वज़े से बिना duplicacy आए, हमारा multiple inheritance interface के थुरू जावा support करता है, ठीक है, तो यहाँ पर note में देखो, अगर हम लिखते हैं, class C extends AB, एक कोमा भी मतलब दो सब classes है, जिनको extend कर रहे हैं, तो यह गलत है, इस तरह से तो हम नहीं कर सकते, दो super classes है, ठीक है, AB super classes है, लेकिन अग इंटरफेस को हम implement कर रहे हैं, उसके method को, तो हम implement लिखते हैं, और class को हम inherit करते हैं, तो हम extends लिखते हैं, ठीक है, तो A, B, यह मारू दो interface है, तो हम इस तरह से कर सकते हैं, यह सही है, इस figure को आप देख लो, interface A, interface B, और यहाँ पर class C है, मारू इसके पास, interface A के पास एक method है, M1 और interface B के पास भी एक method है M1 तो यह C क्या करेगा M1 को implement कर देगा implement यही करेगा तो यह क्या करेगा M1 को implement करने के बाद call कर देगा तो जैसे ही यह call करेगा तो interface में क्या होता है M1 दोनों के पास है मतलब interface A का भी requirement वही है interface B का भी requirement वही है तो यह method call होगा तो दोनों को ये class क्या करेगा provide कर देगा मतलब मालो आप एक web designer हो आपके पास एक client आया website design कराया और चला गया आपने उसे design करके दे दिया उसके बाद कुछ दिन बाद एक और client आया आपके सामने उसने भी same website design आपको करने के लिए बोला तो आप क्या करोगे पहले बाले client को जो design करके दिया था उसको भी same चाहिए तो आप क्या करोगे वही design उसको भी दे दोगे फिर से आप same design नहीं करोगे तो यहां पे भी यही होता है यहां पे कोई memory का डूब्लीकेशन नहीं होता है M1 को implement करने के बाद जब हम call करेंगे तो दोनों का requirement same है मतलब दोनों के लिए काम हो चुका है तो चलिए इसी चीज को practically हम interface के तुरू कैसे करेंगे उस चीज़ पे हम discuss करते हैं यह रहा multiple inheritance का program तो इस program को आप ध्यान से देखिए classes का use करके हमने बनाया हुआ है class A है जिसमें void so method है और इसके अंदर लिखा हुआ है this is class A class B है class B वी same void so method को अपने पास यह यहां पर रखा हुआ है और इसमें लिखा हुआ है this is class B मतलब दोनों काम एक ही कर रहा message को display करने का लेकिन तरीका अलग है वो अपना class A का message display कर रहा यह class B का message display कर रहा ठीक है और दोनों का requirement same था तभी तो दोनोंने same method को रखा हुआ है void so void so नहीं तो अलग नहीं रख सकता तो अभी बात आती है class multiple की यहां पर देखो एक multiple class मैंने बनाया है extends किया हुआ है मैंने A और B को मैंने दोनों A B को extend किया हुआ है तो multiple का मैंने यहां पर object बनाया और object से मैंने so method को call किया तो जैसे ही हम so method को call करेंगे तो compiler हमें line number 16 के लिए error बोलेगा यहां पर तो सबसे पह आया हमने enter press कर दिया देखिए हमारा program compile नहीं हुआ error आ गया यहां पर compile time error line number 16 पे class multiple extends A, B जो आपने किया है यह आप नहीं कर सकते क्यूंकि हमारा compiler है वो confuse कर गया कि आप किसके so method को call कर रहे हो class B के कि class A के ठीक है तो अभी इस problem को solve कैसे कर सकते है multiple inheritance को बना कैसे सकते हैं interface के थूरू तो आप ध्यान से देखो यहां पे ना दोनों का requirement same है तभी तो दोनों ने same method को बनाया हुआ implementation different है लेकिन action common है तो इसी काम को करने के लिए ही तो जावा ने abstract method बना के रखा है तो अभी हम क्या करेंगे एक interface बना लेंगे मालो मैंने interface बना लिया एक ए नाम का ठीक है इस interface के अंदर मैं same method बना दूंगा यहां पे void so और मैंने इतना करके छोड़ दिया अभी हम क्या करेंगे एक और interface बनाएंगे अब मैंने यहां पे एक बी नाम का interface बनाया और यहां पे भी same so method मैंने बना के डिकिलर करके छोड़ दिया तो यह जो method है यह abstract method है अगर आप इसके आगे लिखते हैं abstract इस तरह से तो भी चलेगा नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा ठीक है अभी देखो class A के पास भी so method है बी के पास भी so method है लेकिन अभी इसका जो implementation है भी multiple class के पास आएगा इस class के पास तो यहां पे interface को हम implement करने जा रहे तो हम use करेंगे implement keyword तो अभी हमारा यह class multiple है यह so method को implement करेगा अपने तरीके से यहां पे so method की body होगी और यहां पे हम code लिखेंगे system.out.println और हम क्या लिखेंगे यहां पे यहां पे मालो मैंने लिख दिया interface a and b ठीक है मैंने यह message यहां पे लिख दिया और अभी मैंने multiple का object बनाया और so method को call कर दिया तो अभी देखेगा result display होगा और result display क्यूं होगा अभी error क्यूं नहीं आएगा मैं यह भी बताऊंगा यहां पे एक error इसलिए आ गिया है क्यूंकि हमने void show method के आगे पब्लिक नहीं लगाया है यहां पे नहीं यहां पे जहां पे हमने implement करा है इसके लिए error क्यूं आया मैं आपको बता देता हूं यह जो interface a के अंदर method show है यह method by default public और abstract है यह मैं आपको पहले भी बता चुका हूं और यह error मैं जान बूच के आपके सामने show करता हूं ताकि आपको भी confusion ना हो तो यह method तो public और abstract by default है तो यहां पे जब implement करेंगे न हम तो हमें यहां पे public लिखना पड़ेगा अगर हम public यहां पे नहीं लिखेंगे तो उससे क्या होगा कि यहां पे bar default access modifier default रहेगा और default public के मुकाबले छोटा होता है वीक होता है इसलिए compiler error देता है अगर आप इसके आगे लिख दो public abstract void सो फिर भी चलेगा लेकिन अब result दिखाते हैं अभी देखो compile हो गया program अभी successfully run भी होगा यहां पे देखो interface a and b हमारा result डिस्पले कर चुका है तो interface के थुरू multiple inheritance में compiler को कोई भी confusion नहीं होता कि कि किसके show method को call करें क्योंकि interface a कभी requirement same है interface b कभी requirement same है और method का जो implementation है वो पूरी तरह से class multiple के अंदर है यह method को implement कर रहा है तो इसने method को implement करा एक ही method था इसने implement करा call कर दिया तो जब दोनों का requirement same था तो इसी result में दोनों का काम हो गया interface a and b दोनों का काम हो गया क्योंकि दोनों same काम को कर रहे थे अगर मालो interface b के पास एक अलग method है ठीक है इसके पास मालो disp method है और इसके पास so method ही है ठीक है इस तरह से तो अभी क्या होगा कि हमने एक method को तो यहां पर implement करा लेकिन अब हमें इस method को भी implement करना होगा यहां पर अगर हम implement नहीं करेंगे तो हमें एक error मिलेगा तो हम क्या करेंगे अभी अपने एक another method को भी यहां पे implement करेंगे क्योंकि interface b का requirement अलग है वो कुछ अलग implement करना चाहता है यहां पे यह हो गया और यहां पे वो disp method के अंदर interface b को रखना चाहता है इस तरह से अगर दोनों के पास अलग-अलग requirement माल लो यह अलग काम को कर रहा यह तो दोनों के method को आप यहां पे implement करो अपने class के अंदर implement a,b जहां पे आपने लिखा है और अभी आपना अपने object से दोनों के method को असानी से call कर सकते हैं अभी देखेगा two times result display होगा हमारे सामने यहां पे variable m of type multiple method so के लिए error बुला क्योंकि हमने यहां पे small s use किया है compile हो गया हमने run किया तो देखो interface a, interface b दोनों का result display हो रहा क्योंकि हमने दोनों के method को implement करा है यहां पे तो interface में compiler को यह पूरी तरह से पता होता है कि यह sow method implement हुआ है तो यह इसका है यह disp method implement हुआ है तो यह इसका है और माल लो एक ही method है दिस्प method नहीं है दोनों के पास 100 method ही है और सिर्व 100 को ही हम implement कर रहे हैं फिर भी compiler इस तरीके से समझेगा कि दोनों का requirement सेम है तभी तो दोनों ने सेम method को बना रखा है काम एक ही कर रहा भले करने का तरीका अलग हो तो इस तरह से multiple inheritance आप interface के तुरू कर सकते हैं बिना error के start करते हैं what is hierarchical inheritance इसका syntax example प्रोग्राम भी बताऊंगा ठीक है पहले यह होता है क्या है वो जानो हाई inheritance which contain only one super class and multiple sub classes and all sub class directly extends super class is called hierarchical inheritance hierarchical inheritance हम उस inheritance को कहते हैं जिसके पास के वह एक super class होता है और सबक्लास को सकते हैं एक से जादा होगा ठीक है और वह सबक्लासे डिरेकली को एक्सटेंड करते हैं उसको बोलते हैं hierarchical inheritance finger को देखो मेरे एक सुपर क्लासे ऑद दीन सबस्क्राशे से और यह देखोगो सब्सक्रायं सैडिक्टली एक्स्टेंड्ट कर रहें सुपर से न सुपर से तो इसी चीज को सिंतेक्स में कैसे लिखेंगे क्लास एँ हमारा स्पर गया अब यहां पे class B मैंने बनाया है जो कि हमारा पहले सब class है यह क्या कर रहा है extend कर रहा है एक को एक जो भी code यहां पे था यहां पे आ चुका है reuse कर सकते हैं बी के अंदर और इसका खुद कभी यहां पे code लिखा हुआ है तो यह गया कि directly class B हमारा sub class class A super class को extend कर रहा ठीक है एक और class C है जो कि हमारा second sub class है यह भी क्या कर रहा super class A को ही extend कर रहा है तो इसका जो भी code है न तो यहां पे भी आ जाएगा यहां पे भी हम reuse कर सकते हैं same code को inheritance का तो यही फायदा होता है और इसने खुद कभी कुछ code लिख रखा है तो यहां पे देखो सब classes एक से ज़्यादा होने चाहिए लेकिन super class must be single और यह super class को directly extend करेंगे उसी को कहते है hierarchical inheritance चलो इसी same syntax का यूज करके program कैसे बनेगा वो बताता हूँ guys जो syntax मैंने आपको hierarchical inheritance का लिख के दिखाया है उसी syntax का यहां पे यूज करने वाला हूँ program को बनाने के लिए तो program बनाने से पहले यह बताता हूँ आपको की inheritance को developing किया गया है code को reuse करने के लिए तो अलग-अलग type के inheritance में आप अलग-अलग तरीके से code को reuse कर सकते हैं जैसे single inheritance में अलग तरीका है multiple तो support करते ही नहीं है लेकिन multilevel में अलग तरीका है reuse करने का तो उसी तरह से hierarchical में भी अलग तरीका होता है code को reuse करने का वो तरीका क्या है मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले मैं syntax लिख देता हूँ Hierarchal में एक super class रहेगा जैसे मैंने यहाँ पर A नाम का एक super class बना लिया और यहाँ पर जो sub classes होगा ना एक से ज़्यादा होगा और जो की same super class A को ही extend करेगा जैसे यहाँ पर B कर रहा है A को extend अगर मैं एक और sub classes बना दो आप अपने हिसाब से जितना बनाना चाहों बना सकते हो यह भी अगर A को ही inherit करें तो इसी को बोलते हिरारिकल इनरिटेंस sub classes का limit नहीं है आप जितना चाहों बना सकते हो तो हिरारिकल इनरिटेंस बनाने का purpose यह होता है कि माल लो आपके पास 1000 sub classes है बी और सी की तरह और उन सभी sub classes में एक ऐसा source code हो रहा चाहिए जो sub use करना चाहते है इसको भी वही चाहिए इसको भी वही चाहिए तो उस case में आप उस common source code को अपने यहां पे sub class के अंदर लिख दो यह क्या करेंगे यूज कर लेंगे क्योंकि इन्होंने extend कर रखा है super class A को तो चलो दिखाते हैं मैंने क्या बोला उसको real में कैसे implement करना है तो माल लो इसके पास एक method है जिसका नाम है input ठीक है और इसके अंदर अगर मैं लिखूं system.out.println और मैंने क्या लिखा enter your name यह message मैंने यहां पर लिव डाला अब class B में आते हैं जो कि पहला sub class है यह अपना name enter करना चाहता है यह चाहता है कि मैं जब भी name input करूँ ना तो मुझे एक message मिल जाए तो यह इस code को reuse करना चाहता है reuse कर लेगा क्योंकि extend किया हुआ है अब यह अपना coding आगे से लिखना स्टार्ट करेगा इसको यह वाला line लिखने का दरकार नहीं है ठीक है तो इसके पास एक method है so मालो यह इसने खुद से बनाया बनाई रहा है यहां पर इसने क्या किया system.out.println लिखा यहां पर यहां पर यह क्या बोल रहा माय नेम इस अंकित ठीक है यहां पर इसने यह लिख दिया अब उसके बाद अपने पास एक और सबक्लासे c c b क्या सोच रहा c b अपना नेम इनपुट कराना चाहता है इसके पास एक अलग मेथड़ों गर्डिस ठीक है यहां पर भी message देंगे system.out.prentaline यह भी बोल रहा my name is यहां पर अंकोज क्योंकि यह इसका खुद का method है independent है कुछ भी code लिख सकता है जोरी नहीं है कि यह नाम जो लिखा यह भी वह ही लिख है यहां पर दोनों method से मिसलिए नहीं करा मैंने क्योंकि overriding हो जाएगा जब overriding बताऊंगा आपको वहा आती है ना तो आपको एक बात ध्यान में रखना है कि object आपको हमेशा सब classes का बनाना है क्यों क्योंकि सब classes के पास तो super का property होता ही है और इसका खुद कभी होता है तभी तो आप inheritance का फाइदा उठा पाऊगे तो आप B का object B में बना सकते हो यहां पर C का यहां पर बना सकते ह के लिए मैं एक अलग class बना रहा हूं उस class का name होगा हमारे demo इस demo class के अंदर main method बनाएंगे और यहां पर अपना object creation का काम करेंगे सबसे पहले class B का object अगर मैं बनाओं तो यहां पर इस तरह से हमें लिखना होगा यह source code और अगर class C का भी मैं बनाने चला जाओं तो same source code यहां class B का object reference है R तो यह super class के input method को call कर सकता है क्योंकि इसको उसके source code को reuse करना है इसे जरूरत है और इसके पास भी एक खुद का method है जिसका name है so इसने खुद रखाया ठीक है अभी class C के पास भी same requirement है इसको भी अपना code execute कराना है इसका R2 object है यहां पर R2 code को save करते हैं और आपको मै result दिखाता हूं कि हम जो चाहते हैं वो आ रहा है कि नहीं यहां पर border variable R2 type of C method so okay यहां पर method disp हमें लिखना होगा क्योंकि class C में disp method है so नाम का नहीं है देखें अभी चलते हैं recompile करा हमने यह हो गया compile run तो देखो enter your name सबसे पहले my name is Ankit आ गया जो कि इस B class का result है उसके बाद enter your name my name is Ankit यहां पर आ चुका है तो यह दोनों सब classes ना super class के इस source code को reuse कर रहे हैं तो अगर आपके पास भी ऐसा requirement हो कि आपको अपने particular किसी source code को अपने हजारों लाखों सब classes में use करना है तो आप common वाले source code को इस super class में लगा दो और extend कर दो तो अपने आप सभी reuse करते रहेंगे जैसे यहां पे B और C कर रहे हैं देखो बी ने भी इस line को यूज करा और C ने भी यूज करा दोनों की अलग अलग object से हमने जब call करा तो यही परपस होता है hierarchical inheritance का यूज करने का उम्मीद करते हैं आपको वीडियो समझ में आ गया है पसंद आ गया है polymorphism जावा के बहुत important topics में से यह भी एक है जिसका नाम है polymorphism तो polymorphism दो word से बना हुआ है दो Greek word पहला होता है poly दूसरा होता है morphism poly का मतलब होता है many morphism का मतलब होता है form तो आप कह सकते हो polymorphism nothing but many form ठीक है तो इसका definition क्या होगा जो एक्जाम में अगर पूछेगा तो आपको लिखना क्या पड़ेगा polymorphism is the Greek word whose meaning is same object having different behavior polymorphism एक Greek word है जो की poly और morphism दो word से बना है जिसका मतलब होता है same object having different behavior तो यह जो लाइन है इसका मतलब क्या होता है मेरे इस example में आपको दिख जाएगा polymorphism का best example होता है आप खुद एक polymorphism का best example हो मैं भी एक polymorphism हूँ मैं यह कह सकता हूँ जैसे मालो यह person मैं खुद हूँ ठीक है तो मैं अभी एक teacher हूँ मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूँ तो मैं एक teacher हूँ तो जब मैं एक teacher के behavior में हूँ तो मेरा जो सोभा हुए हो काफ लोको होगा और रोरा मेर आपने क्राइव कम दोस्तों मिलने चला गया तो कुल वाहा पही मैं काफी जोली मूड में आ जाओंगा मतलब हसी मजाक हमारा चालू हो जाएगा सैतानी भी हम कर सकते हैं थोड़ा बहुत जो भी करना होगा तो यहां पर हमारा बीएवियर एक अलग होगा फ्रेंड के सामने आप बिल्कूल ओपन माइंडेड हो जाते हो जो आपके मन में आत चार्ज कर रहा है तो मैं उसे डांट भी सकता हूं इस तरह से मेरा बिहेवियर जो है वो चेंज हो रहा है सिच्वेशन आने के बाद तो देखो ऑब्जेक्ट एक ही है सेम ऑब्जेक्ट हैविंड डिफ्रेंड बिहेवियर आप खूद अगर अपने पैरेंस के सामने घर मे जाओगे जो मन में आगा बोलोगे कोई दिकत ने क्योंकि वह फ्रेंड है और घर में सांध की उथे तैंद है कि उनके सामने आप वो नहीं कह सकते जो आपने फ्रेंट से प्रोग्राम बनाकर इस चीज़ को इंप्लिमेंट करके आपको दिखाओंगा लेकिन उससे फहले आपको यह बता देता हूं कि इस पोलिमोर्फी जम कितने तरीके से एचीव कर सकते हैं तो यहां पे देखो गाइस पॉलिमोर्फी सम का दो टाइप होता है पहला होता है compiled time polymorphism second होता है run time polymorphism इन्हीं दो तरीके से आप polymorphism के program को implement कर सकते हो compiled time polymorphism का और भी second name होता है जैसे static polymorphism early banding runtime polymorphism को आप dynamic polymorphism या फिलेट बैंडिंग भी बोल सकते हो तो इस वीडियो में मैंने आपको polymorphism का concept बताया कितने type का होता है ये भी बताया और real life example से समझाया भी polymorphism का type number one बताएंगे compile time polymorphism ये क्या होता है इसका syntax example सब चीज डिसकस करेंगे बस वीडियो को ध्यान से देखना अब polymorphism which is exist at the time of compilation is called compile time और early banding और static polymorphism ऐसा polymorphism जो compile time में ही exist हो जाता है यानि जिसका सारा काम compilation के time में ही done हो जाता है उससे हम compile time polymorphism कहते हैं compile time polymorphism में compiler का बहुत बड़ा role होता है क्योंकि इसमें compiler को पहले ही पता होता है कौन समेथर्ट कब और कैसे कॉल होगा compiler पहले ही पता लगा लेता है तो जब मैं आपको example प्रोग्राम बना के दिखाऊंगा तो वहां पर मैं भी आपको यह बता दूँगा कि कौन सा method कब और कैसे कॉल होगा ठीक है क्योंकि इसमें हमें compile time में ही पता साथ मानलो वेलिवररла संटें मोर देन व सा मेंचербड विच रिफ्र ईपरेंट टाइप अ रमिंटर कल्ड मेंट्रर और भर लोड्ञ। मालं लो अपने पास एक क्लास ही और ये क्लास क्या कर रहा है सच्अ हैम नेम का एक से ज्यादा मेंचर्ड है इसके पास लेकिन उन और parameter 1 मतलब अभी यहाँ पे हमने एक ही parameter दिया है second में देखो return type है method name जो name यहाँ पे था same वही name यहाँ पे भी रहेगा और यहाँ पे मालनों हमने दो parameter कर दिया तो इसी को बोलते हैं method overloading compile time polymorphism को इसी method overloading के थुरू हम आपको program में real time में implement करके दिखाएंगे मैंने आपको बता चुका है तो हम program design करेंगे तो हम एक class बना लेते हैं simple सा अपना a class अगर इस a class के अंदर मैं एक method बनाता हूं जैसे मैंने void add नाम का यह method बनाया इस method के अंदर मुझे add परफॉर्म कराना है a में मैंने 10 रखा b में 20 रखा मैंने c variable का यूजम result इस्टोर करने के लिए करेंगे c equal a plus b हो गया अपना यहां पर sorry a plus b ठीक है अब क्या करेंगे display करेंगे system.out.println ध्यान से सुनना अभी जो मैं बोलूंगा वह बहुत ही important है method overloading में क्या होता है same name का method बहुत सारे होने चाहिए आपके class में और यही एक तरीका होता है compile time polymorphism को achieve करने का तो कैसे होगा बांकी का काम हमने इस method के सारे logic को copy करके यहां पे paste करा लेकिन यहां पे behavior हमारे method का अलग होगा parameter pass कर देंगे हम int x y इसको हटा देंगे कोई काम नहीं है c रहेगा result store करेगा हमारा x और y यहां पे रहेगा c को print कर दिया हो गया overloading मालो मुझे और भी methods बनाने हैं तो मैं बना सकता हूं मैंने फिर से paste करा इतने सारे चीज को अठाते हैं इस बारणा मैं कुछ double type की value को add करना चाहता हूं मैं चाहता हूं एक integer value रहे और एक double value रहे उन दोनों को हम क्या करेंगे यहां पे add करेंगे कर दिया मैंने और इसलिए मैंने c का type डबल रख था ताकि fractional value को भी यह सी consider करें add करें और result डिस्पले कराएं तो यह हो गया एक नाम का बहुत सारा method हमने बना लिया है अब चलते हैं इस class का object बनाने के लिए क्योंकि बिना object के इसके method को हम access नहीं कर सकते जो कि class a का method है तो यहां पे main method new और यह बन गया class a का object तो अगर मैं r.add लिखेंगा ना तो यहां पे compiler को पता है कौन सा method call होगा compiler पता कैसे लगाता है compiler method के behavior से पता लगा लेता है जैसे यहां पे कोई parameter नहीं है compiler जान रहा है इस method को call करने की बात की जा रही है compile time में ही उसने पता लगा लिया अगर मैं यहां पे same r.add लिखूं और दो integer value पास कर दो 1020 नहीं नहीं कुछ और पास करते है क्योंकि मैंने 1020 उपर मिलिया था मैं चाहता हूँ अलग result है इसका ठीक है 1020 इसके पास है अभी compiler को पता है कि कौन सा method call करने की बात की जा रही है second time में और एक integer value जैसे मैं कुछ भी ले लेता हूँ 50 और एक fractional value 45.32 मैंने ले लिया तो यह मैंने तीनों method को call कर दिया है result दिखाते हैं आपको उसके बाद आगे की बाते discuss करेंगे compile हो गया run हो गया तो यह सबसे पहले 30 result आया क्योंकि 10 और 20 add होगा 30 print होगा उसके बाद 300 क्योंकि हमने यहां से देखो 100-200 पास किया xy में 100-200 आया हमने c में add करके c को print करा result आगया और यहां पे देखो 95.32 50 और इसको add करेंगे तो यह इतना ही होगा और यह जो value है यह इस method के लिए आ रहा ठीक है ऐसा नहीं कि यह value इस method के लिए चला गया नहीं तो यहां पे compile time polymorphism में क्या होता है compiler पहले ही पता लगा लेता है method के parameter से कि कौन सा method call होगा उसे पता चल जाता है अगर मालो मैं इस method को यहां से हटा के सबसे last में call करूंगो न अभी compiler को पता है कि इस method को सबसे last में call करना है यह parameter देखेगा इसको करेगा call इस parameter के according इसको call करेगा और last में इसको call करेगा देखेगा आप देखो सबसे last में result आया जो उस time पे सबसे पहले आया था मतलब सबसे last में यह call हुआ तो method overloading को आप inheritance के through भी कर सकते हैं without inheritance भी कर सकते हैं जैसा मैंने without inheritance कर रहा है अभी यहां पे most important बात क्या है कि आप इस program को polymorphism के definition के साथ कैसे relate करोगे मैंने polymorphism वाले वीडियो में definition में आपको बताया था polymorphism क्या होता है same object having different behavior तो यहां पे भी देखो एक ही method है जिसका name है add, add, add method एक ही है लेकिन तीनो method का काम करने का behavior है वो अलग-अलग है काम कर रहा addition कहीं तीनो लेकिन अलग-अलग तरीके से कर रहा क्योंकि तीनो independent है यह क्या कर रहा अपने अंदर ही value variable में slice करके add कर रहा यह parameter तरीका होता है कि आप return type कुछ और भी रख सकते हो return type के लिए कोई restriction नहीं है जैसे यह मेरा method का return type मैंने int कर दिया तो यहां पे क्या होगा हम यहां पे एक value return करेंगे क्योंकि हमारे method का return type है int तो हम integer type का value return कर दियरे जो भी हमारा final result है addition का हम उसी को return कर दियरे तो यहां पे क्या करेंगे method को हमने call कर दे। हम क्या किये थे value को add कर रहे थे यहीं पे print कर दिये लेकिन अभीि हम value को यहां Onu return करें तो यह value को हमें receive करना होगा तो यह value रीटेंट यह value वहीं पर return करेंगा जहां सी इसे call किया था value पिर से यहीं return आ रहा तो हम क्या कर रहें? एक variable में उस value को store कर ले रहे हुए, उस variable का name क्या होगा? हमने add नाम का variable बना लिए और इसमें value को store कर दिया, ठीक है? अब हम क्या करेंगे simple सा काम है system.out.println और हमें यहाँ पे अपने variable add को डिस्पले करना होगा हमारा result डिस्पले कर जाएगा इसमें कोई भी problem नहीं आएगा आप देखो मैंने program को compile कर दिया और run यहाँ पे 30 print हो चुका है तो मेरा बस आपको यह बताने का मतलब था कि method का return type से कोई ले न देना नहीं यह आप अलग भी रख सकते हो यहाँ पे float भी रख सकते हो यहाँ पे double भी रख सकते हो इधर rent भी रह सकता है लेकिन इसका name सेम होना चाहिए और parameter different होना चाहिए सभी के अंदर यह था compile time polymorphism का best example इसमें क्या होता compiler method के parameter से पता लगा लेता है compile time में कौन सा method invoke होगा पहले यह हमारा polymorphism का type number two है तो सबसे पहले हम देखेंगे what is runtime polymorphism in detail मतलब इसका syntax, example और rules, regulation सब बतांगा ठीक है यह होता क्या है a polymorphism which exists at the time of execution of program is called runtime polymorphism ऐसा polymorphism जो की program के execution के time में start होता है इसका execution यानि runtime में execution start होता है उसी को बोलते है runtime polymorphism और इसमें compiler का कोई role नहीं होता है इसमें जो भी role होता है वो JVM का होता है जो की runtime environment है example देखो हम runtime polymorphism को perform कैसे करेंगे method overriding के through हम runtime polymorphism को achieve कर सकते है ठीक है तो यहाँ पर method overriding होता क्या है वो भी आपको जानना चाहिए whenever we writing method in super and subclasses in such a way that method name and parameters must be same called method overriding जब भी हम super class और subclass में कोई method लिखते हैं तो अगर वो method का name और method का parameter दोनों सेम हैं उसी को हम कहते हैं method overriding तो syntax में देख लो मैंने जो अभी method overriding का theory में आपको बोला यह class A है हमारे पास class A के अंदर देखो हमने एक वोईड सो नम का method बनाया है और class B में हमने extend किया हुआ है class A को और यहां पर भी हमारे पास सेम वोईड सो नम का method है तो अगर method सेम से मिल गए तो इसी को बोलते हैं override method ठीक है तो यह class B extend किया हुआ एक को क्योंकि हम method overriding बीना inheritance के परफॉर्म नहीं कर सकते हैं यह आपको लिक के रख लेना है तो चलो आगे आपको क्या याद रखना प्रोग्राम बनाने से पहले रूल्स वो डिसकस करते हैं तो यह है कुछ रूल्स आप देख लो जब भी class में method है कि नहीं है अगर वह method superclass में नहीं है तो compilation error देगा आपको और मालोowe method superclass में है तो फिर jb आपको याद रखना है एक-एक पॉइंट में प्रूफ करके दिखाऊंगा जो मैंने यहां पर लिख रखा है ओवर राइडिंग में मेथड सेम होते हुए भी अलग-अलग बिहेवियर सो करते हैं वो अपना बिहेवियर दिखाते ही हैं तो चलो प्रोग्राम में डिसकस करते नाम का क्लास बना लिया और इस क्लास के अंदर अगर मैं एक मेथड बना हूं जैसे मैं बना रहा हूं वोईड-ड्रो ठीक है मैंने ड्रो नाम का मेथड बनाया यहां पर तो किसी भी टाइप का सेफ हो सकता है हम यहां पर कह नहीं सकते कि वह सेफ हमारा स्क्वार है सरकल है या फिर rectangle है तो यहां पर हम कह नहीं सकते हम किस shape की बात कर रहे हैं तो इस method के अंदर मैं क्या लिख देता हूँ मैं लिख रहा हूँ system.out.println के अंदर cannot say cannot say shape type हम बता नहीं सकते कि कौन सा shape का बात हो रहा है यहां पर यह हो गया हमारा super class अगर मालो मैंने एक sub class बनाया सब class हो गया हमारा square नाम का और वो क्या कर रहा है extend कर रहा हमारे class super class shape को ठीक है तो जो भी super class का property था इसमें आ जाएगा क्योंकि हम inheritance use कर रहे और without inheritance हम method overriding perform नहीं करा सकते हैं ठीक है यह आपको rule number one में याद रखना है तो अगर मैं यहां पे भी sub class में same method बना दूं void draw तो इस draw method के अंदर मैं बता सकता हूं कि कि shape की हम बात कर रहे क्योंकि यहां पे हमारा square है class का name square है तो यहां पे हम square shape की बात कर रहें तो इसमें हम लिखेंगे system.out.println square shape तो देखो method same है दोनों में लेकिन दोनों method अपना behavior बता रहा दोनों independent है यह यह भी अपने एक अलग behavior को show कर रहा है बन गया हमारा यह दो class अब चलो object बनाने की बात आती है तो object एक अलग class पर बनाते हैं उस class का name होगा हमारे demo यहां पे हम क्या करेंगे हम जो भी object बनाएंगे तो उस object का जो reference होगा वह हमारा super class का reference होगा ठीक है और object हम बनाएंगे अपने sub class का यानि square का ठीक है आप चाहें तो square class का ही reference variable बना सकते हो पर मैं आपको यह दिखा रहा हूं कि आप इस तरह से भी कर सकते हो अगर मैं यहां पे लिखूं r.draw हमारे method का नेम है draw तो कौन सा method को लोगा reference है उपर का object है सबका और यह method override method है तो जब भी override method हो आपको पता हो कि यह override method है तो आप क्या करो override method के just उपर इस तरह से आप लिख दो override इसका यह मतलब होता है यह बस इस चीज को indicate करता है कि यह method over written method है कोई other programmer अगर आपके program के उपर वाले हिस्से को नहीं भी देखेगा सिर्व इतने हिस्से को देख लेगा तो वह जान जाएगा कि यह draw method over written method है क्योंकि हमने इसके उपर यह line लिख रखा है अभी एक एक points कैसे प्रूव होता है जो मैंने आपको बताया तो वह मैं करकी दिखाता हूं सबसे पहले अपने इस program को हम save कर लेते हैं अपना cmd open करेंगे program को compile और run करने के लिए एंटर मारा program compile हो गया ठीक है अब अगर हम run करेंगे न जैसे तो यहां पर call होगा हमारा subclass का method एंटर हमने मारा square shape message आया है इसका मतलब यह subclass का method call हुआ था मैंने आपको बताया था कि अगर method overridden है तो वह क्या करेंगा subclass के method को ही बार-बार call करेंगा लेकिन जब भी हम overriding perform कराते हैं तो हमारा run time environment जे भी हमें सबसे पहले subclass में जाके चेक करता है method है की नहीं वही same method जो यहां पर है अगर वह method यहां पर नहीं है मालो यहां पर यह method नहीं है grow method यहां पर नहीं है मैंने बोला था अगर नहीं रहेगा तो वह हमें एक compilation error देगा, कि आपके super class में वो method नहीं है, हमने प्रोग्राम को compile करा, यहां पे देखो error आ चुका है, error क्या आ चुका है, हमने जो यह reference variable are use करा है, इसके लिए तो एक error दे ही रहा है, लेकिन main error यह वाला है, जो line number 11 में occur हो रहा है, method does not override or implement method from super type, हम जो इस method को override कर रहे हैं, यह super class में नहीं है, तो यह हमें उसके लिए एक compilation error दे रहा है, लेकिन अगर यहां पे हमारा square का ही reference variable होता, तो हमें सिर्व एक ही error देगा, उपर वाला, नीचे वाला error नहीं आएगा reference variable का, यह देखो, यह main error की में बात कर रहा है तो यही error से हमें मतलब भी है, तो यह हो गया हमारा एक point मैंने आपको prove करके दिखा दिया, अभी second point क्या होता है कि मालो यहां पे method है, और यह method ना override नहीं है, override नहीं रहेगा तो इसको हटा देंगे, और यह method मालो overridden method नहीं है, तो जब भी method overridden नहीं होगा, तो वो क्या करेगा, super class के method को call करेगा, मैंने आपको यह भी बोला था, तो अभी देखेगा, super class का method हमारा call होगा, यहां पे देख लो, cannot say save type, यह message print हुआ है, जो हमने super class के method में यहां पे दिया हुआ है, तो जब भी method overridden नहीं होगा, फिर चाहे object आप सब कहीं बनाओ, वो super class के method को ही call करेगा, लेकिन अगर method overridden होगा, इस तरह से, तो वो sub class के ही method को call करेगा, और माल लो, यह वाला method super में present नहीं रहेगा, तो वो आपको error देगा, ठीक है, अभी एक और बात आता है, कि माल लो, हम तो inheritance use करी रहे हैं, तो जब भी inheritance use होता है, तो इसका जो भी property होता है, इस sub class में तो होता है, यह आपको मैंने बताया है, और inheritance के case में हम हमेशा sub class का ऊपजट बनाते है, तो यहाँ पे देखो मैंने बनाया है, तो यहाँ पे सवाल यह उठता है, कि हम इस ही sub class की object से, क्या इसके method को call कर सकते हैं, इसको तो हम करेंगे ही, क्या इसको भी कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, यहाँ पर आपको क्या लिखना है, super, super.method का नेम क्या है, method का नेम है, draw, super keyword क्या करता है, super class के member को call करने का काम करता है, अभी भी देखो, object हमारा subclass कही है, लेकिन भी दोनों method call होगा, यहाँ पर देखो, cannot say shape type और हमारा square shape भी print हुआ है, तो यह मैंने आपको कुछ इस्टरा चीज बता दिया, last में ठीक है, लेकिन मैंने जितने points बोले थे, मैंने एक-एक points आपको प्रूफ करके यहाँ पर दिया है, overriding का main advantage क्या होता है, कि method में सब कुछ same होते हुए भी, return type, name, parameter, सब कुछ same होते हुए भी, वो अपना अलग behavior show करता है, जैसे यहाँ पर यह अपना square shape behavior show कर रहा है, यह अपना cannot say shape type behavior बता रहा है, क्योंकि यहाँ पर हम shape नहीं बता सकते हैं, बहुत सारे shape होते हैं, square, circle, rectangle, triangle, लेकिन इसमें particular shape square हैं हम बता सकते हैं, तो अपना behavior वो बता देता है, आज का हमारा topic है, exception handling, Java के most important topics में से यह भी एक है, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि exception handling क्या होता है, ऐसा क्या जरूरत पड़ा कि exception handling concept को लाना पड़ा, और इसका importance क्या है programming language में, तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले what is exception, exception क्या होता है आपको सबसे पहले वो पता होना चाहिए, अगर आप से कोई पुछ देना है, exception क्या होता है, तो आपको simply बोलना है, exception is nothing but unexpected, unexpected मतलब जिस चीज को आपने expect नहीं किया था, वो आपके साथ अगर हो जाया, तो वो हो गया exception, unwanted जो चीज आपने चाहा भी नहीं था, अगर वो चीज आपके साथ हो जाया, तो उसे भी बोल सकते हैं, exception, abnormal situation मतलब ऐसा situation जिसे आज से पहले इस तरह के situation आपने face नहीं किया था, वो ऐसा situation अगर आपके सामने आ जाया, तो उसे भी आप बोल सकते हैं, exception, तो यहाँ पर कुछ examples के थुरू हम आपको बताते हैं, माल लो हम अपने system में काम कर रहे हैं, कोई project बना रहे हैं, मैंने 90% almost project बना लिया, उसके बाद क्या हुआ ना, मैंने project को control edge से save नहीं किया, और हमारा जो power था, वो cut हो गया, तो अचानक से हमारा system बंद हो गया, और हमारे system में जो भी program में हम काम कर रहे था, वो program भी close हो गया, abnormal तरीके से, तो यहाँ पर हमारे सामने एक exception आया, उसका name हम दे सकते हैं, power cut exception, तो अगर exception को handle नहीं किया जाएगा, तो क्या होगा, कि आप जो भी काम कर रहे होंगे, वो काम आपका तुरंद close हो जाएगा, वही पर terminate होगा, जहाँ पर exception आएगा, और उसी काम को आपको फिर से बाद में restart करना पड़ेगा, तो इस exception को हमने handle नहीं करा, तो यह problem आगिया, फिर से हमें project बनाना पड़ेगा, अभी मालो एक और मैं आपको example देता हूँ, मालो हमारा एक group है, जो कि टूर में घूमने के लिए जा रहा है, ठीक है, अचानक वहां क्या हुआ कि हम जब पहुँचे दो-तीन दिन हमने घूमा, उसके बाद हमारे group का एक member बिमार हो गया, अचानक से, तो unexpected, unwanted situation आ गया हमारे सामने, जिसकी हमने उम्मीद भी नहीं की थी, वो member बिमार हो गया, तो हमारे सामने ill exception आ गया, ठीक है, तो अगर इस exception को भी हम handle नहीं करेंगे, तो अभी जो member का तबियत खराब हुआ है, आगे चल के न, मालनो ये, इसका तबियत खराब हुआ है, तो आगे चल के इसकी हालत और भी बिगड़ सकती है, exception को handle नहीं किया जाएगा, तो आपको बहुत दिक्कत हो सकती है, आगे चल हमें open करना चाहते हैं, अपने java program के जर्एं, हम अपने java program के जरिये, किसी भी file के data को read करना चाहते हैं अपने console में, जैसे ही हमने अपने program को execute करा आए, हमें एक exception मिला, exception क्या था, file not found exception, ठीक है, इस तरह का exception हमें मिला, इसका मतलब हम जिस भी file को data को read करना चाते थे, अप तो इस तरह का exception आएगा तो exception तो हमने आपको बता दिया अगर इसे handle नहीं करेंगे तो क्या होगा आपको मैंने ये भी बता दिया लेकिन अभी आपको ये जानना चाहिए कि what is exception handling exception handling क्या है क्यों exception को handle करना चाहिए इन exception handling we should have an alternate source through which we can handle the exception exception handling में हमारे पास एक ऐसा alternate source होना चाहिए जिसके थुरू हम आए हुए exception को handle कर सकें जैसे हमने पहले exception में आपको बताया हमने system में काम किया 90% project बना लिया उसके बाद power cut हो गया और हमारा project close हो गया हमने save नहीं किया था तो इस exception को हम चाहते तो handle कर सकते थे अगर हमारे पास power backup होता अगर वो दो मिनट कभी backup देता ना था हम अपने project को save भी कर लेते और अपने system को एकदम अच्छे से shutdown करते जैसा पहली बार अपने से close हो गया था abnormal तरीके से अभी हम इसे normal तरीके से shutdown करते तो यहां पर हम power cut exception को handle कर सकते थे जो आया था हमारे पास तो क्या होगा कि हम यहां से आगे काम start करेंगे यह यह नहीं कि स्टार्टिंग से काम start करेंगे exception को handle करने का यही पर फाइदा होता है कि अगर आप exception को handle करेंगे तो आपका जो normal flow है program का वो last तक continue रहेगा आपका program last तक successfully execute करेंगा फिर चाहे exception रहे या ना रहे अगर आपने exception को handle किया है तब second exception मैंने आपको क्या बता था हमार हम टूर में घुमने गए हैं हमारे टूर का एक member बिमार पढ़ गया बिमारी का exception आगया ठीक है यह मालो बिमार पढ़ गया तो अगर मालो हम free medicine लेकर चलते हमारे पास medicine होता हम अपने इस ットार को मेडिसीद दे दे तो यह को चाता मत्तलब हम को भी handle कर सकते थे medicine बोप्टर nn her doctor को दिखा के हम इसे बचा सकते थे इसकी तबियत ओड को कि फीक कर उसके बाद हमने एक और exception आप से बात की थी उस exception का नई हमने बोला था file note found exception यह exception हमने आप से discuss किया तो अगर मालो file note found exception तब आएगा जब file available नहीं रहेगा मालो file available नहीं है और हमने एकसिप्शन को अगर मालो successfully लेकिन हमने अपने को हैंडल कर लिया है तो फाइल के ना रहते हुए हमारा प्रोग्राम सक्सेस्पूली लास्ट तक execute करेगा और हमें एक message भी देगा file available नहीं है तो किस वज़ा से नहीं है अगर आप जो भी message देना चाहें तब तो exception में क्या होता है कि मालो जैसे यहां पर power cut exception आया इसको handle नहीं करेंगे तो सारा काम आपको starting से करना पड़ेगा और जैसे यह exception अकर होगा आपका काम वहीं पर बंद हो जाएगा और मालो इसी exception को हम यहां पर handle कर देते हैं power backup मालो मेरे पास दो मिनट का था तो उसी क्राम के जरिए exception और exception handling का mechanism बताते हैं वहां पर आपका doubt clear होगा यह तो real life example था मालो हमने यहां पर एक simple सा class बनाया class A इस class A के अंदर अपना यह हो गया main method main method के अंदर हमने लिखा int A equal 10, B equal 0 उसके बाद C अगली लाइन में हमने क्या किया C equal A divide B यहां पर कर दिया उसके बाद हमने system.out.println में C को print करा main की body close class की body close ठीक है तो देखो इस प्रोग्राम का जब execution स्टार्ट होगा तो यहां से होगा तो यह हो गया normal flow यहां पर जैसे ही हमारा जेवियां प्रोग्राम को execute करते हुए पहुंचेगा न वो देखेगा A का value 10 है B का value 0 है मतलब आप किसी भी integer number को 0 से divide करने की कोसिस कर रहे हैं तो मैं आपको बता दूँ आप किसी भी number को 0 से divide नहीं कर सकते अगर आप करेंगे तो आपको क्या मिलेगा आपको मिलेगा exception तो जैसे ही यहां पर divide by 0 exception अकर हुआ न इसके बाद हमारा यह लाइन एक्जिक्यूट नहीं करेगा इस लाइन के बाद जितना भी code लिखा होगा वह एक्जिक्यूट नहीं करेगा exception यहां पर मिला तो यहीं पर हमारा प्रोग्राम टर्मिनेट हो जाएगा तो यहां पर जेवियम को क्या मिला unexpected unwanted abnormal situation यहां पर जेवियम को runtime में मिला तो वहीं पर exception अकर हो गया तो अगर इस exception को हम handle नहीं करेंगे न तो यह program कभी execute नहीं करेगा कभी complete एक्जिक्यूट नहीं करेगा अभी क्या करना पड़ेगा हमें इस प्रोग्राम को क्लोज करना पड़ेगा और मालो हमने दुबारा भी एक्सेप्शन को हैंडल नहीं करा प्रोग्राम को एक्जिक्यूट कर दिया सेम एक्सेप्शन हमें यहां पर मिलेगा यहां पर बोलेगा कि इस exception को handle कैसे करना है तो जावा ने exception को handle करने का mechanism दिया है दा object orientation mechanism has provided the following techniques to work with exception आपको बहुत सारे टेकनीक दिये गए हैं exception से निपटने के लिए exception के साथ काम करने के लिए पहला होता है try catch second होता है throw throws और last में finally तो जब भी predefined exception होगा predefined exception के case में आप try catch यूज़ करेंगे और माल लिजए आप खुद का अपना user defined exception object बना रहे हैं और खुद throw करना चाहते हैं तब आप throw और throws keyword यूज़ करेंगे और मालो आपके पास कुछ ऐसा line of code है जिसे आप चाहते हैं कि exception रहे या ना रहे वो compulsory execute होना चाहिए तब आप finally block अपने प्रोग्राम में execute करेंगे क्योंकि finally block ऐसा block होता exception रहे ना रहे यह execute करता ही है तो अभी हमारा जो उपर में प्रोग्राम था यह वाला प्रोग्राम चलिए हम इसमें exception को कैसे हैंडल करेंगे वह मैं दिखाता हूं तो यहां पर मैं ट्राइग कैस मेकैनिजम यूज कर रहा हूं अपने इस प्रोग्राम में exception को हैंडल करने के लिए ठीक है आप इनका भी यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले अपने क्लास का नेम क्लास नेम ए हैं यह हो गया अपना मेन मेथड और सेम यहां पर भी रहेगा ऐसा नहीं कि हम यहां पर कुछ और बना देंगे अब जिस भी लाइन में या फिर जिस भी कोड में हमें जहां पर exception लगे जैसे मैं आपको दिखाऊं इस प्रोग्राम में रिस्की लाइन यह वाला रिस्की लाइन है जहां पर exception अकर हो रहा है तो जहां पर exception आने का का चांस है जो भी रिस्की कोड है उस कोड को हम क्या करेंगे ट्राइव लॉक के अंदर लिखेंगे तो यहां 생각을 लिखेंगे ट्रा एक ब्लॉक होता है इसके अंदर क्या करेंगे सी इक्वल एडिवाइड भी लिखेंगे और अपने रिजल्ट को यहां पर डिस्प्ले करेंगे उसके बाद ट्राइ ब्लॉक क्लोज हो गया अब मालो यहां पर गया हम हमें थ्रौ करना पड़ेगा तो यहां पर लाइंगे क्रेग क्या करेगा हमारे इक्रेंट को डिस्प्सिरी Кा यहां में इत क्रेंड की आप आप पता करना चाहते हैं एक्सेप्षन किस वजह से आ रहा है एक्सेप्षन का नेम क्या है तो आप क्या करो सिस्टम.out.println विन अपने इस एक्सेप्षन रेफरेंस इको प्रिंट कर दो तो यह बता देगा किस टाइप का एक्सेप्षन यहां पर अकर हुआ है तो यहां पर एक बात याद रखना अगर एक्सेप्षन नहीं आयगा यह कार इदक करेंगा यह कैच ब्लॉक एक्जीक्षी नहीं करेगा लेकिन अगर माल्ärt्रों एक्सेψब्सन आता है यहां पर एक्सेψन आया तो यही से हमारा कैश ब्लॉक में ट्रांस्फर हो जाएगा कंट्रोल और कैश and पाइड प्लॉक एग्सेकूट करेगा तो एक्सेप्सन आने पर कैश ब्लॉक एक्सेप्सन नहीं आने पर यह एक्सेट नहीं होता है तो चलिए इसी चीज़ को प्राक्टिकली हम आपको सब लाइन टैक्स टर्टर में करके दिखाते हैं तो आप देखो गाइस हमने class टेस्ट नाम का एक class बनाया है, यह हो गया हमारा main method, सबसे पहले हमने message दिया है, main method started, उसके बाद हमने int a नाम का variable में 10 value रखा है, b में हमने 0 रखा है, c नाम का variable हमने declare करके ऐसे ही यहां पर फिलाल छोड़ दिया, उसके बाद हमने a divide b किया है, इसका मतलब यह हुआ कि हम यहां पर क्या कर रहे, 10 divide 0 कर रहे तो यह result जाके store हो रहा हमारे variable c में, ठीक है, उसके बाद हमने c को print करा है, लास्ट में एक message दिया है, main method started, यहां पर हम क्या करेंगे, यहां पर message को हम थोड़ा सा बदल देंगे, main method होगा, ended, ठीक है, तो इसका हम आपको result दिखाते हैं, फिर समझाते हैं, क्या हो रहा है, तो देखो, program compile हो गया successfully, अब इसे हम run करेंगे, तो यहां पर देखो, main method started, हमारा यह वाला message print हो चुक है, जो सबसे पहले हमने दिया था, उसके बाद आप देखो, exception in thread main, main thread में exception आया है, आपको मैं बता दू, java के हर एक class में एक thread होता है, उस thread का name होता है, main, और यह main thread का ही responsibility होता है, main method को complete execute कराना, तो क्या बोड़ रहा आगे, java.lang.arithmatic exception, divide by 0 at test.main, test.java 9, line number 9 पे, जहां पे हमने number को 0 से divide किया है, वहां पे exception आ रहा है, arithmetic exception, तो यह जो arithmetic exception है, यह एक class है, जो कि java के lang package में है, इसलिए java.lang.arithmatic exception यहां पे बोड़ रहा है, और बोड़ रहा कि आप divide by 0 नहीं कर सकते, यह exception का name, इनोंने message एक 100 करा है, तो जब भी exception आता है ना, तो जहां पे exception आएगा, वहीं पे आपका program terminate हो जाएगा, आप देखो, यहीं पे line number 9 पे ही हमारा program terminate हो गया, उसके बाद नहीं हमारा यह result डिस्पले हुआ, C को हमने print करा, और यह वाला message भी नहीं आया, main method ended, तो exception को अगर handle नहीं करेंगे, तो इसी तरह का problem आएगा, अभी हमारे पास एक ही रास्ता है, प्रोग्राम को close करना, ठीक है, तो अभी इस exception को handle करना होगा हमें, तो अभी आप बोलोगे कि exception को handle हम क्यों करते हैं, इंटर्व्यू में यह question पूछा जाता है, तो exception को हम handle इसलिए करते हैं, ताकि हमारे program का जो normal flow था, वो maintained रहे, नॉर्मल execution program का वो maintained रहे, हमारा program last तक successfully execute करें, last line भी इसका execute हो, फिर चाहे exception रहे या ना रहे, तो यहाँ पर देखो exception इस वाले line में आया है न, जो भी line risky code है, जहाँ पर exception आ रहा है, उसे हम try block के अंदर लिखेंगे, उस code को हम try block के अंदर डालेंगे, क्योंकि उस code में risk है, तभी तो वहाँ पर exception अकर हो रहा है, हमने लिख दिया try block के अंदर, अब हम क्या करेंगे, एक और block बनाएंगे catch block, यह क्या करेगा, जो भी exception यहाँ से throw होगा, try block से, catch block क्या करेगा, उसे catch करेगा, तो यहाँ पर हम exception super class यूज़ कर रहे हैं, और एक reference variable का name हमने e ले लिया, यहाँ पर आप कुछ भी name ले सकते हैं, तो अगर आप जानना चाहते हैं, exception का name क्या है, exception क्यूं आ रहा है, तो आप simply क्या करो, system.out.println में e को print कर दो, तो यहाँ पर हमने exception को handle कर लिया है, तो अभी देखिएगा, program में यह line भी result में आएगा, अगर exception रहेगा, तो यह display करेगा, यहाँ पर exception का reason हमें बताएगा, और last में हमारा यह वाला line भी execute करेगा, main method ended, मतलब program हमारा last तक successfully execute होगा, क्योंकि हमने exception को handle कर लिया है अभी, तो आप देखो सबसे पहले main method started, हमारा सबसे पहला message, उसके बाद second line में देखो, java.lang.arithmatic exception divide by 0, यह इसलिए दिखा रहा है यह message, क्योंकि हमने exception reference e को यहाँ पर print करा है, उसके बाद main method ended, यह वाला message भी यहाँ पर display हुआ है, इससे यह साबित हो जाता है, कि जब भी हम exception को handle करते हैं, तो हमारा program last तक successfully execute करता है, तो यहाँ पर आप अपने मन पसंद का भी message दे सकते हैं, जो आपकी मर्जी है, जैसे हम देना चाहते हैं, cannot divide by 0, यह हमारा message है, हम यहाँ पर दे सकते हैं, तो इस message को कोई भी पढ़ेगा, तो वो समच जाएगा, कि हम 0 से divide नहीं कर सकते हैं, अभी आप देखो, main method started, cannot divide by 0, जो हमारा message है, यहाँ पर exception आया, jump किया हमारा cursor catch block में, cannot divide by 0 message चला, उसके बाद last में main method ended हुआ, तो यह जो exception आ रहा है, यह arithmetic operation को perform कराते समय आ रहा है, तो arithmetic operation के लिए Java में, exception का एक special class है, उस class का name है, arithmetic exception, ठीक है, यह class का name है, मैं आपको बता दूँ, इससे पहले जो लिखा हुआ था ना, exception, यह exception, super class है, exception handling का, किसी भी तरह का exception, आप थ्रो करेंगे, यह handle कर सकता है, क्योंकि यह super class है, exception class है, लेकिन यहां पर हमें पता है, arithmetic exception आया है, तो हम क्या करेंगे, हम अपने particular exception का name, यहां पर सो कर सकते हैं, arithmetic exception, यह arithmetic exception जो class है, यह सिर्फ और सिर्फ arithmetic exception को ही, handle करेगा, catch करेगा, तो अभी आप result देखेगा, result में कोई difference नहीं आएगा, यहां पर देख लो, हमारा same result डिस्प्ले हो चुका है, तो exception जो होता है, वो runtime error होता है, वो runtime में occur होता है, unexpected, unwanted situation होता है, जो कि हमारे program को आने पर terminate कर देता है, अगर हम exception को handle नहीं करेंगे, अगर try, catch, block, execute करके, हम exception को handle करते हैं, तब हमें कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है, उम्मीद करते हैं, आपको exception handling का concept समझ में आ गिया होगा, अगर समझ में आया हो, तो वीडियो को like करिए, share करिए, चानल पे नहीं हैं, चानल को subscribe कर दिजिए, फाइल हैंडलिंग, जैसा कि इसका name देखो, फाइल हैंडलिंग मतलब, फाइल बनाने के बाद, फाइल को handle कैसे करना है, handling का मतलब यह है, कि मालोग उस नेम से फाइल पहले ही available है, तो वो नहीं बननी चाहिए, फाइल ओल्रेडी exist बताना चाहिए, फाइल अबिलेबल नहीं है, और हम फाइल से डेटा को read कर रहे हैं, तो जो exception आ रहा है, उसे हम कैसे handle करेंगे, तो वो सारा चीज होता है, फाइल handling, तो सबसे पहले हम फाइल create करेंगे, उसके बाद फाइल create करने के बाद, उसे handle कैसे करना है, जिस तरह से हम exception को handle करते हैं, try catch के थुरूर, ठीक उसी तरह से हम file को भी handle करेंगे, और आज के time में file का importance, इसी बात से आप पता लगा सकते हैं, कि कुछ भी information होता है, तो हमें उसे store करने के लिए file चाहिए होती है, तो चलिए जानते हैं, यह file handling होता क्या है, what is file handling, full explanation मतलब file handling क्या होता है, stream क्या होता है, file handling के methods, classes, और file कैसे create किया जाता है, इन सभी चीजों को मैं इसी एक वीडियो में बताने वाला हूँ, file handling defines how we can read and write data on a file, file handling यह define करता है कि कैसे हम किसी भी file से data को read करना चाहते हैं, उसी same file में अगर आप data write करना चाहते हैं, तो आप write भी कर सकते हैं, तो यह सारा चीज कौन define करता है, file handling define करता है, और file handling के थुरू हम इसी काम को कर सकते हैं, अपने file में ठीक है, data को read write कर सकते हैं, Java IO package contains all the classes through which we can perform all input and output operations in the file, Java में एक package है, जिसका नहीं में IO package, यानि input output package, इस package के अंतर वो सभी classes available है, जिनका use करके हम अपने किसी भी file में input और output operations को perform कराना चाहते हैं, तो यह IO package हमें अपने program में import करना होगा, क्योंकि हम file में काम कर रहें और file का जितना भी classes है, वो इसी IO package के अंदर available है, और इसी IO package की मदद से हम file में input और output operations को perform कराते हैं, क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे file के predefined classes available हैं, तो यह हो गया file handling, अभी हम आपको बताते हैं कि stream क्या होता है, अगर आप file handling का program बनाने के लिए जाते हैं तो उसे ही हम stream कहते हैं, तो अगर stream आप से कोई पूछ दे कि stream क्या होता है, तो stream is a sequence of data, data के sequence को ही हम stream कहते हैं, हम file में data को sequence by store कराते हैं, फिर चाहे read करना हो या write करना हो, on the basis of java io package all the classes divided into two stream, java io package में जितने भी classes available हैं, इसी java io package के according, java io package के सारे classes को दो stream में बाटा गया है, पहला होता है byte stream, दुसरा होता है character stream, अगर आप byte stream यूज़ करके data को read write करना चाहते हैं, तो आप byte stream यूज़ करेंगे, byte stream का classes यूज़ करेंगे, आप चाहें तो character stream यूज़ करके भी file से data को read write कर सकते हैं, तो ये दो पार्ट में stream को बाटा गया है, byte के form में, 8 bits के form में at a time data read होगा, और इसमें character by character data read और write होता है, तो ये हो गया stream मतलब sequence of data, और दो पार्ट में इसके classes को बाटा गया है, जावा आयो पैकेज में जितने भी classes हैं, उन्हें दो stream में बाटा गया, byte stream, character stream, अभी हम आपको बताते हैं कि जब आप file handling में काम करेंगे, तो आपको कितने methods पढ़ने होंगे, जो कि एकदम basic हैं, can read method होता है, तो true बोलेगा can write method, create new file method यूज़ करके हम एक नया fresh file create करते हैं, delete method यूज़ करके हम file को delete कर सकते हैं, exist method हमें ये बताता है कि वो उस name का file पहले ही available है की नहीं, length से हम किसी भी file का length पता कर सकते हैं, इन सभी method का program मैं आपको एक separate program में सभी method यूज़ करके दिखा दूँगा, ठीक है, get name से हम file का name पता कर सकते हैं, get absolute path मतलब file किस location पे बना हुआ है, वो location हमें बताएगा, mkdir method से हम किसी भी directory को create कर सकते हैं, ठीक है, list method हमें उस directory में कितने files available है, list बताएगा, read, write method यूज़ करके file में data को read और write हम कर सकते हैं, अगर आपको file को rename करना है, तब हम rename to method यूज़ करेंगे, तो जितने भी methods यहाँ पे आपको दीख रहे हैं, file information वाले program में, मैं आपको एक single program में इन सभी methods को यूज़ करके दिखाऊंगा, जहाँ पे हम एक-एक methods के बारे में आपको एकदम प्रूफ करके program के जरीए discuss करेंगे, तो यह हो गए file handling के methods, अभी चलिए file handling में जब हम काम करेंगे, तो कुछ classes भी हमें जानने होंगे, उन classes के बारे में हम discuss कर लेते हैं, तो यहाँ पे देखो file handling classes है, कुछ basic classes है, पहला class होता है file, file भी Java में एक class है, तो file एक super classes सभी file classes का, ठीक है, second होता है file reader, file reader class का use करके हम data को read कर सकते हैं file से, file writer से data को write कर सकते हैं file में, file input stream से भी data read होता है, लेकिन byte के form में, file output stream से data को हम write करते हैं file के अंदर, buffer input stream, buffer में operation को अगर आपको perform कराना है, तो buffered input stream, buffered output stream, अगर आपको direct database में information ना perform कराके, buffer में perform कराना है, जो कि एक temporary memory होता है, तब आप buffered output stream करेंगे, file में data को read write buffer में करना है, तो buffer input stream, buffer output stream, तो ये कुछ classes हो गए, अभी operations of file, अगर हम कोई file बनाते हैं, उनमें क्या basic operation हम सबसे पहले perform करते हैं, सबसे पहले तो हम कोई भी file create करेंगे, जो कि मैं अभी आपको थोड़े ही time में create करके दिखाऊंगा, बताऊंगा कि कैसे create किया जाता है, सेकेंड होता है, जो भी file हमने create करा है, उस file का पूरा information निकालना, तो ये information हम आपको निकाल के दिखाएंगे, अपने अगरे program में, थाड होता है, किसी भी file में अगर data है, तो उसे read कैसे करना है, अपने console में, या फिर कि कोई भी empty file पढ़ा हुआ है, सबसे basic program होता है, किसी भी file को create करना, तो हमने create file नाम का, यहाँ पे देखिए, एक class बना रखता है, मतलब इस program में, हम आपको file create करना सिखाएंगे, तो चलिए हम program लिखना, start करते हैं, कि कैसे किसी भी file को create किया जाता है, file create करने के लिए, हम file class यूज करेंगे, तो सबसे पहले हमें, इस file class का एक object बनाना होगा, ठीक है, और यहाँ पे आपको double quotes में, वो location set करना होगा, जहाँ पे आप file create करना चाहते हैं, जैसे मालो मैं file create करना चाहता हूँ, अपने C drive के, desktop location पे, तो मैंने क्या किया, यहाँ से path को copy कर लिया, और double slash आपको लगाना है, यह ध्यान में रखना है, और इस document वाले चीज को हम मिटा कि क्या करेंगे, desktop location पे मुझे बनाना है, तो मैंने desktop कर दिया, और अभी हम किस नाम से file बनाना चाहते हैं, file का name होगा, हमारे lc यानि learn coding.txt file, object हमने f बनाया है, अभी यहाँ पे ना हमें 2 condition देना पड़ेगा, program का requirement आप समझ जाएंगे, देखके कि वो condition क्यों हमने put करा, सबसे पहला condition माल लो file नहीं है, तो file बनना चाहिए, तो file object का name है f dot, एक method होता है, Java में create new file, यह method क्या करता है, एक नया file create करने में help करता है, इसका काम ही होता है, एक नया file को बनाना, तो f object के लिए, एक नया file यह बनाएगा, तो जब यह नया file बनाएगा, तो file तो बनेगा, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, system dot out dot print element में, बढ़ियां सा एक message दे देंगे, जो हमें अच्छा लग रहा, file successfully created, ठीक है, यह हमारा message आप कुछ भी दे सकते हैं, जोरी नहीं है कि आप भी यही दो, तो यह हो गया, हमारा एक point हमारे program का, अभी एक point हमारे program का, यह else part है, else part में हम क्या code लिखेंगे, else part में बड़ा ही simple सा code हमें लिखना है, मालो हम जिस name से file create कर रहे, lc.txt, यह file हमारे system में पहले से ही, desktop location पे already available है, ऐसा मान के चलो, तो हमें क्या बोलना चाहिए, हमें बोलना चाहिए कि file already available, ऐसा बोलना चाहिए, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे, file already exist, ठीक है, यह दो कसौटी हो गया, हमारे program का, program ready है, program हमने आपको समझाया भी है, तो program में ध्यान से देखो, हमने file class यूज किया हुआ है, तो यह file class java के io package के अंदर है, तो हमें क्या करना होगा, program को compile और run करने से पहले, io package को program के पहले ही लाइन में, import करना होगा, java.io. यहाँ पे हम चाहें, तो file भी लिख सकते हैं, class का नेम, लेकिन मुझे नहीं यह लिखना है, मैं यहाँ पे strict दे रहा हूँ, इसका मतलब यह हुआ, कि हम java के io package के, किसी भी classes को अगर अपने इस program में यूज करते हैं, तो हम कर सकते हैं, क्योंकि हमने सभी classes को यहाँ पे import कर लिया, strict symbol यूज करके, program का हम result दिखाते हैं, कि program हमारा output क्या देता है, हमने program को compile करा है, अभी तो देखते हैं, compilation में क्या result आता है, तो यहाँ पे देखो, line number 8 पे compiler हमें एक error दे रहा, इसे आप warning समझिए, unreported exception, input-output exception, compiler बोल रहा है, कि input-output exception आपके program में आ सकता है, और आपने उसे मुझे report करके नहीं बताया है, कि आप अगर ये exception अकर होता है, आगे चलके run time में, तो आप इसे कैसे handle करेंगे, या तो आप इसे try-catch में declare करो, या तो थ्रोस करो, इस line से exception अकर हो रहा है, तो यहाँ पे हमारे पास दो रास्ता है, सबसे पहले ना, या तो हम exception को खुद try-catch लगा के handle करें, या फिर हम exception को handle नहीं करना चाहते हैं, तो बाइपास कर दें, तो अभी सबसे बड़ा सवाल यह है, कि compiler हमें ये message दे की उरा, कि input-output exception आ सकता है, इसे handle करो, माल लो आगे चलके file not found exception आता है, file available ही नहीं रहता है, हम जिस भी location पे बना रहे हैं, file available नहीं है, तो फिर हम input-output operation कहां perform कराएंगे, ये situation run time में आ सकता है, माल लो फाइल नहीं बना, file available नहीं है, तो ऐसा situation अगर आएगा, तो हम उस situation से कैसे निप्टेंगे, इवही compiler हमें यहाँ पे बोलना चाहरा, कि कैसे आप handle करेंगे इस situation को, तो पहला होता है, handle करने का तरीका try catch, जितना भी risky code है, जहाँ पे exception occur हो रहा, उसे आप try block के अंदर डाल दो, ठीक है, हमने देखो, यहाँ पे try block के अंदर, वो सारा risky code put कर दिया, अब हम क्या करेंगे, एक और block बनाएंगे catch block, इसका काम क्या होगा, कि अगर मालो try block के अंदर, कोई भी exception occur होता है, तो यह catch block क्या करेगा, उस exception को catch करेगा, और handle करेगा, तो कौन सा exception occur हो सकता है, यहाँ पे compiler बोर रहा, io exception, exception का यही name है, तो हम क्या कर रहें, इसी exception को यहाँ पे paste कर दे रहें, और इस catch block के अंदर, हम एक message दे सकते हैं, अपने मन पसंद का system.out.println, यहाँ पे क्या लिख दे हम, यहाँ पे हम लिख रहें, exception handled, मतलब जो भी exception आया था, हमने उसे handle कर लिया है, अगर exception occur होगा, तो यह message चलेगा, और exception handle करने का फाइदा यह होता है, यह हमारा program हर हाल में execute करेगा, फिर चाहे program में exception रहे या ना रहे, अभी जैसे हमारा program हर हाल में execute कर नहीं है इसे, क्योंकि हमने exception को handle कर दिया, जो compiler बोला था, input, output, exception, तो देखो यह compile हो गया है, अभी हम आपको file बनता हुआ दिखाना चाहते हैं, यहाँ पर बनेगा file ठीक है, dextraub location पर, तो देखो file successfully created यहाँ पर message आ चुका है, यह देखो text file lc नाम का dextraub location पर बन चुका है, कुछ भी इसमें लिखो आप लिख सकते हैं, यह आप कि मर जी आपने file बनाया है, यहाँ पर created ठीक है, अभी अगर हम इस exception को मालो try catch के through handle ना करें, मालो मुझे try catch में इसे handle नहीं करना है, जैसा कि अभी मैंने खुझ से try catch लगा के इसे handle करा, लेकिन अभी मुझे इसे handle नहीं करना है, मुझे क्या करना है, bypass करना है exception को, तो हम throws keyword की मदद से भी उस काम को कर सकते, जो हमने try catch की मदद से किया, तो अभी exception को कौन handle करेगा, अभी exception को ना main method का caller handle करेगा, तो main method का caller कौन है, main method का caller है jbm, तो अभी इस iio exception को jbm handle करेगा, throws keyword का use b je, exception को declare करके handle करने के लिए ही करते हैं, अगर हम try catch use करके exception को handle नहीं करना चारे तब हम froze करते हैं उस exception को तो अभी भी result आएगा, same result आएगा, program को हम क्या कर रहे, compile कर रहे तो अभी ये देखो, थोड़ा ही time में compile हो जाएगा यहाँ पे line number 19 के लिए हमें एक error बोड़ रहा है, error क्या बोड़ रहा है हमने एक curly bracket यहाँ पे ज़्यादा रखा हुआ है, हमने catch block का curly bracket साइद remove नहीं किया था तो अभी ये compile होगा successfully, तो देखो अपना program compile होगी, अब इसे run कर रहे है तो यहाँ पे देखो file already exist message आया है, यह message क्यों आया है क्योंकि desktop location पे LC नाम का file हमने यहाँ पे देखो already create कर दिया है तो जब हम दुबारा program को execute करने गए, तो file already exist बोड़ रहा क्योंकि file पहले ही उस location पे बन चुका है तो इस तरह से आप Java में program लिख के किसी भी file को create कर सकते हैं file create करना बड़ा ही simple है, सबसे पहले file class का object बना लो, उसके बाद एक condition दे दो, file successfully create होगा इस method के तुरू और मालो file पहले से ही available है, तो else part का यह हमारा चीज execute करेगा तो यह जो हमने f नाम का object बनाया है इस object का file desktop location पे ही बनेगा, क्योंकि हमने यह path set कर रखा है आप किसी भी location पे file create कर सकते हैं, किसी भी file में अगर आप कुछ लिखना चाहते हैं अपने program के जरीए, तो आप वो कर सकते हैं तो यानि file में write operation perform कराने का program हम आपको बताने वाले हैं, तो चलिए हम program start करते हैं कि बनेगा कैसे सबसे पहले देखो file writer नाम का यह class है हमारा और यहां पर यह रहा अपना main method, जितना भी coding होगा inside इसी main method के अंदर हम करेंगे, तो जब भी हम files के साथ काम करते हैं तो हमेंसा exception आता है, उसका नाम होता है IO exception, तो हमें उसे handle करना होगा, तो इसलिए जो भी code लिखेंगे हम, उस operation perform करते हैं, तो वह exception हम handle कर सकें, ठीक है, तो इस try block के अंदर सबसे पहला code हम क्या लिख रहे हैं, file का एक object बनाएंगे, file create करेंगे, तो file हम create कर रहे हैं, Java में class है, file writer, ठीक है, इसी class की मदद से हम क्या कर रहे है, file एक file बना रहे है, उसका object create कर रहे है, तो file writer, यहाँ पे यह class है, और मुझे किस location पे file create करनी है, मुझे file create करनी है, desktop location पे, तो यहाँ से मैंने path को copy कर लिया, double quotes में यहाँ पे paste करेंगे, यहाँ पे double slash लगाते चलो, नहीं तो आपका file नहीं बनेगा, आपको error बोलेगा, ठीक है, और document location पे नहीं, मुझे desktop location पे file च name मेरे होना चाहिए, lc. मुझे एक txt file बनानी है, .txt extension मैंने इसका दे दिया, यह तो हो गया, file create कैसे करना है, हमने desktop location पे create कर दिया, file writer class की मदद से, तो अगर file create करते समय कोई भी exception आएगा, तो यह try block उसको handle करके, cache के पास throw कर देगा, ठीक है, handle करके नहीं, मतलब उस exception को cache क पास throw कर देगा, अभी मैं एक और try block use कर रहा हूं, और इस try block के अंदर हम file में क्या करेंगे, write operation perform करेंगे, अगर write operation perform करते वक्त कोई भी exception आता है, तो यह try block handle करेगा, आप चाहें तो एक single try block में भी कर सकते हैं, पर उसका नुकसान क्या होगा, हम आपको आगे program में ठीक है, इसका use करने से फाइदा क्या होगा, अभी आपको पता चल जाएगा, अभी मुझे write करना है file में, file का object reference का name है f, क्योंकि f object reference है, जो कि हमारे lc.txt file को refer कर रहा है, जो dextro में बनेगा, f. एक method होता है Java में, जिसका name क्या है write, ठीक है, write method use करके हम file में data को write कर सकते है मुझे क्या लिखना है file में, Java programming, जो यहाँ पर लिखेंगे, वही file में लिखा हुआ मिलेगा, Java programming is the best language, ठीक है, यह message मैं चाहता हूँ, file में write हो जाए, जब मैं file को open करूँ तो यह message मुझे दिखना चाहिए, उसके बाद हमने file को open करा, file में write करा, अब हम चाहते है, write करने के बाद ना, हमने जो भी file open करा था, वो close हो जाए, तो जितना भी security से related code होता है, closing से related जो भी statement होते हैं, हम उसे finally block के अंदर लिखते हैं, ताकि exception रहे या ना रहे, file में data write हो या ना हो, हमारा file close हो जाना चाहिए, यानि disconnect हो जाना चाहिए, इसका फाइदा क्या होगा, मालो इसी को data share कर रहे, real life example, तो data share हो या ना हो, हम चाहते हैं कि हमारा connection disconnect हो जाना चाहिए, इससे क्या होगा, कि अगर connection disconnect नहीं होगा, तो वो बंदा क्या करेगा, बाद में भी data हमारे phone से ले सकता है, या फिर अपने phone का data दे सकता है, इसमें, इसलिए, exception आए या ना आए, file में data write हो या ना हो, file close हो जानी चाहिए, finally block में हमने closing का statement लिख दिया, अब file close होने के बाद, हमें ये पता चलना चाहिए, कि file में data write हो चुका है, ठीक है, अगर exception नहीं आएगा, तो write होगा, exception आएगा, तो अपने cash block चलेगा, उसका code हम लिखेंगे आगे, यहाँ पे क्या लिख हम successfully wrote in file, ठीक है, यहाँ पे in file हम लिख रहे, successfully wrote data लिख देते हैं, यहाँ ठीक है, successfully data wrote in file, यह message हम लिख दिये कि, यह message आएगा, मतलब file create हुआ, file में data write हुआ, हमें पता चलिया, इस message के तुरू, और माल लो, file create करते समय, write करते समय, कुछ भी exception आता है, तो उसे handle करेगा अपने यह catch block, एक ही exception आएगा, IO exception, तो हम क्या कर रहे, इसी IO exception को ही न catch block में handle कर ले रहे, यही exception आकर होता है, इस IO exception के अंदर एक exception होता है, file not found का exception, कि file अगर available नहीं रहेगा, तो भी exception आ सकता है, तो exception आएगा, तो I को हम print कर दे रहे, जो भी exception आएगा, हमे कोई भी दिक्कत नहीं है, file writer class हमने use किया हुआ है, सबसे पहले IO package को हमें import करना होगा, क्योंकि IO package के अंदर ही, java में जितने भी file से related classes से available है, तो हमने java.io.multiplication का symbol दिया, मतलब IO package के किसी भी classes का हम use अपने program में कर सकते हैं, आप चाहते तो IO.file writer भी लिख सकते थे, ठी हैं कि यह output क्या देता है, compile कर दिया हमने, अभी अगर कोई भी exception होगा तो दिखेगा, exception नहीं है, नहीं दिखा, अब इसी क्या कर रहे, execute कर रहे, तो देखो successfully data wrote in file, मतलब file बना, file में data wrote भी हो चुका है, इस message के थुरू हमें पता चला, तो file desktop location पे बना होगा, और यह message भी हो file बना, अभी तुरंत बना यह, click करते हैं, इसमें देखो क्या लिखा हुआ है, java programming is the best language, यही data तो हमने लिखा, ठीक है, तो यह हमने आपको एक classes का use करके, file में data write कैसे करना है, यह बताया है, अभी और भी classes होते है, file में data write करने का, second class क्या होता है, buffered writer, third class क्या होता है, file output stream और एक class होता है, print writer, इन तीन classes का use करके, आप खुद file में data को write करेंगे, इनका भी आपको object बनाना पड़ेगा, data को write करने का तरीका थोड़ा सा अलग होगा, किसी में byte form में होगा, किसी में character form में होगा, लेकिन buffered writer, file output stream, और print writer, इन तीनों classes को आपको use करना है, मैं आपको homework दे रहा हूँ, अगर आप खुद से try नहीं करेंगे, तो नहीं सीख पाएंगे, मैं चाहता तो मैं खुद बता सकता था इसी program में, उन तीनों को भी लेकिन उन तीनों को आप खुद से try करें, internet की help लीजिए, किसी से पूछिए, लेकिन जरूर करिए, तभी सीखेंगे, अगर try catch use नहीं करना चाहतें, exception को handle नहीं करना चाहतें, फ्रोस keyword लिग दो यहां पे और इसी IO exception को फ्रोस कर दो, तो उसमें क्या होगा, main method का caller JVM exception को handle करके देगा, आपको यहां पे try catch लगा के handle करनी की ज़ौरत नहीं पड़ेगी, फाइल से data read कैसे किया जाता है, Java प्रोग्राम के जरीए हम इस प्रोग्राम में आपको बताएंगे, तो चलिए हम प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले आप देख सकते हमने file reader नाम का एक class बनाया हुआ है, और यह रहा हमारा main method, अभी हम क्या करेंगे, जो भी code लि लिखेंगे, try catch block बना के लिखेंगे, ताकि अगर कोई exception आए भी तो हम उसे handle कर ले, और अगर ना आए, तो हम जो भी operation perform कराना चाहते हैं, वो perform हो, सबसे पहले हम जिस भी file से data को read करना चाहते हैं, हमें वो file चाहिए होगा, तो Java में एक class होता है, file से data को read करने के लिए, जि सबसे पहले हमने एक file reader class का एक object बनाया, यहाँ पे file reader class का name है, और यहाँ पे हमें वो path देना होगा, जिस भी file से हम data को read करना चाहते हैं, तो हमारा file desktop location पे available है, तो सबसे पहले हम क्या कर रहे है, desktop location पे जाएंगे, यहाँ पे हमारा file है, यहाँ पे file है, हम किस file से data read करना चा है, lc.txt, जो कि desktop location पे available है, मैं आपको दिखा देता हूँ, कहाँ पे है, यह देखो, यहाँ पे हमारा lc नाम का file available है, और इस lc file के अंदर क्या लिखा हुआ, java programming is the best language in this world, इस data को हम क्या करना चाहते है, अपने इस console में read करना चाहते है, java program के जरीए, तो अभी यह कैसे ह होगा, हमने file को तो यहाँ पे import कर लिया, file reader class की मदद से, अभी हम file से data को read करेंगे, तो file से data को read करेंगे, एक और try block के अंदर हम read करेंगे, अगर read करते से में कोई भी exception आता है, तो यह try block handle करेंगा, आप चाहें तो एक single try block के अंदर भी read कर सकते हैं, पर मुझे क्या करना है finally block भी बनाना है, और file से data read होने के बाद file को मुझे close भी करनी है, इसलिए मैंने एक separate try block बनाया है, file से data को read करने के लिए, तो यहाँ पे हम एक variable बना लेते हैं, integer type का, और while loop हम use कर रहे हैं data को read करने के लिए, ठीक है, सबसे पहला यहाँ पे हमारा condition क्या होगा, हमारा file का object reference क name क्या है, r है, तो हम क्या लिखेंगे, r. एक method होता है read, read method क्या करता है, character by character data को read करता है, और integer के form में value return करता है, तो जो भी value यह return करेगा, उसे हम i में store कर देंगे, i का type इसलिए मैंने integer लिया है, अभी यह data तब तक read करता रहेगा, जब तक value not equal minus 1 ना हो जाए, तीक है, और इसे हम एक separate bracket में क्या कर देते हैं, close कर देते हैं, क्योंकि यह हमारा condition है, तो देखो, i का value जैसे ही minus 1 होगा, जैसे ही हमारा data read करना बंध होगा, अगर i का value minus 1 नहीं होगा, मतलब हम data को read करते रहेंगे, तो यहाँ पे while loop के अंदर हमें क्या code लिखना होगा, हमें data को console में read क करना है, तो system.out.print, और यहाँ पे अगर हम i को print करते हैं, तो जो भी data read method read करेगा, integer के form में value return करेगा, उस character का ascii value print होगा, लेकिन हमें exact वही data चाहिए, character चाहिए, तभी तो समझ में आगा क्या data है, तो हम क्या करेंगे, type cast कर देंगे, i का जो type print है, उसे हमने care में बदल दि integer के form में value return करता है, और एक single character by character यह data read करता है, तो यह हो गया data read हो रहा है, data read होने के बाद, हम चाहते हैं, हमने जिस भी file से data read करा है, वो file close हो जाए, और dot close हम finally block के अंदर लिखेंगे, finally block के अंदर closing का statement हम इसलिए लिख रहे हैं, ताकि अगर read करते समय कोई exception भी आ जाता है, तो हमारा यह file close हो जाए, ठीक है, connection close हो जाए, ताकि हमारे file से जो भी connection हमने establish किया था, connection disconnect हो जाए, फिर चाहे आप data read करो या ना करो, अभी मालो कोई भी exception यहाँ पर आता है, तो उसे हम cash block में handle करेंगे, तो file में जब भी हम काम करते हैं, तो common exception होता है, जिसका name है, I.O.Exception, ठीक है, यही exception अकर होगा, अगर आएगा तो, तो यहाँ पर हम क्या लिग देते हैं, यहाँ पर हम लिग देते हैं, system.out.println में, exception handled, ठीक है, यह हमारा message है, exception handled मतलब हमने exception को handle कर लिया, अगर exception आएगा, तब यह message print होगा, तो program अपना ready है, हमने file reader class यूश किया है, और I.O.Exception भी यह class है, जावा में ठीक है, इसे आप checked exception नहीं बोल सकते हैं, यह ऐसा exception होता है, जो compile time में occur होता है, compiler हमें warning देता है, कि आप इसे handle करो, तो हमने दो-दो classes use किये हुए है, I.O. package के, तो हमें I.O. package यहाँ पर import करना होगा, तो हम लिखेंगे java.io. और यहाँ पर multiplication के symbol में लगा रहा हूँ, strict, इसका मतलब यह, कि हमने file reader भी use किया हुआ है, और I.O. exception class भी use किया हुआ है, अगर आप यह streak नहीं लगाएंगे, तो I.O. file reader उसके बाद एक line में आपको फिर लिखना होगा, import java.io.io exception, तो दो line ना लिखने के बजाए हमने एक ही line में काम कर दिया, star लगा के, अभी इस program का हम आपको result दिखाते हैं कि क्या हम data को read कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, हमने program को compile करा, अगर कोई भी exception होगा तो यहाँ पे दिखेगा, नहीं होगा तो नहीं दिखेगा, तो यहाँ पे successfully program compile हुआ है, अब हमने enter मारा, तो देखो यह run हो गया, हमने data को read कर लिया है, java programming is the best programming language in this world, यह जो desktop location प मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखो हमारा file खुला हुआ है, और यह हमने data read किया हुआ है, आप दोनों data को देखो same to same exact वही चीज है, जो हमने read करा है, और finally block execute हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि जैसे ही console में हमने data read करा, उसके बाद हमारा file close हो चुका है, अगर आप इसका सबूत लेना चाहते हैं कि file close हुआ भी है कि नहीं, तो आप ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे क्या लिख रहे है, file closed, ठीक है, और यहाँ पे लन लगा देते है, slashon लगा देते हैं, नहीं, slashon नहीं लगा रहे है, read होगा, समझ में नहीं आएगा, यहाँ पे देखो data हमने read करा, उसके बाद एक message आया है, file closed, इसका मतला data read होने के बाद हमारा file close हो चुका है, तो मैंने आपको यहाँ पे file reader class use करके read method के थुरू, file से data read कैसे करना है, यह बताया है, अभी और भी classes होते हैं, जैसे buffered reader, scanner class, file input stream, यह तीन class का use करके भी आप file से data को read कर सकते हैं, जब आप buffered reader और scanner class से file के data को read करेंगे, तब आप read line method use करेंगे, यहाँ पे read method की जगा, यह method क्या करता है, read method में हम एक एक character data को read करते हैं, लेकिन read line method में हम एक पूरी complete line को एक बार में read कर सकते हैं, जैसे अगर मुझे इस complete line को एक बार में read करनी है, तब मुझे क्या करना होगा, read line method यूज करना होगा, तो उस method को हम buffered reader या फिर scanner class के case में use कर सकते हैं, और एक एक line, complete line data को एक बार में read कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम single character ही read कर पा रहे हैं, अभी देखो यहाँ पे try catch यूज करके हमने exception को handle किया होगा, मालो हम try catch नहीं लगा रहे, ठीक है, यह सारा try catch मैंने क्या किया हठा दिया, अभी exception तो आएगा, program हम चलाएंगे, तो exception हमें मिलेगा, इसमें कोई दोराय नहीं है, ठीक है, यह program चलेगा, तो exception हमें मिलेगा, लेकिन मुझे क्या करना है, सबसे पहले हम दिखा देते ह हमें आपको exception, क्या exception मिलता है, इसे close करते है, ठीक है, तो हमने program को compile करा, तो यहाँ पे देखो, exception आया है, line number 11 पे, और 8 पे भी आया है, unreported exception, file not found exception, ठीक है, unreported exception, input output exception, तो हमें क्या करना होगा, जब हम file चे data को read कर रहे हैं, तो file not found exception आ रहा, और जब file से हम जो भी file से data को read करना चाते हैं, तो वहाँ पे input, output exception आ रहा, तो अभी हम exception को handle कर सकते हैं, थ्रोज keyword की मदद से, input, output exception ही आया था, इसके अलावा तो कोई exception आया नहीं था, तो हमने थ्रोज keyword की मदद से exception को अभी यहाँ पे handle किया, तो इसका मत आप यह होता है, कि अभी main method exception को खुद handle नहीं कर रहा है, main method अपने caller से exception को क्या कर रहा है, handle कर रहा, तो main method का caller कौन है, main method का caller है JBM, तो अभी इस exception को कौन handle कर रहा, JBM handle कर रहा, अभी देखेगा program में कोई भी error नहीं आएगा, यानि कोई भी compiler हमें warning नहीं देगा, exception के लिए, क्योंकि हमने exception को JVM के पास throw कर दिया है अभी JVM exception को handle करेगा यहाँ पर देखो data हमने read कर लिया है मतलब जो भी exception आया था उसे JVM ने handle कर लिया तभी तो यह data हम read कर पारे file से तो इस तरह से आप दो तरीके से exception को handle कर सकते हैं अगर आप खुद नहीं करना चाहते हैं थ्रोज keyword की मदद से caller से exception को handle करवा सकते हैं नहीं तो try catch तो होता ही है बेस्ट अप्रोच exception को handle करने का उसमें guarantee होता है कि program नॉर्मल टर्मिनेट होगा अभी इस program में अगर मैं यहां पर लिख दू और डॉट क्लोज तो इसकी कोई guarantee नहीं है कि हमारा file close ही होगा read होने के बाद data लेकिन try catch में guarantee होता है क्योंकि family block के अंदर हमने यह code लिखा था उम्मीद करते हैं आपको concept समझ में आया होगा अगर आया हो तो आप खुद से घर में बफ़र्ड रीडर फाइल input stream और scanner class यूज करके फाइल से data को read करिएगा read line method यूज करके ठीक है package in java java में package क्या होता है कितने types का होता है package को लाने का purpose क्या था इसका यूज क्या है इन सभी चीजों को मैं इस एक वीडियो में आपको बताने वाला हूं most important topics में से एक है जावा का package तो चलिए जान लेते है what is package package होता क्या है package arrange number of classes interfaces and sub package of same type into a particular group package क्या करता है ना same type के जितने भी classes है interfaces है या फिर sub packages उन्हें arrange करता है और उनका एक particular group त्यार करके group बनाता है उसी को हम क्या बोलते है package बोलते हैं जैसे real life example यहाँ पे देखो note में मैंने क्या लिखा है package is nothing but folder in windows जिस तरह से हम अपने windows में folder बनाते हैं और folder का particular name दे देते हैं और उस folder में हम उसी से related data रखते हैं तो हम folder क्यों बनाते हैं अपनी सुविधा के लिए बनाते हैं ताकि हमें जब भी data की ज़ुरत पड़े तो हमें पता हो कि इस folder के अंदर हम उस folder में जाके directly उसे यूज कर लें तो ठीक इसी तरह जावा में package भी होता है package में क्या होता है सेम तरह का जितना भी classes होता है उसका एक अलग group बनता है और हम उस group का एक package बना देते हैं तो हमें अगर उन classes को यूज करना होता है तो हम package को directly import करके उन्हें यूज कर लेते हैं तो यही होता है package अभी हम आपको बताते हैं कि java में package कितने types का होता है पहला होता है predefined second होता है user defined प्रीडिफाइंड वह package होता है जिसे पहले ही define किया जा चुका है java developers के द्वारा ठीक है जैसे java.lang package java.util package java.io java.applet java.awt java.net java.sql package तो यह जितने भी packages से न यह predefined package है इन्हें हमें खुद से बनाने की ज़रूरत नहीं यह java developer बना गए है ठीक है तो इसमें java.lang package आपको दिख रहने यह java language का by default package है यह language supported package है इसमें जो भी classes होते हैं उन्हें हम यूज करते हैं तो java.lang package को इंपोर्ट करने की हमें जरूरत नहीं पड़ती है अगर हम इंपोर्ट करेंगे तो भी चलेगा नहीं करते हैं तो यह by default file handling में जितने भी input output operation कराने के लिए classes interfaces से वो java.io package के अंदर है इसी तरह से java.applet, java.awt, java.net, wave related application बनाने के लिए इन packages के हम यूज करते हैं इनके अंदर भी उसी से related classes और interface रखे गए हैं लास्ट में java.sql है अगर आप database से related कुछ भी काम कर रहे हैं तो java.sql package भी बना के रखा है तो जब मैं आपको jdbc connection करके दिखाऊंगा java और oracle database का तब देखेगा इस package का भी हम यूज करेंगे तो मैंने already अपने program में आपको इन तीन package का यूज करके दिखा दिया है औ अब भी बात करते हैं user defined package की user defined package बनाने के लिए आपको package keyword लिखना है और package का name देदेना है तो आप यहाँ पे package का name देखो हम कुछ भी दे सकते हैं यह हमारा मर्जी क्योंकि यह user defined package हम बनाएंगे जो programmer होता है वो खुद बनाता है अपने personal use के लिए और इन्हें हम अपने personal use क के लिए यूज नहीं कर सकते हैं इनका जो यूज डिफाइंड किया जा चुका है बस हम उसी काम के लिए इन्हें इंपोर्ट करके यूज कर सकते हैं ऐसा नहीं कि यूटिल का scanner class का यूज हम अपने लिए खुद से यहाँ पर बना के करें नहीं वह पहले ही डिफाइंड है यूटिल पेकेज में है रन टाइम में वैलओ इन्पूट लेने के लिए तो प्री डिफाइंड है यूजर डिफाइंड हुज से बनाएं खुझ से परसनल्यूश के लिए यूज करें तो अब चलिए हम आपको एक्सेस मोडिफाइड बताते हैं पैकेज में एक्सेसिस क्या रोल है, तो access modifier क्या होता है, ये हमें बताता है कि वो जो data member है, वो कहां तक accessible है तो सबसे पहले यहां पर दिखा देता हूं, चार access modifier होते हैं, जावा में private, default, protected और public, सबसे पहले बात करते हैं, हम private की, तो जैसा इसका नाम ही देखो private है, अगर कोई data private होता है, तो वो data सिर्व और सिर्व उसी class में accessible होगा जहां पे इसे बनाया गया है ठीक है यानि within class यह accessible होगा क्या within package accessible हो सकता है within package से मतलब यह है कि मालो एक package के अंदर 10 classes है और उस 10 class में से एक class में हम private data member बना के रखे हैं और बाकी का now class जो की same package का हिस्सा है वो भी यूज़ करना चाहते हैं तो क्या private को यूज़ कर सकते हैं नहीं कर सकते हैं प्राइवेट को सीर्फ और सिव जिस class में बनाया जाएगा वही use करेगा same package का other class भी use नहीं कर सकता outside package by subclass जब same package का class use नहीं कर पारा तो outside वाला कहां से करेगा outside package use करेगा ये भी नहीं करेगा तो ये हो गया private अभी बात करते हम default की तो default में अगर कोई member default होता है तो same class में वो accessible होगा इसके अलावा वो within package भी accessible होगा मतलब अगर same package में 10 class है और किसी एक particular class में हमने default data member बनाया तो default data member को उस package के सभी class भी use कर पाएंगे outside package by subclass यहां accessible नहीं होगा और outside package भी accessible नहीं होगा मतलब उस package के बाहर हम default member को access नहीं कर पाएंगे जिस package में हमने इसे बनाया है same package में accessible होगा within package रहेगा अभी बात करते है प्रोटेक्टेड प्रोटेक्टेड की जब भी बात आती है ना super class subclass का concept आता है यानि inheritance का तो सबसे पहले अगर कोई member protected है तो within class accessible होगा इसमें कोई डाउट नहीं है विदिन package भी accessible होगा क्योंकि जब default accessible है तो प्रोटेक्टेड तो होगा ही क्योंकि इसमें थोड़ा सा ज्यादा छूट मिलता है हमें क्या outside package by subclass accessible होगा यहां पे भी यह accessible होगा इसका मतलब यह होता है कि माल लो हमने package 1 में protected data member बनाया और package 2 का कोई class access करना चारा कोई subclass access करना चारा package P1 के इस protected member को तो वो access कर सकता है मैं program बना के आपको अगले video lecture में दिखाऊंगा भी अभी बात करते क्या outside package जा सकता है तो outside package नहीं जा सकता यहां पे यह नहीं हो सकता अभी public access modifier की हम बात करते हैं यह तीनों हो चुके हैं अभी इसकी बात कर रहें तो इसका नाम देखो क्या है public है public मतलब हर जगा यह accessible होगा इसे कहीं से भी कोई भी access कर सकता है इसमें किसी भी तरह का restriction नहीं है security नहीं है तो यह हो गया access modifier package जब हम यूज करेंगे तो इन्हें आपको जानना पड़ेगा क्योंकि इसी के थुरू हम package में काम करेंगे अब ही आपको हम बताते है package यूज करने का advantage क्या मिलेगा अब है अगर हम package यूज करते हैं तो code को reuse कर सकते हैं हम same package को अपने अलग project में भी import कर के same code को reuse कर सकते हैं बार-बार reuse कर सकते हैं सेक्ज़ प्रोजेक्ट में जहां चाहें कर सकते हैं कैसे नियर को सिक्योरटी भी मिलता है हम आंक有沒有 को ठाईबेट या Default रखके अपने डीडेटा में को सिक्यूर कर सकते में सेम पैख तक WITHIN पैकेस अगा आप और आप सेक्योरटी नहीं देना चाहते थो तो आप पब्लिक कर दो डेटा मिंबर को ठीक है फास्ट सर्चिंग से मतलब यह है कि जब जावा में पैकेज नहीं था ना जितने भी क्लासे से इंटर्फेसे से वह सभी एकी जगापि coś भी हैं थे गीड़ होता होता हुँ पूरा जावाकर लाइबरियलिस सर्च होता था उसमें टाइम लगता था लेकिन जावा ने क्या किया पैकेश करके सेम तरह का जितना भी class जैसे फाइल से related classes को आयो package में डाल दिया system supported classes को जावा के लाइंग और दिया तो इससे क्या होता है कि अगर हम फाइल में काम कर रहें तो हम सिर्व आयो package को इंपोर्ट कर लेंगे ना तो हमारा काम हो जाएगा जावा का पूरा theory scan करने का ज़रुवरत नहीं सिर्फ Amos पैकेज से ही हमारा काम हो जाता है यह सर्चिंग इसका मतलब यह होता है कि– हमने दो पैकेज बनाया पीवन box wreck is muss make class in a close is to be to make class in my box Rock्+. इस तरह से हम कर सकते हैं अलग-अलग package में सेम नाम का क्लास हम बना सकते हैं तो इसमें क्या वह naming conflicting का problem दूर किया गया इस तरह के problem में भी package का यूज होता है सबसे last और important है hiding package का यूज करके आप अपने पूरे source code को hide कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ अपने किसी भी फ्रेंड को अगर आप मदद करना चाहते हैं तो package बनाके उसे दे दो source code देने की जौरत नहीं है फिर भी उसका काम हो जाता है ठीक है यानि encapsulation का facility भी इसमें है inheritance का facility भी इसमें है security भी है naming conflicting भी है फास्ट सर्चिंग भी है लेकिन इसका disadvantage क्या है इसे यूज करने से हमें disadvantage क्या मिलता है we cannot pass parameter to package हम package से parameter पास नहीं कर सकते हैं जैसे यह पीवन पैकेज मैंने बनाया न तो इस पीवन को हम इस तरह से लिखके यहां पर parameter पास नहीं कर सकते हैं तो यह हो गया package क्या होता है advantage, disadvantages, access modifier मैंने सभी चीजों को बताया इस वीडियो में आने वाले वीडियो लेक्चर में हम क्या करेंगे इन्ही access modifier का यूज करके package का program बना के आपको दिखाएंगे जिनमें हम चीजों को प्रूफ करके देंगे ठीक है तो उसके बाद package name तो यहाँ पे package name में आप कुछ भी name ले सकते हैं यह आपकी मर्जी है क्योंकि हम user defined package बना रहें अपना खुद का package बना रहें उसके बाद semicolon लगा देना है और आपको coding start कर देनी है तो यह बन जाएगा हमारा user defined package लेकिन आपको package बनाने से पहले कुछ rules और regulation को जरूर जानना चाहिए package statement must be first line of the program यह जो syntax है package बनाने का यह आपके प्रोग्राम के एक दम पहले line में होना चाहिए rule number one second क्या है the way of compilation of these classes would be different package में जो भी classes होते हैं उन्हें compile करने का process अलग होता है java c space hyphen d space dot फिर से space आपको देना है class name dot java अगर आप ऐसे लिखेंगे तभी आपका package का program compile होगा और जैसे ही program compile होगा एक folder create होगा package के name से और उसी folder के अंदर हमारा dot class file available रहेगा अब हम discuss करते हैं package member accessibility मतलब package में जो भी member होगा उसे कहां तक accessibility करने की permission होती है तो सबसे पहले member को हम चार तरीके जब बना सकते हैं private default protected public यही चार member होंगे जो हम बनाएंगे तो अगर मालो कोई member private होता है तो वो सिर्फ और सिर्फ वी दिन class accessible होगा उस class के बाहर वो और कहीं accessible नहीं होगा जिस class में private member होता है उसे हम केवल उसी class में access कर सकते हैं in fact same package का other class भी access नहीं कर सकता जब same package का other class access नहीं कर सकते हैं तो package के बाहर access करने का तो कोई सवाल ही नहीं उड़ता तो चलिए private access modifier का हम package में accessibility आपको proof करके देते हैं जो मैंने यहां पे कहा है प्रोग्राम बनाने के लिए हम अपने computer screen के पास आ गए हैं तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं अपने इस program को save कर रहे हैं तो मैं desktop location पे इसे save कर रहा हूं new folder के अंदर तो हम किस name से save करेंगे class का name हम रखेंगे a.java हमारा extension होगा ठीक है हमने desktop में new folder के अंदर a.java नाम से अपने इस program को save कर रहा हैं तो सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं एक package बना रहे हैं तो package keyword हम use करेंगे और package का एक name हम ले लेते हैं आप कुछ भी ले सकते हैं जैसे यहां पे अखिलेश के अंदर हम क्या कर रहें एक class बना रहे ए नाम का और इस class के अंदर हम एक member बना रहे हैं method private void method का name है so ठीक है यह क्या करेगा किसी भी एक message को display करने का काम करेगा हम एक एक point आपको prove करके देंगे बस आपको हमारा program समझना है यहां पे message क्या होगा learn coding हमने message यहां पे लगा दिया ठीक है यह हमारा message है यह हमारा member method जो private है यह class A का member है ठीक है अब हम क्या कर रहे हैं इसे access कर रहे हैं तो सबसे पहले main method बनाएंगे और यहां पे class A का हमें object बनाना होगा method को access करने के लिए क्योंकि वो non-static method है तो r. अगर हम so लिखते हैं तो अभी आपको क्या लगता है हमारा so method access होगा वो call होगा चलिए देखते हैं प्रोग्राम को हमने save करा तो अभी मैं आपको दिखा दू प्रोग्राम हमारा कहां save हुआ है new folder के अंडर देखो यहां पे a.java नाम का java file है ठीक है अभी सिर्व इतना ही यहां पे है अब हम च तो पैकेज का प्रोग्राम को कंपाइल करने का तरीका थोड़ा सा अलग होता हुआ तरीका क्या है जावा सी space hyphen d space. डाट फिर से क्लास का नेम ड़ॉट जाब है और यहां पे के अंदर यहां पे देखो निव फोल्डर के अंदर एक पैकेज Image красив नाम से एक folder बना है और इस folder के अंदर हमारा एक डॉडट क्लास फाइल है ठीक है मतलब package का program時間 compile करने से package का नेम से एक folder बनता है और उस फोड़ textedor के अंदर अपना ये डॉड़ क्लास फाइल होता है just right इतना दूर तक किलिए यह आपका अभी चलिए प्रोग्रां को हम आपको रन कराके भीखाते हैं रन कराने का सिंपल तरीका लिवा घल उसके बाद हमारा क्लास also склад एक किस पैकेज का इस सहे क्लास एक स्पैकेज का हिस्चा है अखिलwir अखिलेस डॉट क्लास नेम उसके बाद आपको एंटर मारना है तो देखो यहां पर हमारा मेसेज आ चुका है लर्न कोडिंग इसका मतलब हमारा यह जो मेथड प्राइवेट था इसको हम अपने क्लास एक के अंदर एक्सेस कर पारें क्लास एक खुद एक्सेस कर पारा मतलब कि दिन क्लास एक्सेसिबल है लेकिन अगर इसी काम को हम एक अलग क्लास में करें मालो हमारे पैकेज अखिलेस के अंदर दो क्लास है हमने एक और क्लास बनाया भी ठीक है और इस क्लास बी के अंदर हम क्या कर रहें एक्सेस करने की कोशिस कर रहें क्लास एक प्राइवेट मे तो अभी program compile हो रहा है जैसे ही यह compile होगा यहां पे देखो line number 16 के लिए error बोल रहा क्या बोल रहा so has private access in a our .so हमारा यह जो so method class a में यह private है आप line number 16 में जो access करने की कोशिज कर रहे हो other class b में आप access नहीं कर सकते क्योंकि यह क्या है यह private है तो private member same package का दुसरा class भी उसको access नहीं कर सकता है private member को सिर्व वही class access कर सकता है जिस class का वो member है तो आप देखो package अखिलेज का ही class A class B लेकिन वो access नहीं कर पा रहा खुद class A का member तो यहीं होता है private access modifier second member accessibility होता है default default member बनाने के लिए हमें किसी भी तरह का keyword की जरूरत नहीं पड़ती है अगर आप default keyword लिखेंगे तो भी चलेगा नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा वो by default default member ही रहता है तो default member को within class हम access कर सकते हैं यानि जिस class में इसे बनाएंगे वहां तो यह accessible होगा ही साथ ही साथ अगर मान लिजे हमारे package में दो classes है तो हमारे same package का दूसरा class भी default member को access कर सकता है लेकिन package के बाहर सब class access नहीं कर सकता और other package भी normally access नहीं कर सकता तो चलिए default access modifier को भी हम आपको प् होगा private access modifier हम अगर हटा देते हैं तो यह हमारा default method बन चुका है और default method को within class मतलब class यह तो access कर ही सकता है same package का other class भी भी access कर सकता है तो चलिए हम आपको करके दिखाते हैं कि accessible है कि नहीं हमने एंटर मारा अभी program हमारा compile हो रहा है अगर यह compile हो जाता है मतलब accessible है अब हम क्या कर है इसको run करने के लिए जा रहें तो run करने के लिए हमें यहां पर class b लिखना होगा class b इसलिए हम आपको दिखाते हैं new folder के अंदर हम अखिलेस के अंदर अगर जाते हैं तो देखो b.class नाम का हमारा .class file बना है क्योंकि main method अभी class b के अंदर है यहां पर main method है तो अभी run हम करे की कोसिस कर रहा है member method को तो देखो class b ने access कर लिया है learn coding message आ चुका है मतलब default member को within class और same package का दूसरा class यानि within package भी access कर सकते हैं हम अगर इसी काम को हम class a के अंदर करेंगे तो हम बहुत ही असानी से कर सकेंगे इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि जब same package का class b access कर पा रहा तो same package का class a क्यों नहीं कर सकता है बिल्कुल कर सकता है तो अभी हमने देखो यहां पर compile करा तो यह compile हो रहा हमारा program अब हम इसे run करने जा रहे class a के नाम से ठीक है क्योंकि class a में अभी main method a.class में हम run करेंगे तो यहां पर देखो learn coding message फिर से आ चुका है तो default जो member होता है उसे आप within class जिस तरह से अभी हमने करके दिखाया और within package यानि जो other class हम बनाये थे class b यहां भी कर सकते हैं और default member बनाने के लिए आपको इस तरह से default keyword की जौरत नहीं पड़ती अगर आप default keyword लिखेंगे तो भी चलेगा नहीं लिखेंगे तो भी चलेगा तो यह हुआ हमारा default access modifier थार्ड होता हमारा member बनाने का तरीका protected हम किसी भी member को protected भी बना सकते हैं protected तब बनाते हैं जब हम चाहते हैं कि member वहीं तक accessible हो जहां तक हम चाहते हैं ठीक है तो अगर कोई भी member protected होगा तो वह within class accessible होगा within package भी accessible होगा मतलब एक package में दो class है तो दोनों access कर सकते हैं protected member को outside package बाइस सब-class इसका मतलब यह है कि दूसरे package का सब-class भी प्रोटेक्टेड मेंबर को XS कर सकता एकστेंड की वर्ड की मदद से उसके बाद outside package में हम XS नहीं कर सकते प्रोटेक्टेड मेंबर को तो चलिए इसका भी प्रोग्राम बनाके हम आपको प्रूव करके देते हैं इन थ्री पॉइंड स्को अब अगर हम इस मेत्ट को protected बना दे जो class A के अंदर है तो हमें क्या करना होगा protected access modifier यहाँ पर यूज करना होगा अब ये method protected है तो उसे class A तो access करेगा ही अखिलेश package का class B भी इस method को access करेगा तो अभी class B ही access करने की कोशिस कर रहा class A का object बना के सबसे पहले इसका result दिखाते हैं access कर पारा की नहीं यहाँ पर हमने देखो compile कर दिया है class A को क्योंकि method हमारा class A में है आपको उसी class को compile करना है जिसमें आपका method है अभी हम run किसको करेंगे run हम करेंगे class B को तो class B अखिलेश package का method है तो अखिलेश डॉट उसके बाद class का नेम भी तो यहाँ पर देखो learn coding message print हो चुका है इसका मत्ता protected member को same package अखिलेश का other class B भी access कर पारा लेकिन क्या same class access कर पाएगा जब same package का other class access कर पारा तो क्या वही class access कर पाएगा जिस class में उसे बनाया गया है चलिए हम चेक कर लेते हैं access कर पारा कि ने class A class A को हमने compile करा अभी यह compile हो रहा है अभी हम run करेंगे तो यहाँ पर हम क्या करेंगे class A लिखेंगे तो यहाँ पर देखो learn coding message print हो चुका है मतलब same class भी access कर पारा same package का other class जैसे class B यहाँ पर था तो वह भी हमारे इस method को access कर पा रहा लेकिन अगर यहाँ पर protected member हैं अगर हम यहाँ पर extend keyword लिख के करें तो यह ज्यादा अच्छा प्रोच होगा क्योंकि protected मतलब inheritance आपको extend करके ही चलना है तो अभी class B हमारा सब class बन चुका है तो अभी इसके पास advantage क्या आगिया ना कि class B अपने object से access कर पाएगा अभी तक class B को super class का object बनाना पड़ रहा था जूट मूट का तब access कर पा रहा था लेकिन वह अभी extend कर लिया है तो अभी class B अपने object से access करेगा अभी उसे class A के object के उपर depend होने की जरूरत नहीं है compile हम एको ही करेंगे क्योंकि method class A में है अभी access कौन करने की कोशिस कर रहा access करने की कोशिस कर रहा class B तो run करेंगे class B को तो देखो learn coding message आ चुका है अभी class B ने अपनी object से access कर रहा है यह best तरीका होता है लेकिन जो protected member होता है ना उसे हम other package में भी access कर सकते हैं जैसे हम चलो एक नया package आपको बना के दिखाते हैं तो सबसे पहले इसे हम new folder के अंदर ही save करते हैं c.java नाम से ठीक है class बना रहे c.java नाम से तो यहां पे सबसे पहले हम एक package बना लेते हैं package के name हमने अंकुस दिया और इस अंकुस package के अंदर हमें class बना रहे c अभी यह class c क्या बोड रहा ना कि जो package अखिले से उसमें एक class है उसके अंदर protected method मुझे access करना है class c बोड रहा है package अंकुस का जो class है तो कर सकता है तो करने के लिए उसे यहां पे सबसे पहले extend लिखना होगा class a को extend करना होगा यानि outside package है हम अभी अंकुस package दुसरा package outside package by subclass protected member accessible है तो यहां पे c हमारा subclass है और a हमारा super class है तो जब भी other package में हम access करने के लिए जाते हैं किसी भी method को किसी दुसरे class के तो हमें पहले वाले package के class को public बनाना होता है यह rule है अगर class a public नहीं रहेगा तो class a का protected method class c access नहीं कर पाएगा और अभी हम किस class के method को access करने की कोसिस कर रहे उस package का ने में अखिलेस तो सबसे पहले हमें अखिलेस package को क्या करना होगा यहां पर import करना होगा डोट यहां पर इस ट्रिक मतलब अखिलेस package में जितना भी class है हम सब को यहां पर import करके access करना चाहा है फिलाल एक ही class है कोई दिकत नहीं चाहाए आप dot so लेकिन यह object हमने create करा है तो यहां पर तो main method चाहिए होगा क्योंकि बीना main method के program execute कैसे करेगा तो यह object creation का जितना भी line है इसको इस method के अंदर कर दो ठीक है तब होगा हमारा सही coding अभी चलो program को save करते हैं तो अभी हमारे इस folder के अंदर देख लो class a का java file है class c का java file है और class a को हमने compile किया था तो उसका folder बना था इसके अंदर a dot class है b dot class क्योंकि b करके भी हमने आपको दिखाया था ठीक है अभी चलते हैं इसे compile करने तो compile हम सबसे पहले class a को करेंगे क्योंकि हम जिस method को access करने की कोसिस कर रहें वो method कहां पर है compile हो चुका है वो method है class a के अंदर अगर class a public नहीं होता तो हमें error मिल जाता अभी तक अब चलते हैं class c यानि package अंकुस में अभी यहां पे न हमें एक और काम करना होगा हमें class c को भी compile करना होगा और package style में ही करना होगा क्योंकि class c भी अंकुस package के अंदर है तो यहां पर क्या बोड़ रहा है ए इस नोट पब्लिक इन अखिलेस चैन्नोट भी एक्सेस्ट फ्रोम आउटसाइड package class c extends a तो यहां पर देखो हमने class a को पब्लिक किया हुआ है तो यहां पर एरर तो नहीं बोलना चाहिए था फिलाल हम क्या करते हैं class a को फिर से कर रहे compile और अभी class c को भी हमें क्या करना होगा compile करना होगा ठीक है तो यह अभी compile हो रहा है देखो successfully compile हो चुका है अगर class a पब्लिक नहीं होता यहां पर एरर बोलता अब run करने की बात आ रही है तो देखो सबसे पहले folder में दिखा दूँ मैंने class c को जैसे ही compile करना package पैकेज अंकुस कभी एक folder बना है और इस अंकुस folder के अंदर यह डॉट क्लास फाइल है सी का अभी हम run करेंगे तो run हम उस class को करेंगे जहां पर हमने object बनाया है जहां पर हम access कर रहे है तो जावा package पैकेज अंकुस का class c को हम run करेंगे क्योंकि class c एक्सेस करने की कोशिस कर रहा सो मेथड को जो की class एक प्रोटेक्टेड मेथड है और बिना extend किये हुए access नहीं कर सकता क्योंकि class c को हमें sub class बनाना है outside package में protected के case में तो देखो यहां पर learn coding मेशेज आ चुका है इसका मतलब हम protected member को outside package अखिलेश package से अंकुस package में access कर रहे हैं extend keyword की मदद से class c को sub class बनाने के बाद और class c अपने object से access कर पा रहा तो यह हुआ हमारा protected access modifier का accessibility package के अंदर सबसे last होता है हमारा public अगर हम किसी भी member को public बना देते हैं तो वह within class within package outside package by sub class outside package वह हर जगह accessible होगा क्योंकि वह public है तो इसका program बड़ा ही simple बनेगा public member को कहीं भी access करिएगा कोई भी error आपको नहीं मिलेगा तो चलिए इसका भी program बनाके इन points को हम प्रूफ करके देते हैं अभी अगर हम package अखिलेस में जो class A है इसके इस method को protected ना करके अगर हम public कर दें ठीक है तो अभी यह method public हो चुका है मतलब यह class A access करेगा package अखिलेस के अंदर और भी जितने classes होंगे वो भी access करेंगे हम outside package यहां पर भी access कर सकते हैं extend करके जिस तरह से protected को करके दिखाया कर सकते हैं लेकिन public है तो हम outside package भी कर सकते हैं स्टार्टिंग का तो तीन चीज हम कर सकते हैं वो मैंने आपको private default or protected में जो करके दिखाया वो इसमें होगा आप खुछ से practice कर लेना ठीक है अभी यहां पर public advantage क्या है कि anywhere anytime कहीं भी access कर सकते हैं बीना किसी extend keyword की मदद से और in fact class A का object रहेगा class C को object भी नहीं बनाना पड़ेगा बस package को import करना है और कुछ नहीं क्योंकि अभी public है public है मतलब कहीं भी access करो कोई दिक्कत नहीं है चलो program को करते हैं सबसे पहले class A को compile करेंगे क्योंकि अभी अपना method class A में है ठीक है package अखिलेस के अंदर एक लास के अंदर है अभी क्या करेंगे अपने second package के class C को भी हम compile करेंगे और package style में ही करेंगे क्योंकि package अंकुस के अंदर class C मेंथड है outside package है अभी हम ठीक है outside package by subclass नहीं है अभी हम सिर्फ outside package है तो so has protected access in a तो देखो इसलिए ऐसा बोड़ रहा क्योंकि मैंने control s से save नहीं किया save नहीं करेंगे तो error तो बोलेगा फिर से starting से process करते हैं a को compile फिर c को compile फिर run करके आपको result दिखाएंगे c को compile कर रहे अभी अगर यह compile हो जाता है तो run करेंगे ठीक है अभी कर रहें run जावा package अंकुस का class c access करने की कोसिस कर रहा देखो यहां पर access कर चुका learn coding advantage क्या मिला यहां पर ना हमें extend keyword लिखना पड़ा ना class c का object बनाना पड़ा और देखो class package अखिलेस में class a के अंदर 100 method है और हम किसी दूसरे package अंकुस में class c के अंदर उसी method को access कर रहें क्योंकि वो public है public को आप कहीं भी access कर सकते हैं आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे multi-threading क्या होता है जावा में multi-threading का definition देंगे हम multi-threading का concept भी समझाएंगे और Java में multi-threading को लाने का purpose क्या था Java language को क्या profit हुआ तो चलिए सबसे पहले start करते हैं what is multi-threading multi-threading is a process to execute multiple threads at the same time without dependency of other threads called multi-threading multi-threading एक ऐसा process है जिसमें क्या होता है same time में multiple threads execute होते हैं और यह जो multiple threads है जब यह execute होते हैं तो यह किसी दूसरे threads के उपर depend नहीं रहते हैं मत्तब multiple threads same time में बिना किसी दूसरे threads के उपर depend हुए execute होते हैं जानी सिस्टम का performance increase होता है तो यहां पर concept क्या है multi-threading का मैं आपको समझाता हूं सबसे पहले consider करो कि यह हमारे पास एक program है ठीक है यह अपना एक program है इस program में तीन काम हो रहे हैं सबसे पहला काम हो रहा है deposit का second काम क्या हो रहा withdraw का और last में काम क्या हो रहा check balance का ठीक है तो अभी हमारे program में देखो एक ही thread है जिसका name है main thread तो main thread इस program को जब start करेगा execute करना तो पहली line से start करते हुए यहां तक आएगा वो तो main thread को इस काम को करने में पूरे program को execute करने में मालो 20 minutes लग रहे हैं ठीक है यह फिर 30 minutes आप कुछ भी समझ लो 30 minutes लग रहे हैं तो हम क्या कर सकते हैं जब इस हमारे single program में हम तीन operation को तीन सब टास्क को perform करा रहे तो हम इन्हें अपने हिसाब से three parts में divide कर सकते हैं और three parts में divide करने के बाद हम इन्हें अलग-अलग threads बनाके रख सकते हैं जैसे हमने त्रेड टीवन को responsibility दिया है deposit वाले operation को perform कराने का इसका responsibility विड्रो प्रेशन पर्फॉर्म कराने का त्रेड त्री का responsibility जैबी हम दिया है balance चेक करने का ठीक है और इन तीनो threads को जैबी हमने अलग-अलग location में memory दिया है जैसे यह memory addresses समझो ठीक है अलग-अलग location में तीनो threads को memory मिला है तीनों अपने operation को perform कराएंगे इंडिपेंडेंट ली तो मालों यहां पे एक user है तीन user हम बनाते हैं अभी यह जो पहला user है ना इसका नाम consider करो राज है यह उस पहले request कर रहा deposit के लिए इसे कुछ पैसे deposit करने हैं तो टीवन त्रेड तुरंत execute होगा deposit का काम होगा सेम टाइम में अपना यह राहूल यूजर जो है यह भी request कर रहा उसी सेम टाइम में जिस टाइम में इसने deposit कर रिक्वेस्ट करा तो अगर एक अकेला में त्रेड होता तो वह पहले इसके request को सुनता उसके बाद इसके request को सुनता जब तक इसका काम में त्रेड अकेले करता यह चुप चाप बैठा रहता लेकिन अभी यहां पे देखो हमने अलग-अलग त्रेड बना दिया है तो सेम टाइम में deposit का request भी होगा पूरा सेम टाइम में इसका request भी पूरा होगा विड्रोगा और एक और यूजर माल लो यहां पे क्या बोले इसका नाम ठीक है रिती ठीक है इसने भी request किया इसने balance चेक करने के लिए request भेजा तो अभी तीनों का 10 मिनट लग रहा तो मल्टी ठीडिंग में क्या होता है multiple threads simultaneously सेम टाइम में execute होते हैं और execute होते ही क्या होता है सारे टास्क सेम टाइम में complete होते हैं इससे हमारा टाइम भी बशता है और सिस्टम का performance भी increase होता है यही होता है है multi-threading जावा लैंग्वेज आज के टाइम में जो इतना popular है उसके popular होने का reason है multi-threading क्यूंकि multi-threading में क्या होता है हमारा time भी बशता है और multiple इस user ने request करा deposit के लिए तो अब यह दोनों भी सेम टाइम में request कर सकते हैं इसमें कोई दिक्कत ने है क्योंकि यह other user है हम bank में जाते हैं तो अगर हम balance deposit कर रहे हैं जमा कर रहे हैं तो उसी सेम टाइम में को विड्रो भी करेगा कोई अपना balance चेक भी करेगा तो इससे क्या होत सेम टाइम में इसको भी कर रहा है तो यहां पर देखो CPU का maximum use हो रहा है मल्टी थ्रेडिंग में अभी बहुत टाइम से हम आपको टीवर्ण टीटू टीथ्री बहुत बात कर रहें थ्रेड के बारे में तो यह थ्रेड क्या होता है आपको यह भी पता होना चाहिए वाट इस थ्रेड त्रेड रदिधा प्रीडिफाइंड क्लासी जावा वीच इच अवैल बिन जावा डॉट लाइंग पैकेज जावा के लंग पैकेज में थ्रेड नाम का एक क्लास है ठीक है तो यह रहो थ्रेड होता क्या है बेसिकलिश के लिए सेग इसींट यून्ये मना disp यूण टीटू टीट्री ये तीनों थ्रेड इंडिपेंडेंट एक्जिक्यूट हो रहा क्योंकि जैविम इनको अलग-अलग मेमरी लोकेशन में इस्पेस दिया है अगर इसमें कुछ एक्सेप्शन भी आज आता है फिर भी टीटू और टीट्री इंडिपेंडेंट एक्जिक्यूट होंगे इनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो ट्रेड जो है बेसिक यूनिट होता है हमारे सीप्यू का यानि प्रोसेसर का जो की मल्टिपल सब टास्क को परफॉर्म कराने के लिए में यूज करते है सेम सिंगल प्रोक्राम के लगा सकते हैं अभी जावा में करने का कितना वwh क्यां पहला होता है एक्स्टेंडिंग ट्रेड क्लाष सबसे पहले तोच इंप्लीमेंट क्लास होता है में जिसको इंप्लिमेंट करके एक्स्टेंड करके हम थ्रेड कर सकते हैं जावा में मल्टी थ्रेडिंग का काम कर सकते हैं सेकेंड होता है एक रनेवल इंटरफेस होता है जिसको इंप्लिमेंट करके हम जावा में थ्रेड क्रियेट करके के multi-threading परफॉमब कर सकते हैं तो यह हो गया thread multi-threading क्या होता है अभी multi-threading कहां यूज़ करना चाहिए कभ यूज़ करना चाहिए और multi-tasking and multi-threading में अंतर क्या है चलिए थोड़ा सा उसे भी discuss कर लेते हैं तो अगर हम multi-tasking की बात करें यहां पर मल्टी टास्किंग में सबसे पहला बात यह याद रखो कि मल्टी टास्किंग में दो अलग अलग प्रोग्राम होंगे मालो यह प्रोग्राम पीवन है यह प्रोग्राम पीटू है और भी प्रोग्राम हो सकते लेकिन एक से ज्यादा प्रोग्राम होंगे इसके अंदर मालो दो सब टास्क है और इसके अंदर भी तीन सब टास्क परफॉर्म कराने के लिए हैं तो मल्टी टास्किंग में क्या होता कि अगर इसका एक टास्क अग्जेक्यूक हो रहा थो इसका भी एक स्की सेमघ में एक्जेक्यूक होगा हमारा प्रोटेसर यहां पर सी प्रीय EVERY करेगा लेकिन आप ध्यान से देखो जब उसका एक स्क्राइक स्ट प्रोसेस फी वन का तो यहां पर वेक्ट कर रहा हो यह डिपेंड है इसके complete होने पर और यहां पर भी जब यह वाला एक्जिक्यूट हो रहा तो यह दोनों वेट कर रहे हैं कि अगर यह complete होगा तब हम एक्जिक्यूट होंगे तो इसमें dependency होता है और time भी save नहीं होता है मल्टी टास्किंग आपको वहां perform कराना है जब आपके पास multiple अलग अलग प्रोसेस होंगे जैसे पीवन पीटू और उनके अंदर सब टास्क हैं और आपको perform कराना है देखो मल्टी टास्किंग हो रहा कि नहीं यहां से एक टास एक्जिक्यूट हो रहा यहांसे देखो совμृत कर कर रहे हैं अभी मति ट्रेडिंग की बात करें तो मल्टी ट्रेडिंग में क्या होता है एक single program ही होगा और इसके अंदर sub task होगे जाए हना और इन sub task को same time में हम thread बना के क्या कर सकते हैं बिना किसी dependency के ये भी execute होगा ये भी execute होगा तो जब single program हो और उस single program के अंदर multiple sub task हो perform कराने के लिए तो हम क्या करते हैं thread की मदद से same time में जितने भी multiple task होते हैं उन्हें perform करा लेते हैं ऐसा नहीं कि यह execute होगा तो यह wait करेगा multi trading में कोई wait नहीं करता है सब एक साथ execute होते हैं क्योंकि हम thread बना के रखते हैं लेकिन इसमें क्या होता है इसका एक task execute हो रहा उसके बाद यहाँ पर आएगा इसका भी एक करेगा ठीक है स्वीच कर जाता है उसके बाद जब यह complete हो जाएगा तो यह task start होगा execute होना उसके बाद same time में यह भी execute होगा तो हम देखो अलाग-अलग program में same time में switch कर रहें यह execute हो रहा तो यहाँ पर आये थे t1 t2 में से कोई भी आगे पीछे execute हो सकता है लेकिन यहाँ पर सेम प्रोग्राम के अंदर ही यह सारा काम हो रहा है तो multi trading में single program के अंदर multiple सब टास्क होते हैं अगर same time में सभी सब टास्क को perform कराना है multi trading यूज करेंगे अगर अलग-अलग program है और अलग-अलग program का एक सिंगल सब टास्क को ही समय में perform कराना है तब हम मल्टी टास्किंग यूज करेंगे यह होता है मल्टी टास्किंग और मल्टी ट्रेडिंग में difference मल्टी ट्रेडिंग में हम आपको यह बताएंगे कि how many ways to create or define a thread java में कितने तरीके से हम किसी भी thread को define या फिर create कर सकते हैं सबसे पहला तरीका होता है by extending thread class second तरीका होता है by implementing renewable interface यही दो तरीका होता है java में किसी भी thread को define करने का तो इन दोनों में बेस्ट अप्रोच होता है यह second वाला तो फिलाल इस वीडियो लेक्चर में हम आपको by extending thread class बताएंगे उसके बाद अगले वीडियो लेक्चर में जब हम इसको भी पढ़ा देंगे तो आपको भी पता चल जाएगा यह बेस्ट अप्रोच कैसे हम किसकी मदद से by extending thread class तो यहां पर हम क्या लिखेंगे extends thread ठीक है thread एक सुपर क्लास है जावा में जो की जावा के लैंग पैकेज में अवेलेबल है तो यहां पर class A की यह body होगी तो इस thread class के अंदर एक method है जिसका name है run तो यहां पर हम क्या करेंगे उस run method को यहां पर हम override कर है override का मतलब यह run method जो है जो हम लिखने जा रहे है अभी public void run यह method हमारे thread class में already available है तो यह हमने class A बना दिया तो इस पूरे process को हम क्या कहते हैं इस पूरे process को हम कहते हैं define a thread हमने thread define कर दिया है class A का तो अभी इस run method के अंदर हम जो भी code लिखेंगे न उसी code को perform कराएगा हमारा thread ठीक है यह thread का job है thread को यही काम करना है जो हम इस run method के अंदर code लिखेंगे यही task होगा thread का तो अभी इस thread को object कैसे बनाना है इस thread को start कैसे करना है चलिए उस part को भी हम discuss करते हैं कि यहां पर हमने class बनाया भी ठीक है इस class के अंदर यह हो गया अपना public static void main method ठीक है इस main method का इस main method के अंदर हम क्या करेंगे सबसे पहले अपने जो भी thread को हमने define करा है उसका object create करेंगे तो उससे पहले मैं आपको यह बता दो कि Java के हर program में एक thread होता है उस thread का name क्या होता है main thread इस main thread को कौन कॉल करता है JVM कॉल करता है main thread का दो ही काम होता है इस main method को पूरा execute करना और साथ ही साथ जितना भी child thread हमने define करा है उनका object बना के start करना तो सबसे पहले हम अपने child class thread जो define किये हैं उसका object बना लेते हैं T नम का तो यहां पर हमने object बनाया अभी हमें क्या करना है अपने thread को start करना है तो हम क्या लिखेंगे टी डॉट एक method होता है thread class का start तो यहां पर हमने अपने thread को start कर दिया तो देखो जब प्रोग्राम का पहला line start हुआ main method में तो यहां पर एक thread था उस thread का name क्या था main thread यहां पर भी एक thread ही है लेकिन इस line से यहां से दो thread है एक हो गया main thread और एक हो गया हमारा यह t.start जो हमने thread define किया है यानि class A का thread तो यह start method क्या करता है यह start method internally इस run method को call करेगा और run method को call करते यह सारा code execute हो जाएगा यानि हमारा thread जो t है उसका एक ही job है इस काम को करना और मालो इस main method के बाद इस thread को start करने के बाद यहां पर हम कुछ भी code लिखते हैं यहां पर main method के अंदर तो इस इस का करने का किसका duty को execute कराने का duty है WHO होगा और जावा की हर एक चारिक्रीड को नहीं करता है वह त्रेड की मदद से करता है तो यहां पे室रह से main thread हमारे child thread के लिए काम कर रहा उसका object बनाया फिर उसे start method से start किया और run method execute हुआ तो यह हमारा call हुआ ठीक है जो thread हमने define किया था ठीक उसी तरह main thread के लिए JVM होता है JVM क्या करता है main thread को start करता है और main thread का दो ही responsibility होता है main method को पूरा execute करना और जितने भी child thread हम बना रखे हैं define कर रखे हैं उनके object बना के उन्हें start करना यहीं दो काम होता है main thread का यहां पर आपको एक और बात मैं बता देता हूं कि जब program का हमारा execution start हुआ था यहां पर केवल एक ही ठीक था main thread जब हमने thread और एक है अपना यह टी नाम का चाइड़ी त्रेड तो इस चाइड़ी त्रेड का एक ही responsibility है एक ही जौब है इस run method के अंदर लिखे task को complete करना और अपने इस main thread का एक ही दो जौब है सबसे पहले चाइड़ी त्रेड का object बना के उसे start करना और second यहां पर जो भी टास्क है उसे execute करना तो इसी चीज को चलिए हम आपको figure के थूरू यहां पर बता देते हैं देखो program का जब execution start हुआ था माल लो तो एक ही thread था उस thread का name क्या था main thread अभी जब यहां पर हमने object बनाया चाइड़ी त्रेड का उसके बाद यहां पर दो थ्रेड हो गए एक हो गया main thread यह तो रहे गही और एक हो गया हमारा टी नाम का thread तो main thread का responsibility क्या है चाइड़ी त्रेड का object बना के start करना और main method को पूरा कराना चाहते हैं thread के तुरू अपने चाइड़ी त्रेड के तुरू उसे execute करना तो चलिए इसी चीज का हम प्रोग्राम बना के आपको यह प्रूफ करके देते हैं कि कैसे दो thread होते हुए भी simultaneously दोनों thread execute होंगे कोई भी एक दुसरे के ओपर depend नहीं होगा सेम टाइम में दोनों का execution start होगा program में देखो आप line number two से line number seven तक हमने जो भी किया है हमने बस thread को define किया है किसकी अब जो भी thread हमने डिफाइन किया है उससे हमें कुछ काम करवाना होगा तभी तो हम थ्रेड बनाए उसे define किये हैं तो हम क्या काम करवाना चाहते हैं हम चाहते हैं कि जब यह thread हमारा start होती तो वो मेरे नाम को five times print करें हम ये काम करवाना चाहते हैं अपने द्वारा बनाए गए थ्रेट से तो five times मेरा नेम तब print करेगा जब हम five times loop को execute करेंगे तो loop का value five तक ले जाएंगे और i की value increase होगा ठीक है उसके बाद मेरा नाम print होना चाहिए five times तो हम लिखेंगे system.out.println और यहाँ पे हम क्या करेंगे अपना नेम प्रिंट करा रहें यानि हम अपने थ्रेड टीग से क्या काम कराना चाहते हैं कि मेरे नाम को five times print करो जो भी थ्रेड हम define किये हुए होते हैं उस थ्रेड से अगर आपको कुछ भी काम कराना है तो आपको इस run method के अंदर उस code को लिखना है हमने लिख दिया code को अभी हमने थ्रेड को यहाँ पे देखो object बनाया class a कार thread को start भी कर दिया start method की मदद से तो अभी आप यह सोचते होंगे कि हम start method को object से call कर रहे तो यह run method कैसे कॉल हो जागा start method क्या करता है thread को start करने के साथ साथ internally run method को भी call करता है तभी यह run method कॉल होगा और हम जो भी काम thread को दिये हैं जो भी job thread को दिये हैं करने के लिए वो वो करके देगा हमें अभी मालो यहां पर हम कुछ भी code लिख देते हैं जैसे इसी code को हम यहां से copy कर रहे हैं और इस main method में यहां पर हम same code लिख दे और यहां पर एक another name हम print करें जैसे यहां पर हम एक name print कर रहे हैं अंकूस तो इस job को कौन perform करेगा यह main thread का job है और यह child thread का job है जो thread हमने बनाया है टी नाम का ठीक है इतना आपका doubt clear है तो चलो इस program का हम आपको result दिखाते हैं किसका result क्या display होता है सबसे पहले हमने program को compile करा अभी यह compile हो रहा उससे पहले एक बात बता दूना multi-threading में कभी भी आप यह नहीं बोल सकते कि output क्या आएगा मतलब कि sequence में आएगा अभी दो thread है हमारे पास एक है टी नाम का thread और एक है main thread दोनों एक साथ execute होगा देखना देखो सबसे पहले two times main thread execute हुआ उसके बाद यह पूरा हमारा five times हमारा child thread t execute हुआ फिर main thread execute हुआ मतलब simultaneously दोनों thread execute हो रहा फिर run करेंगे अभी देखो अलग output आया एक बार main thread चला दो बार हमारा thread चला फिर main thread चला फिर फिर दो बार हमारा thread चला फिर main फिर हमारा thread एक बार चला फिर main thread तो आप जितने बार run करेंगे ना उतने बार आपको अलग output मिलेगा तो multi threading में आप यह नहीं बोल सकते कि result क्या आएगा किस form में आएगा लेकिन यहां पे दोनों thread देखो simultaneously execute कर रहा same time में तो अभी multi threading हम यूज क्यों करते हैं यूज करने का पीछे का purpose क्या है आपको मैं वह भी बताता हूं ठीक है तभी तो आपका concept clear होगा मालो हम चाहते हैं कि हमारा जो result है वह एक second के delay में प्रिंट हो एक second के बाद प्रिंट हो एक second का interruption आए बीज में तो हम slip method में 1000 डाल दिया है यह millisecond का value है इसका मतलब एक second तो यह जो slip method है यह thread class का method हम लिख रहे है thread.slip अब same result हम चाहते है कि main thread में भी क्या हो जो भी result आए वह एक second रूख रूख के आए तो हम यहां पे भी लगा दिये तो अभी इस program को अगर हम compile करते हैं तो ध्यान से देखना इसका result ठीक है थोड़ा सा समझाना पड़ेगा यहां पे देखो line number 9 पे एक exception आया है unreported exception एक्सेप्षन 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 आया है चेक्ड एक्सेप्षन कंपाइलर बोड़ रहा है कि हमें report करो क्योंकि आप एक सेकेंड का जो thread को interrupt कर रहे हो अगर मालो run time में कुछ exception आता है तो कैसे handle करोगे हमें report करो तो exception main method में आ रहा तो main method क्या कर रहा है एक्सेप्षन को खुद ना handle करने के विजाए वो exception को क्या कर रहा फ्रो कर रहा फ्रोज exception का name क्या interrupted exception और वही सेम exception यहां पर भी आएगा line number 9 में भी और line number 16 में भी आएगा ठीक है यहां पर यह लाइन नमबर 23 में यहां पर भले एक ही दिखा रहा लेकिन अगर हम यहां का handle नहीं करते हैं यहां का handle नहीं करते हैं यहां का handle कर लेते सबसे पहले तो देखो यह जो run method है यह एक ओवर्राइड मेथड है इसका सबूत अगर आपको चाहिए तो यहां पर मैं लिग देता हूं ओवर्राइड ठीक है यह थ्रेड क्लास में पहले ही अवेलिबल है तो ओवर्राइड मेथड से आप चैप से अपको खुद हेंडल करना पड़ेगा है यहां पर हम खुद ट्राइड कैच लगा के एक्सीप्ट गरेंगे क्योंकि यहां पर त्रोज करने का कोई रास्ता नहीं ही है तो इस risky code को try block के अंदर हम डाल देंगे मैंने डाल दिया और exception को handle करने के purpose से catch block यहां पर बना रहे हैं और exception का name क्या था जो line number 9 में आ रहा था interrupted exception अभी देखो हमने खूद यहां पर handle करा अभी इस program को run करेंगे तो अभी देखना है exception कहां पर बोलेगा line number अभी आएगा ठीक है 31 पर बोड़ रहा same interrupted exception जो पहले line number 9 पर बोड़ रहा था मतलब यहां पर जहां पर हमने फिर से thread को एक second के लिए interrupt किया है तो यहां पर हम exception को खूद handle ना करने के बजाए throw कर सकते हैं ठीक है अभी इस exception को जिसको हम थ्रोस कर रहे हैं इसको जेविया मेंडल करेगा में मेथट का कॉलर ठीक है हमने exception को handle कर लिया है अभी इसका result दिखाते हैं और आपको यह बताएंगे कि multi trading हम क्यों use करते हैं use करने का फाइदा क्या है compile हो गया अभी रन कर रहे हैं तो देखो फाइब सेकेंड में हमारा यह रिजर्ड प्रिंट हो गया फाइब सेकेंड लगे इसको प्रिंट होने के लिए पहला सेकेंड में यह हुआ दूसरे सेकेंड में यह आया तीसरे सेकेंड में इतना हुआ चौथा सेकेंड में यह हुआ पच्वा सेकेंड में यह हुआ मतलब मैंने क्या कर दिया फन कर दिया और अभी start method तो call करेगा नहीं fun method को क्योंकि वो एक normal method है कोई extraordinary method तो है नहीं thread class का तो अभी हम fun method को call कर रहे हैं तो अभी हमारे इस program में cable एक thread है उस thread का name क्या है main thread तो main thread सबसे पहले fun method को call करेगा उसके काम को करेगा इस काम को करेगा फिर main thread अपने काम को करेगा तो अभी जिस काम को करने में हमें total 5 seconds लग रहा था अभी उसी काम को करने में हमें देखिएगा total 10 seconds लगेगा और अभी हम multi threading achieve नहीं कर रहे था हम output भी बता सकते हैं override method तो यह है नहीं अभी इस program का output हम compulsory बता सकते हैं क्योंकि हमें पता है कि fun method को लोगा तो five times यह result आएगा अखिलेज उसके बाद main thread अपना result दिखाएगा ठीक है तो देखो यहां पे अभी main thread को ही सारा काम करना पढ़ रहा अभी हम single threading कर रहे ठीक है single threading क्योंकि अभी एक ही thread है हमारे पास main thread तो देखो एक सेकंड दो सेकंड तीन सेकंड चार सेकंड पांच सेकंड छे सेकंड साथ आठ नव दस मतलब अभी उसी काम को करने के लिए टोटल दस सेकंड लग गया जब हमारे पास दो थ्रेड था एक main thread था और एक हमारा खुद का थ्रेड था तब उसी काम में टोटल फाइब सेकंड लगा था तो मैंने इस वीडियो में आपको क्या क्या बताया मैंने बताया कि कैसे आप by extending thread class की मदद से किसी भी thread को define करके जो दूसरे thread के उपर depend हुए बिना और कैसे जब हम multi threading achieve करते हैं दो thread तीन thread लेके काम करते हैं तो हमारा वही काम आधे समय में हो जाता है जब हम single thread में काम करते हैं यानि सिर्फ एक thread होता है जो की main thread होता है तो उसी काम को करने में हमें ज्यादा time लग जाता है तो यही फायदा होता है multi threading का multi threading में हम CPU का maximum use करते हैं जब 2 thread execute हो रहा था तो कम समय लगा मतलब CPU का पूरा use हमने किया अभी एक thread है तो जब हमारा main thread इस काम को कर रहा था तो यह सारा काम हमारा रूका हुआ था मतलब CPU थोड़ा सा आराम भी कर रहा था तो यह concept है multi threading का second approach होता है किसी भी thread को create करने का by implementing runeable interface तो इस video lecture में हम इसी point पे focus करेंगे कि कैसे runeable interface का use करके हम किसी भी thread को create कर सकते हैं तो चलिए start करते हैं सेकेंड अप्रोच हमारा मालों यहां पर हमने एक class बनाया class A और हमें यहां पर लिखना होगा कि इंप्लीमेंट्स रनेबल इंप्लीमेंट्स इसलिए लिखना पड़ रहा क्योंकि रनेबल एक इंटरफेस है ठीक है जिसे हम इंप्लीमेंट कर रहे हैं यहां पर हमें thread क्रियेट करने के लिए क्या लिखना होगा एक मेथड होता है है रनेबल इंटरफेस के अंदर रनेबल इंटरफेस के पास केवल एक ही मेथड होता है उस मेथड का नेम क्या है पब्लिक वॉइड मेथड का नेमे रन ठीक है और इस मेथड के अंदर हम जो भी कोड लिखेंगे यह कोड क्या होगा इसी कोड को आप बोल सकते हैं यह थ्रेड का जॉब है थ्रेड जोब मतलब यहां पर जो भी आप थ्रेड से जोब परफॉर्म कराना चाहते हैं आपको वही सोर्स कोड यहां पर लिखना है और यह अपने क्लास को हमने क्लोस कर दिया तो इतना जो प्रोसेस हमने यहां से लेके यहां तक किया इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे इस प् run method के अंदर हमने कोड लिखा है यह त्रेड का जोब है मतलब यही जोब हम त्रेड से परफॉर्म कराना चाहते हैं उसे आपको run method के अंदर लिखना है अभी सेकेंड काम होता है कि हमने त्रेड तो डिफाइन कर दिया है अब इस त्रेड को अग्स सबसे पहले हमें क्या करना होगा हमें object करना होगा किसका इस class एक तो object क्रियेट करना बहुत ही simple है कि निव कीवर्ड तो हमने देखो जब main method के पहले line में यहां पहम आये थे तो यहां पर कितना थ्रेड था एक ध्रेड था उस थ्रेड का नेम क्या है main thread अभी हमने class A का object create कर दिया है तो इस class A के पास इस thread को start करने का इस run method को execute कराने का कोई यह नहीं है तरीका नहीं है ठीक है thread को start करने का priority इसके पास नहीं है runable interface के पास ठीक है तो अभी अगर हम करते हैं directly r.start तो आपको क्या लगता है यह run method कोल हो जाए गर हमारा thread start हो जाएगा नहीं क्यों क्योंकि start method thread class के अंदर है ना कि इस runable interface के अंदर runable interface के पास के वाल एक ही method रन method तो अभी thread को start करने के लिए हमें क्या करना होगा thread class का object बनाना होगा यहां पर हम लिखेंगे thread टी निव ठ्रेड यहां पर thread class का object हमें इसलिए बनाना पड़ा कि कुई thread को start करने के लिए हमें start method चाहिए और वह start method इस thread क्लास के अंदर है ठीक है तो अभी हम क्या कर सकते हैं thread को start कर सकते हमें लिखना होगा टी डॉट इतने लिख के छोड़ देते हैं तो अभी यह जो thread class है ना इस thread class के पास भी एक इसी interface रनेबल की तरह run method है तो thread class अभी अपने run method को call करेगा उसको target करेगा लेकिन हमें क्या execute कराना है हमें इस run method को execute कराना है और thread का job क्या है यह source code execute करना है तो उसके लिए हमने class A का जो object बनाया था इस object reference को as a parameter हमें यहां पे पास करना होगा यहां पे start method में जो हमने इस R को as a parameter पास किया है यहां पे हमें नहीं करना है sorry मैंने यहां पे mistake करा थोड़ा सा इसको ऐसे ही रखना है इस object reference R को यहां पे पास करना है thread class के पास तो अभी क्या होगा यह thread class के पास हमारे class A का object reference आ गया तो अभी यह जो thread का object T था वो इस R को refer कर रहा और इसके चलते क्या होगा यह R किसको target कर रहा है यह R चाहता है यह run method execute हो तो अभी जब हम इस T से start method को start करेंगे तो हमारा यह run method call हो जागर हमारा thread का यह job हम perform करा सकते हैं real life example अगर हम दे runable interface का तो runable interface अपने आप में समझो यह एक machine है ठीक है लेकिन इस machine को start करने का जो power होता है वो इस runable interface के पास नहीं है machine को start करने का power cable is thread class के पास है इसी लिए हमें इसका object बनाना पड़ा और अपने class A का object reference यहां से pass करना पड़ा और जब अब हम T. start करेंगे तो अभी यह start method इस run method को target करेगा ठीक है जो की interface का run method है तो चलिए इसी चीज को हम practically आपको प्रोग्राम के जरीए प्रूफ करके देते हैं प्रोग्राम में आप देखिए line number 2 से line number 7 के बीच हमने जो भी किया है उसे बोलते है defining a thread हमने thread को define किया है जो भी job देना चाहते हैं आप इस run method के अंदर उसे करेंगे उस code को लिखेंगे तो हम क्या चाहते हैं एक message print कराना कितने times 5 times चाहते हैं तो यहाँ पे loop चलेगा 5 times तक i की value increase होगी हम चाहते हैं कि एक message print हो 5 times तक तो उसे हम लिकरे system.out.println यहाँ पे क्या लिकरे my child thread ठीक है यह मेरे दुआरा बनाया गया child thread है यह message 5 times आना चाहिए तो यह जो job है यह हमारे दुआरा बनाये गए thread को perform करना पड़ेगा तो यहाँ पे देखो हमने class A का object बनाया है और runable interface के पास इतना capability नहीं है कि वो thread को start कर सके क्योंकि start method thread class के पास है इसलिए हमने क्या किया thread class का भी object बनाया है और t.start किया है तो अभी यह thread class अपने run method को call करेगा ठीक है यह interface के run method को call नहीं करेगा लेकिन हमें तो यह source code execute कराना है इस run method को call करवाना है तो हमें इस class A का क्या करना होगा reference यहां पर pass करना होगा हमने r को यहां पर देखो pass कर दिया ठीक है तो अभी हमारा यह run method call होगा thread class का जो start method है अभी इसको target करेगा क्योंकि हमने इस r को as a parameter यहां पर pass कर दिया तो यह t अभी r को refer कर रहा है और r चाहता है यह run call हो अभी main method में देखो line number 16 में एक thread था और एक main thread है अभी 2 thread है यहां पर line number 20 से तो इसका काम है हमारे इस run method के task को perform कराना लेकिन अगर कुछ code हम main method के अंदर लिख देते हैं जैसे यह सारा code हम copy कर रहे और यहां पर main method के अंदर हमने यह code लिख दिया और यहां पर message क्या दे रहे में थ्रेड ठीक है तो अभी इस code को execute कराने का किसका responsibility है में थ्रेड का responsibility है तो सबसे पहले हम आपको अपने इस source code को run करा के result दिखाते हैं इसका result क्या आता है प्रोग्राम अभी हमारा compile हो रहा है compile हो गया इसे हमने run किया देखो पहले हमारा child thread execute करा उसके बार main thread और एक बार देखो हमारा subset उपर में यह main thread का message भी आया है ठीक है इस तरह से यहां पे देखो सबसे पहले main thread एक बार execute हुआ फिर अपना child thread execute हुआ फिर four times main thread मतलब two threads simultaneously execute हो रहे बिना किसी other thread के उपर depend हुए है तो यह हमारा simple सा program था इस program में मैंने आपको यह बताए कि कैसे multiple threads एक साथ execute होते हैं जैसे हमारे इस program में main thread और हमारा यह t-name का thread एक साथ execute हो रहा बिना किसी एक दुसरे के उपर depend हुए बिना दोनों एक साथ simultaneously execute हो रहा दोनों का result mix up हो के आ रहा और multi threading में आप कभी भी यह guess नहीं कर सकते कि output कि sequence में आगा क्योंकि आप program को जितने times execute करेंगे उतने times आपको अलग अलग आप पुट देखने को मिल सकता है क्योंकि दो थ्रेड एक साथ execute हो रहा तो किसी भी थ्रेड का result आगे पीछे हो सकता है तो main thread का दो job होता है सबसे पहले child thread का object create करके उसे start करना और यहां पर जो भी code लिखा होता है वो main thread का ही job होता है main thread को ही execute करना होता है और child thread का एक ही job होता है जैसे यहां पर हमने child thread को start किया तो उसका एक ही काम है इस run method में जो भी job हम thread से करवाना चाहते हैं उसे करके देना तो यह simple सा concept था हमारा implementing runable interface के द्वारा multi thread को achieve करना अब हम देखेंगे जावा के इस full course में बहुत ही important सबसे important topic what is collections heart of the java इसे कहा जाता है collections को collections java का एक framework होता है जिसे आप API भी बोल सकते हैं जिसमें सारी चीजें पहले से ही की गई है ठीक है predefined है आपको बस collections को use करना आना चाहिए अपने project में इससे क्या होगा आपका समय बचेगा आपको खुद code लिखने की जौरत नहीं पड़ती है तो चलिए जानते हैं यह collections होता क्या है java collections are the set of predefined classes and interfaces java collections में बहुत सारे predefined classes और interfaces है जो पहले सही implemented है that helps programmer to perform different kinds of data structure operations like sorting searching traversing उसके बाद storing and processing data efficiently यह जो predefined classes और interface पहले से ही defined किये गए हैं collections में जावा के वह programmer की बहुत मदद करते हैं कैसे अगर आपको जो भी data structure आपको याद होगा अगर आप c c++ पढ़े होंगे तो वहाँ पे अगर मैं आपको बोल दू c language में आप leaf operation perform करों तब आपको क्या करना पड़ेगा stack बनाना पड़ेगा तो वहाँ पे आप stack खुझ से implement करेंगे पहले उसके बाद leaf operation perform कर पाएंगे अगर मैं कहूं फीफो operation perform करके दिखाओ c language के data structure में तो आपको क्या करना पड़ेगा पहले क्यूं को implement करना पड़ेगा उसके बाद आप फीफो perform कर पाएंगे लेकिन जावा में आपको कुछ नहीं करना predefined classes मौजूद है आपको बस उन्हें यूज करना आना चाहिए आपका ये सारा काम वहां उस class में implement किया गया है अगर आप कुछ भी data structure का करना चाहते हैं जैसे sorting searching traversing storing processing data structure में हम इनी काम को करते हैं तो आपको इनके लिए code लिखने की जौरत नहीं है ठीक है आपको बस predefined class यूज करना आपका काम हो जाएगा तो यहां पे हम discuss करते हैं collection का hierarchy यह hierarchy यह ठीक है तो यहां पे जो भी rectangle symbol को represent कर रहें वह interface है जैसे यह दोनों interface है हमारा जो भी circle होगा वह circle से जिसे हम denote करेंगे वह हमारा class होगा और dot dot arrow से जो भी represent करेंगे वह interface को implement किये हुए interface होंगे या फिर class होंगे और यह जो dark arrow है यह हमारा extend को represent करेगा तो travel हमारा root interface है यानि सुपर सभी का boss है यह इसके अंडर में आता है collection interface और इस collection के अंडर में आता है तीन और interface list q set अगर हम list interface की बात करें तो list interface में यह चार predefined class है ठीक है यह interface है लेकिन यह सभी class है तो अगर आपको array list class को use करना आता है तब आप क्या कर सकते हैं array बना सकते runtime में जितना value चाहे input ले सकते हैं array में delete कर सकते हैं array की किसी भी position पे element insert कर सकते हैं sort कर सकते हैं यह सभी चीज आप कर सकते हैं यह class का बस आपको object बनाना बाकि इसका coding पहले ही Java करके रखा हुआ है इसमें बहुत सारे object बनाइए और अपना काम start करिए वेक्टर class के अंदर आता है stack class जो कि stack extend किया हुआ vector को अगर आपको leaf operation perform कराना है तब आप stack class को use करेंगे तो इसमें से जितने भी main classes है उनका practical हम आपको दिखाएंगे करेंगे ठीक है लेकिन क्यूं इंटरफेस के अगर हम बात करें तो इसमें एक और interface आता है dq dq interface के अंदर में आता है array q एक class है जो कि dq interface को क्या किया हुआ है implement किया हुआ इंटरफेस को implement किया जाता है और एक class दूसरे class को extend करता है तो अगर आपको फीफो प्रेशन परफॉर्म करना है जावा में फस्ट इन फस्ट आउट तब आप array dq class यूज करेंगे ठीक है तो इसको भी आपको फीफो के रिए q को implement करने की ज़ूरत नहीं है इसको बस आपक class एक और इंटरफेस है of i lol एक अंदर भी एक प्रिदिफैंड क्लास होता है हो और इसको क्या हुआ यह हुआ यह हमारा asset, linked asset, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, array list, link list, stack और array deque, ये चार बहुत important collections predefined class है, तो इनका हम practical example आपको करके दिखाएंगे, तो चलिए start करते हैं, Java collections का practical, सबसे पहले हम array list predefined class का practical देखेंगे, तो array list class को use कैसे करते हैं, use करने के लिए आपको array list class का object बनाना पड़ेगा, तो कैसे बनाएंगे, हमें लिखना पड़ेगा array list, अपने class का name, फिर किस तरह का value आप अपने array में store करना चाहते हैं, आप यहाँ पर लिखेंगे, मुझे string type करना है, तो मैं string लिखूंगा यहाँ पर, उसके बाद एक variable का name आपको यहाँ पर provide करना पड़ेगा, तो हम variable का name ले इसमें रहेगा, और यह parenthesis, हम directly object इसलिए create किये array list class का, क्योंकि यह predefined implemented class है, हमें बस इसे use करना है, इसका code नहीं लिखना है, इसलिए direct object बनाओ, use करो, अभी यह util package में है, तो हम क्या करते है, util package को import कर लेते हैं, तब इसको use कर पाएंगे, अब array हमारा बन चुका है, array object बनक की दे रही है, तो कैसे insert होगा, हमें variable का name लिखना पड़ेगा, name.add, एक predefined method होता है, array list class का, इसके थुरू आप array में element insert कर सकते हैं, जैसे, अंकित, यह हमारा first element है, और भी add करने है, तो आप लिख सकते है, name.add, अंकूस, मुझे एक और करना है, आप जितना चाहें कर सकते है ठीक है, run time में आपका उतना ही memory बनेगा, जितना element आप add करेंगे, अलताफ, तो यह तीन element हम add कर लिए, अब अगर हमें print करना है, तो हम लिखेंगे, system.out.print, और print कर देंगे, यहाँ पे name को, code को run करेंगे, तो यह तीनों print होना चाहिए, देखते हैं, तो यहाँ पी यह अंकित, अंकुस, अलताफ, प्रिंट हो चुका है, अब अगर आपको और भी element अपने array में add करना है, तो आप कैसे करेंगे, आपको लिखना पड़ेगा, name.add, अब मालू मुझे एक और element add करना है, उसका नाम रहेगा, anis, तो अभी anis हमारा add हो चुका है, ठीक है, क्या क करते हैं, प्रिंट करके दिखा देते हैं, हुआ है कि नहीं, यहां पर प्रिंट एलन लिख देते हैं, यह पुराना array है, और यह अभी नया array, इसमें anis भी रहेगा, तो यहां पी देखिए, हमारा नया वाला array में, last में देखिए, anis add हो गया, तो अगर आप इस तरह से add कर करते हुए चलेंगे, तो element last में ही add होगा, ठीक है, लेकिन मान के चलिए कि मुझे beginning में या फिर middle में add करना है, मुझे middle में element add करना है, मैं चाहता हूँ, अंकित के बाद रोहित print हो, उसके बाद अंकूस आ है, तो कैसे करेंगे, अंकित के बाद रोहित आना चाहिए, तो यह प्रिंट होना चाहिए, एरे के one position पे प्रिंट होना चाहिए, रोहित, उसके बाद हम क्या करेंगे, प्रिंट कर देंगे एरे को, और यहां पे भी print अलन लगा देते हैं, ठीक है, अभी देखिएगा हमारा रोहित middle में add होगा, हमारे एरे में, एक सेकेंड, और पूड स्क् starting का एरे था, तीन element का, फिर हम अनिस add किये, दूसरा एरे, ending में element add हो रहा था, लेकिन हमें middle में करना था, तो हम middle में add करने के लिए position बताए कि किस position पे add करना है, एरे के one position पे देखो, अभी रोहित add हो चुका है, तो इस तरह से आप middle में, ending में, beginning में add करना है, कैसे करेंगे beginning का भी दिखा देते हैं, तो देखो हमें कुछ भी code लिखने की जौरत नहीं पढ़ रहे है, beginning का index number 30, हम चाहते है, beginning में add हो जाए हमारा, आमीर, आमीर हमारा एकदम starting में print होना चाहिए, area का beginning position पे, अभी क्या करेंगे, इसको copy करेंगे, और यहां पे paste कर देंगे, अभी दे आमीर एकदम starting में add हुआ है कि नहीं, बिलकुल add हुआ है, और यह हमारा previous area भी है, बाग की सब area भी आप यहां पे देख सकते हैं, तो मैंने आपको area के beginning में, ending में, middle में, हर position पे element क्या करके दिखाया, insert करके दिखाया, add करके दिखाया, अब remove करके दिखाते हैं कि कैसे remove करते सबसे पहले इसको run करके देख लेते हैं, एक phrase area है, मुझे अंकुस को remove करना है, कैसे remove करूंगा मैं, मुझे लिखना पड़ेगा, name.remove, तो यहां पे index number, अंकुस का index number है 1, तो यहां पे मुझे 1 लिखना पड़ेगा, जैसे मैंने 1 लिखा, अब अगर हम अपने area को print करेंग तो अंकुस नहीं रहेगा हमारे area में, यहां पे देखिए, पहले वाले area में यह element था, अंकुस था, अब दूसरे वाले area में हमने अंकुस को हटा दिया, अंकुस remove हो चुका है, तो इस तरह से आप अपने area के element को remove कर सकते हैं, अब अगर माल लिजिए, आप area के किसी भी element को replace करना चाते है, उसका value change करना चाते है, तो कैसे करेंगे, ठीक है, remove तो हमने कर लिया, remove बारे जगा पे ही बता देते हैं, यहां पे एक method होता है, sit, ठीक है, हम चाहते हैं कि अंकित का value हो जाए, रोहीत, ठीक है, अंकित replace हो जाए, रोहीत के साथ, तो अंकित का position है 0, तो 0 position अंकित के जगा पे आ जाए, रोहीत, और अंकित हट जाए, ठीक है, वहां पे रोहीत आ जाए, चलो run करते हैं, तो यहां पे देखिए, पहले 0 position पे अंकित था, लेकिन अभी 0 position पे रोहीत है, तो यह set method क्या करता है, value को replace कर देता है, अब अगर आप किसी particular element को print करना चाते ह एक value को आप print करना चाते हैं, तो कैसे करेंगे, आपको लिखना पड़ेगा यहां पे अपने variable का name dot, dot, get एक method होता है, इसमें आपको वो number प्रवाइड करना पड़ेगा, हम चाहते हैं, सिर्फ अलताफ प्रेंट होता, अलताफ का position है 2, तो अभी सिर्फ अलताफ प्रेंट हो हम पूरा प्रेंट कर रहें, तो इस तरीके से हमने आपको set method, get method, add, remove, यह सब चीज करके दिखाया, अगर आप एक बार में अपने array के सभी element को क्या करना चाहरे, delete करना चाहरे, तब आप क्या use करेंगे, तब आप use करेंगे clear method, जैसे हम दिखेंगे name dot clear, तो clear method क्या करेगा, पूरा साफ कर देगा, एक बार में हटा देगा, जैसे अभी तो हमारा एक array ये वाला print होगा, और second array में हमारा कुछ भी print नहीं होगा, देख लिजे, यहां पर देखेंगे second वाला array हमारा बिल्कूल empty है, क्योंकि clear method ने सभी element को delete कर दिया, ठीक, तो एक बार में delete करने के लि list predefined class, जिसमें हम array को खुद से implement नहीं किये, ये पहले सही Java implement करके रखा हुआ है, array list predefined class को, हमें बस उसे use करना है, और अपना सारा काम करना है, यही काम अगर आप normal array को बना के करेंगे, तो आपको beginning में element insert करने के लिए उस तरीके से array बनाना पड़ेगा, उस तरीके से logic implement करन पड़ेगा, middle के लिए अलग, किसी भी element को replace करना है, value change करना है, तो उसके लिए अलग करना पड़ेगा, लेकिन इसमें कुछ नहीं करना है, predefined method है, array list class के पास, उसकी मिदद से सब काम बहुत ही असानी से हो जाएंगे, अब चलिए second predefined class की बात करते हैं, जिसका नाम है linked list, link list class का क्या करना पड़ेगा, object create करना पड़ेगा, तो यहां पर array list के जगा पर क्या लिख देंगे, हम लिख देंगे, linked list, ठीक है, array list में array create होता है, और array type का memory create होता है, array में element store होता है, link list में क्या होगा, link list हमारा बनेगा, link list के form में element हमारा store होगा, computer memory में, वो भी doubly link list के form में तो यही difference होता है दोनों में लिंक लिस्ट यूटिल पैकेज में है तो इंपोर्ट करने बोर्ड रात इंपोर्ट कर लेते हैं अभी array list वाले package का कोई काम नहीं है अब हम link list class को बताएंगे आपको यह हमारा list interface का second class है तो यह तीन element है प्रिंट कर देंगे तो यह प्रिंट हो जाएगा अभी तो देखो अभी हमारा यह तीन प्रिंट हुआ है आपको यहां पर output में तो कोई difference नहीं दिखेगा लेकिन आपको difference इतना ही बोलना है कि array list में array के form में element store होता link list में w link list के form में store होता ठीक है अब अगर इसमें भी element add करना हुआ तो कैसे करेंगे माल लीजे beginning में add करना है तो इसके पास एक method होता add first name का ठीक है आपको क्या करना है हम चाहते है link list के beginning में रोहित add हो जाए तो अभी beginning में रोहित add हो चुका है अगर आप देखना चाहें तो देख सकते हैं beginning में रोहित देखिए यह देखिए पहले नहीं था लेकिन अभी beginning में add हो चुका है तो link list के पास यह method है add first अगर आपको last में add करना है तब क्या करेंगे normal add करते हैं अगर तो क्या होता है ठीक है name.add normal एक element हम add करते हैं आमिर तो यह कहां पर add होगा देख लेते हैं हम check करके तो अगर normal add करेंगे तो वह ending में add होगा लेकिन recommend किया जाता है कि अगर आप link list के साथ काम कर रहे और एकदम ending position पर element add कर रहे तो आप यहां पर लिखो add last professional ठीक है बस इसलिए और कुछ नहीं ताकि कोई भी देखते ही समझ जाए कि यह आमिर last में जाके add होगा यह रोहित starting में add होगा ठीक है तो यहां पर देखो आमिर last में रोहित starting में है तो इस तरीके से add कर सकते हैं middle में add करना हुआ कैसे करेंगे वह भी आपको जाना चाहिए भी name.add उसके बाद यह वला add middle में हम चाहते हैं कि अंकुस और अलताफ के बीच में anis भी आ जाए ठीक है तो क्या है first position पे तो रोहित 0,1,2,3 3 यहां पे देना पड़ेगा number 3 position पे क्या आ जाए 3 position पे आ जाए anis उसके बाद anis को कर देंगे हम print अभी देखिएगा यहां पे देखिए अंकुस और अलताफ के बीच में anis आया कि ने बिल्कुल आया 0,1,2,3 position पे anis print हो चुका है तो middle में beginning में ending में इस तरह से आप link list में element को insert कर सकते हैं delete करने का भी same style है कैसे यह सब को न हटा दो कोई काम नहीं हम मालो मुझे remove करना है element कैसे remove होगा मेरे को लिखना पड़ेगा name.remove अगर हम सिर्फ remove लिख देते हैं तब क्या होगा देखते हैं print करते हैं system.out.print उसके बाद यहां पे name को print करते हैं क्या अभी code run करेगा देखते हैं तो जैसे हमने code को run किया output screen में अभी आप कुछ भी नहीं देख पा रहे क्यूं नहीं देख पा रहे some technical problem अच्छा यहां पे अभी हमारा refresh हो रहा आप output देखिए output print हुआ है तो remove method यहां पे क्या कर रहा beginning से element को अपने आप हटा रहा ठीक है इसका default nature है beginning से हटाना link list के element को लेकिन मुझे middle से हटाना है मालीजे मुझे अंकुस को हटाना है अंकित को रहने देना है तो अंकुस का position है index number 1 तो अभी सिर्फ अंकुस अटेगा ठीक है तो यह time ले रहा गास क्यूंकि मेरा screen भी record हो रहा eclipse भी चड़ रहा तो अभी देखो middle का element अंकुस हटा दिया क्यूंकि अंकुस का हमने position यहां पर define कर दिया लेकिन जब भी starting या फिर ending का element हटाने की बात हो ना beginning वाला हटाने की बात हो तो remove first method use करो तो यह अपने beginning वाला हटाएगा यहां पर हम code को run किये तो आप देखिएगा अंकित अभी हमारा delete delete रहेगा अंकुस और अलताफ हमारा print होगा यह देखो print हुआ है और ending वाला हटाना होगा तब आप use करेंगे remove last वैसे फिर्फ remove लिखने से भी last वाला element ही हमारा हट रहा लेकिन आपको remove last लिख के ending वाला element हटाना है अच्छा रखता है कि हां यह last वाला element delete हो रहा किसी को explain नहीं करना पड़ेगा कोई code देखके ही समझ जाएगा तो यहां पर output आया देखिए ending वाला अलताफ हमारा remove हो चुका है तो इस तरीके से आप link list में काम कर सकते हैं for each loop के through अगर आप value print करें तो वह better रहेगा जैसे क्योंकि हमारे में link list में इस तरह की collection के साथ काम कर रहे हैं तो हमारा फर्ज बनता है कि हम एक proper format में काम करें तो string type का value है हमारे link list में तो यहां पर str हमारा for each loop variable रहेगा और हम चाहते हैं कि हमारे variable link list variable name का value एक एक करके str में आए उसके बाद वो print हो system.out.print और यहां पर हम क्या करेंगे print यहां पर str को print करेंगे यह सही तरीका हो था ठीक है for each loop का use करिए जरूर element को fetch करने के लिए तो अभी देखे for each loop कितना अच्छा तरीके से print करेगा एक-एक line में एक-एक element तो यह refresh हो रहा system hang कर रहा मेरा तो थोड़ा सा wait करते हैं तो अभी देखो यह एक line में print कर दिया क्योंकि यहां पर ln use नहीं किया है अब देखते हैं तो देखो यह हमारा 3 line में 3 value print हुआ है तो इस तरीके से आप for each loop जरूर use करेंगे अगर आप ऐसे variable के साथ काम कर रहें जो अकेले multiple value को hold करके रखा है तब आप उस value को print करने के लिए for each loop variable जरूर use करें क्योंकि उसी काम के लिए इसको Java ने introduce किया है तो अब चलिए हम आपको stack के बारे में बताते हैं कि stack में कैसे काम करते हैं stack class को use करने के लिए यहां पर stack class का क्या करना पड़ेगा अपने को object बनाना पड़ेगा ठीक है जो भी class use करेंगे उसको object आपको सबसे पहले बनाना है और यहां पर type देने की जोरत नहीं है एक बार type देने से इसमें चल जाता है ठीक तो stack के पास element को पहले package import कर लेते हैं फिर discuss करते हैं और इसका कोई काम नहीं ठीक है अब हम क्या करेंगे leaf operation perform करेंगे यानि last in first out stack का यहीं काम होता यहां पर comment करके लिग दे रहे फिर बाद में आप बोलेंगे कि नहीं हो रहा ही है add method भी काम करेगा element को add करने के लिए stack में जैसे run कर दें तो अभी देखो यह 3 element हमारे stack में है ठीक है लेकिन element को stack memory में store करने के लिए stack के पास special method होता push तो element insert करने के लिए हम push use करेंगे और delete करने के लिए हम pop use करेंगे ठीक है अभी भी अगर run करेंगे तो कुछ भी changes नहीं आएगा तीन element हमारे stack में हैं अब हमें element remove करना है हम लिखेंगे name.pop pop method क्या करेगा remove करेगा लेकिन अलग style में remove करता है system.out.print और यहाँ पे name यहाँ पे अब run करते हैं second वाले को ध्यान से देखिए हमने बोला था last in first out में कौन in किया था? अलताफ जब delete किये तो सबसे पहले कौन delete हो गया? अलताफ यानि last in first out यही तो होता है stack तो यह stack operation अमने आपको perform करके दे दिया आप चाहाँ तो add remove method भी यहाँ पर भी add कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं हैं लेकिन stack के साथ काम कर रहें मतलब push और pop ही आपको use करना है अब q फिफो operation परफॉर्म कराना है first in first out कैसे होगा? यहाँ पर हम लिखेंगे हमें बनाना पड़ेगा array dq class का object array dq यहाँ पर भी लिखना पड़ेगा array dq array dq u u e spelling error मिलेगा import कर लेते हैं package को import कर लिए stack वाला का कोई काम नहीं है अटा देते हैं नहीं भी अटाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पर दो reason की वज़े से यहाँ पर यह red line दिखारा मतलब error है सबसे पहली बात यहाँ पर array का spelling mistake है दूसरी बात यहाँ पर type define करने की कोई जोरत नहीं है अब अगर code को run करें तो fifo operation perform हो जाएगा यह पूरी guarantee है तो यहाँ पर देखे starting में अपना array कुछ इस तरीके से था तो first in first out अलताफ सबसे पहले आया और जब remove करने की बात आई सबसे पहले remove हो गया तो जब भी आप array queue या फिर array में काम करें रेकमेंड किया जाता है कि add method use करें value को add करने के लिए ठीक है और delete करने के लिए remove add करें क्यूंकि यह push और pop आप देख रहें यह especially stack के लिए बना गिया है अभी भी देखें same output हमारा आ रहा है तो यहां पे अब हम officially learn coding की तरफ से यह announce करते हैं कि हमारा Java complete हुआ Java एक high level programming language है starting में हमने आपको बता दिया था क्यूंकि यह एक high level language है क्यूंकि यह English के काफी ज्यादा करीब है ऐसा language जो English और Mathematics के बहुत ज्यादा करीब हो और जिसे as a human being सीखना और समझना काफी असान वह language कहलाता है high level language तो आप लोगोंने request किया इसलिए हमने यह full course बनाया अब हम request करते हैं कि आप इसे share करें क्यूंकि full course बनाने में ज्यादा मेहनत है या फिर समझदार हो आप लोगों एक बहुत important बात तो मुझे आपको बतानी थी वो बताया नहीं वो क्या आपका confidence जो high कर दे इस video को अगर आपने complete देख लिया है तो आप दुनिया का किसी भी कोने में कभी भी कहीं भी कोई भी interview या फिर exam देते हैं तो एक भी question यहां से बाहर नहीं आएगा ठीक है और हाँ इसी तरह free of course lifetime हमारे इस channel learn coding में आपको देखने को मिलता रहेगा stml, css, javascript यह course भी बहुत जल्द upload होंगे तो channel पर बने रहे और इस video को share करें